Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज से हम करने वाले हैं क्वेश्चन आंसर सीरीज rajasthan का इतिहास और संस्कृति के। जिस तरीके से RBSE की बुक हमने complete की है सिक्स से टेन तक की, वन बाय वन बिल्कुल हमने एक भी चीज नहीं छोड़ी है, हर लाइन जो है वो क्वेश्चन के फॉर्मेट में देखी थी। इसी तरीके से हम यहाँ पर करने वाले हैं। और जिन बच्चों ने पीडीएफ ले ली है सिक्स से टेन तक की complete RBSE की, तो उन बच्चों को इतिहास, भूगोल और नागरिक शास्त्र, तो इन तीनों की पीडीएफ जो है वो मिल चुकी है। इसके साथ ये जो यूट्यूब पर डाला जा रहा है rajasthan का इतिहास और संस्कृति, इसके क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वो भी आप लोगों को मिल जाएगी और इसके लिए आपको कोई भी अतिरिक्त भुगतान नहीं करना है। ठीक है, तो आप इस चीज को बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है कि ये जो पीडीएफ है ये आपको नहीं मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी जिन बच्चों ने पीडीएफ जो है वो पहले से ले रखी है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन वन। हमारे rajasthan के लिए सबसे पहले राजपूताना शब्द का इस्तेमाल किसने किया? हमारे rajasthan के लिए सबसे पहले राजपूताना शब्द का इस्तेमाल किसने किया? तो इसका सही आंसर जो है वो है जॉर्ज थॉमस। क्वेश्चन नंबर टू, हमारे rajasthan राज्य के लिए सबसे पहले रायथान या rajasthan शब्द का प्रयोग किसने किया? तो ऑप्शन जब जॉर्ज थॉमस आ जाता है, कर्नल जेम्स टॉड आ जाता है, तो कंफ्यूज हो जाते हैं दोनों में। याद रखना है राजपूताना शब्द का इस्तेमाल किया जॉर्ज थॉमस ने और रायथान या rajasthan शब्द का प्रयोग किया कर्नल जेम्स टॉड ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन थ्री, rajasthan प्रदेश के लिए मरु शब्द का प्रयोग सबसे पहले कहाँ मिलता है? तो मरु शब्द का प्रयोग जो है वो सबसे पहले मिलता है ऋग्वेद में। क्वेश्चन नंबर फोर, तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को अंतिम रूप से सर्वसम्मति से हमारे प्रदेश का क्या नाम रखा? तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को अंतिम रूप से सर्वसम्मति से हमारे प्रदेश का क्या नाम रखा? तो इसका सही आंसर है rajasthan. तो अब आपको ये क्वेश्चन आंसर जो है वो बिल्कुल इजी लग रहे होंगे क्योंकि हम बुक पढ़ चुके हैं। rajasthan का एकीकरण कितने चरणों में हुआ? rajasthan का एकीकरण कितने चरणों में हुआ? तो सही आंसर है सात चरणों में। क्वेश्चन नंबर सिक्स, बीकानेर, नागौर और जोधपुर का कुछ भाग प्राचीन काल में किस जनपद के नाम से जाना जाता था? बीकानेर, नागौर और जोधपुर, इसका कुछ भाग प्राचीन काल में किस जनपद के नाम से जाना जाता था? तो आप लोगों ने बिल्कुल सोच लिया होगा और फटाफट से आपके दिमाग में आ भी गया होगा। इतना ज्यादा मैंने आप लोगों को करवा दी है ये चीज कि आप लोग कोई भी क्वेश्चन जो है वो गलत नहीं करेंगे। आंसर है जांगल। जांगल प्रदेश कहा गया बीकानेर, नागौर और जोधपुर के भाग को।
नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवन, जांगल प्रदेश की राजधानी कौन सी थी? जांगल प्रदेश की राजधानी कौन सी थी? इसका सही आंसर है अहिछत्रपुर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, महाभारत काल में मत्स्य जनपद की राजधानी कौन सी थी? तो ठीक है, मत्स्य जनपद की राजधानी आपको याद है, तो आंसर क्या है? विराटनगर। याद रखना है, ये राजधानी हमें कहाँ मिलती है? महाभारत काल में। ठीक है, महाभारत काल में मत्स्य जनपद की राजधानी कौन सी थी? विराटनगर, जिसे हम बैराट कहते हैं। माही नदी के आसपास का प्रतापगढ़ का भूभाग किस नाम से जाना जाता था? माही नदी के आसपास का प्रतापगढ़ का भूभाग किस नाम से जाना जाता था? तो आप सभी जानते हैं कि इसका आंसर क्या है, कांठल, जो कि मैंने आपको चैप्टर पढ़ाते वक्त भी पूछा था। भैंसरोडगढ़ से लेकर बिजोलिया तक का क्षेत्र पठारी होने के कारण क्या कहलाता है? भैंसरोडगढ़ से लेकर बिजोलिया तक का क्षेत्र पठारी होने के कारण क्या कहलाता है? तो याद आया होगा आपको जब मैंने बताया था कि भैंस के ऊपर बिजली गिरी, याद आया आपको? इसका सही आंसर है ऊपर माल, भैंस के भैंस के ऊपर बिजली गिरी, ऐसे आप याद रख पाएंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन, उदयपुर का आसपास का क्षेत्र पहाड़ियों की अधिकता के कारण क्या कहलाता है? उदयपुर का आसपास का क्षेत्र पहाड़ियों की अधिकता के कारण क्या कहलाता है? इसका सही आंसर है गिरवा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, डूंगरपुर और बांसवाड़ा का क्षेत्र क्या कहलाता है? डूंगरपुर और बांसवाड़ा का क्षेत्र क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर है बागड़। ठीक है, बांगड़ नहीं है ये, यहाँ पर बिंदी नहीं आएगी, यह है बागड़। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टीन, कोटा और बूंदी का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है? कोटा और बूंदी का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर है हाड़ौती का क्षेत्र। कोटा, बूंदी, बारा और झालावाड़ ये हाड़ौती के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन पूछा है कोटा और बूंदी का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है? आंसर है हाड़ौती। तो आपको सब इजी लग रहा होगा। मुख्य रूप से मानव इतिहास को कितने प्रकारों में बांटा गया है? मुख्य रूप से मानव इतिहास को कितने प्रकारों में बांटा गया है? इसका सही आंसर है तीन प्रकार में। कौन कौन से प्रकार में बांटा गया है? तीन प्रकार में, जिसमें क्या था? प्राग युग, आदि युग और ऐतिहासिक युग। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मानव इतिहास का काल जिसके ज्ञान के लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, जिसके लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, आंसर है प्राग युग। इसके लिखित साक्ष्य जो है वो उपलब्ध नहीं है, जैसे कि पाषाण काल। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन, मानव इतिहास का काल जिसके अपठनीय साक्ष्य उपलब्ध हैं, यानी कि अपठनीय साक्ष्य तो मिले हैं लेकिन वो पठन के लिए नहीं है, यानी कि पढ़ा नहीं जा सका है, तो इसका आंसर है आदि युग। और एग्जाम्पल में क्या बताया मैंने? हड़प्पा।
हड़प्पा काल या सिंधु घाटी सभ्यता, जहाँ पर साक्ष्य तो मिले हैं लेकिन वो अपठनीय हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन 17, सृष्टि के आरंभ से लेकर हड़प्पा सभ्यता से पूर्व तक मानव इतिहास का युग कौन सा है? तो लाइन जो है वो चेंज हो गई है, लेकिन आंसर हमारा क्या रहेगा? आंसर हमारा वही रहेगा, आदि युग। सृष्टि से लेकर हड़प्पा सभ्यता से पहले तक का मानव इतिहास का युग क्या कहलाता है? आदि युग, जिसे कि हम पुरापाषाण, मध्य पाषाण और आधुनिक पाषाण या नव पाषाण के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है 18 क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता से लेकर 600 ईस्वी पूर्व तक, 600 ईसा पूर्व तक मानव इतिहास का युग है। तो देखिए हर चीज पता होती है लेकिन फिर भी गलती हो जाती है सेंटेंस को या वाक्य को अच्छे से समझने में। तो यहाँ पूछा है हड़प्पा सभ्यता से लेकर 600 ईसा पूर्व तक, इस इतिहास का युग जो है वो कहलाता है आदि युग, ठीक है। और हड़प्पा सभ्यता से पहले का प्राक युग और हड़प्पा सभ्यता के बाद का ऐतिहासिक युग। 600 ईस्वी पूर्व से लेकर आज तक के युग को क्या कहा जाता है? तो ये अब हम समझ गए हैं, इसे कहा जाता है ऐतिहासिक युग। नेक्स्ट देखिए 20 क्वेश्चन, मानव ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया? मानव ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया? तो इसका सही आंसर है तांबा का। नेक्स्ट है क्वेश्चन 21। तो जिन बच्चों को लग रहा है कि ये बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो देखिए चैप्टर के अकॉर्डिंग ही मैं चल रही हूँ। हर पैराग्राफ को मैंने क्वेश्चन के फॉर्मेट में किया है और जितना कोई जो भी इजी है या हार्ड है सभी यहाँ पर आपको मिलेंगे और बिल्कुल लाइन बाई लाइन मिलेंगे। कालीबंगा की खोज किसने की? कालीबंगा की खोज जो है वो की अमलानंद घोष ने। क्वेश्चन नंबर 22, कालीबंगा सभ्यता कहाँ विकसित हुई? कालीबंगा सभ्यता कहाँ विकसित हुई? तो यह हनुमानगढ़ जिले में विकसित हुई, जो कि घग्गर नदी के किनारे मानी जाती है। नेक्स्ट है घग्गर नदी के किनारे कौन सी सभ्यता विकसित हुई? तो आंसर जो है वो बिल्कुल अभी बताया गया है कि घग्गर नदी के किनारे जो है वो कालीबंगा सभ्यता विकसित हुई। अगला देखिए, डॉक्टर बी बी लाल और बी के थापर ने किस सभ्यता का उत्खनन कार्य किया? तो फटाफट से बताइए। अब ये क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रही हूँ कि डॉक्टर बी बी लाल और बी के थापर ने किस सभ्यता का उत्खनन कार्य किया? तो सोचिए इसका आंसर क्या होगा। आपने तो फटाफट से सोच लिया होगा। सही आंसर क्या है? कालीबंगा सभ्यता। इन्होंने इसका उत्खनन कार्य किया था। देखिए उत्खनन कार्य जो है और खोजकर्ता दोनों ही अलग-अलग आपको याद रखने हैं। कालीबंगा सभ्यता का जो उत्खनन कार्य है वो बीबी लाल और बी के थापर ने किया। और जब बात आएगी कि कालीबंगा सभ्यता की खोज किसने की, तो अमलानंद घोष ने की।
किस सभ्यता की खुदाई में मिले मकानों का निर्माण ईंटों से हुआ? तो यहाँ मकानों का निर्माण जो है ईंटों से हुआ, वो है कालीबंगा सभ्यता। तो याद आया होगा आपको कि कालीबंगा सभ्यता में मकानों का निर्माण जो है वो ईंटों से हुआ था, धूप में पकाई हुई ईंटें। किस सभ्यता में गंदे पानी को निकालने के लिए लकड़ी व ईंटों से नालियों का निर्माण किया गया? तो ये एक अच्छी सभ्यता मानी गई है, क्योंकि यहाँ पर देखिए बिल्कुल आधुनिक काल की तरह ही गंदे पानी को निकालने के लिए लकड़ी और ईंटों की नालियाँ बनाई गई। तो ये बनाई गई हैं कालीबंगा सभ्यता में, याद रखना है आपको इस चीज को। नेक्स्ट है क्वेश्चन 27, किस सभ्यता के खुदाई में एक टीले पर दुर्ग के अवशेष मिले हैं? किस सभ्यता की खुदाई में एक टीले पर दुर्ग के अवशेष मिले हैं कि यहाँ किला हुआ होगा? तो ये आंसर है कालीबंगा सभ्यता। नेक्स्ट है क्वेश्चन 28। तो जैसे मैं हमेशा से बोलती हूँ कि यदि आप नोट्स बना रहे हैं तो बिल्कुल नोट्स बनाइए टॉपिक वाइज। अभी हम कालीबंगा सभ्यता की बात कर रहे हैं। विश्व में सबसे पहले जुते हुए खेत के साक्ष्य किस सभ्यता से मिले हैं? या सबसे पहले दो फसल उगाने के साक्ष्य, एक साथ दो फसल उगाने के साक्ष्य कहाँ मिले हैं? इसका आंसर है कालीबंगा सभ्यता, जहाँ से हमें जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। अगला देखिए, किस सभ्यता में गाय के मुख वाले प्याले मिले हैं? अब देखिए ये जो है आपको बिल्कुल नया क्वेश्चन मिला है जो कि आपने नहीं पढ़ा है, और यही क्वेश्चन यदि एग्जाम में आ गया तो आपको सभ्यताएँ आपने याद कर ली हैं फिर भी आपका वहाँ पर आंसर नहीं आ पाएगा। याद रखना है कि गाय के मुख वाले प्याले जो हैं वो हमें मिले हैं कालीबंगा सभ्यता से। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 30, कालीबंगा की खुदाई में प्राप्त सभ्यता के पाँच स्तर में से कितने स्तर हड़प्पा से भी प्राचीन हैं? कालीबंगा की सभ्यता की खुदाई में प्राप्त पाँच स्तर में से कितने स्तर हड़प्पा से भी प्राचीन हैं? तो इसका आंसर है वो है दो स्तर। नेक्स्ट देखिए 31 क्वेश्चन, कालीबंगा की सभ्यता में मिले बर्तनों का कौन सा रंग है? तो बताइए कालीबंगा की सभ्यता में मिले जो बर्तन मिले हैं उनका रंग कौन सा है? तो ऑप्शन देखिए लाल, नीला, पीला या काला। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा लाल। नेक्स्ट है, क्योंकि कालीबंगा का अर्थ समझकर कि काले रंग की चूड़ियाँ, तो वहाँ आप काला जो है वो बर्तन का रंग कर सकते थे, ठीक है, याद रखना है लाल। किस सभ्यता में खुदाई में एक बच्चे के कंकाल की छह छिद्र वाली खोपड़ी मिली है जिसे कपाल छेदन की क्रिया का अनुमान लगाया जाता है कि यहाँ पर जो एक्सपेरिमेंट जैसे हम जानते हैं वो होते होंगे, तो क्योंकि यहाँ पर एक बच्चे के कंकाल की छह छिद्र वाली खोपड़ी मिली है तो ऐसा मिला है कालीबंगा सभ्यता में।
नेक्स्ट देखिए थर्टी थ्री क्वेश्चन, कालीबंगा सभ्यता को कितने भागों में बांटा गया है? कालीबंगा सभ्यता को कितने भागों में बांटा गया है? तो इसका सही आंसर जो है वो है दो भागों में। कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में। नेक्स्ट देखिए थर्टी फोर क्वेश्चन, कालीबंगा शब्द का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ जो है वह है काले रंग की चूड़ियां, और बर्तन कैसे मिले हैं? लाल रंग के। नेक्स्ट देखिए थर्टी फाइव क्वेश्चन, किस सभ्यता के तांबे के औजारों के निर्माण का केंद्र होने के कारण ताम्रवती भी कहा जाता है? उसे ताम्रवती नगरी भी कहा जाता है क्योंकि वहां पर तांबे के औजार जो है वो काफी मिले हैं। तो यहाँ पर औजारों का निर्माण होता होगा। तो ये है आहड़ सभ्यता। आहड़ सभ्यता से हमें क्या मिला है? तांबे के औजार के निर्माण के केंद्र होने का प्रमाण मिलता है कि यहाँ पर औजारों का निर्माण होता होगा। तो आंसर क्या है? आहड़ सभ्यता। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स क्वेश्चन, आहड़ सभ्यता की खुदाई कार्य किसके निर्देशन में हुआ और खोजकर्ता जो है कौन है? आहड़ सभ्यता की खुदाई कार्य किसके निर्देशन में हुआ और इसके खोजकर्ता कौन है? तो देखिए इसका सही आंसर है अक्षय कीर्ति व्यास। तो यहाँ पर थोड़ा सा सही से नहीं लिखा हुआ है। तो आहड़ सभ्यता की खुदाई का कार्य जो है वो अक्षय कीर्ति व्यास के निर्देशन में हुआ। और इसके अलावा याद रखना है कि यहाँ पर जो खोजकर्ता हैं वो कौन है? खोजकर्ता है तब भी आपका आंसर क्या होगा? अक्षय कीर्ति व्यास। ठीक है, थोड़ा सा सेंटेंस मैंने चेंज कर दिया है, कंफ्यूज नहीं होना है। अक्षय कीर्ति व्यास के निर्देशन में खुदाई का कार्य हुआ तो खोजकर्ता कौन कहलाएंगे? अक्षय कीर्ति व्यास। नेक्स्ट है थर्टी सेवन क्वेश्चन, आहड़ सभ्यता की खुदाई कार्य किसने किया? तो अब देखिए खोजकर्ता कौन है? अक्षय कीर्ति व्यास। और खुदाई का कार्य जो है वो किया Ratan Chandra Agarwal, H D Sankalia, Ratan Chandra Agarwal, H D Sankalia. ठीक है, इन्होंने किया खुदाई का कार्य। किसके निर्देशन में किया? अक्षय कीर्ति व्यास के निर्देशन में किया। गिलुंड सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई? गिलुंड सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई? तो इसका सही आंसर है बनास नदी के किनारे। गिलुंड सभ्यता जो है वह राजसमंद जिले में बनास नदी के किनारे विकसित हुई। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, गिलुंड सभ्यता कहाँ विकसित हुई? तो अभी मैंने आपको बताया गिलुंड सभ्यता जो है वह राजसमंद जिले में विकसित हुई।
तो आज का ये अंतिम प्रश्न देखिए, गिलुंड सभ्यता का खुदाई कार्य किसने किया? तो उत्खनन कार्य जो है वो कौन है गिलुंड सभ्यता के? तो देखिए ऑप्शन अगर मैं पूछ लूं आपसे कि बीबी लाल हैं, डॉक्टर बी एस शिंदे हैं, प्रोफेसर गोगरी पोसाल हैं, तो कौन है गिलुंड सभ्यता के खुदाई कार्य से संबंधित? तो इसका सही आंसर जो है वो देखिए बीबी लाल भी हैं, डॉक्टर वी एस शिंदे हैं और प्रोफेसर ग्रेगरी पोशाल भी हैं। ठीक है, गिलुंड सभ्यता में कितने प्रकार के बर्तन मिले हैं? गिलुंड सभ्यता में कितने प्रकार के बर्तन मिले हैं? तो इसका सही उत्तर है पांच प्रकार के। तो वो पांच प्रकार कौन से हैं देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 42, किस सभ्यता से सादा, काले, पॉलिशदार, भूरे, लाल व काले बर्तन मिले हैं? तो वो कौन सी सभ्यता है जहां पांच प्रकार के बर्तन मिले हैं? सादा, काले, पॉलिशदार, भूरे, लाल और काले बर्तन। तो इसका सही आंसर है गिलुंड सभ्यता। नेक्स्ट है बागौर सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई? तो इसका सही आंसर है बागौर सभ्यता कोठारी नदी के किनारे विकसित हुई। नेक्स्ट है 44 क्वेश्चन, बागौर सभ्यता कहाँ विकसित हुई? बागौर सभ्यता कहाँ विकसित हुई? तो इसका सही उत्तर है भीलवाड़ा जिले में। बागौर सभ्यता भीलवाड़ा जिले में विकसित हुई। अगला है क्वेश्चन नंबर 45, बागौर सभ्यता का खुदाई कार्य किसके निर्देशन में किया गया? बागौर सभ्यता का खुदाई कार्य किसके निर्देशन में किया गया? तो इसका सही आंसर है B N Mishra, doctor B N Mishra, उन्नीस सौ सतासठ से 70 ईस्वी के बीच में। तो क्वेश्चन पूछा जाए कि बागौर सभ्यता का जो खोज करता है वो कौन है? तो डॉक्टर वी एन मिश्र। खुदाई कार्य किसके निर्देशन में किया गया? तब भी आपका उत्तर यही होगा डॉक्टर वी एन मिश्र। और देखिए लास्ट वीडियो में एक क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा गलत हो गया था, जिसमें आंसर जो है वो आद्य युग ना आकर प्राक युग आएगा, तो आप लोगों ने ही बताया, तो इस तरीके से आप लोग उसे सही कर लीजिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 46, बागौर सभ्यता की खुदाई में लघु पाषाण युग के उपकरण प्राप्त हुए हैं। तो देखिए ये एक क्वेश्चन है जब पूछा गया है कि किस सभ्यता की खुदाई में लघु पाषाण युग के उपकरण प्राप्त हुए हैं, तो बागौर सभ्यता ही है जहां से लघु पाषाण युग के उपकरण प्राप्त हुए हैं खुदाई के दौरान। 47 क्वेश्चन, किस सभ्यता की खुदाई में छेद वाली तांबे की सुई मिली है? तो आपने अभी तक नहीं लगता है कि आप लोगों ने ये पढ़ा होगा कि छेद वाली तांबे की सुई कहाँ से मिली है। तो इसका सही आंसर है बागौर सभ्यता। बागौर सभ्यता से हमें तांबे की सुई मिली है।
नेक्स्ट क्वेश्चन 48, गणेश्वर सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई? गणेश्वर सभ्यता जो है वह किस नदी के किनारे विकसित हुई? तो इसका सही आंसर है कांतली नदी। गणेश्वर सभ्यता जो है वह कांतली नदी के किनारे विकसित हुई। क्वेश्चन नंबर 49, किस सभ्यता को ताम्र संचयी संस्कृति कहा जाता है? या ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस सभ्यता को ताम्र सभ्यता की जननी कहा जाता है? तो सबसे पुरानी जहां से तांबे के भंडार मिले, तो इसका सही आंसर है गणेश्वर सभ्यता, जो कि कांतली नदी के किनारे विकसित हुई। नेक्स्ट है नीम का थाना सीकर में किस सभ्यता का विकास हुआ? नीम का थाना सीकर में, तो आंसर वही है गणेश्वर सभ्यता कांतली नदी के किनारे नीम का थाना सीकर में विकसित हुई। क्वेश्चन 51, गणेश्वर सभ्यता का खुदाई कार्य किसके निर्देशन में हुआ या गणेश्वर सभ्यता के जो खोजकर्ता हैं वो कौन है? आंसर है R C Agarwal, Ratan Chandra Agarwal. Question number 52, किस सभ्यता की खुदाई में मिले बर्तन कृपशवर्णी मृद पात्र कहलाते हैं? किस सभ्यता की खुदाई में मिले बर्तन कृपशवर्णी मृत पात्र या मृदभांड कहलाते हैं? आंसर है गणेश्वर सभ्यता। नेक्स्ट है किस सभ्यता को ताम्र सभ्यता की जननी माना जाता है? तो अभी हमने देखा कि गणेश्वर सभ्यता को ताम्र सभ्यताओं की जननी कहा जाता है, यहीं से प्रारंभ जो है वो माना जाता है ताम्र का। 54 क्वेश्चन, भीनमाल सभ्यता की खुदाई किसने की? भीनमाल सभ्यता की खुदाई किसने की? तो इसके खोजकर्ता हैं वही R C Agarwal. R C Agarwal ने ही भीनमाल सभ्यता की खुदाई की। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 55, किस सभ्यता में खुदाई में एक यूनानी सुराही और रोमन एम्फोरा मिला? तो वो कौन सी सभ्यता है जिसमें खुदाई में एक यूनानी सुराही और रोमन एम्फोरा मिला? तो इसका सही उत्तर है भीनमाल सभ्यता। नेक्स्ट देखिए 56 क्वेश्चन, ईसबाल से लौह उद्योग के साक्ष्य मिले हैं। ईसबाल सभ्यता कहाँ विकसित हुई? ईसबाल से लौह उद्योग के साक्ष्य मिले हैं। तो ईसबाल सभ्यता जो है वह विकसित हुई उदयपुर जिले में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 57, अशोक के दो स्तंभ अभिलेख भाब्रू और बैराठ शिलालेख किस सभ्यता से मिले हैं? तो इसका सही आंसर है बैराठ सभ्यता। नेक्स्ट देखिए 58 क्वेश्चन, किस सभ्यता से स्वास्तिक चिन्ह तथा त्रिरत्न चक्र चिन्ह के युक्त अलंकृत घड़े की खुदाई के साक्ष्य मिले हैं? ये है बैराठ सभ्यता। यहाँ से हमें स्वास्तिक चिन्ह मिला है, त्रिरत्न चक्र चिन्ह से युक्त एक अलंकृत घड़ा, इसकी खुदाई के साक्ष्य मिलते हैं।
किस सभ्यता से बौद्ध मठ के अवशेष मिले हैं? तो ये बैराट सभ्यता जहां से बौद्ध मठ के अवशेष मिले हैं। नेक्स्ट है, किस सभ्यता का उल्लेख महाभारत में मत्स्य जनपद की राजधानी के रूप में हुआ? तो वो सभ्यता जो है वह है बैराट सभ्यता, जिसका उल्लेख महाभारत में मत्स्य जनपद की राजधानी के रूप में हुआ और जिसकी राजधानी विराट नगर। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय से हमें rajasthan में कितने महाजनपदों का उल्लेख मिलता है? तो ये क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट है, आपके REET में लास्ट ईयर आया हुआ क्वेश्चन है और ये है 16 महाजनपद। नेक्स्ट है क्वेश्चन 62, किस सभ्यता से सरसों का एकमात्र उदाहरण मिला है कि वहां से सरसों की खेती जो है वो होती है? तो ये है कालीबंगा सभ्यता। कालीबंगा सभ्यता से ही हमें क्या मिले हैं? खेती के प्रमाण मिले हैं, दो फसल एक साथ उगाने के प्रमाण मिले हैं। क्वेश्चन 63, गणेश्वर सभ्यता में कौन से महत्वपूर्ण साक्ष्य मिलते हैं? गणेश्वर सभ्यता में कौन से महत्वपूर्ण साक्ष्य मिलते हैं? आंसर है देखिए तांबा व मछली पकड़ने का कांटा, क्योंकि हमें पता है कि गणेश्वर सभ्यता जो कि ताम्र सभ्यता की जननी कहा जाता है, तो वहां तांबे की वस्तुएं जो मिली हैं उसमें तांबा व मछली पकड़ने का कांटा जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और यह महत्वपूर्ण साक्ष्य में गिना जाता है। 64 क्वेश्चन, एकमात्र सभ्यता जिसमें मंदिर के अवशेष भी मिले हैं, तो वो ऐसी सभ्यता बैराट सभ्यता है जहां हमें मंदिर के अवशेष मिले हैं। क्वेश्चन 65, किस सभ्यता की खुदाई से गुरु व शिष्य की मूर्ति प्राप्त हुई है? तो देखिए आप लोगों ने शायद नहीं पढ़ा होगा कि गुरु और शिष्य की मूर्ति जो है वो किस सभ्यता की खुदाई से प्राप्त हुई है। आंसर है इसका रंग महल की सभ्यता। ठीक है, रंग महल की सभ्यता से हमें गुरु और शिष्य की मूर्ति प्राप्त हुई है। क्वेश्चन 66 है, किस सभ्यता की खुदाई से अलंकृत ईंटें मिली हैं? तो वो सभ्यता कौन सी है? तो ये है कालीबंगा सभ्यता, जहां से अलंकृत ईंटें मिली हैं। देखिए आहड़ सभ्यता जो है जहां से हमें कच्ची ईंटों के प्रमाण मिलते हैं, वहीं पर कालीबंगा सभ्यता जहां हमें पकी हुई धूप में पकाई हुई ईंटों के प्रमाण मिलते हैं और अलंकृत ईंटें जो है वो हमें यहीं से प्राप्त हुई है कालीबंगा सभ्यता से। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 67, राज्य का एकमात्र स्थान जहां से ताम्रयुगीन, आर्यकालीन व महाभारतकालीन अवशेष मिले हैं। तो राज्य का वो एकमात्र स्थान जहां से ताम्रयुगीन, आर्यकालीन और महाभारतकालीन अवशेष मिले हैं वह है नोह सभ्यता। तो नोह सभ्यता कहाँ की सभ्यता है, कौन से जिले की सभ्यता है?
तो ये नोह सभ्यता जो है वो भरतपुर जिले की सभ्यता है। नेक्स्ट देखिए 68 क्वेश्चन, किस सभ्यता में पाँच लोहे की भट्टियाँ मिली हैं? पाँच लोह की भट्टियाँ मिली हैं, वो है बालाथल सभ्यता। ठीक है, बालाथल सभ्यता जो है वो है, वहाँ से हमें पाँच लोह की भट्टियाँ मिली हैं। नेक्स्ट है 69 क्वेश्चन, किस सभ्यता से पशुपालन के अवशेष मिले हैं? तो ऐसी सभ्यता जहाँ से पशु, पशुओं को पालने के अवशेष मिले हैं कि यहाँ पर पशुओं को पाला जाता है, तो ये है बालाथल सभ्यता। अगला देखिए 70 क्वेश्चन, किस सभ्यता को महासतियों का टीला कहा जाता है? तो देखिए RBSE की बुक में ही आपको कितनी इंपॉर्टेंट लाइन मिल रही है जो आपको कहीं भी नहीं मिलेगी। किस सभ्यता को महासतियों का टीला कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है बागौर सभ्यता। 71 क्वेश्चन है, किस सभ्यता से पक्षी चित्रित ईंटें मिली हैं? किस सभ्यता से पक्षी चित्रित ईंटें मिली हैं? तो उसका सही उत्तर है नोह सभ्यता, भरतपुर की नोह सभ्यता, जहाँ से पक्षी चित्रित ईंटें मिली हैं। नेक्स्ट है, किस सभ्यता से पत्थर से बनाए बाँध मिले हैं? वो कौन सी सभ्यता है जहाँ से पत्थर से बनाए बाँध मिले हैं? ये है गणेश्वर सभ्यता। अगला है क्वेश्चन नंबर 73, मरु, धन्व, जांगल, मत्स्य, सूरसेन, इसका उल्लेख कहाँ मिलता है? तो इसका उल्लेख जो है वो ऋग्वेद में मिलता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 74, शमी, कैर, पीलू और ये कंटीली झाड़ियाँ हैं, ये किस क्षेत्र में उगती है? शमी, कैर, पीलू, ये सभी क्या है? कंटीली झाड़ियाँ। तो ये किस क्षेत्र में उगती हैं? ये जांगल प्रदेश में उगती हैं। ठीक है, तो जांगल प्रदेश जो है वो वहाँ पर शमी, कैर, पीलू और कंटीली झाड़ियाँ जो है वो मिलती हैं। क्वेश्चन 75, सर्वप्रथम जयपुर और इंद्रगढ़ से पत्थर से बनी पूर्व पाषाणकालीन हस्त कुठार किसने खोज निकाली? सर्वप्रथम सबसे पहले जयपुर और इंद्रगढ़ से पत्थर से बनी हुई पाषाणकालीन हस्त कुठार जो है वो किसने खोज निकाली? आंसर है ई सी ए सी ए हैंकेट ने। किसने? 1870 ईस्वी में, यहाँ पर देखिए थोड़ा सा गलत है, 1870 ईस्वी में सी ए हैंकेट ने निकाली थी। सबसे पहले जयपुर और इंद्रगढ़ से पत्थर से बनी हुई पूर्व पाषाणकालीन हस्त कुठार। किसे लोह सामग्री की प्रचुरता के कारण प्राचीन rajasthan के टाटा नगर की संज्ञा दी गई है? किसे लोह सामग्री की प्रचुरता के कारण प्राचीन rajasthan के टाटा नगर की संज्ञा दी गई है? इसका आंसर है रेण, जो कि कहाँ पर है? टोंक जिले में। ठीक है, तो रेण जो टोंक जिले में है वहाँ से लोह सामग्री जो है वो बहुत ज्यादा मिली है, जिसके कारण उसे rajasthan का टाटा नगर भी कहा गया है। तो ऐसे क्वेश्चन जो हैं यदि आपने किसी और बड़ी कोचिंग से किए होंगे तो आपको यहाँ जो क्वेश्चन मिल रहे हैं वो आपको कहीं नहीं मिलेंगे, क्योंकि हम लोग RBSE को ही फॉलो कर रहे हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 77, एक साथ दो फसल उगाने के प्रमाण कहाँ मिलते हैं? तो आंसर क्या है इसका? कालीबंगा सभ्यता। किस सभ्यता में मकान कच्ची ईंट व पत्थरों के बने हैं? तो हमें पता है, हमने बात की थी पहले कि कच्ची ईंटों के पत्थरों के बने हुए मकान हमें आहर सभ्यता में मिले हैं। आहर सभ्यता जो कि ग्रामीण सभ्यता है, इससे हमें पता लगाया जा सकता है कि यहाँ कच्ची ईंट और पत्थर के जो मकान मिलते हैं। नेक्स्ट देखिए 79 क्वेश्चन है, मिट्टी के बर्तन किस सभ्यता से मिले हैं? तो जब ग्रामीण सभ्यता है तो आहर सभ्यता के अंतर्गत ही हमें मिट्टी के बर्तन भी मिले। क्वेश्चन नंबर 80, पक्की ईंटों का उपयोग प्रचुर मात्रा में किस सभ्यता से हुआ? तो यहाँ पर पूछा गया है कि पक-, पक्की ईंटों का प्रयोग कहाँ हुआ। ऐसा पूछने की बजाय क्या पूछा है कि पक्की ईंटों का उपयोग बहुत ज्यादा मात्रा में, तो ये प्राप्त हुआ है गिलुंड सभ्यता से, ठीक है। और पक्की ईंटों की जो नालियां हैं, मकान हैं, वो हमें कालीबंगा से मिले हैं, लेकिन सबसे ज्यादा पक्की ईंटों का प्रयोग जो है वो गिलुंड सभ्यता से मिलता है। नेक्स्ट है, चित्तौड़ के आसपास का क्षेत्र क्या कहलाता था? चित्तौड़ के आसपास का क्षेत्र क्या कहलाता था? तो इसका सही आंसर है शिवी। चित्तौड़ के आसपास का क्षेत्र जो है वो कहलाता था शिवी। ये फर्स्ट चैप्टर के अंदर ही मेवाड़ का इतिहास, इससे संबंधित क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वो है, और आप लोगों को देखना है कि कितने क्वेश्चन के आंसर आप लोग सही कर पाते हैं या कितने अच्छे से आपने चैप्टर जो है वो ढंग से पढ़ा है, तो देख लेंगे। और हर क्वेश्चन जो है वो इम्पोर्टेंट रहेगा, क्योंकि आप लोगों के एग्जाम में मेवाड़ का इतिहास, मारवाड़ का इतिहास बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट रहता है। राजपूतों की उत्पत्ति के संबंध में किनका मत है कि राजपूत वैदिक आर्यों की संतान है? राजपूतों की उत्पत्ति के संबंध में किनका मत है कि राजपूत वैदिक आर्यों की संतान है? तो इसका सही उत्तर है डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा और सी वी वैद्य। इन्होंने कहा है कि राजपूत जो हैं वो वैदिक आर्यों की संतान है। क्वेश्चन नंबर टू, राजपूतों की उत्पत्ति के संबंध में किसके अनुसार राजपूतों की उत्पत्ति मुनि वशिष्ठ के अग्निकुंड से हुई? तो किसने कहा कि मुनि वशिष्ठ के अग्निकुंड से राजपूतों की उत्पत्ति हुई?
तो ये कहा चंदवरदाई ने। किसने कहा? चंदवरदाई ने। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, किनके अनुसार राजपूतों की उत्पत्ति नागर ब्राह्मणों से हुई? किनके अनुसार राजपूतों की उत्पत्ति नागर ब्राह्मणों से हुई? तो इसका जो सही आंसर है वो रहेगा doctor D R Bhandarkar. D R Bhandarkar का कहना है कि राजपूतों की उत्पत्ति नागर ब्राह्मणों से हुई। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, किस शिलालेख में वासुदेव चौहान के उत्तराधिकारी सामंत को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण बताया गया? किस शिलालेख में वासुदेव चौहान के उत्तराधिकारी सामंत को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण बताया गया? तो इसका सही आंसर है बिजोलिया शिलालेख। बिजोलिया शिलालेख में वासुदेव चौहान के उत्तराधिकारी सामंत को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण बताया गया है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फाइव, किसके अनुसार राजपूत विदेशियों की संतान है? तो ये मत किसका है कि राजपूत जो है वो विदेशियों की संतान है? तो ये कहना है कर्नल जेम्स टॉड का, ठीक है। तो यहाँ आप याद रख सकते हैं कि कर्नल जेम्स टॉड जो है वो विदेशी थे, तो उन्होंने क्या कहा कि राजपूत जो है वो विदेशियों की संतान है। तो ये आपको याद करने के लिए मैंने एक लाइन बताई है, ठीक है, कि कर्नल जेम्स टॉड विदेशी हैं तो उन्होंने राजपूत को क्या कहा, विदेशियों की संतान कहा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, किसने राजपूतों को हूणों की संतान बताया? किसने राजपूतों को हूणों की संतान बताया? तो आंसर है डॉक्टर वी ए स्मिथ। तो यहाँ तक बहुत सारे विचारकों ने अपने अपने मत दिए, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। तो एक बार रिवीजन कर लेते हैं। देखिए, राजपूत को वैदिक आर्यों की संतान कहने वाले डॉक्टर गौरी शंकर हीराचंद ओझा और सी वी बैथ, ठीक है। नेक्स्ट, मुनि वशिष्ठ के अग्निकुंड से राजपूतों की उत्पत्ति मानने वाले हैं चंदवरदाई, और राजपूतों की उत्पत्ति नागर ब्राह्मणों से हुई ऐसा कहने वाले डॉक्टर डी आर भंडारकर। इसके अलावा राजपूतों को विदेशियों की संतान कहा कर्नल जेम्स टॉड ने, और हूणों की संतान बताया राजपूतों को वी ए स्मिथ में। और हमने एक शिलालेख के बारे में पढ़ा, बिजोलिया शिलालेख, जिसमें वासुदेव चौहान के जो उत्तराधिकारी सामंत उनको वत्स गोत्रीय ब्राह्मण बताया गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, गुहिल वंश ने कहाँ शासन किया? गुहिल वंश ने कहाँ शासन किया? आंसर है मेवाड़ में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, किसने गुहिल वंश को ईरान के नौसेना आदिल की संतान बताया? तो किसने बताया गुहिल वंश को ईरान के नौसेना आदिल की संतान? तो इसका सही उत्तर है अबुल फजल। ये क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वो आप लोगों के याद करने के लिए बनाई जा रही है। इसके अलावा test जो है वो भी आपके चलेंगे जब आपके टेंथ क्लास की ये rajasthan का इतिहास complete हो जाएगा।
तो किसने गुहिल वंश को ईरान के नौसेना आदिल की संतान बताया? तो इसका सही आंसर है अबुल फजल। चलिए नेक्स्ट देखिए नाइन क्वेश्चन, किसने गुहिल वंश को ब्राह्मणों की संतान बताया? किसने गुहिल वंश को ब्राह्मणों की संतान बताया? देखिए जब हमने देखा था कि राजपूतों की उत्पत्ति नागर ब्राह्मणों से हुई, तब हमने याद किया डॉक्टर डी आर भंडारकर, ठीक है, वो कहते हैं राजपूतों की उत्पत्ति नागर ब्राह्मणों से हुई। लेकिन यहाँ क्वेश्चन है कि गुहिल वंश को ब्राह्मणों की संतान जो है वो किसने बताया? गोपीनाथ शर्मा ने बताया कि गुहिल वंश ब्राह्मणों की संतान है। अगला है, किसने गुहिल वंश को सूर्यवंशी राजा कनकसेन की आठवीं पीढ़ी में हुए शिलादित्य की संतान बताया? किसने गुहिल वंश को सूर्यवंशी राजा कनकसेन की आठवीं पीढ़ी में हुए शिलादित्य की संतान बताया? तो इसका सही आंसर है कर्नल जेम्स टॉड। तो हम बिल्कुल एक एक क्वेश्चन जो है वो लेकर चल रहे हैं। हर पैराग्राफ में जितने भी क्वेश्चन थे वो सभी मैंने इंक्लूड कर लिए हैं, तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें कि हमने चैप्टर नहीं पढ़ा है। डॉक्टर गौरीशंकर ओझा के अनुसार गुहिल नरेश ने अपना शासन कब स्थापित किया? डॉक्टर गौरीशंकर ओझा के अनुसार गुहिल नरेश ने अपना शासन कब स्थापित किया? तो इसका सही उत्तर है पाँच सौ छियासठ ईस्वी में। ठीक है, गौरीशंकर ओझा के अनुसार गुहिल नरेश ने अपना शासन जो है वो स्थापित किया। और हमने देखा कि डॉक्टर गौरीशंकर ओझा के बारे में हमने स्टार्टिंग में एक क्वेश्चन देखा था कि उन्होंने कहा कि राजपूत वैदिक आर्यों की संतान है। तो इस तरीके से आप एक नाम से ही दो दो क्वेश्चन के आंसर जो है वो याद करिए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किस प्रशस्ति के अनुसार बप्पा रावल ने सात सौ चौंतीस ईस्वी में चित्तौड़ के शासक मानमोरी या मानमौर्य को हराकर अपना शासन स्थापित किया? तो किस प्रशस्ति के अनुसार यह हमें मिलता है? राज प्रशस्ति के अनुसार कि सात सौ चौंतीस ईस्वी में बप्पा रावल ने चित्तौड़ के शासक मानमौर्य को हराकर चित्तौड़ पर अपना शासन स्थापित किया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एकलिंग जी किस वंश के कुल देवता थे? एकलिंग जी किस वंश के कुल देवता थे? आंसर है गुहिल वंश के। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बप्पा रावल के राज्य की राजधानी कौन सी थी? इसका सही उत्तर है नागदा। बप्पा रावल ने अपनी राजधानी जो है वो नागदा को बनाया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किसके अनुसार बप्पा का वास्तविक नाम कालभोज था? तो यहाँ हमें एक क्वेश्चन का आंसर मिल चुका है कि बप्पा का वास्तविक नाम था कालभोज। ठीक है, कालभोज जो है वो क्या थी? उनकी उपाधि थी। लेकिन ये किसके अनुसार? डॉक्टर गौरी शंकर ही।
हीराचंद ओझा के अनुसार बप्पा का वास्तविक नाम कालबोज था। तो एक बार और रिवाइज कर लेते हैं। डॉक्टर गौरी शंकर ओझा वही हैं जिन्होंने राजपूतों की उत्पत्ति वैदिक आर्यों की संतान बताया, ठीक है, कि राजपूतों की उत्पत्ति वैदिक आर्यों से हुई है, वो उनकी संतान है। कौन, किसने बताया ये? ये बताया डॉक्टर गौरीशंकर ओझा ने ही बताया। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 16, अरब यात्री सुलेमान ने किस गुर्जर प्रतिहार शासक की शक्तिशाली सेना व कुशल प्रशासन की मुक्त कंठ से प्रशंसा की? अरब यात्री सुलेमान ने किस गुर्जर प्रतिहार शासक की शक्तिशाली सेना और कुशल प्रशासन इसकी मुक्त कंठ से प्रशंसा की? तो ये की मिहिर भोज की, ठीक है, याद रखना है। अरब यात्री सुलेमान जो है वो मिहिर भोज के शासनकाल में आया था, ऐसा क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। तो मिहिर भोज की प्रशंसा जो है वो अरब यात्री सुलेमान ने की। अगला देखिए, यदि आपको थोड़ा सा स्पीड तेज लगती है तो आप अपने मोबाइल में जो स्पीड होती है उसको कम करके भी सुन सकते हैं, और यदि किसी को धीमा लगता है तो आप स्पीड को बढ़ाकर सुनिएगा। किसने बप्पा रावल की तुलना फ्रांसीसी सेनापति मार्टिल से की जिसने मुसलमानों को परास्त किया? तो बप्पा रावल की तुलना जो है वो मार्टिल से करने वाले C V Vaidya, doctor C V Vaidya, इन्होंने कहा कि बप्पा रावल जो हैं वो फ्रांसीसी सेनापति मार्टिल जैसे हैं जिन्होंने मुसलमानों को परास्त किया था। किसने? मार्टिल ने जिस प्रकार मुसलमानों को परास्त किया था उसी तरीके से बप्पा रावल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, जैत्र सिंह ने अपने राज्य की राजधानी किसे बनाया? तो जैत्र सिंह ने अपनी राजधानी जो है वो किसको बनाया? चित्तौड़ को। बप्पा रावल ने अपनी राजधानी किसको बनाया था? नागदा को। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 19, जैत्र सिंह ने 1227 ईस्वी में भूताला या भूतेला के युद्ध में किसे हराया था? तो यहाँ जैत्र सिंह ने, जिन्होंने चित्तौड़ को अपनी राजधानी बनाया था, इन्होंने 1227 ईस्वी में भूतेला के युद्ध में इल्तुतमिश को परास्त किया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 20, मेवाड़ की किस शासक के समय मेवाड़ चित्र शैली का प्रथम चित्रित ग्रंथ श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी को चित्रित किया गया? श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी को चित्रित किया गया किस शासक के समय में इस मेवाड़ चित्र शैली का प्रथम चित्रित ग्रंथ को? आंसर है तेज सिंह। ठीक है, तेज सिंह के समय, मेवाड़ के तेज सिंह के समय मेवाड़ चित्र शैली का सबसे पहला चित्रित ग्रंथ श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी को चित्रित किया गया। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 21, किस शासक के समय बारह सौ तिरपन चौवन ईस्वी में बलबन ने मेवाड़ पर आक्रमण किया? तो तेज सिंह के समय में ही बलबन ने मेवाड़ पर आक्रमण किया।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 22, किस मेवाड़ शासक ने 1299 ईस्वी में अलाउद्दीन के गुजरात अभियान के दौरान सेनापति उलुग खां से कर लेकर मेवाड़ की सीमा, सीमा से आगे बढ़ने दिया? तो किस मेवाड़ शासक ने? तो इसका सही आंसर है समर सिंह। मेवाड़ के शासक समर सिंह ने क्या किया था, जब अलाउद्दीन की जो सेना है वो गुजरात अभियान को जा रही थी तो मेवाड़ जो है वो रास्ते में पड़ता था। दिल्ली से गुजरात जाने के बीच में मेवाड़ पड़ता था, तो वहां टैक्स जो है वो वसूला था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 23, मेवाड़ की रावल शाखा का अंतिम शासक कौन था? मेवाड़ की रावल शाखा का अंतिम शासक कौन था? तो इसका सही आंसर है रतन सिंह। रावल रतन सिंह जो थे वो मेवाड़ के अंतिम शासक थे रावल शाखा के। नेक्स्ट है क्वेश्चन 24, अलाउद्दीन खिलजी ने 1303 ईस्वी में चित्तौड़ पर आक्रमण किया। उस समय चित्तौड़ के शासक कौन थे? तो बिल्कुल रावल रतन सिंह थे चित्तौड़ के शासक 1303 ईस्वी में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 25, मलिक मोहम्मद जायसी ने कौन सा ग्रंथ लिखा था? तो हमें पता है इन्होंने ग्रंथ लिखा था पद्मावत। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 26, गौरा व बादल नामक वीर किसके सेनापति थे? तो गौरा और बादल जो है वो वीर सेनापति थे रावल रतन सिंह के। तो इन क्वेश्चंस में आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी, क्योंकि इतना ज्यादा मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ ये सभी चीजें जब हमने RBSE की बुक की थी। तो किसी भी बच्चे को कोई भी समस्या नहीं आनी चाहिए अब, क्योंकि एक तरीके से आपकी इतनी अच्छी रिवीजन हो जाएगी जो आपने कभी नहीं की होगी। तो ये तो मेरा मानना है कि आपके एग्जाम आने तक आप लोग इतने पक्के हो जाएंगे हर प्रश्न में कि आप किसी का भी गलत आंसर नहीं देंगे। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 27, किस आक्रमणकारी ने चित्तौड़ की विजय कर इसका नाम खिजराबाद रखा? तो चित्तौड़ को विजय करके और उसका नाम जो है वो खिजराबाद किस आक्रमणकारी ने रखा? अलाउद्दीन खिलजी ने 1303 ईस्वी में। नेक्स्ट है, किस शासक ने 1326 ईस्वी में चित्तौड़ को विजय कर गुहिल वंश की नींव पुनः रखी? ठीक है, तो गुहिल वंश की नींव जो है वो दोबारा से किसने रखी 1326 ईस्वी में? तो इसका सही आंसर है राणा हमीर ने। राणा हमीर ने 1326 ईस्वी में चित्तौड़ को विजय किया और दोबारा से गुहिल वंश की नींव रखी। यदि कोई स्टूडेंट नहीं कर पा रहे हैं अब भी ये क्वेश्चन, तो प्लीज और प्लीज ध्यान दें अपनी पढ़ाई पर। अब भी आपके पास समय है, 6 से लेकर 10 तक की RBSE की complete बुक या क्वेश्चन आंसर सीरीज आप चैनल से कर सकते हैं यदि आपकी इच्छा है।
और चैप्टर जो हैं rajasthan के इतिहास के वो भी मैं पढ़ा रही हूँ चैनल पर, आप लोग वो पढ़ के और फिर इन क्वेश्चन को हल करेंगे तब भी आप लोगों के लिए बहुत आसानी रहेगी। लेकिन मेरे चैनल से जुड़ा हुआ हर बच्चा जो है वो एसएसटी में कम नंबर लाए ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है किसी को भी, ठीक है। चलिए, चित्तौड़ में सिसोदिया वंश की नींव किसने रखी? तो आंसर है इसका राणा हमीर ने। चित्तौड़ में सिसोदिया वंश की नींव किसने रखी? राणा हमीर ने रखी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी, किस शासक को मेवाड़ के उद्धारक की संज्ञा दी जाती है? तो वो कौन सा शासक है जिसको मेवाड़ के उद्धारक, उद्धारक की संज्ञा दी जाती है? आंसर है राणा हमीर, क्यों-, क्योंकि इन्होंने दोबारा से चित्तौड़ को विजय करके और गुहिल वंश की दोबारा से स्थापना की थी, इसीलिए इन्हें मेवाड़ का उद्धारक माना जाता है। थर्टी वन क्वेश्चन है, किस शासक को कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति में विषम घाटी पंचानन कहा गया है? तो ये भी कहा गया है राणा हमीर को। नेक्स्ट देखिए, हमीर ने सिंगोली जो बांसवाड़ा में है इस युद्ध में किसे परास्त किया था? सिंगोली का युद्ध जो है वो किस किस के बीच में हुआ था? राणा, अ, हमीर और मोहम्मद बिन कासिम के बीच में हुआ था सिंगोली का युद्ध, जिसमें हमीर विजयी हुए थे और मोहम्मद बिन कासिम जो है वो पराजित हुआ था। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, महाराणा लाखा मेवाड़ के शासक कब बने? महाराणा लाखा मेवाड़ के शासक कब बने? आंसर है तेरह सौ बयासी ईस्वी में। तेरह सौ बयासी ईस्वी में महाराणा लाखा मेवाड़ के शासक बने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, किस मेवाड़ शासक के समय जावर में चांदी की खान निकली? कौन से मेवाड़ शासक थे जिनके समय में जावर में चांदी की खान निकली? तो राणा लाखा ही थे जिनके समय में जावर में चांदी की खान निकली। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, rajasthan का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? rajasthan का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? आंसर है इसका चूंडा को rajasthan का भीष्म पितामह कहा जाता है, क्योंकि जितना भी राजपाट था उसको त्याग कर वो चले गए थे, ठीक है। और जो स्टोरी है वो मैंने आपको चैप्टर में पढ़ाई ही थी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी सिक्स, मारवाड़ के शासक रणमल की बहन हंसाबाई का विवाह किसके साथ हुआ था? तो रणमल की बहन हंसाबाई का विवाह जो है वो शर्त के अनुसार किसके साथ हुआ था? राणा लाखा के साथ। होना किसके साथ था? चूंडा के साथ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है थर्टी सेवन क्वेश्चन, किस मेवाड़ शासक के समय एक बंजारे ने पिछोला झील का निर्माण करवाया था? किस मेवाड़ शासक के समय एक बंजारे ने पिछोला झील का निर्माण करवाया था? आंसर है राणा लाखा के समय।
अगला है क्वेश्चन थर्टी एट, राणा लाखा व हंसाबाई का पुत्र राणा मोकल मेवाड़ का शासक कब बना? राणा लाखा व हंसाबाई का बेटा राणा मोकल मेवाड़ का शासक कब बना? 1421 ईस्वी में। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी नाइन, चाचा व मेरा ने महपा पवार के साथ मिलकर किस मेवाड़ शासक की हत्या कर दी थी? तो इन दोनों ने मिलकर महपा पवार के साथ मिलकर राणा मोकल की हत्या की थी। राणा मोकल किसके बेटे थे? राणा लाखा के बेटे थे, हंसाबाई के बेटे थे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फोर्टी, किस युद्ध में महाराणा कुंभा ने मालवा के शासक महमूद खिलजी को परास्त कर बंदी बना लिया? तो कौन सा युद्ध था जिसमें महाराणा कुंभा ने मालवा के शासक महमूद खिलजी को परास्त किया था? तो वो था सारंगपुर का युद्ध। ये युद्ध कब हुआ था, ये आंसर आपको बताना है। चैप्टर बहुत अच्छे ही ढंग से हम लोगों ने पढ़ा, तो अब आप बताएँगे कि सारंगपुर का युद्ध जिसमें महाराणा कुंभा विजयी हुए थे, यह मालवा के शासक महमूद खिलजी को परास्त करके हुए थे। तो इस ये जो युद्ध है सारंगपुर का युद्ध, ये कब हुआ था? नेक्स्ट देखिए 41 क्वेश्चन, किस युद्ध में विजय उपलक्ष्य में राणा कुंभा ने कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाया? तो बिल्कुल ये वही युद्ध है सारंगपुर का युद्ध, जिस विजय उपलक्ष्य में राणा कुंभा ने कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाया था। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 42, आवल और बावल की संधि किसके मध्य हुई? आवल बावल की संधि किसके मध्य हुई? तो इसका सही आंसर जो है वो है राणा कुंभा व राणा जोधा, इन दोनों के बीच में आवल बावल की संधि हुई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 43, चंपानेर की संधि किनके बीच में हुई? चंपानेर की संधि किनके बीच में हुई? तो यह संधि गुजरात के कुतुबुद्दीन और मालवा के शासक महमूद खिलजी के बीच में हुई थी। तो इन दोनों ने आपस में ही संधि कर ली थी ताकि क्या कर सकें, ये जो राणा कुंभा है उनको परास्त कर सकें। मेवाड़ में चौरासी में से कितने दुर्गों का निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया? तो पता है हमें कि चौरासी में से बत्तीस दुर्गों का निर्माण जो है वो किसने करवाया? महाराणा कुंभा ने करवाया। क्वेश्चन 45 है, कुंभलगढ़ दुर्ग कहाँ अव्यवस्थित है? कुंभलगढ़ दुर्ग कहाँ है? तो इसका आंसर है राजसमंद में। ठीक है, तो इसका आंसर चित्तौड़गढ़ नहीं लगाना है, कुंभलगढ़ दुर्ग राजसमंद में स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 46, किस मेवाड़ शासक को हिंदू सुरताड़ कहा जाता है? किस मेवाड़ शासक को हिंदू सुरताड़ कहा जाता है? तो ये कहा जाता है राणा कुंभा को।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 47, कुंभलगढ़ दुर्ग का शिल्पी कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुंभलगढ़ दुर्ग का शिल्पी कौन था? तो इसका सही आंसर है मंडन। कुंभलगढ़ दुर्ग का शिल्पी कौन था? मंडन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 48, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति की रचना किसने की? कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति की रचना किसने की? तो इसका सही आंसर है कवि अत्रि और कवि महेश ने कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति की रचना की। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 49, एकलिंग महात्म्य ग्रंथ की रचना किसने की जिससे कुंभा के विद्या अनुरागी होने का प्रमाण मिलता है? एकलिंग महात्म्य ग्रंथ की रचना किसने की? तो इस ग्रंथ में कुंभा के विद्या अनुरागी होने का प्रमाण मिलता है। तो इसका सही आंसर है कान्ह व्यास ने। एकलिंग महात्म्य ग्रंथ की रचना की कान्ह व्यास ने। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 50, संगीत राज, संगीत मीमांसा, सूड प्रबंध ग्रंथ की रचना किसने की? तो इनकी ग्रंथ की रचना जो है वो करने वाले राणा कुंभा। राणा कुंभा ने संगीत राज, संगीत मीमांसा और सूड प्रबंध ग्रंथ की रचना की। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 51, महाराजा धीराज, राव राय, दान गुरु, राजगुरु, हाल गुरु, हिंदू सुरताड़, अभिनव भरताचार्य, इन सभी उपाधियों से किस शासक को जाना जाता है? तो ये इन सभी उपाधियों से जाना जाता है राणा कुंभा को। याद रखना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि दान गुरु के नाम से किस शासक को जाना जाता है या अभिनव भरताचार्य के नाम से किस शासक को जाना जा सकता है। तो ये सभी आपको याद रखने हैं। महाराजा धीराज, राव राय, दान गुरु, राजगुरु, हाल गुरु, हिंदू सुरताड़, अभिनव भरताचार्य, इन सभी उपाधियों से जाना जाता है राणा कुंभा को। अगला देखिए 52 क्वेश्चन है, राणा सांगा मेवाड़ के शासक कब बने? तो राणा सांगा जो है वो मेवाड़ के शासक बने 1509 ईस्वी में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 53, किस युद्ध में राणा सांगा ने 1519 ईस्वी में मालवा के सुल्तान महमूद खिलजी को हराया? तो महमूद खिलजी को हराया राणा सांगा ने गागरोन के युद्ध में 1519 ईस्वी में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 54, किस युद्ध में राणा सांगा ने 1517 ईस्वी में दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को पराजित किया? तो 1517 में होता है खातौली का युद्ध। इस युद्ध में राणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को पराजित किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 55, किस युद्ध में राणा सांगा ने फरवरी 1527 ईस्वी में बाबर की सेना को पराजित किया?
तो खातौली के युद्ध के बाद बयाना का युद्ध 1527 ईस्वी में हुआ, जिसमें राणा सांगा ने बाबर की सेना को हराया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 56, किस युद्ध में बाबर से राणा सांगा की हार हुई? अब राणा सांगा विजयी हुए थे और उसके बाद जो हारे किसमें थे? खानवा के युद्ध में। खानवा के युद्ध में बाबर ने राणा सांगा को पराजित किया था। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 57, राणा सांगा का समाधि स्थल कहाँ बना हुआ है? राणा सांगा का समाधि स्थल कहाँ बना हुआ है? तो इसका सही उत्तर है मांडलगढ़ में। राणा सांगा का समाधि स्थल मांडलगढ़ में बना हुआ है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 58, इतिहास प्रसिद्ध वीरांगना पन्ना धाय, जिसने अपने पुत्र चंदन का बलिदान देकर बनवीर से किसकी रक्षा की थी? तो इसका सही उत्तर है राणा उदय सिंह की। तो उदा की रक्षा की थी पन्ना धाय ने अपने पुत्र चंदन का बलिदान करके। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 59, उदय सिंह का राज्य अभिषेक 1537 ईस्वी में किसके सहयोग से हुआ था? उदय सिंह का राज्य अभिषेक 1537 ईस्वी में किसके सहयोग से हुआ था? तो इसका सही उत्तर है राव मालदेव के सहयोग से। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 60, उदय सिंह ने राव मालदेव के सहयोग से बनवीर की हत्या कर अपनी सत्ता कब हासिल की थी? उदय सिंह ने राव मालदेव के सहयोग से बनवीर की हत्या करके अपनी सत्ता कब हासिल की थी? तो यह 1540 ईस्वी में की थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 61, उदयपुर नगर किसने बसाया? तो नाम से ही याद रख पाएंगे, उदयपुर नगर बसाया राणा उदय सिंह ने। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 62, अकबर ने जयमल और फत्ता की हाथी पर सवार मूर्तियां कहाँ लगवाई थी? अकबर ने जयमल और फत्ता की हाथी पर सवार मूर्तियां कहाँ लगवाई थी? तो उन्होंने, अकबर ने आगरा के किले के बाहर जयमल और फत्ता की हाथी की सवार मूर्तियां लगवाई। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 63, महाराणा प्रताप का जन्म कब हुआ था? महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था 9 मई 1540 ईस्वी में। महाराणा प्रताप का जन्म कब हुआ? 9 मई 1540 ईस्वी में। नेक्स्ट है 64 क्वेश्चन, अकबर ने 1572 से 1576 ईस्वी के बीच प्रताप के पास 4 शिष्टमंडल भेजे थे।
उनका सही क्रम क्या है? तो ये हमें बहुत अच्छे से पता है। इसका सही क्रम क्या है? जलाल खां, मान सिंह, भगवान दास और टोडरमल, जमा भटो, ठीक है। ऐसे हमने इसको याद भी किया था और अब हमें ये याद भी हो चुका है। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 65, मुगल सेना और महाराणा प्रताप के बीच हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? तो ये युद्ध जो है वो हुआ 18 जून 1576 ईस्वी में। कहीं पर आपको 21 जून भी मिलेगा, लेकिन RBSE की बुक के अकॉर्डिंग आपको करना है 18 जून। 18 जून 1576 को हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। नेक्स्ट है 66 क्वेश्चन, किस विद्वान ने हल्दी घाटी के युद्ध को खमनौर का युद्ध कहा? तो कौन से विद्वान ने हल्दी घाटी के युद्ध को खमनौर का युद्ध कहा? ये कहा अबुल फजल ने। किसने कहा? अबुल फजल ने कहा हल्दी घाटी के युद्ध को खमनौर का युद्ध। नेक्स्ट देखिए, हल्दी घाटी के युद्ध को ही गोगुंदा का युद्ध किसने कहा? तो खमनौर का युद्ध कहने वाले अबुल फजल थे और गोगुंदा का युद्ध कहा हल्दी घाटी के युद्ध को बदायूनी ने। किसने कहा? बदायूनी ने कहा हल्दी घाटी के युद्ध को गोगुंदा का युद्ध। नेक्स्ट है 68 क्वेश्चन, हल्दी घाटी के युद्ध में मुगल सेना के हरावल दस्ते का नेतृत्व किसने किया? तो मुगल सेना के हरावल दस्ते का नेतृत्व करने वाले जगन्नाथ कछवाहा। मुगल सेना के हरावल दस्ते का नेतृत्व किया जगन्नाथ कछवाहा ने हल्दी घाटी के युद्ध में। इसके बाद प्रताप की सेना के हरावल दस्ते का नेतृत्व जो है वो किया था हकीम खां सूर ने। ठीक है, जगन्नाथ कछवाहा मुगलों की तरफ से और महाराणा प्रताप की सेना के हकीम खां सूर ने हरावल दस्ते का नेतृत्व किया। नेक्स्ट है 1582 ईस्वी में दिवेर का युद्ध किस किस के बीच में हुआ? 1582 ईस्वी में दिवेर का युद्ध किस किस के बीच में हुआ? तो यह हुआ महाराणा प्रताप के पुत्र अमर सिंह और सुल्तान खां के बीच में। महाराणा प्रताप के पुत्र अमर सिंह और सुल्तान खां के बीच में हुआ दिवेर का युद्ध 1582 ईस्वी में। नेक्स्ट देखिए 71 क्वेश्चन, किस वर्ष के बाद अकबर ने प्रताप के विरुद्ध अभियान नहीं भेजा? तो काफी अभियान जो हैं वो अकबर ने प्रताप के विरुद्ध भेजे ताकि वो अपनी अधीनता स्वीकार कर ले अकबर की, लेकिन कब नहीं भेजा? 1585 ईस्वी में नहीं भेजा। नेक्स्ट है 72 क्वेश्चन, प्रताप ने पंद्रह में अपनी राजधानी किसे बनाई? तो अंतिम राजधानी जो है वो प्रताप ने पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में बनाई चावंड को।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 73, महाराणा प्रताप की मृत्यु कब हुई? महाराणा प्रताप की मृत्यु जो है वो हुई 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में। तो देखिए कई बार हमसे गलती हो जाती है याद करने में, तो थोड़ा सा याद रख सकते हैं कि महाराणा प्रताप का जन्म जो है वो गर्मियों में यानी 9 मई, ठीक है, और मृत्यु जो है वो सर्दियों में 19 जनवरी। ऐसे भी थोड़ा सा आपको याद रह जाएगा। तो महाराणा प्रताप की मृत्यु जो है वो कब हुई? 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में। अगला है, किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा जाता है? तो मेवाड़ का मैराथन कहा जाता है दिवेर के युद्ध को। दिवेर के युद्ध को क्या कहा जाता है? मेवाड़ का मैराथन। नेक्स्ट है, मेवाड़ और मुगल संधि किस महाराणा के समय हुई? मेवाड़ और मुगल संधि जो है वह किस महाराणा के समय हुई? तो महाराणा प्रताप के बेटे राणा अमर सिंह के समय में जनवरी 1615 ईस्वी में मेवाड़ और मुगल संधि हुई। नेक्स्ट देखिए 76 क्वेश्चन, जहांगीर ने मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए किसके नेतृत्व में सेना भेजी? जहांगीर ने मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए किसके नेतृत्व में सेना भेजी? तो उन्होंने भेजा था शहजादा खुर्रम को, ठीक है, शहजादा खुर्रम को भेजा था जहांगीर ने मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए। नेक्स्ट है 77 क्वेश्चन, राणा राज सिंह और औरंगजेब के बीच शत्रुता होने का क्या कारण था? तो राणा राज सिंह और औरंगजेब के बीच, तो इसका कारण जो था वो ये था, किशनगढ़ की राजकुमारी चारुमती से विवाह करना चाहता था औरंगजेब, लेकिन विवाह हुआ था राज सिंह के साथ। इसके अलावा जजिया कर का विरोध यह भी राज सिंह कर रहे थे, जो कि औरंगजेब ने दोबारा से लगा दिया था अकबर के बाद। अकबर ने जजिया कर की समाप्ति कर दी थी, औरंगजेब ने दोबारा से प्रारंभ कर दिया था। मारवाड़ और मुगल संघर्ष में राज सिंह का मारवाड़ का साथ देना यह भी औरंगजेब को पसंद नहीं आया और इस वजह से क्या हुआ है, राज सिंह और औरंगजेब के बीच में शत्रुता। गोमती नदी के पानी को रोककर राजसमंद झील का निर्माण किसने कराया? गोमती नदी के पानी को रोककर राजसमंद झील का निर्माण करवाने वाले याद रखना है राज सिंह। राजसमंद झील का निर्माण करने वाले कौन है? राज सिंह। नेक्स्ट देखिए 79 क्वेश्चन है, संसार का सबसे बड़ा शिलालेख राज प्रशस्ति किसने लिखवाया था? तो संसार का सबसे बड़ा शिलालेख राज प्रशस्ति लिखवाने वाले राज सिंह थे, ठीक है, याद रखना है, राज प्रशस्ति राज सिंह ने लिखवाई।
राज प्रशस्ति कितने काले संगमरमर पत्थरों पर लिखी गई है? राज प्रशस्ति कितने काले संगमरमर पत्थरों पर लिखी गई है? 25 काले संगमरमर पत्थर पर लिखी गई है राज प्रशस्ति। ठीक है, तो इस तरीके से हमने 80 क्वेश्चन किए हैं। मेवाड़ का इतिहास आपका complete हो चुका है। आज हम करने वाले हैं मारवाड़ के शासकों के क्वेश्चन आंसर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। क्वेश्चन वन है, राठौड़ों की उत्पत्ति के संबंध में किसने राठौड़ों को ब्राह्मण भल्ले राव की संतान कहा? राठौड़ों की उत्पत्ति के संबंध में किसने राठौड़ों को ब्राह्मण भल्ले राव की संतान कहा? तो सही आंसर है दयाल दास ने। दयाल दास ने कहा कि राठौड़ जो है वो ब्राह्मण भल्ले राव की संतान है। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, राठौड़ों की उत्पत्ति के संबंध में कर्नल जेम्स टॉड ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि राठौड़ जो हैं वो कन्नौज से आने वाली शाखा है और राठौड़ सूर्यवंशी हैं। ठीक है, ये कहने वाले हैं कर्नल जेम्स टॉड कि रा-, राठौड़ जो हैं वो कन्नौज से आने वाली एक शाखा है और यह सूर्यवंशी हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, सबसे पहले किसने गुर्जर प्रतिहारों को हराकर जोधपुर पर अधिकार कर लिया था? तो आंसर है राव सीहा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, मंडोर को सबसे पहले किस राठौड़ राजा ने अपनी राजधानी बनाया? मंडोर को सबसे पहले किस राठौड़ राजा ने अपनी राजधानी बनाया? तो इसका सही आंसर है राव चूंडा ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, जोधपुर की चांद बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? जोधपुर में चांद बावड़ी का निर्माण जो है वो किसने करवाया था? तो यह करवाया था राव चूंडा की रानी चांद कंवर ने। ठीक है, तो इनके नाम से ही चांद बावड़ी नाम रखा गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, राव रणमल की बहन हंसाबाई का विवाह किसके साथ हुआ था? राव रणमल की बहन हंसाबाई का विवाह जो है वह किसके साथ हुआ था? तो हम जानते हैं कि मेवाड़ के महाराणा लाखा के साथ हुआ था हंसाबाई का विवाह, जिनसे जो पुत्र पैदा हुआ था उसका नाम था मोकल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, जोधपुर नगर किसने बसाया? जोधपुर नगर बसाया राव जोधा ने। तो याद रहेगा बीकानेर राव बीकानेर और जोधपुर नगर राव जोधा ने बसाया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एट, जोधपुर नगर कब बसाया गया? जोधपुर नगर कब बसाया गया? तो चौदह सौ उनसठ ईस्वी में, चौदह सौ उनसठ ईस्वी में जोधपुर नगर बसाया गया राव जोधा के द्वारा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, जोधपुर को सबसे पहले किसने अपनी राजधानी बनाया? तो राजधानी जो है वो राव जोधा ने ही बनाया। जोधपुर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाया राव जोधा ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, राव जोधा ने अपनी पुत्री श्रृंगारी देवी का विवाह जो है किसके साथ किया था?
तो राव जोधा ने अपनी पुत्री का विवाह जो है वह किया था रा, राव कुंभा के पुत्र रायमल के साथ। तो यह आवल बावल की जो संधि है तो ये आपको पता है, राव जोधा ने अपनी पुत्री का विवाह जो है वह राव कुंभा के पुत्र रायमल के साथ किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, 1532 ईस्वी में राव मालदेव ने बहादुर शाह के आक्रमण से किसकी सहायता की थी? तो राव मालदेव ने राणा विक्रमादित्य की सहायता की थी, बहादुर शाह के आक्रमण से बचाया था उनको, ठीक है। तो राव मालदेव ने 1532 ईस्वी में राणा विक्रमादित्य की सहायता बहादुर शाह के आक्रमण से की थी। इतिहास में रूठी रानी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? इतिहास में रूठी रानी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो राव मालदेव की रानी उमादे, जो कि रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, राव मालदेव से रूठ कर रूठी रानी कहाँ चली गई थी? राव मालदेव से रूठ कर रूठी रानी जो है वो कहाँ रहने चली गई थी? तो वे अजमेर का जो तारागढ़ दुर्ग है, ठीक है, वहां चली गई थी। तो बूंदी के तारागढ़ में नहीं, अजमेर के तारागढ़ दुर्ग में रूठी रानी चली गई थी राव मालदेव से रूठ कर। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर्टीन, राव मालदेव ने किन किन राज्यों पर अधिकार कर अपने कब्जे में लिया था? तो राव मालदेव ने किन किन राज्यों को अपने अधिकार में लिया था? मेड़ता के शासक वीरमदेव और बीकानेर के राव जैतसी, इनके राज्यों पर अपना अधिकार किया था राव मालदेव ने। क्वेश्चन फिफ्टीन है, राव मालदेव और शेरशाह सूरी के मध्य कौन सा युद्ध हुआ था? तो कई बार हम देख चुके हैं कि गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था राव मालदेव और शेरशाह सूरी के बीच में। यह 1544 ईस्वी में यह युद्ध जो है वो होता है। कौन सा? गिरी सुमेल का युद्ध। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जैता और कूपा वीर किसके सेनापति थे? तो ये राव मालदेव के ही सेनापति थे, जैता और कूपा। राव चंद्रसेन के समय अकबर ने किसके नेतृत्व में सेना भेजकर मारवाड़ पर अधिकार किया था? राव चंद्रसेन के समय अकबर ने किसके नेतृत्व में सेना भेजकर मारवाड़ पर अधिकार किया था? तो अकबर ने भेजा था हुसैन कुली को। उसके नेतृत्व में पंद्रह ईस्वी में इसने मारवाड़ पर अधिकार किया था। अगला है, अकबर का जोधपुर का शासन किसे सौंपा था? अकबर ने जोधपुर का शासन किसे सौंपा था? तो ये सौंपा था बीकानेर के राय सिंह को। ठीक है, यहाँ थोड़ा सा सही कर लेना है आपको। अकबर ने जोधपुर का शासन बीकानेर के राय सिंह को सौंपा था।
जोधपुर छोड़ने के बाद राव चंद्रसेन कहाँ से मुगलों का मुकाबला किया? जोधपुर छोड़ने के बाद राव चंद्रसेन ने मुगलों का मुकाबला कहाँ से किया? तो जोधपुर छोड़ने के बाद वो भाद्राजून गए, भाद्राजून के बाद वो शिवाना चले गए, उसके बाद वो रामपुरा पहाड़ों में चले गए, लेकिन उन्होंने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस इतिहासकार ने राव चंद्रसेन की तुलना महाराणा प्रताप से की? तो राव चंद्रसेन की तुलना जो है महाराणा प्रताप से की डॉक्टर विश्वेश्वरनाथ रेऊ ने, डॉक्टर विश्वेश्वरनाथ रेऊ ने। उन्होंने कहा कि राव चंद्रसेन मारवाड़ में, उसी तरीके से मेवाड़ में महाराणा प्रताप। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी वन, किस शासक को मारवाड़ का प्रताप कहा जाता है? तो हमने अभी लास्ट क्वेश्चन में ही ये चीज देख ली है कि राव चंद्रसेन को ही मारवाड़ का प्रताप कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन ट्वेंटी टू, राव चंद्रसेन ने अकबर की अधीनता कब स्वीकार की? राव चंद्रसेन ने अकबर की अधीनता कब स्वीकार की? तो हम जानते हैं इसको बहुत अच्छे से कि कभी भी स्वीकार नहीं की। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, किस अवधि में मुगल प्रशासन ने मारवाड़ को खालसा घोषित किया था? तो मुगल प्रशासन ने मारवाड़ को पंद्रह सौ इक्यासी से पंद्रह सौ तिरासी तक खालसा घोषित किया था। अकबर ने राव चंद्रसेन के भाई उदय सिंह को जोधपुर का शासन कब सौंपा? तो इन्होंने उदय सिंह को जोधपुर का शासन शासन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में सौंपा था। किसने? अकबर ने। किसे? उदय सिंह को। कौन थे उदय सिंह? राव चंद्रसेन के भाई। मोटा राजा उदय सिंह ने अपनी पुत्री जोधाबाई का विवाह किससे किया? तो मोटा राजा उदय सिंह ने अपनी पुत्री जोधाबाई का विवाह किया था अकबर के बेटे जहांगीर से। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स, जोधाबाई का वास्तविक नाम क्या था? तो इनका वास्तविक नाम था जगत गोसाई। जोधाबाई का वास्तविक नाम क्या था? जगत गोसाई। आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, बहुत ही आसान प्रश्न है। खुर्रम शाहजहां किस रानी से उत्पन्न पुत्र था? तो शाहजहां की मां कौन थी? मोटा राजा उदय सिंह की बेटी जगत गोसाई। ठीक है, तो मोटा राजा उदय सिंह की जो बेटी थी उनसे ही पुत्र का जन्म हुआ था जिसका नाम था खुर्रम, जो बाद में शाहजहां के नाम से जाने गए।
अपनी पुत्री का विवाह जहांगीर से करने पर अकबर को मोटा राजा उदय सिंह को कितनी मनसबदारी दी? अपनी पुत्री का विवाह जब जहांगीर से करने पर अकबर ने मोटा राजा उदय सिंह को कितनी मनसबदारी दी? तो उन्होंने एक हज़ार मनसबदारी दी राजा उदय सिंह को। किसने? अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन 29 शाहजहां ने महाराजा जसवंत सिंह प्रथम को राज्य अभिषेक के अवसर पर कितना जात और सवार का मनसब दिया? तो आंसर है यहाँ चार हज़ार जात व सवार और इसके साथ राजा का खिताब। ये सब किसको दिया शाहजहां ने? महाराजा जसवंत सिंह प्रथम को। महाराजा जसवंत सिंह मुगलों की ओर से आगरा का प्रबंध कब सौंपा गया? महाराजा जसवंत सिंह को मुगलों की ओर से आगरा का प्रबंध कब सौंपा गया? तो यह 1645 ईस्वी में सौंपा गया। मुगल उत्तराधिकार युद्ध में महाराजा जसवंत सिंह ने किसका साथ दिया? मुगल उत्तराधिकार युद्ध में महाराजा जसवंत सिंह सिंह ने साथ दिया था दारा शिकोह का। ठीक है तो औरंगज़ेब और उनके भाइयों के बीच में उत्तराधिकार का संघर्ष चल रहा था। औरंगज़ेब और दारा शिकोह में से दारा शिकोह का साथ दिया महाराजा जसवंत सिंह ने। मुहणोत नैणसी किस राठौड़ नरेश का शासन मंत्री था? मुहणोत नैणसी किस राठौड़ नरेश का शासन मंत्री था? तो आंसर है, ये महाराजा जसवंत सिंह प्रथम के ही शासन मंत्री थे। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, मारवाड़ रे परगना री विगत ख्यात के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर है मुहणोत नैन्सी। मुहणोत नैन्सी द्वारा जो ख्यात लिखा गया था मारवाड़ रा परगना री विगत। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, भाषा भूषण ग्रंथ की रचना किसने की? भाषा भूषण ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो इसका सही उत्तर है महाराजा जसवंत सिंह ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी फाइव, औरंगज़ेब ने महाराजा जसवंत सिंह को शिवाजी के विरुद्ध कब भेजा था? तो औरंगज़ेब ने जसवंत सिंह को भेजा सोलह ईस्वी में शिवाजी के विरुद्ध। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स क्वेश्चन, राव बीका ने बीकानेर नगर कब बसाया? तो राव जोधा ने जोधपुर नगर बसाया, वहीं राव बीका ने 1488 में बीकानेर नगर बसाया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, राव बीका ने किससे विवाह कर जांगल प्रदेश में अपनी स्थिति को मज़बूत किया? तो राव बीका का जो विवाह है वह हुआ था राव शेखा की पुत्री, पुंगल के राव शेखा की पुत्री से राव बीका ने विवाह किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, बीकानेर के देशनोक का प्रसिद्ध करणी माता का मंदिर किसने बनाया? तो करणी माता का मंदिर जो कि देशनोक बीकानेर में है, इसे बनाया राव बीका ने।
नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी नाइन, राव लूणकरण ने किस शासक को पराजित किया था? तो इसका सही उत्तर है राव लूणकरण ने नागौर के शासक मोहम्मद खां को पराजित किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर्टी, किस ग्रंथ में राव लूणकरण को कलयुग का कर्ण कहा गया है? तो वो कौन सा ग्रंथ है जिसमें कलयुग का कर्ण राव लूणकरण को कहा गया? तो ये कहा गया बीठू सूचा का राव जैतसीरो छंद के अंतर्गत राव लूणकरण को कलयुग का कर्ण कहा गया। क्वेश्चन 41 है, लूणकरण सर झील का निर्माण किसे माना जाता है? लूणकरण झील का जो निर्माता है, इसका निर्माण जो है वो किसने करवाया? तो इसका सही आंसर है राव लूणकरण ने अपने ही नाम से लूणकरण सर झील का निर्माण करवाया। नेक्स्ट है 42 क्वेश्चन, किस ग्रंथ में बीकानेर के लूणकरण की तुलना दानवीर कर्ण से की गई है? तो उस ग्रंथ का नाम है कर्मचंद्र वंशोत्कीर्तन काव्यम। कर्मचंद्र वंशोत्कीर्तन काव्यम, इसमें लूणकरण की तुलना दानवीर कर्ण से की गई है। 43 क्वेश्चन है, पाहेबा जोधपुर का युद्ध कब हुआ? पाहेबा जो कि जोधपुर में है, ये युद्ध कब हुआ? तो इसका सही आंसर है 1441 ईस्वी में राव जैतसी और मालदेव के बीच में पाहोबा का युद्ध हुआ। डेट याद रखनी है, इंपॉर्टेंट, 1541 ईस्वी में। मुगलों की अधीनता स्वीकार करने वाला पहला राठौड़ शासक कौन था? तो सबसे पहला राठौड़ शासक, यहाँ पर राठौड़ शासक पूछा गया है, तो सबसे पहले अधीनता स्वीकार की राव कल्याणमल ने, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, बेली किशन रुक्मणी री नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? बेली किशन रुक्मणी री नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो आंसर है पृथ्वीराज राठौड़। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 46, अकबर ने राव कल्याणमल के पुत्र राय सिंह को जोधपुर का प्रशासक कब बनाया था? तो इसका सही आंसर है 1572 ईस्वी में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 47, राय सिंह महाराजा धीराज की उपाधि धारण कर बीकानेर के शासक कब बने? राय सिंह बीकानेर के शासक कब बने? तो आंसर है 1574 ईस्वी में। नेक्स्ट है 48 क्वेश्चन, किस शासक ने जूनागढ़ किले के दरवाजे पर वीर जयमल और फत्ता की मूर्ति लगवाई थी? तो इसका सही आंसर है बीकानेर के राय सिंह ने जूनागढ़ किले के दरवाजे पर वीर जयमल और फत्ता की मूर्ति लगवाई थी।
अगला है 49 क्वेश्चन, मुंशी देवी प्रसाद ने किस नरेश को राजपुताने का कर्ण की संज्ञा दी? यहाँ क्या पूछा है कि मुंशी देवी प्रसाद ने किस नरेश को राजपुताने का कर्ण की संज्ञा दी है? तो इसका सही आंसर है राव राय सिंह। किसको दी है? राव राय सिंह। और वहीं इससे पहले हमने बात की थी कि बीठू सूजा का जो राव जैतसी छंद है ग्रंथ, उसमें राव लूणकरण को कलयुग का कर्ण कहा गया था। ठीक है, दोनों को याद रखना है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 50, मतीरे की राड़ युद्ध किसके मध्य हुआ था? तो इसकी स्टोरी जो है वो मैंने आपको जब चैप्टर पढ़ रहे थे वहां अच्छे से बताई थी। तो ये युद्ध जो है वो हुआ था 1642 से 1644 तक चला था। राव करण सिंह और नागौर के शासक अमर सिंह के बीच में हुआ था। नेक्स्ट है चिंतामणि भट्ट ने अपने ग्रंथ सुख सप्तशती में किसे जालंधर का बादशाह कहा? चिंतामणि भट्ट ने अपने ग्रंथ सुख सप्तशती में किसे जालंधर का बादशाह कहा? तो ये कहा राव करण सिंह को। किसे कहा? राव करण सिंह को चिंतामणि भट्ट ने अपने ग्रंथ सुख सप्तशती में जालंधर का बादशाह कहा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 52, साहित्य कल्पद्रुम ग्रंथ किसने लिखा? साहित्य कल्पद्रुम ग्रंथ किसने लिखा? तो ये ग्रंथ लिखा राव करण सिंह ने। किसने लिखा? राव करण सिंह ने। अगला है राव करण सिंह के दरबारी विद्वान गंगानंद मैथिल ने कौन से ग्रंथ लिखे? राव करण सिंह के दरबारी विद्वान गंगानंद मैथिल ने कौन से ग्रंथ लिखे? तो उन्होंने कर्णभूषण और डाकिनी ये दोनों ग्रंथ लिखे। किसने लिखे? गंगानंद मैथिल ने। कौन थे ये? राव करण सिंह के दरबारी विद्वान थे।
पढ़ने वाले हैं शाकंभरी और अजमेर चौहान वंश के व उनके प्रतापी शासक। चलिए स्टार्ट करते हैं। अचलेश्वर मंदिर लेख में शाकंभरी के चौहानों की उत्पत्ति किन से बताई गई है? अचलेश्वर मंदिर लेख में शाकंभरी के चौहानों की उत्पत्ति किन से बताई गई है? तो ये बताई गई है कि वे चंद्रवंशी थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, डॉक्टर दशरथ शर्मा के मतानुसार शाकंभरी के चौहानों की उत्पत्ति किन से बताई गई है? तो शाकंभरी के चौहानों की उत्पत्ति के संबंध में हमने देखा कि अचलेश्वर मंदिर लेख में बताया गया है कि वे चंद्रवंशी थे। वहीं डॉक्टर दशरथ शर्मा कहते हैं कि ये ब्राह्मण वंश से थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन थ्री, किस शिलालेख में चौहानों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण माना गया है? किस शिलालेख में चौहानों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण माना गया है? तो इसका सही आंसर है बिजोलिया शिलालेख। बिजोलिया शिलालेख में बताया गया है कि चौहान जो है वो वत्स गोत्रीय ब्राह्मण हैं।
नेक्स्ट है, बिजोलिया शिलालेख के अनुसार ही सांबर झील का निर्माता कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सांबर झील का निर्माता जो है वो है वासुदेव चौहान। तो यह किसमें बताया गया है? बिजोलिया शिलालेख के अनुसार। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा कि बिजोलिया शिलालेख के अनुसार सांबर झील का निर्माता वासुदेव चौहान है। नेक्स्ट देखिए, हर्षनाथ लेख में किस प्रतापी चौहान नरेश की विजयों का उल्लेख है? हर्षनाथ लेख में किस प्रतापी चौहान नरेश की विजयों का उल्लेख है? आंसर है विग्रहराज द्वितीय। विग्रहराज द्वितीय। चौहान प्रारंभ में गुर्जर प्रतिहारों के सामंत थे। चौहानों को सबसे पहले किसने गुर्जर प्रतिहारों से मुक्त कराया? तो वो शासक थे गुवक प्रथम, जिन्होंने गुर्जर प्रतिहारों से चौहानों को मुक्त कराया। नेक्स्ट देखिए, किस चौहान नरेश ने गुजरात के चालुक्य नरेश मूल राज को परास्त किया? तो किस चौहान नरेश ने गुजरात के चालुक्य नरेश मूल राज को परास्त किया? इसका सही उत्तर है विग्रहराज द्वितीय। विग्रहराज द्वितीय, जिनको हर्षनाथ लेख में उनकी विजयों का उल्लेख जो है वो किया गया है। किसका? विग्रहराज द्वितीय का। अगला देखिए, पृथ्वीराज विजय किस शासक को वैरीघट कहा गया? पृथ्वीराज विजय में किस शासक को वैरीघट या शत्रु संहारक कहा गया? आंसर है गोविंद तृतीय। किसे कहा गया? गोविंद तृतीय को। गजनी शासक को मारवाड़ में आगे बढ़ने से किसने अपनी शक्ति से रोका? गजनी शासक को मारवाड़ में आगे नहीं बढ़ने दिया तो वो चौहान राजा गोविंद तृतीय, जिन्हें क्या कहा गया था? अभी हमने देखा पृथ्वीराज विजय में वैरीघट कहा गया। अजय राज चौहान शासक कब बने? अजय राज चौहान शासक कब बने? तो सही आंसर है 1105 ईस्वी में अजय राज चौहान शासक बने और जिन्होंने अजय मेरू दुर्ग या अजय नगर बसाया था। अजमेर नगर किसने बसाया? तो हमने देखा कि अजय राज चौहान 1113 ईस्वी में अजमेर नगर बसाया। अजय राज चौहान ने अजय प्रिय द्रम सिक्के चलाए जो किस धातु से बनाए गए थे? अजय राज चौहान ने अजय प्रिय द्रम सिक्के चलाए जो तांबे और चांदी इनके बने हुए थे। चांदी और तांबे के सिक्के चलाए अजय राज चौहान ने।
किस चौहान नरेश ने अजमेर में आना सागर झील का निर्माण करवाया? तो वो कौन से चौहान शासक थे अजमेर के जिन्होंने अजमेर में आना सागर झील का निर्माण करवाया? तो इसका सही आंसर है अर्णोराज। अर्णोराज ने अजमेर में आना सागर झील का निर्माण करवाया। पुष्कर में बराह मंदिर का निर्माण किसने कराया? तो वो अर्णोराज ही थे जिन्होंने अजमेर में आना सागर झील और पुष्कर में बराह मंदिर का निर्माण करवाया। प्रसिद्ध विद्वान देवबोध एवं धर्मघोष को किस चौहान नरेश ने सम्मानित किया? प्रसिद्ध विद्वान देवबोध और धर्मघोष को किस चौहान नरेश ने सम्मानित किया? तो वो अर्णोराज चौहान थे जिन्होंने प्रसिद्ध विद्वान देवबोध और धर्मघोष को सम्मानित किया। वह चौहान शासक जिसने तोमर को पराजित कर दिल्ली पर सबसे पहले अधिकार किया था। तो दिल्ली पर सबसे पहले अधिकार करने वाले चौहान शासक जिन्होंने तोमरों को पराजित किया वो थे विग्रहराज चतुर्थ। विग्रहराज चतुर्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है ये, आपको याद रखना है। विग्रहराज चतुर्थ जिनको बीसल देव भी कहते हैं। किस चौहान नरेश को जयानक भट्ट ने कवि बांधव कहा? किस चौहान नरेश को जयानक भट्ट ने कवि बांधव कहा? तो इसका सही आंसर है विग्रहराज चतुर्थ। इनको कवि बांधव किसने कहा? जयानक भट्ट ने। हरिकेली नाटक की रचना किसने की थी? हरिकेली नाटक की रचना किसने की थी? तो इसका सही आंसर है विग्रहराज चतुर्थ ने हरिकेली नाटक की रचना की थी। ललित विग्रहराज नाटक की रचना किसने की थी? तो इसका सही आंसर है ललित विग्रहराज नाटक की रचना सोमदेव ने की थी। याद रखना है, थोड़ा सा ही अंतर है कि सोमदेव ने तो ललित विग्रहराज नाटक की रचना की, इसके अलावा हमने अभी देखा हरिकेली नाटक की रचना जो है वो की विग्रहराज चतुर्थ ने। किस चौहान शासक ने गजनी के खुसरू शाह को पराजित किया? तो वो कौन थे चौहान शासक जिसने गजनी के खुसरू शाह को पराजित किया? तो वे विग्रहराज चतुर्थ ही थे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 21, किस चौहान शासक को बीसल देव भी कहा जाता है? तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि विग्रहराज चतुर्थ को बीसल देव के नाम से जाना जाता है।
नेक्स्ट देखिए, अजमेर में बीसलदेव द्वारा बनाई गई संस्कृत पाठशाला को तुड़वाकर किसने वहां पर ढाई दिन का झोपड़ा बनाया? तो बीसलदेव यानी विग्रहराज चतुर्थ ने संस्कृत पाठशाला बनवाई अजमेर में, जिसको तुड़वाया कुतुबुद्दीन ऐबक ने और वहां पर ढाई दिन का झोपड़ा बनाया। किस चौहान नरेश ने बीसलपुर कस्बा बसाकर बीसलपुर झील का निर्माण करवाया? तो यहाँ नाम से ही पता लग रहा है कि बीसलदेव ने, विग्रहराज चतुर्थ ने बीसलपुर कस्बा बसाया और वहां बीसलपुर झील का निर्माण करवाया। किस चौहान शासक का समय सपाल दक्ष का स्वर्ण युग कहा जाता है? सपाल दक्ष का स्वर्ण युग कहा जाता है विग्रहराज चतुर्थ के समय को। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 25, किसने कहा कि जब विग्रहराज चतुर्थ की मृत्यु हो गई तो कवि बांधव की उपाधि ही निरर्थक हो गई, क्योंकि इस उपाधि को धारण करने की क्षमता किसी में नहीं थी। तो ये शब्द जो है वह विग्रहराज चतुर्थ के लिए किसने कहे कि जो कवि बांधव की उपाधि है वो निरर्थक ही हो जाएगी यदि विग्रहराज की मृत्यु हो गई तो। तो ये कहने वाले थे जयानक। कौन थे? जयानक। नेक्स्ट है क्वेश्चन 26, पृथ्वीराज चौहान तृतीय शासक कब बने? तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय शासक बने 1177 ईस्वी में। नेक्स्ट है 27 क्वेश्चन, जब पृथ्वीराज चौहान शासक बने तब उनकी आयु कितनी थी? जब पृथ्वीराज चौहान शासक बने तो उनकी उम्र कितनी थी? तो उनकी उम्र थी उस वक्त 11 वर्ष और शासक कब बने? 1177 ईस्वी में। पृथ्वीराज चौहान के शासनकाल की प्रथम विजय कौन सी थी? तो सबसे पहले उन्होंने विजय किया था सतलज प्रदेश के भंडारकों को पराजित कर। पृथ्वीराज चौहान ने सबसे पहले सतलज प्रदेश के भंडारकों को पराजित किया और अपनी प्रथम विजय की। तराइन का पहला युद्ध कब हुआ? तो सभी जानते हैं कि ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में तराइन का प्रथम युद्ध होता है और नेक्स्ट तराइन का जो दूसरा युद्ध है वह एक साल बाद ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में होता है। तो में हम रणथंभौर के चौहान शासकों के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक किसे माना जाता है? रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक किसे माना जाता है? तो यहाँ आंसर रहेगा गोविंद राज को। गोविंद राज ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में रणथंभौर में चौहानों की नींव रखते हैं। ये पृथ्वीराज तृतीय इनके पुत्र हैं, जो आपको पता है लास्ट वीडियो में हमने पृथ्वीराज तृतीय और मोहम्मद गौरी के बीच में जो तराइन का युद्ध हुआ था उसके बारे में बात की थी, तो उन्हीं के पुत्र हैं गोविंद राज। तो गोविंद राज ने रणथंभौर में चौहान वंश की नींव रखी।
रणथंभौर के किस चौहान नरेश ने नासिरुद्दीन की सेना को रणथंभौर नहीं जीतने दिया? इसका सही आंसर है जैत्र सिंह। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी थ्री, रणथंभौर के किस शासक का संघर्ष दिल्ली के इल्तुतमिश से हुआ था? रणथंभौर के किस शासक का संघर्ष दिल्ली के इल्तुतमिश से हुआ था? तो इसका आंसर जो है वो है वीर नारायण। अब वीर नारायण कौन थे ये भी आपको पता होना चाहिए कि जो रणथंभौर के चौहान वंश के संस्थापक गोविंद राज थे, उनकी उत्तराधिकारी थे वाल्लड़, प्रहलाद और वीर नारायण, तीन थे, जिसमें से वीर नारायण जो थे इनका संघर्ष होता है दिल्ली के इल्तुतमिश से। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी फोर, रणथंभौर के किस शासक ने मेवाड़ के शासक समर सिंह को पराजित किया था? तो वो रणथंभौर के कौन से शासक थे जिन्होंने मेवाड़ के समर सिंह को पराजित किया था? तो यहाँ जो आंसर है वो रहेगा हमीर चौहान। ठीक है, हमीर चौहान जो कि बहुत प्रतापी शासक थे, इन्होंने आबू, काठियावाड़, पुष्कर, चंपा, धार इन सभी राज्यों को जीता था और मेवाड़ के शासक जो समर सिंह थे इनको भी परास्त किया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी फाइव, बारह सौ इक्यानवे में जब जलालुद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था तब रणथंभौर के किस चौहान शासक ने उसे पराजित किया था? तो ये क्वेश्चन जो है इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि जलालुद्दीन खिलजी और रणथंभौर के किस शासक के बीच बारह सौ इक्यानवे में युद्ध होता है, तो वह है हमीर चौहान। ठीक है, बारह सौ इक्यानवे में हमीर चौहान थे उस वक्त रणथंभौर के चौहान शासक और जलालुद्दीन खिलजी ने बारह सौ इक्यानवे में आक्रमण किया था। हमीर चौहान के अलाउद्दीन के किस विद्रोहियों को शरण दी जिससे अलाउद्दीन नाराज हुआ? तो ये स्टोरी जो है वो हमने चैप्टर में बहुत अच्छे से देखी थी कि अलाउद्दीन खिलजी के जो दो विद्रोही थे वो हमीर चौहान के यहाँ आकर शरण लेते हैं रणथंभौर में, जिससे अलाउद्दीन खिलजी नाराज हो जाता है। वो दो थे मोहम्मद शाह और केहबू, मोहम्मद शाह और केहबू, जिनको हमीर चौहान ने शरण दी थी। प्रथम बार अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर कब आक्रमण किया था? तो इसका सही आंसर है बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। देखिए जलालुद्दीन खिलजी जो अलाउद्दीन खिलजी के चाचा थे, तो उन्होंने आक्रमण बारह सौ इक्यानवे में किया था, उन्हें सफलता नहीं मिली। अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण पहली बार किया बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में।
प्रथम बार रणथंभौर हारने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने दोबारा रणथंभौर पर आक्रमण किया, तो वो कब किया? 1299 में रणथंभौर पर आक्रमण किया अलाउद्दीन खिलजी ने, लेकिन वो विजयी नहीं हुआ। दोबारा से आक्रमण करता है वो 1301 ईस्वी में। तो सीक्वेंस थोड़ा याद रखना है आपको। बारह सौ इक्यानवे में जलालुद्दीन खिलजी ने किया था, 1299 में पहली बार रणथंभौर पर आक्रमण अलाउद्दीन खिलजी करता है, उसके बाद हारने के बाद वो 1301 ईस्वी में करता है। अपने किन सेनापतियों के विश्वासघात के कारण हमीर चौहान की हार हुई? तो यहाँ पर रणथंभौर में जो विद्रोही थे या विश्वासघाती जो थे वो थे रणमल और रतिपाल। ऐसे याद रख सकते हैं, र से रणथंभौर और रा से ही दोनों विद्रोही विश्वासघातियों के नाम रणमल और रतिपाल। ठीक है, इन दोनों ने अलाउद्दीन खिलजी की सहायता की जिससे कि हमीर चौहान पराजित हुए। हमीर महाकाव्य ग्रंथ के रचनाकार कौन है? अब देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमीर महाकाव्य ग्रंथ के रचनाकार कौन है? तो ये है नयन चंद सूरी। नयन चंद सूरी द्वारा हमीर महाकाव्य ग्रंथ रचित है। हमीर रासो के रचनाकार कौन है? हमीर रासो के रचनाकार कौन है? तो वो है जोधराज। हमीर रासो के रचनाकार हैं जोधराज। अगला देखिए, हमीर हट के रचनाकार कौन है? तो हमीर हट के रचनाकार हैं चंद्रशेखर। ठीक है, हमीर हट के रचनाकार कौन है? चंद्रशेखर। तो तीनों ही नाम आप याद रखिएगा। हमीर हट के रचनाकार हैं चंद्रशेखर, हमीर रासो के रचनाकार हैं जोधराज, हमीर महाकाव्य के रचनाकार हैं नयनचंद सूरी। नेक्स्ट देखिए 43 क्वेश्चन, जालोर के चौहानों का संस्थापक माना जाता है। तो हमने रणथंभौर के चौहान में इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चन कर लिए। अब देखिए जालोर के चौहानों का संस्थापक माना जाता है, कौन माना जाता है? कीर्तिपाल चौहान। जालोर के चौहानों का संस्थापक कीर्तिपाल चौहान को माना जाता है। कीर्तिपाल ने जालोर में चौहान वंश की नींव कब रखी? तो जालोर में चौहान वंश की नींव 1181 में कीर्तिपाल चौहान ने रखी। और रणथंभौर में कौन थे? हमीर चौहान। जालोर के चौहानों में सर्वाधिक शक्तिशाली शासक कौन था? तो यहाँ पर शक्तिशाली शासक थे कानड़देव। एक तो ये याद रखना है कि कौन सा संस्थापक जो है वो कहाँ का है, दूसरा वहां का सबसे प्रतापी शासक। ये दो नाम जो है वो आपको याद रखने हैं सभी वंश में से। तो जालोर के चौहानों में सर्वाधिक शक्तिशाली शासक कानड़देव और जालोर के जो संस्थापक हैं वो कौन है? कीर्तिपाल।
जालोर पर आक्रमण करने के लिए अलाउद्दीन ने सेनापति एन उल मुल्क मुल्तानी के नेतृत्व में सेना कब भेजी? तो यहाँ 1305 ईस्वी में सेना भेजी अलाउद्दीन खिलजी ने एन उल मुल्क मुल्तानी के नेतृत्व में। अलाउद्दीन ने शिवाना दुर्ग पर आक्रमण करके अधिकार कब किया? अलाउद्दीन ने शिवाना दुर्ग पर आक्रमण कर अधिकार कब किया? तो आंसर है 1308 ईस्वी में। शिवाना दुर्ग के बारे में तो आप जानते ही हैं कि ये जालोर की की है, जालोर की कुंजी है कि अगर जालोर दुर्ग को जीतना है तो सबसे पहले शिवाना दुर्ग को जीतना होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 48, अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर पर आक्रमण कब किया? तो 1311 ईस्वी में जालोर पर आक्रमण किया और 1308 ईस्वी में किया था शिवाना पर। अगला है 49 क्वेश्चन, अलाउद्दीन ने शिवाना दुर्ग पर अधिकार करके उसका नाम क्या रखा? तो अलाउद्दीन खिलजी ने शिवाना दुर्ग का नाम रखा खेराबाद। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा आप सही करना, इसका नाम है खेराबाद। शिवाना दुर्ग का नाम बदल कर रखा खेराबाद। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन ने जालोर पर अधिकार कर उसका नाम क्या रखा? तो शिवाना का नाम क्या रखा बदलकर? खेराबाद। और जालोर दुर्ग का नाम रखा जलालाबाद। ठीक है, याद रह जाएगा, जालोर से जलालाबाद। कानड़ देव की हार का मुख्य कारण क्या था? कानड़ देव प्रतापी शासक थे जालोर के, फिर भी वो पराजित हुए थे। इसका मुख्य कारण जो था वो यहाँ पर भी वही था, विश्वासघाती दहिया बीका सरदार जो था उसने क्या किया था? विश्वासघात किया था। अलाउद्दीन खिलजी से वो मिल गया था, जिससे कि कानड़ देव पराजित हुआ था। अलाउद्दीन ने शिवाना पर अधिकार करने के बाद उसका प्रतिनिधि किसे सौंपा? तो शिवाना पर अधिकार किया अलाउद्दीन खिलजी ने, उसका नाम खेराबाद रखा और जमालुद्दीन गुर्ग को उसका प्रतिनिधि सौंपा। हम करने वाले हैं चैप्टर वन के अंदर ही जयपुर के कछवाहा शासक। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। हम लोगों ने जिस तरीके से हर एक चैप्टर के अंदर एक पैराग्राफ में ही जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे वो सभी इंक्लूड किए हैं। तो यहाँ पर भी आपको इसी तरीके से क्वेश्चन आंसर जो है वो मिलेंगे। ठीक है, तो एक एक करके सभी क्वेश्चन को ध्यान से देखना है और आंसर जो है उनको भी याद रखना है। चलिए क्वेश्चन वन है, कछवाहा वंश अपनी उत्पत्ति मानते हैं। कछवाहा वंश अपनी उत्पत्ति मानते हैं, तो वो किससे मानते हैं? राम के ज्येष्ठ पुत्र कुश से। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, सूर्यमल मिश्रण के अनुसार कछवाहा वंश की उत्पत्ति किससे हुई है? सूर्यमल मिश्रण के अनुसार कछवाहा वंश की उत्पत्ति कुर्म नामक रघुवंशी शासक से हुई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, ढूंढाड़ प्रदेश में अपना राज्य स्थापित करने के लिए कछवाहों को किससे संघर्ष करना पड़ा था? तो जो कछवाहे थे वो सबसे पहले चौहानों के सामंत थे और कछवाहों को ढूंढाड़ प्रदेश में अपना राज्य स्थापित करने के लिए बड़ गुर्जर और मीणाओं इनसे संघर्ष करना पड़ा। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, ढूंढाड़ प्रदेश में कछवाहा वंश का नवीन राज्य स्थापित किसने किया? ढूंढाड़ प्रदेश में कछवाहा वंश का नवीन राज्य स्थापित किसने किया? तो वो थे दूल्हे राय, जिन्होंने ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी में कछवाहा वंश में नवीन राज्य स्थापित किया। नेक्स्ट है क्वेश्चन फाइव, कछवाहा वंश की पहली राजधानी कौन सी रही? यानी दूल्हे राय ने सबसे पहली राजधानी किसे बनाया? तो इसका आंसर है दौसा। दौसा को उन्होंने पहली राजधानी बनाया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सिक्स, कछवाहा प्रारंभ में किसके सामंत थे? तो मैंने आपको पहले ही बताया कि कछवाहे जो थे वो चौहानों के सामंत थे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सेवन, किस कछवाहा शासक ने सबसे पहले जमुआ रामगढ़ पर अधिकार करके उसे अपनी राजधानी बनाया? तो वो दूल्हे राय ही थे जिन्होंने पहले अपनी राजधानी जो है वो दौसा को बनाया, उसके बाद जमुआ रामगढ़ पर भी अधिकार करके उसे अपनी राजधानी बनाया। तो ये दूल्हे की तरह ही सजे धजे रहते थे, इसीलिए इनका नाम जो है वो दूल्हे राय रखा था। क्वेश्चन एट है, किस कछवाहा शासक ने आमेर के मीणाओं को पराजित कर आमेर को अपनी राजधानी बनाया? तो आमेर को जो राजधानी बनाते हैं मीणाओं को परास्त करके, वो है कछवाहा शासक कोकिल देव। उन्होंने 1207 ईस्वी में आमेर को अपनी राजधानी बनाया था। तो हमने सबसे पहले क्या देखा कि दूल्हे राय ने ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी में कछवाहा वंश की नवीन राज्य स्थापित किया। उन्होंने सबसे पहले दौसा को राजधानी बनाया, उसके बाद उन्होंने किसको बनाया था राजधानी? जमवा रामगढ़ को। नेक्स्ट 1207 ईस्वी में कोकिल देव ने मीणाओं को परास्त किया और आमेर को अपनी राजधानी बनाया। नेक्स्ट है, मुगलों की अधीनता स्वीकार करने वाला पहला राजपूत शासक कौन था? तो मैंने चैप्टर जब पढ़ाया था तो आपको तीन चार बार ये चीज जो है वो आपको लर्न करवाई थी कि जो राजा भारमल थे उन्होंने सबसे पहले मुगलों की अधीनता स्वीकार की थी। इन्होंने अधीनता अकबर की स्वीकार की थी, तो ये सबसे पहले राजपूत शासक थे। भारमल ने अपनी पुत्री हरकाबाई का विवाह अकबर के साथ कब किया था? तो इन्होंने अपनी पुत्री हरकाबाई का विवाह पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में किया था। ठीक है, पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में किया था। किसके साथ? अकबर के साथ।
अकबर अजमेर यात्रा पर जाते समय सांभर में कब आए थे? या क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि अकबर का अजमेर यात्रा कब की, अकबर ने अजमेर यात्रा कब की? तो जनवरी पंद्रह ईस्वी में ही अजमेर यात्रा जो है वो अकबर ने की थी और तभी ये भारमल से मिले थे। वह कौन राजपूत राजकुमारी थी जो अकबर से विवाह करने के बाद मरियम उज्जमानी के नाम से प्रसिद्ध हुई? तो यहाँ पर आपको ऑप्शन जो है वो मिल सकते हैं, हरकाबाई, मानबाई, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा अकबर ने विवाह करने के बाद जो हरकाबाई था, हरकाबाई थी, उनका नाम मरियम उज्जमानी रखा, ठीक है। ये कछवाहा वंशी थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टीन, भगवान दास आमेर के शासक कब बने? तो देखा हमने कि सबसे पहले भारमल जिन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार की, उसके बाद उनके बेटे भगवान दास ये भी मुगलों की अधीनता स्वीकार कर लेते हैं। इनके बेटे जो मान सिंह आएँगे वो भी स्वीकार करेंगे, ठीक है। भगवान दास आमेर के शासक कब बने? 1573 ईस्वी में। कब बने थे? 1573 ईस्वी में भगवान दास आमेर के शासक बने। जहांगीर किसका पुत्र था? जहांगीर किसका पुत्र था? तो इसका सही आंसर है कि जहांगीर अकबर और कछवाही राजकुमारी हरकाबाई इनके बेटे थे। नेक्स्ट है, भगवान दास ने अपनी पुत्री मानबाई का विवाह किसके साथ किया था? तो कई बार कंफ्यूजन हो जाता है जब अकबर जहांगीर शाहजहां दे दिया जाए और पूछा जाए कि भगवान दास ने अपनी पुत्री मानबाई का विवाह किसके साथ किया था, तो देखिए हरकाबाई का विवाह अकबर के साथ, वहीं भारमल के जो बेटे भगवान दास थे उन्होंने अपनी बेटी मानबाई का विवाह जहांगीर के साथ किया था पंद्रह ईस्वी में। जयपुर नरेश मानसिंह के शासनकाल में प्रसिद्ध ग्रंथ मान प्रकाश किसने लिखा था? तो उसका सही आंसर था मुरारी दान। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवनटीन, कछवाहा नरेश मानसिंह के शासनकाल में प्रसिद्ध ग्रंथ मानसिंह कीर्ति मुक्तावली ये किसने लिखा था? तो यहाँ पर ऑप्शन में यदि मानसिंह का ही नाम आ गया तो वहां गलती कर बैठेंगे, क्योंकि मानसिंह ने भी मान प्रकाश ग्रंथ लिखा था। तो मानसिंह कीर्ति मुक्तावली ये भी मानसिंह ने ही लिखा होगा ऐसा सोच सकते हैं, लेकिन यहाँ उत्तर होगा जगन्नाथ, ठीक है। मानसिंह कीर्ति मुक्तावली लिखा जगन्नाथ ने और मान प्रकाश ग्रंथ लिखा मानसिंह ने।
जगत शिरोमणि मंदिर किसने बनवाया था? जगत शिरोमणि मंदिर किसने बनवाया था? तो देखिए, मानसिंह की रानी जो कंकावती थी, इन्होंने जगत शिरोमणि मंदिर जो है वो बनवाया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन 19, मानसिंह किन मुगल सम्राटों की सेवा में रहे? राजा मानसिंह किन मुगल सम्राटों की सेवा में रहे? तो ये रहे दो मुगल सम्राटों की सेवा में, अकबर और उनके बेटे जहांगीर। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन 20, मिर्जा राजा जयसिंह आमेर के शासक कब बने? मिर्जा राजा जयसिंह आमेर के शासक जो हैं कब बने? तो ये 1621 ईस्वी में आमेर के शासक बने। नेक्स्ट है क्वेश्चन 21, मिर्जा राजा जयसिंह किन मुगल बादशाह की सेवा में गए? मिर्जा राजा जयसिंह किन मुगल बादशाह की सेवा में रहे? तो ये रहे हैं जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब। इन तीनों मुगल बादशाह की सेवा में रहे हैं। देखिए, इससे पहले हमने बात की थी राजा मानसिंह की, तो वो अकबर और जहांगीर इन दो मुगल बादशाह की सेवा में रहे। वहीं मिर्जा राजा जयसिंह जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब इन तीन मुगल बादशाह की सेवा में रहे। इसके बाद हम देखेंगे कि एक और शासक थे जो जिन्होंने मुगलों के सात शासकों की सेवा में वो रहे थे, यानी सात सुल्तानों का काल उन्होंने देखा था, तो वो आएँगे सवाई जयसिंह। ठीक है, याद रखना है कि जो सवाई जयसिंह उन्होंने सात सुल्तानों का काल देखा, मिर्जा राजा जयसिंह ने तीन मुगल बादशाह की सेवा में रहे ये, और राजा मानसिंह जो है वो दो मुगल सम्राटों की सेवा में रहे। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है इनमें। नेक्स्ट है क्वेश्चन 22, अकबर के रणथंभौर अभियान में पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी किसे मुगल अधीनता स्वीकार कराने में मानसिंह ने भूमिका निभाई थी? तो रणथंभौर अभियान में सुरजनहाड़ा को मुगलों की अधीनता स्वीकार कराने में राजा मानसिंह ने भूमिका निभाई थी। गुजरात अभियान के दौरान 1573 ईस्वी में मानसिंह किसके पास संधि का दूसरा प्रस्ताव लेकर गए थे? तो ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, लेकिन क्वेश्चन जो है वो पूछा दूसरे तरीके से गया है। तो देखिए, जब हमने देखा था अकबर की अधीनता स्वीकार करने के लिए, हमने देखा था चार शिष्टमंडल, कौन से? एक शिष्टमंडल था जिसमें चार लोग थे, जमा भट्टो के नाम से याद किया था, ठीक है। तो याद करिए, दूसरा प्रस्ताव लेकर कौन गए थे? मानसिंह। और किसके पास गए थे? महाराणा प्रताप के पास गए थे। गुजरात अभियान के दौरान 1573 ईस्वी में मानसिंह महाराणा प्रताप के पास संधि का दूसरा प्रस्ताव लेकर गए थे।
मुगल काल में दक्षिण में मलिक अंबर के खिलाफ अभियान में किसे भेजा गया? मुगल काल में दक्षिण में मलिक अंबर के खिलाफ अभियान में किसे भेजा गया? तो मिर्जा राजा जयसिंह को भेजा गया 1623 ईस्वी में। नेक्स्ट है सोलह ईस्वी में उत्तर पश्चिम में उज़बेकों के विद्रोह को किसने दबाया? तो यहाँ दबाया था मिर्जा राजा जयसिंह ने ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है 26 अकबर ने किसे फरजंद की उपाधि व सात हज़ार का मनसब दिया? अकबर ने किसे फरजंद की उपाधि व सात हज़ार का मनसब दिया? तो अकबर ने फरजंद की उपाधि दी थी राजा मानसिंह को और सबसे ज़्यादा मनसब जो है सात हज़ार मनसब, वो किसे दिया था? मानसिंह को अकबर ने। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, मिर्ज़ा राजा जयसिंह सन 1636 ईस्वी में किस मुगल सम्राट के साथ दक्षिण के बीजापुर और गोलकुंडा अभियान पर गए? अब देखिए बीजापुर और गोलकुंडा कहाँ है? दक्षिण में, ठीक है। तो मिर्ज़ा राजा जयसिंह ने सन 1736 ईस्वी में किस मुगल सम्राट के साथ दक्षिण के बीजापुर और गोलकुंडा अभियान पर गए? तो वो गए थे शाहजहां के साथ। नेक्स्ट है 28 क्वेश्चन, सन 1630 ईस्वी में खान ए जहां लोदी के विद्रोह को किसने दबाया? तो खान ए जहां लोदी के विद्रोह को 1630 ईस्वी में दबाया था मिर्ज़ा राजा जयसिंह ने। नेक्स्ट है 29 क्वेश्चन, मिर्ज़ा राजा की उपाधि राजा जयसिंह को किसने दी थी? जयसिंह को मिर्ज़ा राजा की उपाधि किसने दी थी? तो ये उपाधि दी थी शाहजहां ने। नेक्स्ट है थर्टी क्वेश्चन, बहादुरपुर का युद्ध कब हुआ जिसमें मिर्ज़ा राजा जयसिंह ने सूजा को परास्त किया था? बहादुरपुर का युद्ध कब हुआ जिसमें मिर्ज़ा राजा जयसिंह ने सूजा को परास्त किया था? तो यह युद्ध हुआ सोलह ईस्वी में। तो ऐसे भी पूछा जा सकता है कि बहादुरपुर के युद्ध जो है, जो कि सोलह ईस्वी में हुआ था, किस किस के बीच में हुआ था और कौन विजयी रहा? तो यह युद्ध मिर्ज़ा राजा जयसिंह और सुजा के बीच में हुआ, जिसमें मिर्ज़ा राजा जयसिंह विजयी रहे। औरंगज़ेब ने दक्षिण में शिवाजी के विरुद्ध किसे भेजा? औरंगज़ेब ने दक्षिण में शिवाजी के विरुद्ध किसे भेजा? तो उन्होंने भेजा था मिर्ज़ा राजा जयसिंह को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, पुरंदर की संधि कब हुई? पुरंदर की संधि आप सभी को याद है, हमने history में पहले भी किया था ये। यह संधि सोलह ईस्वी में हुई थी और यह संधि किस किस के बीच में हुई थी? शिवाजी के बीच में और मिर्ज़ा राजा जयसिंह के बीच में। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी थ्री, पुरंदर की संधि किन के बीच में हुई? तो हमने ये क्वेश्चन का आंसर अभी देखा कि मिर्ज़ा राजा जयसिंह और शिवाजी के बीच होती है सोलह ईस्वी में पुरंदर की संधि।
प्रसिद्ध कवि बिहारी किनके दरबार की शोभा बढ़ाते थे? या प्रसिद्ध कवि बिहारी किसके दरबार में थे? तो यह मिर्जा राजा जयसिंह के दरबार में थे। जयसिंह द्वितीय को सवाई की उपाधि किसने दी? अब देखिए, मिर्जा राजा जयसिंह अलग हैं और सवाई जयसिंह द्वितीय अलग हैं, ठीक है, याद रखना है आपको। मिर्जा राजा जयसिंह औरंगजेब के समय, उनके समय शिवाजी के साथ उनकी पुरंदर की संधि हुई थी। और यहाँ अब हम बात कर रहे हैं जयसिंह द्वितीय की। इन्हें सवाई की उपाधि किसने दी? तो जयसिंह द्वितीय को भी सवाई की उपाधि देने वाले औरंगजेब थे। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स क्वेश्चन, सवाई जयसिंह आमेर के शासक कब बने? तो सवाई जयसिंह जो थे वो आमेर के शासक 1700 ईस्वी में बने, ठीक है, याद रख सकते हैं हम। सवाई जयसिंह आमेर के शासक कब बने? 1700 ईस्वी में, जब औरंगजेब का समय था। नेक्स्ट क्वेश्चन 37, औरंगजेब की मृत्यु के बाद 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद उत्तराधिकार के युद्ध में सवाई जयसिंह ने किसका साथ दिया था? तो सवाई जयसिंह ने साथ दिया था आजम का। नेक्स्ट है क्वेश्चन 38, किस मुगल सम्राट ने सम्राट बनते ही सवाई जयसिंह के विरुद्ध विजय सिंह को आमेर का शासक बना दिया और आमेर का नाम मोमिनाबाद रख दिया? तो मोमिनाबाद जो है वो किस शासक ने, किस मुगल सम्राट ने रखा था? देखिए, औरंगजेब ने रखा था। जैसे ही सम्राट बन गए औरंगजेब, वैसे ही सवाई जयसिंह के विरुद्ध विजय सिंह को आमेर का शासक बना दिया और आमेर का नाम बदलकर रख दिया था मोमिनाबाद। किसकी सहायता से सवाई जयसिंह ने आमेर के राज्य को प्राप्त कर लिया था? किसकी सहायता से सवाई जयसिंह ने आमेर राज्य को प्राप्त किया था? तो उन्होंने मेवाड़ की सहायता से आमेर को प्राप्त किया था। देखिए, हम बिल्कुल एकदम लाइन बाई लाइन चल रहे हैं, कोई भी क्वेश्चन जो है वो बीच में नहीं छूटा है और नहीं छूटेगा, ठीक है। हर पैराग्राफ में जो भी प्रश्न होते हैं सभी हम लोग ऐड करते हुए और फिर हम क्वेश्चन फॉर्मेट में इन्हें देखते हैं। किस कछवाहा शासक ने सर्वाधिक सात मुगल बादशाहों का काल देखा? तो वो कौन से कछवाहा शासक थे जिन्होंने सात मुगल बादशाहों का काल देखा? वो थे सवाई जयसिंह। नेक्स्ट है क्वेश्चन 41, किस मुगल शासक ने 1713 ईस्वी में सवाई जयसिंह द्वितीय को मालवा का सूबेदार नियुक्त किया? तो वो थे फर्रुखसियर, जिन्होंने सवाई जयसिंह द्वितीय को मालवा का सूबेदार नियुक्त किया था।
क्वेश्चन नंबर 42 है, किस कछवाहा शासक ने आमेर के स्थान पर जयपुर को अपनी राजधानी बनाया? तो अब आमेर के स्थान पर जयपुर को राजधानी बनाने वाले कछवाहा शासक का नाम है सवाई जयसिंह द्वितीय। इन्होंने आमेर के स्थान पर राजधानी किसे बनाया? जयपुर को। नेक्स्ट है 43 क्वेश्चन, राजस्थान के किस शासक को महान सेनापति, आश्रयदाता, गणित एवं नक्षत्र का ज्ञाता कहा जाता है? राजस्थान के किस शासक को महान सेनापति, आश्रयदाता, गणितज्ञ और नक्षत्र का ज्ञाता कहा जाता है? तो वो कहा जाता है सवाई जयसिंह द्वितीय को। इन्होंने बहुत सारे कार्य किए जिनके बारे में हम अभी देखने वाले हैं। नेक्स्ट है 44 क्वेश्चन, सवाई जयसिंह ने जीज ए मोहम्मद शाही सारणी का निर्माण किस लिए किया? तो इन्होंने जीज ए मोहम्मद शाही सारणी का निर्माण नक्षत्रों की गति की गणना करने के लिए 1725 ईस्वी में किया। सवाई जयसिंह ने ज्योतिष के अध्ययन के लिए कितनी वैधशालाओं का निर्माण करवाया था? तो इन्होंने सवाई जयसिंह ने पाँच वैधशालाओं का निर्माण कराया था। वो कौन-कौन सी थी तो अभी हम क्वेश्चन में देखने वाले हैं। नेक्स्ट है 46 क्वेश्चन, सवाई जयसिंह द्वारा लिखित ग्रंथ जयसिंह कारिका, इसका विषय क्या है, थीम क्या है? थीम है ज्योतिष विद्या। नेक्स्ट है 47 क्वेश्चन, किस स्थान पर सवाई जयसिंह ने पाँच वैधशालाएँ बनवाई? तो इन्होंने बनवाई दिल्ली, बनारस, उज्जैन, जयपुर और मथुरा। दिल्ली, बनारस, उज्जैन, जयपुर और मथुरा। नेक्स्ट है 48 क्वेश्चन, किनके प्रयासों से हुरडा सम्मेलन जो है वो आयोजित हुआ? हुरडा सम्मेलन कब हुआ, किसके प्रयासों से हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डेट हमेशा याद रखनी है। 17 जुलाई 1734 ईस्वी को हुरडा सम्मेलन हुआ, जो कि सवाई जयसिंह द्वितीय के प्रयासों से आयोजित किया गया। सबसे बड़ी वैधशाला सवाई जयसिंह ने कौन सी बनवाई? तो जयसिंह ने पाँच वैधशालाएँ बनवाई, जिसमें सबसे बड़ी जयपुर की वैधशाला जिसे कि जंतर मंतर कहा जाता है। और हम देखते हैं कि यूनेस्को ने जुलाई 2010 में जो जयपुर की वैधशाला है जंतर मंतर कहा गया जिसे, इसे विश्व धरोहर सूची में शामिल किया था। देखिए ये क्वेश्चन ही आ गया कि जुलाई 2010 ईस्वी में किस वैधशाला को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया? तो वो जयपुर की वैधशाला जंतर मंतर। जयसिंह ने किसके जय किससे जयपुर का नक्शा बनवाया? तो जयपुर का नक्शा जो है वो सवाई जयसिंह ने बनवाया बंगाली वास्तुशास्त्री विद्याधर से। किससे बनवाया? बंगाली वास्तुशास्त्री विद्याधर से। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 52, वह अंतिम हिंदू नरेश जिसने अश्वमेध यज्ञ संपन्न करवाया। तो देखिए वह प्रथम हिंदू शासक जिन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार की, मुगलों की अधीनता स्वीकार की, हमने देखा राजा भारमल थे। अब वहीं पर देखिए इसी से याद रख सकते हैं कि अंतिम हिंदू नरेश जिसने अश्वमेध यज्ञ संपन्न करवाया वो कौन है? सवाई जयसिंह। सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी में किसने जयपुर में नाहरगढ़ किला व जयगढ़ में जयबाण तोप का निर्माण करवाया? तो ये क्वेश्चन जो है दो क्वेश्चन हैं। जयपुर में नाहरगढ़ किला का निर्माण जो है किसने करवाया? सवाई जयसिंह ने। जयगढ़ में जयबाण तोप का निर्माण किसने करवाया? सवाई जयसिंह ने। तो यहाँ हमने complete किया है जयपुर के कछवाहा शासक। की चैप्टर काफी बड़ा था, लेकिन हम लोगों को तो करना ही था, हम एक भी क्वेश्चन जो है वो नहीं छोड़ सकते थे, कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। तो देखिए कि पीडीएफ से संबंधित, देखिए मुझे नहीं पता था कि इतने लोग जो हैं वो पीडीएफ की डिमांड कर रहे हैं और इन इतने सारे बच्चों ने पीडीएफ जो है वो परचेज किया। मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे यूट्यूब चैनल पर मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ तो आप लोग उसी वक्त अपने नोट डाउन करते हैं और उनको सुनते हैं और याद भी कर रहे हैं। तो पीडीएफ जो है वो काफ़ी बच्चों ने ली है, कोई बात नहीं, क्योंकि आप लोगों के पास मैटर जो है वो पहुँचना चाहिए। तो चलिए बहुत अच्छी बात है कि काफ़ी बच्चों ने पीडीएफ ली है। सर ने इतना ज़्यादा अमाउंट भी आपकी पीडीएफ के लिए नहीं रखा था कि किसी को भी परेशानी आए। तो यदि और बच्चों ने नहीं ली है तो उसको लीजिएगा, क्योंकि इतने कम अमाउंट में आप लोगों को कहीं से भी इतना सारा मैटर नहीं मिलेगा। ये मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आप लोगों को जब एग्ज़ाम हो जाएगा और आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा तब आप ये देखेंगे कि हाँ मैंने बहुत अच्छी जगह से तैयारी की थी। ठीक है, तो ये आप बिल्कुल ना समझिएगा कि मैम जो है वो फोर्स कर रही हैं आप लोगों को। मैं तो यूट्यूब चैनल पर भी पढ़ा रही हूँ, आप यहाँ से जो है वो नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, जैसलमेर की नींव किसने रखी? जैसलमेर की नींव किसने रखी? तो आंसर है जैसल ने जैसलमेर की नींव रखी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, जैसलमेर का पहला शाखा किसके समय हुआ? जैसलमेर ढाई साके के लिए प्रसिद्ध है, जिसमें पहला शाखा हुआ मूल राज के समय, जब अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया था, आक्रमण किया था जैसलमेर पर। क्वेश्चन थर्ड है, जैसलमेर का पहला शाके में किसने जैसलमेर पर आक्रमण किया? तो मैंने अभी आपको बताया कि अलाउद्दीन खिलजी ने जैसलमेर पर आक्रमण किया था, तब जैसलमेर का पहला शाखा हुआ था। जैसलमेर का दूसरा शाखा किसके समय हुआ? तो मूल राज के समय जैसलमेर का पहला शाखा होता है और रावल दूदा के समय जैसलमेर का दूसरा शाखा होता है। इस समय फिरोज शाह तुगलक द्वारा आक्रमण किया गया था और पहले शाके में आक्रमण अलाउद्दीन खिलजी ने किया था।
नेक्स्ट देखिए कि जैसलमेर का तीसरा शाखा कब हुआ? इसे ही अर्ध शाखा कहा जाता है। तो जैसलमेर का तीसरा शाखा जो है वो लूणकरण के समय हुआ, जो कि 1550 ईस्वी में हुआ। ठीक है, तो रिवाइज करिए एक बार, पहला शाखा जो है वो कब हुआ था? मूलराज के समय हुआ। दूसरा शाखा रावल दूदा के समय हुआ। तीसरा शाखा लूणकरण के समय हुआ जैसलमेर में। लूणकरण ने किसे शरण दी थी? लूणकरण ने किसे शरण दी थी जिनके समय में तीसरा शाखा अर्धशाखा हुआ था? इन्होंने कंधार के शासक अमीर अली को शरण दी थी। लूणकरण ने कंधार के शासक अमीर अली को शरण दी थी। नेक्स्ट है भाटी वंश। जैसलमेर का जो भाटी वंश है इसके किस शासक ने अकबर के नागौर दरबार जो 1570 ईस्वी में हुआ था इसमें अकबर की अधीनता स्वीकार की थी? तो जैसलमेर के भाटी वंश के प्रथम शासक हर राय भाटी, इन्होंने सबसे पहले अकबर की अधीनता स्वीकार की थी। भाटी वंश का अंतिम शासक कौन था? भाटी वंश का अंतिम शासक जवाहर सिंह था। भाटी वंश का अंतिम शासक कौन था? जवाहर सिंह। ढाई दिन के शाके के लिए प्रसिद्ध है। तो हमने अभी देखा ढाई दिन के शाके के लिए जैसलमेर के किले का इतिहास जाना जाता है। ढाई दिन का शाका जो है वो कहाँ हुआ? जैसलमेर में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में मथुरा क्षेत्र के जाटों ने किसके नेतृत्व में औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह कर दिया था? सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में मथुरा क्षेत्र के जाटों ने किसके नेतृत्व में औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह कर दिया था? तो ये किया था गोकुल के नेतृत्व में। भरतपुर के स्वतंत्र जाट राज्य का संस्थापक कौन था? भरतपुर के स्वतंत्र जाट राज्य का संस्थापक कौन था? तो वो था चूड़ामन। भरतपुर के स्वतंत्र जाट राज्य का संस्थापक था चूड़ामन। मुगल सम्राट ने किसे चूड़ामन का दमन करने के लिए भेजा था? तो चूड़ामन का दमन करने के लिए भेजा था कछवाहा नरेश विशन सिंह को। नेक्स्ट है चूड़ामन का उत्तराधिकारी कौन था? चूड़ामन का उत्तराधिकारी था बदन सिंह। बदन सिंह चूड़ामन का उत्तराधिकारी था। बदन सिंह को बृजराज की उपाधि किसने दी थी? चूड़ामन का जो उत्तराधिकारी था बदन सिंह, इसे बृजराज की उपाधि देने, देने वाले थे जयसिंह। ठीक है, जयसिंह ने बदन सिंह को बृजराज की उपाधि दी थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन फिफ्टीन, डीग में सुदृढ़गढ़ का निर्माण करके सुंदर जल महल किसने बनवाया? डीग में जल महल का निर्माण किसने करवाया? तो आंसर है बदन सिंह ने। बदन सिंह ने डीग में सुंदर जल महल का निर्माण करवाया।
डीग को अपनी राजधानी किसने बनाया? डीग को अपनी राजधानी बनाया बदन सिंह ने। इन्होंने ही यहाँ पर जल महल का निर्माण करवाया। महाराजा सूरजमल के पिता का क्या नाम था? तो बदन सिंह के बेटे का क्या नाम था? महाराजा सूरजमल, ठीक है। तो सूरजमल किनके बेटे थे? बदन सिंह के। सूरजमल ने नवीनगढ़ का निर्माण करवाकर किससे अपनी राजधानी बनाया? सूरजमल ने नवीनगढ़ का निर्माण करवाकर किससे अपनी राजधानी बनाया? तो भरतपुर को सूरजमल ने राजधानी बनाया। वहीं इनके पिता जो बदन सिंह थे उन्होंने डीग को अपनी राजधानी बनाया था। जयपुर उत्तराधिकार युद्ध में सूरजमल ने किसके पक्ष में युद्ध किया था? जयपुर उत्तराधिकार युद्ध में सूरजमल ने किसके पक्ष में युद्ध किया था? तो उन्होंने किया था ईश्वरी सिंह के पक्ष में, ठीक है। यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक है, ईश्वरी सिंह के पक्ष में युद्ध किया था सूरजमल ने। पानीपत की पराजय के बाद मराठों को किसने शरण व सहायता दी थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भरतपुर के किस शासक ने पानीपत की पराजय के बाद मराठों की हेल्प की थी? वो थे सूरजमल जाट। सूरजमल जाट की मृत्यु कब हुई थी? सूरजमल जाट की मृत्यु जो है वह कब हुई थी? तो सूरजमल जाट की मृत्यु रोहेला के विरुद्ध युद्ध में सोलह ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, करौली के यादव वंश की स्थापना किसने की थी? तो करौली में यादव वंश की स्थापना की थी विजयपाल ने 1040 ईस्वी में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 23, करौली के विजयपाल ने किसे अपनी राजधानी बनाया था? तो इन्होंने भरतपुर के बयाना को अपनी राजधानी बनाया था। करौली के विजयपाल ने बयाना को अपनी राजधानी बनाया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन 24, करौली का प्राचीन नाम क्या था? तो करौली को पहले किस नाम से जाना जाता था? तो इसे कल्याणपुर के नाम से जाना जाता था। अगला है करौली को अपनी राजधानी किसने बनाया? करौली को अपनी राजधानी किसने बनाया? तो धर्मपाल द्वितीय ने 1650 ईस्वी में करौली को अपनी राजधानी बनाया था। करौली को अपनी राजधानी किसने बनाया था? धर्मपाल द्वितीय ने। गोपाल पाल ने करौली में किस मंदिर का निर्माण करवाया था? गोपाल पाल ने करौली में किस मंदिर का निर्माण करवाया था? तो इन्होंने मदन मोहन मंदिर का निर्माण करवाया था करौली में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 27, भरतपुर के किस शासक ने अंग्रेजों से 9 नवंबर 1817 को संधि कर अधीनता स्वीकार की थी? भरतपुर के किस शासक ने अंग्रेजों से 9 नवंबर 1817 को संधि कर अधीनता स्वीकार की थी? तो ये थे महाराजा हरबख्श पाल।
महाराजा हरबख्शपाल ने अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार की थी 9 नवंबर 1817 की संधि को। नेक्स्ट है क्वेश्चन 28, परमारों का शासन किस क्षेत्र तक था? अब परमार वंश आ गए हैं। परमारों का शासन किस क्षेत्र तक था? तो ये था आबू के आसपास के क्षेत्र। आबू के आसपास के क्षेत्रों तक परमारों का शासन था। और परमार की राजधानी क्या थी? इनकी राजधानी थी चंद्रावती। आबू के परमार वंश का संस्थापक कौन था? आबू के परमार वंश का संस्थापक कौन था? धूमराज आबू के परमार वंश का संस्थापक माना जाता है। आबू के शासक धरणी वराह को किसने पराजित किया था? आबू के शासक धरणी वराह को किसने पराजित किया था, जिसके बाद धरणी वराह राष्ट्रकूट धवल की शरण में चले गए थे? तो इन्हें गुजरात के शासक मूलराज ने पराजित किया था। 31 क्वेश्चन देखिए कि आबू के परमारों का शक्तिशाली शासक कौन था? आबू के परमारों का शक्तिशाली शासक जो था वो विक्रमदेव का प्रपोत धारावर्ष था। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परमारों का शक्तिशाली शासक धारावर्ष को माना जाता है। किसने परमारों की राजधानी चंद्रावती इस पर अधिकार किया और चौहान प्रभुत्व की स्थापना की? परमारों की राजधानी चंद्रावती पर अधिकार करके चौहान प्रभुत्व की स्थापना किसने की? 1311 ईस्वी में राव लूम्बा ने, नाडोल के चौहान शासक राव लूम्बा ने चंद्रावती पर अधिकार करके चौहान प्रभुत्व की स्थापना की। और चंद्रावती किसकी राजधानी थी? परमारों की। परमारों के किस शासक ने आबू के दिलवाड़ा गांव में लूण वसही नामक नेमीनाथ का मंदिर बनवाया? परमारों के किस शासक ने आबू के दिलवाड़ा गांव में लूण वसही नामक नेमीनाथ का मंदिर बनवाया? इसका सही उत्तर है तेजपाल। राजस्थान में पारस्परिक गृह कलह के मुख्य तीन केंद्र कौन से बने थे? राजस्थान में पारस्परिक गृह कलह के मुख्य तीन केंद्र बने थे बूंदी, जयपुर और जोधपुर। बूंदी राज्य के राजा बुद्ध सिंह, इनका बहनोई कौन था जिसने बुद्ध को सिंहासन च्युत कर बूंदी पर अधिकार कर लिया था? तो बुद्ध सिंह को सिंहासन से हटाकर किसने बूंदी पर अधिकार किया था? वो थे जय सिंह। बूंदी में किसने मराठों को राजपुताना की राजनीति में हस्तक्षेप करने का मौका दे दिया था?
बूंदी में किसने मराठों को हस्तक्षेप का मौका दे दिया था राजपुताना की राजनीति में? तो वो थे जयसिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सेवन, हुरड़ा सम्मेलन कब हुआ और इसकी अध्यक्षता किसने की? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह सम्मेलन हुआ 16 जुलाई 1734, कहीं पर 17 जुलाई भी होता है। 16 जुलाई 1734 ईस्वी को मेवाड़ के महाराणा जगत सिंह द्वितीय ने इसकी अध्यक्षता की थी। ठीक है, अध्यक्षता किसने की थी? मेवाड़ के महाराणा जगत सिंह द्वितीय ने। हुरड़ा सम्मेलन में कौन-कौन से शासक शामिल हुए थे? तो इंपॉर्टेंट जो शासक थे उनके नाम देख लीजिए। यहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है क्वेश्चन में, चार ऑप्शन के अंदर एक इनमें से नहीं होंगे तो आपको याद रखना है। सवाई जयसिंह, जोधपुर के अभय सिंह, नागौर के बख्त सिंह, बीकानेर के जोरावर सिंह, कोटा के दुर्जन साल, बूंदी के दलेल सिंह, करौली के गोपाल दास और किशनगढ़ के राज सिंह, ये सभी हुरडा सम्मेलन में शामिल हुए। दोबारा से देखिए, सवाई जयसिंह, जोधपुर के अभय सिंह, नागौर के बख्त सिंह, बीकानेर के जोरावर सिंह, कोटा के दुर्जन साल, बूंदी के दलेल सिंह, करौली के गोपाल दास और किशनगढ़ के राज सिंह। सवाई जयसिंह का विवाह समझौते के अनुसार किससे हुआ था? सवाई जयसिंह का विवाह समझौते के अनुसार किससे हुआ था? मेवाड़ के महाराणा अमर सिंह द्वितीय की पुत्री चंद्र कुंवर बाई से हुआ था 1708 ईस्वी में। सवाई जयसिंह का विवाह चंद्र कुंवर बाई से हुआ था, जो मेवाड़ के महाराणा अमर सिंह द्वितीय की पुत्री थी। मेवाड़ की राजकुमारी चंद्र कुंवर के पुत्र का क्या नाम था? तो ये स्टोरी जो है वो हम चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि चंद्र कुंवर के बेटे का नाम था माधव सिंह। सवाई जयसिंह के पुत्र माधव सिंह और ईश्वरी सिंह दोनों ही पुत्र थे। इनके बीच युद्ध कब हुआ? तो इनके बीच युद्ध जो है वह राजमहल नामक स्थान पर 1 मार्च सत्रह ईस्वी को हुआ था, जिसमें ईश्वरी सिंह विजयी रहे थे और यही बड़े बेटे थे सवाई जयसिंह के। तुंगा का युद्ध कब और किसके बीच में हुआ? तुंगा का युद्ध कब और किसके बीच में हुआ? यह युद्ध हुआ 18 जुलाई सत्रह सौ सत्तासी को लाल सोट के पास मराठा और राठौर कछवाहा गठबंधन की सेनाओं के बीच, जिसमें मराठों में महादजी सिंधिया थे, ठीक है, और राठौर कछवाहा गठबंधन की सेनाओं के बीच में हुआ था और यह अनिर्णायक युद्ध रहा, यह अनिर्णायक युद्ध रहा।
पाटन का युद्ध कब और किसके बीच में हुआ? पाटन का युद्ध कब हुआ और किसके बीच में हुआ? यह युद्ध हुआ मराठा सेना और राजपूत सेना के बीच में 20 जून 1790 ईस्वी को पाटन का युद्ध होता है। जयपुर के शासक जगत सिंह, जोधपुर के शासक मान सिंह, इनके बीच में युद्ध का क्या कारण था? तो बहुत ही अच्छी स्टोरी थी जो हमने देखी थी। युद्ध का कारण कृष्णा कुमारी से विवाह था, जो कि मेवाड़ की राजकुमारी थी। कृष्णा कुमारी किसकी पुत्री थी? तो मेवाड़ के महाराणा भीम सिंह की पुत्री थी कृष्णा कुमारी। कृष्णा कुमारी मेवाड़ के महाराणा भीम सिंह की पुत्री थी। कृष्णा कुमारी का विवाह किसके साथ तय हुआ था? कृष्णा कुमारी का विवाह किसके साथ तय हुआ था? तो इनका विवाह जो है वह मारवाड़ के शासक भीम सिंह के साथ तय हुआ था, जिसमें कुछ समय पश्चात भीम सिंह की मृत्यु हो जाती है और इनका विवाह नहीं हो पाता है। जोधपुर के महाराजा अभय सिंह के भाई का क्या नाम था? जोधपुर के महाराजा अभय सिंह के भाई का क्या नाम था? तो इनके भाई का नाम था बख्त सिंह। बख्त सिंह ने नवंबर 1750 ईस्वी में अभय सिंह का पुत्र राम सिंह को जोधपुर की गद्दी से हटाकर स्वयं गद्दी पर बैठे। उस समय राम सिंह किसकी शरण में चले गए थे? तो उस समय राम सिंह चले गए थे माधव सिंह की शरण में। तो यहाँ हमने फर्स्ट चैप्टर complete किया है टेंथ क्लास का चैप्टर नंबर टू, rajasthan के लोक देवता व संत। जितने भी पैराग्राफ में जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे सभी मैंने इंक्लूड कर लिए हैं। तो हम इसी तरीके से तैयारी करते रहेंगे। आप लोगों के जल्द ही चैप्टर complete हो जाएँगे। ग्यारह ही चैप्टर हैं। क्वेश्चन पढ़ें, वीडियो पॉज करें और उसके बाद आंसर देने की कोशिश करें। आपको बहुत अच्छे तरीके से याद हो जाएगा। आप जिंदगी में कभी एक भी क्वेश्चन नहीं भूलेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, पंच पीरों में शामिल लोक देवता कौन-कौन है? पंच पीरों में शामिल लोक देवता कौन-कौन है? तो देखिए रामदेव जी, गोगा जी, पाबू जी, हड़बू जी और मेहा मांगलिया जी। ठीक है, पंच पीरों में शामिल लोक देवता हैं रामदेव जी, गोगा जी, पाबू जी, हड़बू जी और मांगलिया जी। तो इसको हमने ट्रिक से याद किया था, राम को पहाड़ पर। ठीक है, राम से रामदेव जी, गो से गोगा जी, पहाड़ में प से पाबू जी, ह से हड़बू जी और मांगलिया जी। नेक्स्ट देखिए सेकंड क्वेश्चन है, गोगा जी के पिता और माता का क्या नाम था? गोगा जी के पिता का नाम जेवर था और माता का नाम बाछल था। गोगा जी के पिता का नाम था जेवर और माता का नाम था बाछल।
गोगा जी को किसके समकालीन माना जाता है? गोगा जी को किसके समकालीन माना जाता है? तो यहाँ सही उत्तर है गोगा जी को गोरखनाथ और महमूद गजनबी इनके समकालीन माना जाता है। नेक्स्ट है फोर क्वेश्चन, गोगा जी का जन्म स्थल और समाधि स्थल क्या कहलाता है? गोगा जी का जन्म स्थल और समाधि स्थल क्या कहलाता है? तो इनका जन्म स्थल जो है वो ददरेवा शीर्ष मेड़ी कहलाता है और इनका समाधि स्थल धुरमेड़ी कहलाता है। ठीक है, इनका जन्म स्थल जो है वह कहलाता है ददरेवा शीर्ष मेड़ी और इनका समाधि स्थल धुरमेड़ी कहलाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फाइव, गोगा नवमी कब मनाई जाती है? गोगा नवमी कब मनाई जाती है? तो यह भाद्रपद कृष्ण नवमी को मनाई जाती है गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ में। ठीक है, गोगा नवमी भादों की कृष्ण नवमी को याद रहेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि लोक देवताओं में ज्यादातर भादों में मनाए जाते हैं इनके त्योहार, तो भादों की कृष्ण नवमी को गोगा नवमी मनाई जाती है। गोगा से गोगा मेड़ी और हनुमानगढ़ में यह मनाई जाती है। गोगा जी का पूजा स्थल कहाँ होता है? गोगा जी को कहाँ पूजा जाता है? तो इन्हें खेजड़ी वृक्ष के नीचे पत्थर पर उत्कीर्ण सर्प मूर्ति के प्रतीक के रूप में पूजा जाता है। मुस्लिम लोग गोगा जी की पूजा किस रूप में करते हैं? मुस्लिम लोग गोगा जी की पूजा किस रूप में करते हैं? तो जहां हिंदू इन्हें नागों के देवता के रूप में पूजते हैं, वहीं मुस्लिम लोग इन्हें गोगा पीर के नाम से पूजते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, हिंदू लोग गोगा जी की पूजा किस रूप में करते हैं? तो हमने देखा कि मुस्लिम भाई जो होते हैं वो गोगा जी की पूजा गोगा पीर के रूप में करते हैं, वहीं हिंदू लोग नागराज के रूप में करते हैं। वीर तेजा जी का जन्म कहाँ हुआ था? वीर तेजा जी का जन्म कहाँ हुआ था? वीर तेजा जी का जन्म खड़नाल नागौर में माघ शुक्ल चतुर्दशी को हुआ था। वीर तेजा जी का जन्म नागौर में हुआ था, खड़नाल में माघ शुक्ल चतुर्दशी को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, वीर तेजा जी के माता पिता का क्या नाम था? तो हमने देखा कि गोगा जी के माता का नाम क्या था? बाछल, पिता का नाम था जेवर। और तेजा जी के माता पिता का नाम क्या है? माता का नाम राम कुमरी और पिता का नाम ताहर जी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, तेजा जी की पत्नी का क्या नाम था? तेजा जी की पत्नी का क्या नाम था? तो इनका नाम था पैमल दे। पैमल दे तेजा जी की पत्नी का नाम था।
तेजा जी की मृत्यु कब हुई थी? तेजा जी की मृत्यु कब हुई थी? तो तेजा जी की मृत्यु हुई थी भादों की शुक्ल दशमी को सुरसुरा किशनगढ़ में, ठीक है, सुरसुरा किशनगढ़ में, यहाँ सूरसुरा नहीं है, सुरसुरा किशनगढ़ में भादों की शुक्ल दशमी को तेजा जी की मृत्यु हुई थी। तेजा जी का पशु मेला कब लगता है? तेजा जी का पशु मेला जो है वह कब लगता है? तो भादों में ही लगेगा मेला। भाद्रपद शुक्ल दशमी को तेजा दशमी मनाई जाती है। इस पर पंचमी से पूर्णिमा तक मेला लगता है, ठीक है। तेजा दशमी पर पंचमी से पूर्णिमा तक तेजा जी का मेला लगता है। तेजा जी का पशु मेला कहाँ लगता है? तो यह मेला जो है वह भादों की शुक्ल दशमी पर पंचमी से पूर्णिमा तक नागौर में लगता है, पर्वतसर में। नेक्स्ट है, नागों के देवता के रूप में कौन से लोक देवता पूजे जाते हैं? नागों के देवता के रूप में कौन से लोक देवता पूजे जाते हैं? तो देखिए तेजाजी और गोगा जी दोनों ही नागों के देवता के रूप में पूजे जाते हैं। स्टोरी हमने चैप्टर में पढ़ ही ली थी तो यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ याद रखना है कि तेजाजी और गोगा जी इन दोनों को ही सर्पों के, नागों के देवता जो है वो माना जाता है। नागों के देवता के रूप में उन्हें पूजा जाता है। तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं गोगा जी और तेजा जी को। देखिए हमने क्या देखा कि गोगा जी जो है उनके पिता का नाम जो है क्या था? जेवर, माता का नाम बाछल था। इनका जन्म ददरेवा शीर्ष मेड़ी यहाँ हुआ था। समाधि धुरमेड़ी में है। भादों की कृष्ण नवमी को गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ में गोगा नवमी मनाई जाती है। केजड़ी वृक्ष के नीचे इनकी पूजा होती है। हिंदू क्या कहते हैं इन्हें? नागराज के रूप में पूजते हैं। मुस्लिम जो है वो गोगा पीर के रूप में पूजते हैं। नेक्स्ट हमने वीर तेजाजी की बात की। इनका जन्म नागौर खरनाल में हुआ था। पिता का नाम ताहड़ जी, माता का नाम राम कुंवरी, पत्नी का नाम पेमल देव। भादों की शुक्ल दशमी को सुरसुरा किशनगढ़ में मृत्यु हुई थी और भादों की जो शुक्ल दशमी को ही पंचमी से पूर्णिमा तक तेजा दशमी मनाई जाती है। उस वक्त पशु मेला लगता है पर्वतसर नागौर में, ठीक है। चलिए, पाबू जी का जन्म कहाँ हुआ था? अब हम देखते हैं पाबू जी को। पाबू जी का जन्म हुआ था धांधल जी राठौड़ के यहाँ कोलू फलोदी में बारह सौ उनतालीस ईस्वी में कोलू फलोदी में पाबू जी का जन्म हुआ था।
पाबू जी का विवाह किसके साथ हुआ था? तो इनका विवाह जो है वह हुआ था अमरकोट के सूरल सूरजमल सोड़ा की पुत्री सोड़ी के साथ। ठीक है, अमरकोट के सूरजमल सोड़ा की पुत्री सोड़ी के साथ किसका विवाह हुआ था? पाबू जी का। पाबू जी का बहनोई कौन था? ये क्वेश्चन देखिए एग्जाम में आ सकता है, बहुत हल्के क्वेश्चन भी कभी-कभी एग्जाम में आ जाते हैं। तो इनका बहनोई का जो नाम था वो था जींदराव खिंची, जो कि जायल नरेश, नागौर के नरेश थे जींदराव खिलची। ठीक है, जींदराव खींची। जींदराव खींची ने किसकी गायों को घेर लिया था जिनको छुड़ाने के लिए पाबूजी गए थे? तो जींदराव खींची ने देवल चारणी की गायों को घेर लिया था। ऊंटों के देवता के रूप में किस लोक देवता को पूजा जाता है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पाबूजी को ऊंटों के देवता के रूप में पूजा जाता है। मारवाड़ में सर्वप्रथम ऊंट लाने का श्रेय किस लोक देवता को है? मारवाड़ में सर्वप्रथम ऊंट लाने का श्रेय जो है वो किसे है? पाबूजी को है। पाबूजी को इसीलिए ऊंटों के देवता के रूप में भी पूजा जाता है। लक्ष्मण जी के अवतार के रूप में कौन से देवता पूजे जाते हैं? तो लक्ष्मण जी के अवतार के रूप में पूजे जाते हैं पाबूजी। नेक्स्ट 23 क्वेश्चन है, पाबूजी की फड़ किनके द्वारा वाची जाती है? पाबूजी की फड़ किनके द्वारा बांची जाती है? तो पाबूजी की फड़ बांची जाती है भोपे और भोपियों द्वारा। ठीक है, भोपे और भोपियों द्वारा पाबूजी की फड़ जो है वो बांची जाती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 24, हमने पाबूजी को देखा, पाबूजी के बारे में हमने क्या-क्या पढ़ा? हमने पढ़ा कि पाबूजी का जन्म जो है वो कोली फलोदी में हुआ था। ठीक है, और ऊंटों के देवता के रूप में पाबूजी को पूजा जाता है। लक्ष्मण जी के अवतार के रूप में पाबूजी को पूजा जाता है। इसके अलावा हमने अभी देखा कि पाबूजी की फड़ जो है वो भोपे और भोपियों द्वारा वांची जाती है। देवनारायण जी का जन्म कब हुआ था? 1243 ईस्वी में देवनारायण जी का जन्म हुआ था। देवनारायण जी की पत्नी का क्या नाम था? तो इनकी पत्नी का नाम था पीपल दे। ठीक है, देवनारायण जी की पत्नी का नाम था पीपल दे। देवनारायण जी की पूजा स्थल कहाँ है? तो देवनारायण जी की पूजा स्थल जो है वह भीलवाड़ा में है, आसींद में। ठीक है, भीलवाड़ा आसींद में देवनारायण जी की पूजा स्थल है। नेक्स्ट है, देवनारायण जी का मेला कब लगता है? देवनारायण जी का मेला जो है वह कब लगता है? तो इनका मेला भादों की शुक्ल सप्तमी को लगता है। तो देखिए, सबसे पहले जब हमने बात की थी किसकी? गोगा जी की, तो भादों की कृष्ण नवमी को गोगा नवमी मनाई गई थी। तेजा जी की बात की तो तेजा जी भादों की शुक्ल दशमी को, देवनारायण जी की बात की तो भादों की शुक्ल सप्तमी को मेला लगता है। देवनारायण जी के मुख्य अनुयायी कौन है जो उनकी फण बांचते हैं? पाबू जी की फड़ भोपे और भोपियों द्वारा बांची जाती थी और देवनारायण जी की फड़ जो है वह गुर्जरों के द्वारा बांची जाती है। ठीक है, ये इनके मुख्य अनुयायी जो हैं वो माने जाते हैं। हम लोगों ने गोगा जी, तेजा जी और पाबू जी, देवनारायण जी, इनके बारे में सभी क्वेश्चन जो भी चैप्टर में दिए हुए थे सभी कर लिए थे। चलिए नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन 29। मल्लीनाथ जी का जन्म कहाँ हुआ था? मल्लीनाथ जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका सही आंसर है मारवाड़ में तेरह सौ अट्ठावन ईस्वी में मल्लीनाथ जी का जन्म हुआ था। मल्लीनाथ जी ने अपना गुरु किसे बनाया था? मल्लीनाथ जी ने अपना गुरु जो है वह किसे बनाया था? तो इन्होंने उगमासी भाटी को अपना गुरु बनाया था। देखिए, जो भी क्वेश्चन होंगे वो चैप्टर में से ही लिए गए हैं, कुछ भी एक्स्ट्रा जो है वो मैं यहाँ पर इसलिए नहीं करवाती हूँ क्योंकि आपके क्वेश्चन आंसर जितने भी आपके एग्जाम में आएंगे वो बुक से ही आएंगे, तो इसीलिए एक्स्ट्रा मैटर जो है वो याद करने की जरूरत नहीं है। तो जो भी बुक में होंगे वो सभी आपको यहाँ क्वेश्चन फॉर्मेट में मिलेंगे। नेक्स्ट देखिए 31 है, चमत्कारिता के लिए कौन से लोक देवता जाने जाते हैं? चमत्कारिता के लिए कौन से लोक देवता जाने जाते हैं? तो मल्लीनाथ जी चमत्कारिता के लिए जाने जाते हैं। मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ है? मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ है? बाड़मेर में तिलवाड़ा में मल्लीनाथ जी का मंदिर है। ठीक है, तिलवाड़ा बाड़मेर में मल्लीनाथ जी का मंदिर है। मल्लीनाथ जी का पशु मेला कब लगता है? मल्लीनाथ जी का पशु मेला कब लगता है? तो इनका पशु मेला जो है वह चैत्र कृष्ण एकादशी से लेकर चैत्र शुक्ल एकादशी तक लगता है। मल्लीनाथ जी का पशु मेला चैत्र कृष्ण एकादशी से चैत्र शुक्ल एकादशी तक लगता है। रामदेव जी का जन्म कहाँ हुआ? रामदेव जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म जो है वह बाड़मेर जिले की शिव तहसील के उड़ू काश्मीर में हुआ था। बाड़मेर जिले की शिव तहसील के उड़ू काश्मीर में हुआ था। रामदेव जी के पिता और माता का क्या नाम था? रामदेव जी के पिता और माता का नाम था अजमाल जी और मेणा दे।
रामदेव जी का विवाह किसके साथ हुआ था? रामदेव जी का विवाह किसके साथ हुआ था? तो इनका विवाह जो है वह अमरकोट के दलजी सोड़ा की पुत्री नेतल दे से हुआ था। रामदेव जी की पत्नी का नाम नेतल दे था। थर्टी सेवन क्वेश्चन है, रामदेव की समाधि स्थल कहाँ है? तो इनकी जो समाधि स्थल है वह कहाँ है? रामदेव जी की समाधि स्थल रुणेचा में, रामदेवरा में, ठीक है? रामदेव जी की समाधि स्थल रामदेवरा रुणेचा में है। रामदेव जी ने समाधि कब ली थी? तो रामदेव जी ने समाधि भादों की शुक्ल एकादशी को, भाद्रपद शुक्ल एकादशी को चौदह सौ अट्ठावन ईस्वी में ली थी। रामदेव जी का मेला कब लगता है? तो मेला जो है वो कब लगेगा? भादों में ही लगता है, भादों की शुक्ल द्वितीय को। इनकी समाधि, इन्होंने समाधि ली थी भाद्रपद शुक्ल एकादशी को और मेला जो है वह भाद्रपद शुक्ल द्वितीय को लगता है। श्री कृष्ण के अवतार के रूप में किस लोक देवता को जाना जाता है? जैसा हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि पाबू जी को लक्ष्मण जी के अवतार के रूप में माना जाता है। पाबू जी को लक्ष्मण जी के अवतार के रूप में जाना जाता है। वहीं पर रामदेव जी को श्री कृष्ण के अवतार के रूप में जाना जाता है। मुसलमान रामदेव जी की पूजा किस रूप में करते हैं? मुसलमान रामदेव जी की पूजा किस रूप में करते हैं? राम सा पीर के रूप में मुसलमान रामदेव जी की पूजा करते हैं। मुसलमान राम सा पीर के रूप में रामदेव जी की पूजा करते हैं। और मुस्लिम लोग गोगा जी की पूजा जो है वह गोगा पीर के रूप में करते हैं। ये हमने लास्ट वीडियो में देखा था। नेक्स्ट देखिए 42 क्वेश्चन है, कामड़िया पंथ की स्थापना किस लोक देवता ने की थी? कामड़िया पंथ की स्थापना किस लोक देवता ने की थी? रामदेव जी ने कामड़िया पंथ की स्थापना की थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन 43, कामड़िया पंथ के अनुयायियों द्वारा कौन सा नृत्य प्रस्तुत किया जाता है? कामड़िया पंथ की के अनुयायियों द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? तो इनके द्वारा तेरह ताली नृत्य किया जाता है। मेहा जी मांगलिया किसके समकालीन माने जाते हैं? मेहा जी मांगलिया किसके समकालीन माने जाते हैं? तो ये राव चूंडा के समकालीन माने जाते हैं। इन मेहा जी की मृत्यु जो है वो कैसे हुई थी? मेहा जी की मृत्यु जो है वो कैसे हुई थी? देखिए, जैसलमेर के राव राड़गदेव राड़गदेव भाटी से युद्ध करते हुए मेहा जी की मृत्यु हुई थी।
मेहा जी का मंदिर कहाँ है? मेहा जी का मंदिर जो है वह कहाँ है? इनका मंदिर जो है वह बापड़ी में है। किधर है? बापड़ी में। नेक्स्ट है 47 क्वेश्चन, बापड़ी में किस लोक देवता का मेला लगता है? बापड़ी में किस लोक देवता का मेला लगता है? तो मेहा जी का भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को मेहा जी का मेला जो है वो बापड़ी में लगता है। याद रखना है कि मेहा जी का मेला जो है वह भादों की कृष्ण अष्टमी को लगता है बापड़ी में। और ये बापड़ी कहाँ पर है? ये बापड़ी जो है वो जोधपुर में है। अगला है, हड़बू जी के गुरु का क्या नाम था? हड़बू जी के गुरु का क्या नाम था? तो इनके गुरु का नाम था बालीनाथ। ठीक है, हड़बू जी के गुरु का क्या नाम था? बालीनाथ। नेक्स्ट है 49, राव जोधा ने हड़बू जी को कौन सा गांव दिया था? राव जोधा ने हड़बू जी को बेंगटी गांव दिया था जो कि फलोदी में है। किस लोक देवता के मंदिर में बैलगाड़ी की पूजा की जाती है? किस लोक देवता के मंदिर में बैलगाड़ी की पूजा की जाती है? तो वो हड़बू जी ही थे, इनके मंदिर में बैलगाड़ी की पूजा की जाती है। तो हमने अभी किसके बारे में देखा? हड़बू जी के बारे में। हड़बू जी के बारे में हमने क्या पढ़ा कि हड़बू जी के गुरु का नाम क्या था, जो कि इम्पोर्टेंट है याद रखना, बालीनाथ था इनके गुरु का नाम। राव जोधा ने बेंगटी गांव जो है, जो कि फलौदी में है, ये इनको दिया था। इसके अलावा हड़बू जी के मंदिर में बैलगाड़ी की पूजा की जाती है। चार हाथों वाले लोक देवता के रूप में कौन प्रसिद्ध हैं? चार हाथों वाले लोक देवता के रूप में प्रसिद्ध हैं कल्ला जी। तो यहाँ हमारे जो लोक देवता हैं वो complete होते हैं। करने वाले हैं क्वेश्चन आंसर सीरीज में, जिसमें हम rajasthan के प्रमुख संत इससे संबंधित प्रश्न करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, संत धन्ना का जन्म कहाँ और कब हुआ था? संत धन्ना का जन्म कहाँ और कब हुआ था? तो इसका सही उत्तर है, संत धन्ना का जन्म टोंक जिले के धुवन गांव में 1415 ईस्वी में जाट परिवार में हुआ था। संत धन्ना का जन्म टोंक जिले के धुवन गांव में 1415 ईस्वी में जाट परिवार में हुआ था। संत धन्ना ने अपना गुरु किसे बनाया था? संत धन्ना ने अपना गुरु किसे बनाया था? आचार्य रामानंद को संत धन्ना ने अपना गुरु बनाया था। रामानंद के बहुत सारे शिष्य थे, जिसमें संत धन्ना जो थे वो प्रमुख थे। तो संत धन्ना ने अपना गुरु किसे बनाया था? रामानंद को। संत धन्ना कौन सी धारा के प्रवर्तक थे? संत धा, संत धन्ना कौन सी धारा के प्रवर्तक थे? तो ये निर्गुण धारा के प्रवर्तक थे।
संत धन्ना ने ईश्वर प्राप्ति का प्रमुख साधन किसे माना है? संत धन्ना ने ईश्वर प्राप्ति का प्रमुख साधन किसे माना है? तो इन्होंने गुरु नाम स्मरण को ही ईश्वर प्राप्ति का साधन माना है। नेक्स्ट है फिफ्थ क्वेश्चन, पीपा संत से पहले कहाँ के शासक थे? अब हम संत पीपा के बारे में पढ़ रहे हैं। जो संत पीपा थे वो संत बनने से पहले कहाँ के शासक थे? तो ये खींची राजपूत गागरोन झालावाड़ के शासक थे। गागरोन झालावाड़ के शासक थे। अगला है, पीपा ने अपना गुरु किसे बनाया? तो संत धन्ना, पीपा, इनके गुरु कौन थे? आचार्य रामानंद। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सेवन, पीपा के निवेदन पर उनके गुरु आचार्य रामानंद द्वारिका यात्रा पर जाते हुए कहाँ पधारे थे? पीपा के निवेदन पर उनके गुरु आचार्य रामानंद द्वारिका यात्रा पर जाते हुए कहाँ पधारे थे? तो पीपा ने उन्हें निवेदन किया था कि वो गागरोन में आए, ठीक है, तो गागरोन वो आए थे। संत पीपा ने किसे अपनी दौलत को संतों में बांट देने को कहा और अपना शिष्य बनाया? तो संत पीपा को अपना गुरु बनाया था टोंक के शासक सूरसेन ने। इन्होंने संत पीपा के कहने पर संतों को अपनी दौलत बांट दी थी और इनको अपना गुरु बना लिया था। पीपा जी का भव्य मंदिर कहाँ है? संत पीपा जी का मंदिर कहाँ है? तो इनका मंदिर है बाड़मेर जिले के समदड़ी गांव में, ठीक है। बाड़मेर जिले के समदड़ी गांव में किसका मंदिर है? पीपा जी का मंदिर है। संत पीपा से संबंधित प्रमुख ग्रंथ कौन से हैं? संत पीपा से संबंधित प्रमुख ग्रंथ कौन से हैं? तो इनसे संबंधित ग्रंथ देखिए, पीपा की कथा, पीपा पर्ची, पीपा की वाणी और साखियां। तो इनके नाम से ही जुड़े हुए हैं इनके ग्रंथ, याद करने में आसान रहेगा। पीपा की कथा, पीपा पर्ची, पीपा की वाणी और साखियां। नेक्स्ट है, संत पीपा के द्वारा हस्तलिखित ग्रंथ कौन सा है? तो संत पीपा ने कौन सा ग्रंथ लिखा? उन्होंने चेतावनी नामक ग्रंथ लिखा। संत पीपा के द्वारा हस्तलिखित ग्रंथ का नाम है चेतावनी। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व, विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक किसे माना जाता है? विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो इसके समर्थक जो हैं, प्रवर्तक जो हैं, वह जाम्भो जी को माना जाता है, जिन्होंने 1435 ईस्वी में विश्नोई संप्रदाय का प्रवर्तन किया था।
जाम्भो जी का जन्म कहाँ हुआ था? जाम्भो जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म चौदह सौ इक्यावन ईस्वी को नागौर में हुआ था। भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को पीपासर नागौर में जाम्भो जी का जन्म हुआ था। जाम्भो जी ने अपने अनुयायियों को कितने सिद्धांतों का पालन करने का आदेश दिया था? तो जाम्भो जी ने विश्नोई संप्रदाय लेकर आए थे, तो इन्होंने अपने अनुयायियों को 20 और 9 यानी कि बिश्नोई 29 सिद्धांतों का पालन करने का आदेश दिया था। किस लोक संत को पर्यावरण वैज्ञानिक भी कहा जाता है? तो एकमात्र लोक संत जिन्हें पर्यावरण वैज्ञानिक भी कहते हैं उनका नाम है संत जाम्भोजी। संत जाम्भोजी को पर्यावरण वैज्ञानिक भी कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जाम्भोजी द्वारा रचित प्रमुख ग्रंथ कौन-कौन से हैं? जाम्भोजी द्वारा रचित ग्रंथ कौन-कौन से हैं? तो इनके ग्रंथ हैं, इनके नाम से ही देख लीजिए, जम्ब संहिता, जम्ब सागर शब्दावली, विश्नोई धर्म प्रकाश और जम्ब सागर। ठीक है, यहाँ पर बिल्कुल भी याद रह जाएगा जाम्भो जी के द्वारा रचित ग्रंथ जम्ब संहिता, जम्ब सागर शब्दावली, बिश्नोई इनके संप्रदाय का नाम, विश्नोई धर्म प्रकाश तथा जम्ब सागर। जाम्भो जी ने अप, जहां अपना शरीर त्याग त्यागा उस स्थान को क्या कहते हैं? जाम्भो जी ने अपना शरीर जहां पर त्यागा उस स्थान को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं मुकाम। अब देखिए जाम्भो जी के बारे में हमने पढ़ा, उसके बाद अब हम पढ़ने वाले हैं जसनाथ जी के बारे में। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, जसनाथ जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो जसनाथ जी का जन्म चौदह सौ बयासी ईस्वी में कतरियासर बीकानेर में हुआ था। जसनाथ जी का जन्म चौदह सौ बयासी ईस्वी में बीकानेर कतरियासर में हुआ था। देखिए मैंने सभी क्वेश्चन जो है वो इंक्लूड किए हैं, लेकिन बाई चांस अगर एक भी क्वेश्चन रह जाता है तो वो भी मैं आपको पहले करवा चुकी हूँ जब मैंने RBSE की सिक्स से टेंथ तक की history complete करवाई थी। ठीक है, तो इसके इनके साथ साथ आप पिछले जो वीडियोस हैं आपके history के सिक्स से लेकर टेंथ क्लास तक की RBSE के, वो क्वेश्चन भी आप साथ में करते जाइए, क्योंकि यहाँ पर अगर कोई क्वेश्चन गलती से छूट भी जाता है तो वहां आपको मैंने सब कुछ करवाया है। ठीक है, वैसे तो यहाँ पर भी एक भी क्वेश्चन नहीं छूटता है, लेकिन कई बार ऐसे होता है कि कोई क्वेश्चन गलती से रह जाता है। तो जसनाथ जी का जन्म कहाँ हुआ था? कतरियासर बीकानेर में चौदह सौ बयासी ईस्वी में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 19, जसनाथ जी ने गोरख मलिया बीकानेर में कितने वर्ष तक कठोर तपस्या की थी? तो जसनाथ जी ने बीकानेर में तपस्या 12 वर्ष तक की थी।
अगला है, किस दिल्ली सुल्तान ने जसनाथ जी के चमत्कारों से खुश होकर कतरियासर जो बीकानेर में है, यहाँ पर इन्हें भूमि दी थी? तो वो दिल्ली सुल्तान थे सिकंदर लोदी, जिसने जसनाथ जी को देखकर इनके चमत्कारों से खुश होकर इन्हें भूमि दी थी। जसनाथ जी और जाम्भोजी, इन दोनों का परस्पर मिलन कब हुआ था? तो ये दोनों कब मिले थे? 1500 ईस्वी में ये दोनों मिले थे। नेक्स्ट है 22 क्वेश्चन, जसनाथ जी के उपदेश किस ग्रंथ में संग्रहित हैं? जसनाथ जी के उपदेश किस ग्रंथ में संग्रहित हैं? तो इनके जो उपदेश हैं वह सिंबुदड़ा व कोड़ा, इसमें संग्रहित हैं। जसनाथ जी के उपदेश सिंबुदड़ा और कोड़ा इन दोनों ग्रंथों में संग्रहित हैं। जसनाथ जी का मेला कतरियासर जो बीकानेर में है, यहाँ कब लगता है? तो जसनाथ जी का मेला जो है वह तीन बार लगता है साल में, आश्विन शुक्ल सप्तमी को, माघ शुक्ल सप्तमी को और चैत्र शुक्ल सप्तमी को। ठीक है, शुक्ल सप्तमी को लगता है, आश्विन में, माघ में और चैत्र में। लालदास संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? लालदास संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? तो इस संप्रदाय के प्रवर्तक हैं लालदास जी। लालदास जी का जन्म कब हुआ था? तो लालदास जी का जन्म जो है वह कब हुआ था? इनका जन्म अलवर में हुआ था श्रावण कृष्ण पंचमी को 1504 ईस्वी में। लालदास जी का जन्म श्रावण कृष्ण पंचमी को 1504 ईस्वी में अलवर जिले में हुआ था। लालदास जी ने दीक्षा किससे ली थी? यानी इन्होंने अपना गुरु किसे बनाया था? तो इन्होंने दीक्षा जो है वह फकीर गदन चिश्ती से ली थी। फकीर गदन चिश्ती से लालदास जी ने शिक्षा ली थी। नेक्स्ट है 27, मुसलमान लालदास जी को क्या मानते हैं? मुसलमान लालदास जी को क्या मानते हैं? तो ये इन्हें पीर मानते हैं। मुसलमान लालदास जी को पीर मानते हैं। अगला है, लालदास जी का मुख्य काव्य ग्रंथ कौन सा है? लालदास जी का मुख्य काव्य ग्रंथ कौन सा है? तो इनका जो ग्रंथ है वो है चेतावनियां। लालदास जी का मुख्य काव्य ग्रंथ कौन सा है? चेतावनियां। निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक कौन है? निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक कौन है? तो संत हरिदास निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक माने जाते हैं। नेक्स्ट है, संत हरिदास का मूल नाम क्या था? ठीक है, ये क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में आ सकता है। संत हरिदास का मूल नाम क्या था? तो आंसर है हरि सिंह सांखला। हरि सिंह सांखला जो है वह संत हरिदास का मूल नाम था।
थर्टी वन क्वेश्चन है, किस संप्रदाय को परमात्मा को अलख निरंजन या हरि निरंजन कहा जाता है? किस संप्रदाय ने कहा है कि परमात्मा अलख निरंजन और हरि निरंजन है? तो ये निरंजनी संप्रदाय को कहा जाता है। संत हरिदास जी के विचार किस ग्रंथ में संकलित हैं? संत हरिदास जी के विचार किस ग्रंथ में संकलित हैं? तो इनके विचार जो हैं वह राज प्रकाश और हरि पुरुष में संकलित हैं। संत हरिदास निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक माने जाते हैं। इनके ग्रंथ राजप्रकाश और हरिपुरुष, इसमें इनके क्या हैं? विचार हैं, ठीक है। rajasthan का कबीर किसे कहा जाता है? rajasthan का कबीर किसे कहा जाता है? तो संत दादू दयाल को rajasthan का कबीर कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी फोर, संत दादू दयाल का जन्म कहाँ हुआ था? संत दादू दयाल का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये क्वेश्चन जो है वो आप लोग पहले भी कर चुके हो, सिक्स से टेन तक की जब history आप लोगों ने की थी, तो यहाँ आपकी एक तरीके की रिवीजन ही चल रही है। संत दादू दयाल का जन्म जो है वो कहाँ हुआ था? गुजरात, अहमदाबाद में 1544 ईस्वी में। दादू दयाल ने शिक्षा किससे ली थी? दादू दयाल ने दीक्षा जो है वह किससे ली थी? तो इन्होंने बुड्ढन नामक संत से ली थी, ठीक है, जिन्हें वृद्धानंद भी कहते हैं। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स क्वेश्चन, दादू दयाल फतेहपुर सीकरी की यात्रा कब और क्यों की? दादू दयाल ने फतेहपुर सीकरी की यात्रा कब की और क्यों की? तो इन्होंने पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर से भेंट करने के लिए फतेहपुर सीकरी की यात्रा की। दादू दयाल की मृत्यु कहाँ हुई थी? दादू दयाल की मृत्यु कहाँ हुई थी? इनका जन्म अहमदाबाद में हुआ था और मृत्यु जो है वो नारायणा में हुई थी 1603 ईस्वी में। दादू दयाल की मृत्यु 1603 ईस्वी में फुलेरा के पास ग्राम नारायणा में हुई थी। नेक्स्ट है 38 क्वेश्चन, दादू दयाल के उपदेश किस ग्रंथ में मिलते हैं? दादू दयाल के उपदेश किस ग्रंथ में मिलते हैं? तो इनके उपदेश दादू जी की वाणी तथा दादू रा दूहा, इन दोनों ग्रंथों में मिलते हैं, ठीक है। तो देखिए ये पूरी डिटेल जो है वो हम लोग कर चुके हैं, तो मैं बार-बार एक्सप्लेन नहीं करूंगी। यदि आपने सिक्स से टेंथ तक की RBSE की बुक नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा, वहां पर एकदम डिटेल में मैंने आपको सारी चीजें करवा रखी हैं। फिर भी मैं यहाँ पर एक भी क्वेश्चन जो है वो नहीं छोड़ती हूँ ताकि आप लोगों की दोबारा से रिवीजन हो सके। दादू दयाल के प्रमुख शिष्य कौन थे? दादू दयाल के प्रमुख शिष्य कौन थे? गरीब दास, मिस्किन दास, सुंदर दास, बखना जी, रज्जब और माधव दास। जिसमें सुंदर दास और रज्जब जो हैं वो सबसे प्रमुख हैं, तो इनके सभी के ही नाम याद रखने हैं, गरीब दास, मिस्किन दास, सुंदर दास, बखना जी, रज्जब और माधव दास।
rajasthan की राधा किसे कहा जाता है? तो rajasthan के कबीर किसे कहा गया? संत दादू दयाल को। वहीं rajasthan की राधा जो है वह मीराबाई को कहा जाता है। नेक्स्ट है, मीराबाई का जन्म कहाँ हुआ था? तो इंपॉर्टेंट है कि इनका जन्म जो है वह चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में गांव कुड़की जो पाली में है वहां हुआ था। मेड़ता के राठौड़ राव दूदा के पुत्र रतन सिंह की ये पुत्री थी। तो इनके पिता का नाम रतन सिंह, दादा का नाम राव दूदा, ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। मीराबाई के पति का क्या नाम था? तो लास्ट ईयर आप लोगों ने एग्जाम दिया था, आपको पता है ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। आंसर था भोजराज, जो कि राणा सांगा के बड़े बेटे थे। मीराबाई को कौन मारना चाहता था? मीराबाई को कौन मारना चाहता था इनकी पति की मृत्यु के बाद? तो इन्हें मीरा के जो देवर थे राणा विक्रमादित्य, इन्होंने इनको जहर देने की भी कोशिश की थी। तो हम लोगों ने स्टोरी जो है वो चैप्टर में ही पढ़ी हुई है, तो दो तीन बार मैंने इन चीजों को आप लोगों को पढ़ा दिया है। कृष्ण भक्ति का विचार मीरा को किससे प्राप्त हुआ था? कृष्ण भक्ति का विचार मीरा को किससे प्राप्त हुआ था? तो आपकी RBSE की बुक में दिया है कि मीरा की दादी, इनसे इन्हें कृष्ण भक्ति का विचार प्राप्त हुआ था। अगला है 45 क्वेश्चन, मीरा अपने अंतिम समय कहाँ रही थी? मीरा अपने अंतिम समय में कहाँ रही थी? तो यह गुजरात में द्वारिका के डाकोर स्थित रणछोड़ मंदिर में रही थी। नेक्स्ट है 46 क्वेश्चन, तो rajasthan की राधा जो है वह मीराबाई को कहा जाता है। तो rajasthan की जो दूसरी मीरा है वह किसे कहा जाता है? संत रानाबाई को। ठीक है, संत रानाबाई को rajasthan की दूसरी मीरा कहते हैं। संत रानाबाई ने अपना गुरु किसे बनाया? संत रानाबाई ने अपना गुरु किसे बनाया था? इन्होंने अपना गुरु चतुरदास को बनाया था। संत रानाबाई के गुरु का नाम है संत चतुरदास। संत मावजी का जन्म कहाँ हुआ था? संत मावजी का जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म 1714 ईस्वी में सांवला गांव में हुआ था। नेक्स्ट है 49 क्वेश्चन, संत मावजी ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? संत मावजी ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? तो इन्होंने की थी निष्कलंक संप्रदाय की स्थापना। संत मावजी द्वारा निष्कलंक संप्रदाय की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन 50 है, वेणेश्वर नामक धाम की स्थापना किस संत ने की थी? वेणेश्वर नामक धाम की स्थापना किस संत ने की थी? तो संत मावजी ने ही वेणेश्वर नामक धाम की स्थापना की थी।
किस संत के चौपड़े केवल दीपावली को ही बाहर निकाले जाते हैं? तो वो हैं संत माऊ जी, जिनके चौपड़े जो हैं वो दीपावली को बाहर निकाले जाते हैं पूजन के लिए। 52 क्वेश्चन है कि संत मावजी को उनके अनुयायी किसका अवतार मानते हैं? संत मावजी को उनके अनुयायी जो हैं वह विष्णु का दसवां अवतार मानते हैं। नेक्स्ट है 53 क्वेश्चन, संत मावजी के, यहाँ मावजी है, संत मावजी के अनुयायी किस जिले में सर्वाधिक हैं? तो संत मावजी के अनुयायी जो हैं वह डूंगरपुर जिले में सर्वाधिक हैं। इनका मेला जो है वह कहाँ लगता है? संत मावजी का मेला जो है वह कहाँ लगता है? तो ये वैणेश्वर धाम, माघ शुक्ल पूर्णिमा, सोम, जाखम और माही नदियों के त्रिवेणी संगम पर बांसवाड़ा और डूंगरपुर की सीमा पर पड़ता है, तो वहां पर इनका मेला जो है वह लगता है और डूंगरपुर के जो निवासी हैं वो इनकी सब सर्वाधिक पूजा करते हैं। नेक्स्ट देखिए, रामचरण जी का मूल नाम क्या था? रामचरण जी का मूल नाम क्या था? तो इनका मूल नाम जो है इंपॉर्टेंट है, रामकिशन। रामचरण जी का मूल नाम था। रामचरण जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म जो है वह जयपुर जिले के सोड़ा गांव में 1719 ईस्वी को हुआ था। रामचरण जी का जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म जयपुर जिले के सोड़ा गांव में 1719 ईस्वी को हुआ था। देखिए, एक कमेंट आया था जिसमें ये कहा गया था कि इन क्वेश्चन को आप एक्सप्लेन करा करिए, तो एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है क्योंकि RBSE की जब हमने बुक की थी वहां पर बहुत सारी डिटेल में हमने क्वेश्चन आंसर किए थे, यहाँ पर भी कर रहे हैं, हम लोगों ने चैप्टर भी पढ़ लिया है, इससे ज्यादा एक्सप्लेन और क्या हो सकता है। तो यदि किसी ने भी नहीं देखा है तो RBSE की 6 से 10 तक की complete history जो है पहले वो देखिए, उसके बाद आप rajasthan की history में क्वेश्चन आंसर को करिए, ठीक है। रामकिशन जी ने दीक्षा किससे ली थी? तो रामकिशन जी ने दीक्षा जो है वह महाराज कृपा राम जी से ली थी, जो कि मेवाड़ के दांतड़ा गांव में है। मूर्ति पूजन से परेशान होकर रामचरण जी कहाँ चले गए थे? मूर्ति पूजन से परेशान होकर रामचरण जी कुहाड़ा ग्राम में चले गए थे। नेक्स्ट है 59 क्वेश्चन, रामचरण जी के रहने के लिए शाहपुरा में छतरी का निर्माण किसने करवाया था? रामचरण जी के रहने के लिए शाहपुरा में छतरी का निर्माण किसने करवाया था? तो शाहपुरा नरेश रण सिंह ने। शाहपुरा नरेश रण सिंह ने शाहपुरा में ही छतरी का निर्माण करवाया था रामचरण जी के रहने के लिए।
रामचरण जी का निधन कहाँ हुआ था? रामचरण जी का निधन कहाँ हुआ था? इनका निधन शाहपुरा में ही हुआ था सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। नेक्स्ट देखिए, रामचरण जी के उपदेश किस ग्रंथ में संकलित हैं? रामचरण जी के उपदेश जो हैं वह अड़भेवाड़ी नामक ग्रंथ में संकलित हैं। नेक्स्ट है 62 क्वेश्चन, राम स्नेही संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? राम स्नेही संप्रदाय की स्थापना जो है वह रामचरण जी ने ही की थी, राम स्नेही संप्रदाय की स्थापना। राम स्नेही संप्रदाय की चार प्रधान शाखाएं कहाँ हैं? ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। याद रखना है कि राम स्नेही संप्रदाय की चार प्रधान शाखाएं जो हैं वह शाहपुरा, रेण, सिंगथल, खेड़ापा। इन चार जगह पर हैं, शाहपुरा, रेण, सिंगथल और खेड़ापा। इसकी ट्रिक जो है वो मैंने आप लोगों को पहले भी बताई थी जब हमने RBSE की सिक्स से टेंथ तक की बुक की थी, ठीक है, कि इनको कैसे याद रखा जा सकता है। आप लोग वो वीडियो जो है वो जरूर देखिएगा। तो राम स्नेही संप्रदाय की चार प्रधान शाखाएं शाहपुरा, रेण, सिंगथल और खेड़ापा। शाहपुरा, रेण, सिंगथल और खेड़ापा, इन शाखाओं के प्रवर्तकों के क्या नाम है? तो देखिए, शाहपुरा इस शाखा के प्रवर्तक तो रामचरण जी हैं, रेण के दरियाव जी हैं, सिंगथल के हरिदास जी हैं और खेड़ापा के रामदास जी। फूल डोल महोत्सव किस संप्रदाय की विशेषता है? फूल डोल महोत्सव किस संप्रदाय की विशेषता है? तो यह राम स्नेही संप्रदाय की विशेषता है। फूल डोल महोत्सव राम स्नेही संप्रदाय की विशिष्टता है। तो हमारा ये जो चैप्टर है ये complete होता है, जिसमें हमने प्रमुख संत जो हैं वो complete कर लिए हैं rajasthan के। rajasthan के इतिहास और संस्कृति में थर्ड चैप्टर के क्वेश्चन आंसर। तो आप लोगों ने चैप्टर पढ़ लिया होगा बहुत अच्छे से, तो चलिए क्वेश्चन आंसर करते हैं इसको। चैप्टर यदि नहीं भी पढ़ा है तब भी यहाँ पर हर पैराग्राफ में जितने भी क्वेश्चन हो सकते थे सभी मैंने यहाँ पर इंक्लूड किए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, गणगौर का त्योहार कब मनाया जाता है? गणगौर का त्योहार कब मनाया जाता है? सही आंसर है इसका चैत्र कृष्ण प्रतिपदा से लेकर चैत्र शुक्ल तृतीया तक। ठीक है, गणगौर का त्योहार चैत्र मास में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? चैत्र कृष्ण प्रतिपदा से लेकर चैत्र शुक्ल तृतीया तक। गणगौर के त्योहार में किसकी पूजा होती है? गणगौर के त्योहार में किसकी पूजा होती है? तो यहाँ पूजा होती है गण यानी शिव और गौर यानी पार्वती। तो शिव और पार्वती की पूजा होती है।
गणगौर की सवारी कहाँ की प्रसिद्ध है, जिसका वर्णन कर्नल जेम्स टॉड भी करते हैं? गणगौर की सवारी कहाँ की प्रसिद्ध है? तो उदयपुर की गणगौर की सवारी बहुत प्रसिद्ध है, जिसे देखकर कर्नल जेम्स टॉड जो है वह इसका भव्य वर्णन जो है वह करते हैं, ठीक है। और यह राजप्रासाद से पिछोला झील के गणगौर घाट तक यह सवारी निकाली जाती है। तो एग्जाम में पूछा जाएगा गणगौर की सवारी कहाँ की प्रसिद्ध है, तो वह उदयपुर की प्रसिद्ध है। rajasthan में त्योहारों का प्रारंभ कब होता है और इसका अंत यानी समापन किस त्योहार से होता है? तो rajasthan में त्योहारों का प्रारंभ जो है वो सावन माह में तीज से प्रारंभ होता है और इसका अंत जो है वह गणगौर से होता है। सावन माह में तीज से प्रारंभ होता है और अंत में गणगौर से होता है। तो इसके बारे में तो एक कहावत भी प्रचलित है, आप लोगों ने सुनी होगी कि तीज त्योहारा बावरी ले डूबी गणगौर। तीज त्योहारा बावरी ले डूबी गणगौर, यानी त्योहारों के चक्र की शुरुआत श्रावण माह में तीज से हो जाती है और अंत जो है वह गणगौर से होता है। तीज का त्योहार कब मनाया जाता है? तो तीज का त्योहार कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है श्रावण की शुक्ल तृतीया को। श्रावण की शुक्ल तृतीया को तीज का त्योहार मनाया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, तीज का त्योहार कहाँ का प्रसिद्ध है? जहाँ हमने गणगौर देखा कि गणगौर की सवारी उदयपुर की प्रसिद्ध है, वहीं तीज का त्योहार जयपुर का प्रसिद्ध है, जिसे गुलाबी नगर भी कहते हैं। तीज का त्योहार गुलाबी नगर जयपुर का प्रसिद्ध है। कजली तीज कहाँ की प्रसिद्ध है? कजली तीज कहाँ की प्रसिद्ध है? तो कजली तीज जो है वह बूंदी की प्रसिद्ध है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। कजली तीज कहाँ की प्रसिद्ध है? कजली तीज जो है वह बूंदी की प्रसिद्ध है। नेक्स्ट देखते हैं, कजली तीज कब मनाई जाती है? कजली तीज कब मनाई जाती है? तो यह मनाई जाती है भाद्रपद की तृतीया को, ठीक है, भाद्रपद की तृतीया को मनाई जाती है। तो हमने देखा कि गणगौर का त्योहार जो है वह चैत्र कृष्ण प्रतिपदा से शुक्ल तृतीया तक चलता है। वहीं हमने तीज का देखा श्रावण की शुक्ल तृतीया को मनती है, कजली तीज भाद्रपद की तृतीया को मनाई जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नाइन, होली का त्योहार कब मनाया जाता है? होली का त्योहार कब मनाया जाता है? यह त्योहार संपूर्ण भारत में, rajasthan में ही नहीं संपूर्ण भारत में फागुन की पूर्णिमा को मनाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन टेन, होली पर कौन सी फसल की कटाई होती है? तो होली का त्योहार जो है वो फागुन पूर्णिमा को पूरे भारत में बहुत ही जोर शोर उत्साह उल्लास से मनाया जाता है।
क्योंकि ऋतु का परिवर्तन होता है, रबी की फसल की कटाई होती है, तो इस मनोरंजन से, इसके उत्साह के लिए लोग क्या करते हैं, खुशी बांटते हैं और होली का त्योहार मनाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन इलेवन, मेवाड़ में होली के मौके पर कौन सा नृत्य किया जाता है? मेवाड़ में होली के मौके पर गैर नृत्य किया जाता है। कहाँ की लठमार होली प्रसिद्ध है? कहाँ की लठमार होली प्रसिद्ध है? तो प्रसिद्ध जैन तीर्थ स्थली श्री महावीर जी की लठ होली जो है वह प्रसिद्ध है, ठीक है। प्रसिद्ध जैन तीर्थ स्थली श्री महावीर जी की लठमार होली प्रसिद्ध है। क्वेश्चन थर्टीन है, शेखावटी क्षेत्र में होली के अवसर पर कौन सा नृत्य होता है? तो वहीं हमने मेवाड़ में देखा गैर नृत्य किया जाता है। तो शेखावटी क्षेत्र में होली के अवसर पर जो नृत्य होता है वह गींदड़ नृत्य कहलाता है, ठीक है। मेवाड़ में उदयपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, दक्षिणी राजस्थान में आदिवासी लोगों में तो होली पर भगोरिया भी खेला जाता है, ठीक है, और गैर नृत्य किया जाता है। और वहीं पर शेखावटी क्षेत्र में होली के अवसर पर क्या किया जाता है, गींदड़ नृत्य किया जाता है। किस जगह की पत्थर होली प्रसिद्ध है? पत्थर होली जो है वह किस जगह की प्रसिद्ध है? तो बाड़मेर की पत्थर होली में जो ईलो जी की बारात भी निकाली जाती है और बाड़मेर की पत्थर होली जो है वह प्रसिद्ध है। तो इस होली के अवसर पर यहाँ बाद में रोने बिलखने में ये बदल जाती है, तो इससे भी लोगों का मनोरंजन होता है। नेक्स्ट है फिफ्टीन क्वेश्चन, अक्षय तृतीया जिसे हम अखतीज कहते हैं, यह कब मनाई जाती है? अक्षय तृतीया या अखतीज कब मनाई जाती है? तो यह बैसाख माह की शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाई जाती है। अक्षय तृतीया बैसाख माह की शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाई जाती है। जैनों का सबसे पवित्र उत्सव पर्युषण कब मनाया जाता है? जैनों का सबसे पवित्र उत्सव पर्युषण कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है भाद्रपद में। भाद्रपद में जैनों का सबसे पवित्र उत्सव पर्युषण मनाया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन एटीन, पर्युषण का अंतिम दिन क्या कहलाता है? पर्युषण का जो अंतिम दिन होता है वह क्या कहलाता है? तो वह कहलाता है समसत्सरी, ठीक है, समतसरी।
मुसलमानों के उत्सवों में ईद उल जुहा को दूसरे किस नाम से जानते हैं? मुसलमानों का जो उत्सव है ईद उल जुहा, इसे दूसरे किस नाम से जानते हैं? तो इसका सही आंसर क्या है कि मुसलमानों के उत्सवों में ईद उल जुहा को बकरा ईद के नाम से जानते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। ईद उल जुहा कब मनाया जाता है? ईद उल जुहा कब मनाया जाता है, जिसे बकरा ईद भी कहते हैं? तो इसे जिल हिज्ज की दसवीं तारीख को, जिल हिज्ज की दसवीं तारीख को मनाया जाता है इस्माइल की कुर्बानी में। मोहम्मद साहब के जन्म और मरण की स्मृति में कौन सा त्योहार मनाया जाता है? मुसलमानों द्वारा मोहम्मद साहब के जन्म और मरण की स्मृति में बरावफात का त्योहार मनाया जाता है। रमजान की समाप्ति का दिन क्या कहलाता है? रमजान की समाप्ति का दिन क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है ईद उल फितर। ठीक है, ईद उल फितर कहलाता है। राजस्थान के प्रमुख त्योहार कर लिए हैं। राजस्थान के इतिहास में हम लोग कर रहे हैं चैप्टर नंबर थर्ड के क्वेश्चन आंसर ने किया था राजस्थान के प्रमुख त्योहार। राजस्थान के प्रमुख धर्म प्रधान मेले कहाँ लगते हैं? तो यहाँ पर कुछ धर्म प्रधान मेले जो हैं वह दिए गए हैं। तो पुष्कर जी का मेला जो है वह कहाँ लगता है? यह लगता है अजमेर में कार्तिक की पूर्णिमा को। नेक्स्ट शिवरात्रि का मेला जो है वह कहाँ लगता है? यह मेला सवाई माधोपुर में लगता है। नेक्स्ट है सालासर हनुमान जी का मेला जो है वह लगता है चूरू में। दधिमती माता का मेला जो कहाँ लगता है? नागौर जिले में। चार भुजा का मेला यह लगता है उदयपुर में। केला देवी का मेला लगता है करौली में और भरतरी का मेला लगता है अलवर में। तो ये सभी धर्म प्रधान मेले हैं। तो एक बार दोबारा से देखिए, पुष्कर जी का मेला अजमेर में, शिवरात्रि का मेला सवाई माधोपुर में, सालासर हनुमान जी का मेला चूरू जिले में, दधी माता का मेला नागौर में, चार भुजा का मेला उदयपुर में, कैला देवी का मेला करौली में और भरतरी का मेला अलवर में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, आदिवासियों के प्रमुख मेले कौन से हैं? तो आदिवासियों के प्रमुख मेले कौन से हैं? वैनेश्वर का मेला डूंगरपुर में लगता है जो, और शहरियों का सीताबाड़ी मेला जो कि बारां जिले में लगता है। वैनेश्वर का मेला और शहरियों का सीताबाड़ी मेला, ये दोनों आदिवासियों के प्रमुख मेले हैं। प्रमुख लोक नायकों के मेले कौन से हैं? तो यहाँ पर सभी एक साथ लिख दिए गए हैं। लोक देवताओं के प्रमुख मेले, तेजा जी का मेला जो कि पर्वतसर नागौर में लगता है, रामदेव जी का मेला पोखरण के रुणेचा जैसलमेर में लगता है, पाबू जी का मेला जो है वो कोलूगढ़ कोलू फलौदी में लगता है और गोगा जी का मेला जो कि ददरेवा चुरू में लगता है, ठीक है। तो ये सभी प्रमुख लोक नायकों के मेले हैं, याद रखिएगा। हम लोग पहले इनको कर चुके हैं, फिर भी यहाँ पर याद रखना है। तेजा जी का मेला परबतसर में, रामदेव जी का मेला पोकरण के रुणेचा में, पाबू जी का मेला कोलूगढ़ में और गोगा जी का मेला ददरेमा ददरेवा में, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, भारत में एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर कहाँ है? भारत में एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर कहाँ है? अजमेर पुष्कर में। जीण माता का मेला कहाँ लगता है? जीण माता का मेला कहाँ लगता है? तो हर्ष और जीण ये दोनों बहन भाइयों के वजह से यहाँ पर जीण माता का मेला जो है वह सीकर जिले में लगता है, रेवासा गांव में। दो बार लगता है, चैत्र और आश्विन माह की नवरात्र में, ठीक है। चैत्र और आश्विन माह की नवरात्र में जीण माता का मेला लगता है। कहाँ लगता है? सीकर जिले में। खाटू श्याम जी का मंदिर कहाँ है? खाटू श्याम जी का मंदिर कहाँ है? तो यह है सीकर जिले में। खाटू श्याम जी का मंदिर कहाँ है? सीकर जिले में। खाटू श्याम जी का मेला कब लगता है? तो सीकर जिले में यह मेला लगता है फागुन के शुक्ल पक्ष की दसवीं से द्वादशी तक। खाटू श्याम जी का मेला लगता है फागुन के शुक्ल पक्ष की दसवीं से द्वादशी तक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, डिग्गी के कल्याण जी का मेला कब लगता है? तो यह मेला जो है वह कब लगता है? यह श्रावण की अमावस्या को लगता है। कहाँ लगता है? टोंक जिले में लगता है, जयपुर से 75 किलोमीटर दूर। अगला है राजा भर्तरी की पत्नी का क्या नाम था? राजा भर्तरी की पत्नी का क्या नाम था? तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है, एग्जाम में आता है तो हमें नहीं याद रहता है। रानी पिंगला। राजा भर्तरी की पत्नी का नाम था रानी पिंगला। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, जैनों का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? जैनों का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? यह मेला है श्री महावीर जी का मेला, जो कि सवाई माधोपुर में लगता है। याद रखिएगा, जैनों का सबसे बड़ा मेला श्री महावीर जी का मेला है। श्री महावीर जी का मेला कहाँ और कब लगता है? तो मैंने बताया आपको कि सवाई माधोपुर में लगता है ये मेला। मेला कब लगता है? चैत्र की शुक्ल त्रयोदशी से लेकर वैशाख कृष्ण प्रतिपदा तक। चैत्र शुक्ल त्रयोदशी से वैशाख कृष्ण प्रतिपदा तक। अगला है ट्वेल्व क्वेश्चन, बसवा के किस व्यक्ति ने महावीर जी की प्रतिमा को सबसे पहले पहचाना और मंदिर बनवाने के लिए बहुत बड़ी रकम दान में दी थी? बसवा के किस व्यक्ति ने महावीर जी की प्रतिमा को पहचाना सबसे पहले और मंदिर बनवाने के लिए सबसे ज्यादा रकम जो है वह उसने दान दी? तो वह नाम है अमरचंद्र बिलाला। याद रखिएगा, अमरचंद बिलाला।
नेक्स्ट है थर्टीन क्वेश्चन, करणी माता का मेला कहाँ लगता है? तो हम बहुत याद कर चुके हैं कि देशनोक बीकानेर में चैत्र एवं आश्विन नवरात्र को करणी माता का मेला लगता है। करणी माता किस राजघराने की कुल देवी हैं? तो यह बीकानेर के राठौड़ राठौड़ों की राजघराने की कुल देवी है। बीकानेर के जो राठौड़ हैं उन राजघरानों की देवी जो है वह कौन है? करणी माता। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, चूहों के मंदिर के नाम से जाना जाता है। किस मंदिर को जाना जाता है चूहों के मंदिर के नाम से? तो वह है जो कि देशनोक बीकानेर में है, करणी माता का मंदिर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, शीतला माता का मेला कब भरता है? शीतला माता का मेला कब भरता है? तो यह जयपुर में चैत्र कृष्ण सप्तमी और अष्टमी को भरता है। शीतला माता का मेला कब भरता है? चैत्र कृष्ण सप्तमी और अष्टमी को जयपुर में। शीतला माता के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? शीतला माता के मंदिर का किसने निर्माण करवाया? जयपुर के महाराजा माधव सिंह ने। जयपुर के महाराजा माधव सिंह ने शीतला माता के मंदिर का निर्माण करवाया। नेक्स्ट है बैलगाड़ी मेले के नाम से कौन सा मेला है? बैलगाड़ी मेले के नाम से कौन सा मेला है? शीतला माता का मेला। शीतला माता को अन्य किन नामों से जाना जाता है? तो हम भी इनको पूछते हैं लेकिन हम शीतला माता नहीं कहते हैं। तो चलिए देखते हैं। उत्तर भारत में शीतला माता को महामाई, पश्चिम भारत में माई अनामा और राजस्थान में क्या कहते हैं? सेड़ शीतला या सेडल माता। केला देवी का मेला कब लगता है? केला देवी का मेला चैत्र शुक्ल अष्टमी को लगता है, करौली में लगता है। ठीक है, केला देवी का मेला कब लगता है? चैत्र शुक्ल अष्टमी को। केला देवी के मंदिर के सामने हनुमान जी का मंदिर है, जिन्हें स्थानीय लोग क्या कहते हैं? तो सभी जानते हैं क्या कहते हैं, लंगूरिया। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी टू, कपिल मुनि का मेला कब भरता है? कपिल मुनि का मेला कब भरता है? यह मेला बीकानेर जिले के कोलायत में कार्तिक पूर्णिमा को भरता है। कपिल मुनि का मेला जो है वह बीकानेर जिले के कोलायत में कार्तिक पूर्णिमा को भरता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स कहाँ लगता है? तो इनका उर्स जो है वह अजमेर में लगता है, रजब माह की पहली से छठी तारीख तक। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स अजमेर में रजब माह की पहली से छठी तारीख तक लगता है। अगला है ट्वेंटी फोर क्वेश्चन, गरीब नवाज के नाम से जाने वाले ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भारत में कहाँ से आए थे? गरीब नवाज के नाम से जानने वाले ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भारत में कहाँ से आए थे? तो ये आए थे ईरान से।
संपूर्ण भारत में मुस्लिम समुदाय का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? संपूर्ण भारत में मुस्लिम समुदाय का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? तो वह है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स। rajasthan के आदिवासियों का कुंभ किसे कहा जाता है? तो आदिवासियों का कुंभ जो है वह किसे कहा जाता है? यह कहा जाता है वैणेश्वर का मेला। कब लगता है? माघ पूर्णिमा में। कहाँ लगता है? डूंगरपुर जिले में। गर्दभ मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? गर्दभ मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो यह मेला जो है वह जयपुर के पास भावगढ़ बंधिया गांव में आयोजित किया जाता है, जो कि गधों और खच्चर इनके लिए विख्यात है। ठीक है, तो गंधर्व मेला जो है वह कहाँ आयोजित किया जाता है? जयपुर के पास भावगढ़ बंधिया गांव में। तो यहाँ तक complete होता है आपका चैप्टर। हम करेंगे चैप्टर नंबर फोर, rajasthan के वस्त्र एवं आभूषण। तो हम rajasthan के वस्त्र से संबंधित सभी प्रश्न करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। मारू थारे देश में उपजे तीन रतन, एक ढोला दूजी मारवाड़ तीज कसुमल रंग। तो यहाँ पर कसुमल से क्या अभिप्राय है? यहाँ कसुमल से अभिप्राय है लाल रंग। अटपटी, अमराशाही, खंजरशाही, शिवशाही, ये किसके प्रकार हैं? तो ये सभी प्रकार हैं पगड़ी के। ठीक है, पगड़ी के ये विभिन्न प्रकार हैं। क्वेश्चन थर्ड है, मोटड़े की पगड़ी किस अवसर पर पहनी जाती है? तो पगड़ियां विभिन्न अवसरों पर पहनी जाती हैं, जहां मोटड़े की पगड़ी जो है वह विवाह के शुभ अवसर पर पहनी जाती है। नेक्स्ट है, लहरिया पगड़ी किस अवसर पर पहनी जाती है? लहरिया पगड़ी किस अवसर पर पहनी जाती है? तो यह श्रावण मास में पहनी जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन फाइव, मदील की पगड़ी किस अवसर पर पहनी जाती है? मदील की पगड़ी किस अवसर पर पहनी जाती है? तो यह पहनी जाती है दशहरे के अवसर पर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, फूल पत्ती की छपाई वाली पगड़ी किस अवसर पर पहनी जाती है? फूल पत्ती की छपाई वाली पगड़ी जो है वह किस अवसर पर पहनी जाती है? तो यह पहनी जाती है होली के अवसर पर। ठीक है, तो हमने विभिन्न पगड़ियों को देखा, जिसमें हमने देखा कि मोटड़े की पगड़ी पगड़ी जो है वह विवाह के अवसर पर पहनी जा रही है, श्रावण मास में लहरिया पगड़ी, दशहरे पर मदील पगड़ी और फूल पत्ती की छपाई वाली पगड़ी होली पर पहनी जाती है। चीरा और फेंटा किसके प्रकार हैं? चीरा और फेंटा किसके प्रकार हैं? तो ये भी पगड़ी का ही प्रकार है और जो उच्च वर्ग के लोग होते हैं वो इस पगड़ी को धारण करते हैं। तुर्रे, सरपेच, धुगधुगी, लटकन, पछेवड़ी आदि आभूषण किससे संबंधित हैं? तो ये सभी आभूषण जो हैं वो पगड़ी से संबंधित हैं।
नेक्स्ट है नाइन क्वेश्चन, तनसुख, दुतई, गाबा, गदर, मिर्जाई, ये किसके प्रकार हैं? तनसुख, दुतई, गाबा, गदर और मिर्जाई, तो ये सभी अंगरखी के प्रकार हैं जो पुरुषों द्वारा पहनी जाती है। पोमचा क्या है? तो पोमचा जो है वह ओढ़नी का एक प्रकार है। पोमचा ओढ़नी का एक प्रकार है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, लहरिया भात की ओढ़नी कब ओढ़ी जाती है? तो देखिए इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो आपको याद रखने हैं सभी। तो लहरिया भात की पगड़ी जो है, लहरिया भात की ओढ़नी जो है वह कब ओढ़ी जाती है? श्रावण तीज को, ठीक है। लहरिया भात की ओढ़नी श्रावण तीज को ओढ़ी जाती है। मातृ पक्ष की ओर से गुलाबी पोमचा कब दिया जाता है? तो देखिए मातृ पक्ष की ओर से गुलाबी पोमचा जो है वह बेटी के जन्म पर दिया जाता है, और वहीं मातृ पक्ष की ओर से जो पीला पोमचा होता है वह बेटे के जन्म पर दिया जाता है। तो इस चीज को भी आप याद रखिएगा। यदि लहरिए पर धारियां दोनों ओर से एक दूसरे को काटती हुई आ रही हों तो क्या कहलाती हैं? लहरिए पर धारियां दोनों ओर से एक दूसरे को काटती हुई आ रही हों तो वो कहलाती हैं मोठड़ा, ठीक है। क्या कहलाती हैं? मोठड़ा। वहीं पर हमने पगड़ी में भी ये चीज देखी थी कि विवाह के अवसर पर मोठड़े की पगड़ी पहनी जाती है, तो वो था मोठड़े की और ये है मोठड़ा। किस प्रकार की लहरिए में चमकदार गुलाबी रंग की धारियां होती हैं? तो ये होती हैं राजशाही जो लहरिए होते हैं उन पर चमकदार गुलाबी रंग की धारियां होती हैं। समुद्र लहर का लहरिया कहाँ का प्रसिद्ध है? समुद्र लहर का लहरिया कहाँ का प्रसिद्ध है? तो यह जयपुर शहर का प्रसिद्ध है। समुद्र लहर का लहरिया जयपुर शहर का प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है सिक्सटीन क्वेश्चन, बद्ध तकनीक की बंधेज चुनरी कहाँ की प्रसिद्ध है? तो बद्ध तकनीक की बंधेज चुनरी होती है और यह कहाँ की प्रसिद्ध है? यह प्रसिद्ध है जोधपुर की। अगला है सेवनटीन क्वेश्चन, किस प्रकार वस्त्र वर्षों तक सुगंधित रहते हैं? किस प्रकार वस्त्र जो हैं वह वर्षों तक सुगंधित रहते हैं? तो यह रहते हैं मलागिरी, मलागिरी वस्त्र जो होते हैं उनके कारण। तो ये भूरे रंग में रंगा हुआ वस्त्र होता है, ठीक है, जो कि प्राचीन समय में चलता था। तो इससे वस्त्र जो है वो वर्षों तक सुगंधित रहते हैं। अगला है अमोवा वस्त्र का प्रयोग कौन करते थे? अमोवा वस्त्र का प्रयोग कौन करते थे? तो यह खाकी रंग का होता था, इसे शिकारी लोग जो है वह प्रयोग में लेते थे। नेक्स्ट है नाइनटीन क्वेश्चन, अजरक प्रिंट की छपाई के लिए प्रसिद्ध है। कौन सा जिला अजरक प्रिंट की छपाई के लिए प्रसिद्ध है? तो वह है बाड़मेर। बाड़मेर का अजरक प्रिंट जो है वह मशहूर है छपाई के लिए।
अजरक की प्रिंट में किस रंग का प्रयोग मुख्य रूप से होता है? तो बाड़मेर की जो अजरक प्रिंट है इसमें मुख्य रूप से लाल और नीला रंग जो है वह प्रयुक्त होता है। इसके अलावा काला और हरा रंग भी इसमें देखने को मिलता है। बगरू की प्रिंट में किस रंग का प्रयोग मुख्य रूप से होता है? तो बगरू की प्रिंट में देखिए काला व लाल रंग जो है वह मुख्य है। जहां हमने देखा कि जो अजरक प्रिंट है जो बाड़मेर की है उसमें लाल, नीला, काला, हरा, ठीक है, ये चारों ही रंग जो है वह महत्वपूर्ण है। और वहीं पर काला और लाल ये बगरू की प्रिंट इसमें मुख्य रूप से होता है और यह बगरू की प्रिंट जयपुर में है। याद रखना है बगरू की प्रिंट कहाँ की है? जयपुर की। और अजरक प्रिंट कहाँ की है? बाड़मेर की। मसूरिया कपड़ा कहाँ का प्रसिद्ध है? मसूरिया कपड़ा कहाँ का प्रसिद्ध है? तो यह कोटा केथून का प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है 23, तनसुख मलमल कहाँ की प्रसिद्ध है? तनसुख मलमल कहाँ की प्रसिद्ध है? तो यह प्रसिद्ध है मथानिया जोधपुर की। अगला है क्वेश्चन कि ऊनी कपड़ा टुकड़ी कहाँ बनाई जाती है? टुकड़ी जो है वह कहाँ बनाई जाती है? तो यह जालौर और मारोट की प्रसिद्ध है, ठीक है, जालौर और मारोट की प्रसिद्ध है टुकड़ी। कपड़े को काटकर दूसरे कपड़े पर टांक कर सजावट का कपड़ा बनाना क्या कहलाता है? कपड़े को काटकर दूसरे कपड़े पर टांक कर सजावट का कपड़ा जो है वह क्या कहलाता है? यह कहलाता है चटापटी, ठीक है, हमने इसको बहुत अच्छे से ही क्लियर किया था, चैप्टर पढ़ा था जब। नेक्स्ट है लप्पा लप्पी क्या है? लप्पा लप्पी जो है वह गोटे के प्रकार है। चौड़ा गोटा क्या कहलाता है? तो वहीं पर चौड़ा गोटा जो है वह लप्पा कहलाता है और जो छोटी छोटा गोटा होता है कम चौड़ा वो क्या कहलाता है? लप्पी। गोटा उद्योग का प्रमुख केंद्र है। गोटा उद्योग का प्रमुख केंद्र जो है वह कहाँ है? सीकर जिले में खंडेला में। खंडेला सीकर में गोटा उद्योग बहुत ज्यादा प्रमुख केंद्र है। किसका? गोटे का। अलग अलग रंग के कपड़ों को विविध डिजाइनों में काटकर कपड़े पर सिलाई की जाती है तो वो क्या कहलाता है? अलग अलग रंग के कपड़ों को विविध डिजाइनों में काटकर कपड़े पर सिलाई की जाती है तो वह क्या कहलाता है? वह कहलाता है पेच वर्क, ठीक है। वहीं पर हमने थोड़ी देर पहले देखा था कि कपड़े को काट कर दूसरे कपड़े पर टांक कर सजावट के लिए जो कपड़ा बनता है उसे कहते हैं चटापटी। और यहाँ पर क्या हो रहा है? यहाँ अलग अलग के रंगों के कपड़ों को विविध डिजाइनों में काट कर कपड़े पर सिलाई की जाती है तो इसे कहते हैं पेच वर्क।
तो इन दोनों क्वेश्चन में ही फर्क है, आपको ध्यान देना है। यहाँ पर क्या हो रहा है कि अलग अलग रंग के कपड़ों को विविध डिजाइनों में काट लिया गया है और कपड़े पर सिलाई की जा रही है। वहीं पर चटापटी पे हमने क्या देखा कि कपड़े को काटकर दूसरे कपड़े पर टांक टांका जा रहा है, ठीक है, दूसरे कपड़े को वहां पर लाकर टांका जा रहा है। तो इन दोनों को याद रखिएगा। तो इस तरीके से rajasthan के प्रमुख वस्त्रों से संबंधित, पगड़ियों से संबंधित हम लोग देख चुके हैं। करेंगे rajasthan के आभूषण। इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो आपकी REET हो, सेकंड ग्रेड हो, फर्स्ट ग्रेड हो, PATWAR हो, RAS हो, वहां तक आपके यही क्वेश्चन जो है वो आभूषण से संबंधित पूछे जाएंगे। तो आपको वीडियो बहुत अच्छे से देखना है। लास्ट वीडियो यदि नहीं देखे हैं तो उनको भी देखिएगा और हो सके तो वीडियो को लाइक भी करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन 31। बोर बोरला, रखड़ी, टिकड़ा आदि आभूषण पहने जाते हैं। बोर बोरला, रखड़ी, टिकड़ा आदि आभूषण पहने जाते हैं कहाँ पर? सिर पर। धमनियों, थेणियों, मुठिया आदि आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? तो ये आभूषण जो है वो गले में पहने जाते हैं, कंठ पर पहने जाते हैं। थमनियों, धेणियों और मुठिया, याद रखिएगा। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिए जाएंगे। एक इसमें से थमनियों, धेणियों और मुठिया लिख दिया जाएगा और एक जो है अलग से ऑप्शन डाल दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि इसमें कंठ का आभूषण नहीं है। तो इसीलिए आपको सारे आभूषणों के नाम याद रहने चाहिए। तुलसी, हालरो और हांसली, ये आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? तुलसी, हालरो और हांसली, तो ये पहने जाते हैं कंठ में, गले में, ठीक है। नेक्स्ट है 34, कर्णफूल, पीपल पत्रा, छैला, लटकन, ये सभी आभूषण पहने जाते हैं। कर्णफूल, पीपल पत्रा, छैला, लटकन, तो ये सभी इजी हैं, ये याद हो सकेंगे, ये कान के आभूषण हैं। कंकन, मोकड़ी, कातरिया, नौगरी आदि आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? कंकन, कंकन, मोकड़ी, कातरिया और नोगरी, ये सभी आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? तो ये सभी हाथ पर पहने जाते हैं। नेक्स्ट है 36 क्वेश्चन, हथपान, बींटी, छड़ा आदि आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? हथपान, बीटी, छड़ा आदि आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? तो ये अंगुलियों में पहने जाने वाला आभूषण है। नेक्स्ट है, तो जो आभूषण के नाम आपको याद नहीं है उन क्वेश्चन को आप बहुत अच्छे से ही लिख लें, जहां भी लिख रहे हैं इनको नोट डाउन कर रहे हैं, ठीक है। बार बार वीडियोस को देखिए ताकि आपको ये चीजें जो है वो याद हो सके। पायल, कड़ा, लंगर, पायजेब आदि आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? तो ये नाम से ही पता लग रहा है, ये सभी पैरों में पहने जाने वाले आभूषण हैं।
नथ, बेसर, बारी, भोगली आदि आभूषण पहने जाते हैं। नथ, बेसर, बारी और भोगली ये सभी आभूषण पहने जाते हैं नाक पर। तो देखिए जो सोच रहे हैं आप कि ये सभी तो हमें आते ही हैं, लेकिन एक भी आप आभूषण के नाम याद नहीं करें और वही आपके एग्जाम में आ जाए। जैसे पूछ लिया जाए कि भोगली जो है वह कहाँ पर पहना जाता है, ऑप्शन नाक पर, कान पर, हाथ पर, अंगुलियों पर, तो याद नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि भोगली जो है वह हम लोगों ने आम नहीं सुना होता है। तो याद रखना है नथ, बेसर, बारी, भोगली ये सभी आभूषण पहने जाते हैं नाक पर। कंदोरा व करधनी आदि आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? कंदोरा व करधनी, तो ये सभी आभूषण कमर में पहने जाने वाले आभूषण हैं। दांतों में सोने के पत्थर की खोल बनाकर चढ़ाई जाती है, जिसे क्या कहते हैं? तो इसे क्या कहा जाता है? इसे रखन कहा जाता है। दांतों में सोने की पत्थर की खोल बनाकर चढ़ाई जाती है, जिसे रखन कहा जाता है। किसी स्त्री द्वारा दांतों के बीच में सोने की कील जड़वाना क्या कहलाता है? किसी स्त्री द्वारा दांतों के बीच में सोने की कील जड़वाना क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर है चूम्प। ठीक है, याद रखिएगा, दांतों के बीच में सोने की कील जड़वाना क्या कहलाता है? चूम्प। नेक्स्ट है क्वेश्चन 42, ठुस्सी आभूषण कहाँ पहना जाता है? ठुस्सी आभूषण जो है वह कहाँ पहना जाता है? तो यह पहना जाता है गले में, कंठ में। टोटी, अंगूठिया, फूल झुमका, लटकन, ये कभी, ये सभी आभूषण जो है वह कहाँ पहने जाते हैं? तो हमें पता है कि फूल झुमका, लटकन जो है वह कानों में पहना जाता है। इसी तरीके से टोटी अंगूठिया याद रखिएगा, ये भी कानों में पहना जाने वाला आभूषण है। मोकड़ी, चांट, चूड़ी, गोखरू, कातरिया आदि आभूषण पहने जाते हैं। तो यहाँ पर चूड़ी जो है वह हमें याद रहता है, और इसके अलावा मोकड़ी, चांट, गोखरू, कातरिया, मोकड़ी, चांट, गोखरू, कातरिया, ये सभी आभूषण कहाँ पहनते हैं? हाथों पर। नेक्स्ट है 45 क्वेश्चन, नाक पर पहने जाने वाला आभूषण है। नाक पर पहने जाने वाला आभूषण कौन सा है? कांटा, चूनी, चोप, भंवर कड़ी और भोगली। ठीक है, भोगली हमने पहले भी देखा, कांटा, चूनी, चोप, भंवर कड़ी और भोगली, ये सभी नाक पर पहने जाने वाले आभूषण हैं। तो देखिए कितने सारे आभूषण जो है वह स्त्रियां धारण करती हैं। दामड़ा आभूषण पहना जाता है, दामड़ा आभूषण पहना जाता है, यह कहाँ पहनते हैं? अंगुली में। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके पूछा भी जा चुका है कि दामड़ा आभूषण कहाँ पहना जाता है? अंगुली पर। नेक्स्ट है 47 क्वेश्चन, सरी आभूषण पहना जाता है। सरी आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो क्या आपको याद है सरी आभूषण कहाँ पहनते हैं? तो देखिए इसका आंसर है गले पर, सरी गले पर पहना जाता है।
मांदलिया आभूषण पहना जाता है। मांदलिया कहाँ पहना जाता है? तो यह कंठ या गले पर पहना जाने वाला आभूषण है। लाख से निर्मित चूड़ी कहलाती है। लाख से निर्मित चूड़ी क्या कहलाती है? तो इसे कहते हैं मोकड़ी। मोकड़ी किसे कहते हैं? लाख से निर्मित चूड़ी को। क्वेश्चन फिफ्टी है, कांच से निर्मित चूड़ी कहलाती है। तो कांच से निर्मित चूड़ी जो कि आप लोगों ने आम सुनी भी होगी, तो इस चूड़ी को कहते क्या है ये आप जान लीजिए, कातरिया। क्या कहते हैं? कातरिया। मुरकिया पहनी जाती है। तो मुरकिया जो है वह पुरुषों के द्वारा पहना जाने वाला आभूषण है, ये पहनी जाती है कानों पर। नेक्स्ट है 52 क्वेश्चन, बच्चों के कान छिदवाकर कानों में जस्ते का कौन सा आभूषण पहनाया जाता है? तो बच्चों की बात हो रही है, बच्चों को भी आभूषण पहनाते हैं, उनके कानों में जस्ते का आभूषण पहनाते हैं जिसे कुड़क कहते हैं। याद रखिएगा क्या कहते हैं? कुड़क कहते हैं। अचानक से एग्जाम में आ जाएगा कुड़क किसे कहते हैं, याद नहीं रहेगा। याद रखना है कानों में जस्ते का आभूषण जो कि बच्चों के कानों में पहनाया जाता है। ठोस सोने की कुड़क क्या कहलाती है? तो जो ठोस सोने की कुड़क क्या कहलाती है? मुर्की कहलाती है। क्वेश्चन 54 है, चांदी के बारीक तारों से निर्मित तारकसी के आभूषण कहाँ के प्रसिद्ध हैं? चांदी के बारीक तारों से निर्मित तारकसी के आभूषण प्रसिद्ध हैं नाथ द्वारा में श्रीनाथ जी की नगरी में। ठीक है, नाथ द्वारा के श्रीनाथ जी की नगरी में चांदी के बारीक तारों से निर्मित तारकसी के आभूषण प्रसिद्ध हैं। कांच के बीच सोने के तारों का बारीक काम की कला हेतु प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर कैसे तारों का बारीक काम है? कांच के कांच के बीच जब सोने के तारों का काम किया जाता है तो यह कला कहाँ की प्रसिद्ध है? यह प्रतापगढ़ की थेवा कला जो है वह प्रसिद्ध है। ठीक है, प्रतापगढ़ की थेवा कला जो है वो कांच के बारीक काम करने के लिए प्रसिद्ध है। पांव में पहनाई जाने वाली पतली सांकली, सांकली पांव में पहनाई जाती है जिसमें घुंघरिया बाँध दी जाती है, तो यह क्या कहलाती है? इसे झांझरिया कहते हैं। क्या कहते हैं? झांझरिया। क्वेश्चन 57 है, राती छीतरी में सोने का घेरा, मूंग की आखा और रतन चनर बांधकर तैयार किया गया बच्चों के गले का आभूषण क्या कहलाता है, जिससे कि बच्चों को नजर ना लगे, तो इसे कहते हैं नजरिया।
याद रखना है क्या कहते हैं? नजरिया। तो ये आज आपका इस चैप्टर का अंतिम क्वेश्चन था। हम करेंगे चैप्टर नंबर फाइव के क्वेश्चन आंसर। चैप्टर का नाम है राजस्थानी चित्रकला व लोक कलाएँ। तो अभी हम राजस्थानी चित्रकला से संबंधित क्वेश्चन करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, rajasthan में किन स्थानों से गुफाओं में आदि मानव द्वारा बनाए गए चित्रण मिलते हैं? rajasthan में किन जगहों से गुफाओं में आदि मानव ने जो चित्रण किए हैं वह मिलते हैं? तो वो स्थान है कोटा में दर्रा, जयपुर में बैराट और भरतपुर में दर। ठीक है, दर्रा जो कोटा में है, बैराट जो जयपुर में है और दर भरतपुर में। तो यहाँ से आदि मानव द्वारा बनाए गए चित्रण मिलते हैं। किसने उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में कोटा में चंबल घाटी और दर्रा, झालावाड़ के निकट काली सिंध घाटी और अरावली में माउंट आबू तथा ईडर में चित्रित गुफाओं की खोज की? तो किसने की ये खोज की? बी एस वाकणकर ने। किसने की? बी एस वाकणकर ने। यहाँ पर देखिए तीन क्वेश्चन है और वो क्या है कि बी एस वाकणकर ने कोटा में कहाँ पर गुफाओं की खोज की, चित्रित गुफाओं की खोज की? तो याद रखना है चंबल घाटी, ठीक है। और झालावाड़ में कहाँ पर खोज की चित्रित गुफाओं की? तो वह की काली सिंध घाटी पर, वहीं पर अरावली में, माउंट आबू में और ईडर में। यहाँ चित्रित गुफाओं की खोज किसने की? बी एस वाकणकर ने। तो ये एक साथ ही यहाँ लिख दिया गया है ताकि आपको याद करने में आसानी रहे। क्वेश्चन थर्ड है, rajasthan में सबसे प्राचीन चित्रित ग्रंथ के भंडार कहाँ से मिले हैं? तो ये जो भंडार हैं ये जैसलमेर से मिले हैं। rajasthan में सबसे प्राचीन चित्रित ग्रंथ के भंडार कहाँ से मिले हैं? जैसलमेर से। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर है, राजस्थानी चित्रकला की जन्मभूमि किसे कहा जाता है? राजस्थानी चित्रकला की जन्मभूमि किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है मेदपाट, जिसे मेवाड़ कहा जाता है, ठीक है। तो मेवाड़ को राजस्थानी चित्रकला की जन्मभूमि कहा जाता है। यदि मेवाड़ शब्द नहीं आता है तो आएगा मेदपाट। तो इन दोनों को नाम को याद रखना। राजस्थानी चित्रकला की जन्मभूमि किसे कहा जाता है? मेवाड़ को। मेवाड़ की चित्र शैली किससे प्रभावित है? तो मेवाड़ की चित्र शैली जो है वह किससे प्रभावित है? यह अजंता चित्र शैली से प्रभावित है। किससे प्रभावित है? यह अजंता चित्र शैली से प्रभावित है। ये जो क्वेश्चन आंसर है ये आपके सभी एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं, चाहे वो आपका थर्ड ग्रेड का हो, सेकंड ग्रेड का हो, फर्स्ट ग्रेड का हो, PATWAR का, RAS का, सभी में आपके राजस्थानी चित्रकला लोक कलाएँ दिया हुआ है। तो यहाँ से प्रश्न जो है वही बनते हैं।
क्वेश्चन सिक्स है, आनंद कुमार स्वामी ने किस पुस्तक में राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहले वैज्ञानिक विभाजन किया? तो आनंद कुमार स्वामी ने 1916 ईस्वी में राजपूत पेंटिंग्स पुस्तक में सबसे पहले राजस्थानी चित्रकला का वैज्ञानिक विभाजन किया। किसने किया? आनंद कुमार स्वामी ने। कब किया? 1916 में। राजस्थानी चित्रकला को राजपूत चित्रकला किसने कहा? तो राजपूत चित्रकला जो है वह किसने कहा राजस्थानी चित्रकला को? यह कहा कुमार स्वामी ने, ओ सी गांगुली ने और हेवेल ने। किस किसने कहा? कुमार स्वामी ने कहा, ओ सी गांगुली ने और हेवेल ने। नेक्स्ट है, किसने अपने ग्रंथ इंडियन पेंटिंग्स में राजस्थानी चित्रकला को राजपूत कला कहा? किसने कहा इंडियन पेंटिंग्स जो ग्रंथ है उसमें राजस्थानी चित्रकला को राजपूत कला? यह कहा डब्ल्यू एच ब्राउन ने। किसने कहा? डब्ल्यू एच ब्राउन ने। क्या कहा कि राजस्थानी चित्रकला क्या है? राजपूत कला है। तो यहाँ पर हमने देखा कि कुमार स्वामी, ओसी गांगुली और हेवेल ये राजस्थानी चित्रकला को क्या कहते हैं? राजपूत चित्रकला। ठीक है, इसके अलावा इंडियन पेंटिंग्स में राजस्थानी चित्रकला को राजपूत चित्रकला किसने कहा? डब्ल्यू एच ब्राउन ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नाइन, राजस्थानी चित्रकला को राजस्थानी चित्रकला किसने नाम दिया? तो इसे राजस्थानी चित्रकला नाम दिया राय कृष्ण दास ने। किसने दिया? राय कृष्ण दास ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, मेवाड़ शैली की प्रमुख शैली और उपशैली कौन सी है? मेवाड़ शैली की प्रमुख शैली और उपशैली कौन सी है? तो इसका सही आंसर है, देखिए मेवाड़ शैली की प्रमुख शैली है चावंड शैली, उदयपुर शैली और नाथद्वारा शैली। इसके अलावा उपशैली है मेवाड़ शैली की देवगढ़ उपशैली, सावर उपशैली और शाहपुर उपशैली। ठीक है, याद रखना है कि शैली जो है वह है मेवाड़ शैली, चावंड शैली, उदयपुर शैली और नाथद्वारा शैली है। इसके अलावा जो उपशैली है वह है देवगढ़ शैली, सावर उपशैली और शाहपुर उपशैली। क्वेश्चन इलेवन है, मारवाड़ शैली की प्रमुख शैली कौन-कौन सी है? मारवाड़ शैली की प्रमुख शैली कौन सी है? तो यहाँ है जोधपुर शैली, बीकानेर शैली, किशनगढ़ शैली, अजमेर शैली, नागौर शैली, सिरोही शैली और जैसलमेर शैली। तो जो मारवाड़ क्षेत्र में आती हैं तो उन्हीं के नाम आप याद रखिएगा मारवाड़ शैली के अंतर्गत, जहां जोधपुर शैली है, बीकानेर शैली है, किशनगढ़ शैली है, अजमेर शैली है, नागौर शैली है, सिरोही शैली है और जैसलमेर शैली है।
नेक्स्ट देखिए कि हांडोती शैली की प्रमुख, हाड़ौती शैली की प्रमुख शैली कौन कौन सी है? तो इसमें हाड़ौती क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली बूंदी शैली है, कोटा शैली है और झालावाड़ क्या है? उपशैली है। हांडोती क्षेत्र की जो प्रमुख शैली है कौन सी है? बूंदी शैली है, कोटा शैली और झालावाड़ उपशैली है। तो क्षेत्र से संबंधित ही शैली है, आप लोग इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। ढूंढाड़ शैली की प्रमुख शैली कौन कौन सी है? ढूंढाड़ शैली की प्रमुख शैली कौन कौन सी है? यह है आमेर शैली, जयपुर शैली, शेखावटी शैली और अलवर शैली। आमेर शैली, जयपुर शैली, शेखावटी शैली और अलवर शैली, ये ढूंढाड़ शैली की प्रमुख शैलियां हैं। मेवाड़ शैली का प्रथम चित्रित ग्रंथ कौन सा है? इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। मेवाड़ शैली का प्रथम चित्रित ग्रंथ कौन सा है? यह है श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी, ठीक है, श्रावण श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी, जो कि तेज सिंह के समय चित्रित ग्रंथ है। यह 1260 ईस्वी का चित्रित ग्रंथ है, जो कि मेवाड़ शैली का सबसे पहला चित्रित ग्रंथ है। मेवाड़ के किस शासक का समय कला मेवाड़ के किस शासक का समय काल कलाओं के उत्थान की दृष्टि से स्वर्णिम काल माना जाता है? याद रखिएगा, मेवाड़ के किस शासक के समय स्वर्णिम काल माना जाता है कलाओं के उत्थान का, इसी तरीके से मारवाड़ का, इसी तरीके से हांडोती क्षेत्र का, तो इनके याद आपको रखने ही हैं। तो यहाँ पूछा है मेवाड़ के किस शासक का समय जो है वह कलाओं के उत्थान की दृष्टि से स्वर्णिम काल कहा जाता है, तो यह महाराणा कुंभा के समय को कहा जाता है। अगला है डगलस बैरेट एवं बेसिल गे ने किस शैली का उद्गम मेवाड़ से माना है? डगलस बैरेट एवं बेसिल गे ने किस शैली का उद्गम मेवाड़ से माना है? तो डगलस बैरेट एवं बेसिल गे ने चोर पंचारिका शैली का उद्गम कहाँ से माना है? मेवाड़ से माना है। नेक्स्ट है सेवनटीन क्वेश्चन, महाराणा प्रताप के समय की कौन सी कृति है जो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है? महाराणा प्रताप के समय की कौन सी कृति है जो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है? तो यह है ढोला मारू, जो कि पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में बनी थी। कौन सी कृति है? ढोला मारू, जो कहाँ सुरक्षित है? राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। चावंड चित्रशैली जो कि महाराणा प्रताप के समय आई थी, चावंड चित्रशैली का अधिक विकास किसके शासनकाल में हुआ? तो यहाँ पर सबसे ज्यादा विकास पूछा है चावंड चित्रशैली का, तो यह हुआ महाराणा अमर सिंह प्रथम के समय में। महाराणा अमर सिंह के प्रथम के समय में चावंड चित्रशैली का अत्यधिक विकास हुआ।
19 क्वेश्चन देखिए कि महाराणा अमर सिंह के समय ही मेवाड़ शैली का प्रमुख ग्रंथ कौन सा था? महाराणा अमर सिंह के समय मेवाड़ शैली का प्रमुख ग्रंथ कौन सा था? तो यह ग्रंथ था रागमाला, जो कि 1605 ईस्वी में इस यह ग्रंथ जो है वह चित्रित किया गया और इसके जो चित्रकार हैं वो है निसारुद्दीन। कौन है? निसारुद्दीन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मेवाड़ में किस शासक का काल मेवाड़ की लघु चित्र शैली का स्वर्ण काल कहा जाता है? मेवाड़ में किस शासक का काल जो है वह मेवाड़ की लघु चित्र शैली का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो यह कहा जाता है राणा जगत सिंह प्रथम के समय को। क्या कहा जाता है? लघु चित्र शैली का स्वर्ण काल। मेवाड़ में राणा जगत सिंह प्रथम के काल को मेवाड़ की लघु चित्र शैली का स्वर्ण काल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 21 है, राणा जगत सिंह कालीन प्रमुख चित्रकार हैं। राणा जगत सिंह कालीन प्रमुख चित्रकार कौन से हैं? साहबदीन और मनोहर, ये दोनों चित्रकार राणा जगत सिंह के समय के हैं। क्वेश्चन 22 है, किसने अपने राजमहल में चितेरों की ओवरी नाम से एक चित्रशाला की स्थापना की? किसने अपने राजमहल में चितेरों की ओवरी नाम से एक चित्रशाला की स्थापना की? तो राजमहल में चितेरों की ओवरी नाम से एक चित्रशाला स्थापित करने वाले महाराणा जगत सिंह, जिसे तस्वीरां रो कारखानों पुकारा गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन 23। तो जिन बच्चों को क्वेश्चन आंसर बहुत हार्ड लग रहे हैं तो उनको सबसे पहले चैप्टर पढ़ना चाहिए, जो कि मैंने आप लोगों को चैनल पर पढ़ाया है बहुत अच्छे तरीके से। तो आप लोग पहले चैप्टर पढ़िए, बिल्कुल सीरीज वाइज ही चैप्टर पढ़ाए गए हैं और उन्हीं से संबंधित क्वेश्चन जो है वह निकाले गए हैं, तो जिससे कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन 23 है, किसके काल में गीत गोविंद, बिहारी सतसई, सुंदर श्रृंगार, मुल्ला दो प्याजा, इनके लतीफे, मुल्ला दो प्याजा के लतीफे ग्रंथ प्रमुख थे? किसके काल में? तो यह महाराणा संग्राम सिंह, महाराणा संग्राम सिंह के समय के हैं गीत गोविंद, बिहारी सतसई, सुंदर श्रृंगार, मुल्ला दो प्याजा के लतीफे ग्रंथ। किसके काल के हैं? महाराणा संग्राम सिंह के काल के। क्वेश्चन 24 है, पुष्टि मार्गीय संप्रदाय की प्रसिद्ध पीठ कहाँ पर है? पुष्टि मार्गीय संप्रदाय की प्रसिद्ध पीठ कहाँ पर है? यह नाथ द्वारा में है। नाथ द्वारा शैली के प्रमुख चित्रकार कौन-कौन से हैं? नाथ द्वारा शैली के प्रमुख चित्रकार हैं बाबा रामचंद्र, नारायण, चतुर्भुज, रामलिंग, चंपालाल, घासीराम, तुलसीराम, कमला और इलायची। ये दोनों स्त्री चित्रकार हैं, कमला और इलायची। ठीक है, बाबा रामचंद्र, नारायण, चतुर्भुज, रामलिंग, चंपालाल, घासीराम, तुलसीराम और इसके अलावा कमला और इलायची।
देवगढ़ शैली का जन्म किसके काल से माना जाता है? देवगढ़ शैली का जन्म किसके काल से माना जाता है? तो यह माना जाता है महाराणा जयसिंह के काल से। देवगढ़ शैली का जन्म जो है वह महाराणा जयसिंह के काल से माना जाता है। नेक्स्ट है, देवगढ़ शैली किन शैली का समन्वित रूप है? तो किन किन शैलियों का समन्वित रूप देवगढ़ शैली है? यह मारवाड़ शैली, मेवाड़ शैली और जयपुर शैली, इन तीनों का समन्वित रूप जो है वह देवगढ़ शैली है। नेक्स्ट ट्वेंटी एट है कि देवगढ़ शैली के प्रमुख चित्रकार कौन से हैं? देवगढ़ शैली के प्रमुख चित्रकार कौन से हैं? तो ये हैं बगता, कंवला प्रथम, कंवला द्वितीय, हरचंद, चोखा और बैजनाथ। दोबारा सुनिए, देवगढ़ शैली के प्रमुख चित्रकार हैं बगता, कंवला प्रथम, कंवला द्वितीय, हरचंद, चोखा और बैजनाथ। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन, मारवाड़ में कला एवं संस्कृति को नवीन परिवेश देने का श्रेय किसे जाता है? मारवाड़ में कला और संस्कृति को नवीन परिवेश देने का श्रेय जो है वह किसे जाता है? तो यह जाता है मालदेव को। ठीक है, याद रखिएगा, मालदेव किस कहाँ के हैं? मारवाड़ के। कला एवं संस्कृति को नवीन परिवेश देने का श्रेय जो है वह मालदेव को जाता है। जोधपुर शैली के चित्रकार डालचंद किसके शासनकाल में थे? जोधपुर शैली के चित्रकार डालचंद किसके शासनकाल में थे? तो ये थे महाराणा अभय सिंह के काल में। ठीक है, डालचंद जो है वह महाराणा अभय सिंह के काल में एक प्रमुख चित्रकार थे। चित्रकार डालचंद के चित्र महाराजा अभय सिंह नृत्य देखते हुए किस संग्रहालय में सुरक्षित हैं? तो डालचंद जो कि महाराजा अभय सिंह के काल के प्रमुख चित्रकार रहे हैं, इन्होंने चित्र तैयार किया महाराजा अभय सिंह का नृत्य देखते हुए। तो ये चित्र जो है वह किस संग्रहालय में सुरक्षित है? यह मेहरानगढ़ संग्रहालय में सुरक्षित है, जो कहाँ है? जोधपुर में। और दूसरा कुंवर संग्राम सिंह संग्रहालय जो कि जयपुर में है, यहाँ भी सुरक्षित है। किसने तैयार किया? ये प्रमुख चित्रकार कौन है? डालचंद। थर्टी टू क्वेश्चन है, मारवाड़ शैली के चित्रों का प्रधान विषय क्या रहा है? मारवाड़ शैली के चित्रों का प्रधान विषय क्या रहा है? तो इसका सही उत्तर है कि यह यह जो थीम है इसकी वो क्या थी? प्रेम आख्यान पर आधारित। मारवाड़ शैली के चित्रों का प्रधान विषय प्रेम आख्यान रहा है। थर्टी थ्री क्वेश्चन है कि मारवाड़ की चित्रकला चरमोत्कर्ष पर किसके शासनकाल में रही? तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मेवाड़ की चित्रकला हो, मारवाड़ की चित्रकला हो, देवगढ़ चित्रकला हो, तो यहाँ सबसे ऊंचाई पर पहुँचाने वाले सबसे अधिक विकास जो है वो किसके शासनकाल में रहा, ये चीजें याद रहनी बहुत जरूरी है। तो मारवाड़ की चित्रकला जो है वो सबसे चरमोत्कर्ष पर रही महाराणा मान सिंह के समय।
महाराणा मानसिंह के समय के प्रमुख चित्रकार हैं। कौन कौन है? अमरदास भाटी, दाना भाटी, शंकर दास, माधव दास, राम सिंह भाटी और शिवादास। तो ऐसे भाटी के नाम से भी आप लोग याद रख सकते हैं कि अमरदास भाटी, दाना भाटी, राम सिंह भाटी, इसके अलावा शंकर दास, माधव दास और शिवादास। खंजन पक्षी को चित्रों में किस शैली में बखूबी दर्शाया गया है? खंजन पक्षी को किस शैली में बहुत अच्छे तरीके से दर्शाया गया है? तो यह है मारवाड़ शैली जोधपुर की। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स, बीकानेर के राव राय सिंह। ठीक है, राव राय सिंह कहाँ के हैं? बीकानेर के शासक हैं। तो इन्हें मुगल चित्रकला बहुत अधिक भाई थी, इससे प्रभावित होकर ये दो चित्रकारों को अपने साथ लेकर आए थे। तो उनके नाम क्या है? उनके नाम है उस्ता अली रजा और उस्ता हामिद रुकनुद्दीन। ठीक है, उस्ता अली रजा व उस्ता हामिद रुकनुद्दीन, ये दोनों चित्रकार जो हैं ये मुगल चित्रकारी बनाने में बहुत ज्यादा अच्छे थे। इनको लेकर कौन आए? राव राय सिंह, जो कि बीकानेर के थे। राव राय सिंह के समय चित्रित किसमें बीकानेर शैली के प्रारंभिक चित्र मिलते हैं? राव राय सिंह के समय किसमें बीकानेरी शैली के प्रारंभिक चित्र मिलते हैं? तो ये मिलते हैं भागवत पुराण में। भागवत पुराण में बीकानेर शैली के प्रारंभिक चित्र मिलते हैं। बीकानेर शैली में किन दो परिवार राजस्थानी शैली के चित्र बनाने में सिद्धस्थ थे? तो वो दो परिवार जो कि बीकानेर शैली के अंतर्गत राजस्थानी चित्र बनाने में सिद्धस्थ थे। तो देखिए याद रखना है, एक तो था मथेरण परिवार और दूसरा था उस्ता परिवार। एक तो था मथेरण परिवार और दूसरा था उस्ता परिवार। ऊंट की खाल पर सोने का चित्रण कौन सी कला कहलाती है? ऊंट की खाल पर सोने का चित्रण जो कर दिया जाता है तो ये कला क्या कहलाती है? ये कहलाती है उस्ता कला। क्या कहलाती है? उस्ता कला कहलाती है। मथेरण परिवार और परिवार के कलाकारों को सम, यहाँ पर देखिए उस्ता परिवार जो है वह थोड़ा मिस हो गया है। मथेरण परिवार और उस्ता परिवार के कलाकारों को सम्मानजनक स्थान किस मुगल बादशाह ने दिया? तो यह दिया अकबर ने। अकबर ने मथेरण परिवार को और उस्ता परिवार के कलाकारों को सम्मानजनक स्थान जो है वह दिया। बीकानेर शैली का विशुद्ध रूप, बीकानेर शैली का विशुद्ध रूप अनूप सिंह के समय आया। देखिए प्रारंभ जो हमने देखा कि बीकानेर शैली का राव राय सिंह के समय आया था, उसके बाद इसका जो विशुद्ध रूप है वह अनूप सिंह के समय आया। तो इस समय प्रमुख कलाकार कौन थे? अनूप सिंह के समय कलाकार थे रामलाल, अली रजा और हसन। रामलाल, अली रजा और हसन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 42।
किसका समय किशनगढ़ शैली की दृष्टि से स्वर्ण युग कहा जाता है? किसका समय जो है वह किशनगढ़ शैली की दृष्टि से स्वर्ण युग कहा जाता है? तो यह कहा जाता है राजा सावंत सिंह के समय। किशनगढ़ शैली जो है राजा सावंत सिंह के समय जो है वह चरमोत्कर्ष पर रही, इसीलिए इनके समय को स्वर्ण युग कहा जाता है चित्रकला में। नेक्स्ट है 43 सावंत सिंह का उपनाम क्या था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह। सावंत सिंह का उपनाम जो है वह नागरीदास था। क्या था? नागरीदास था। नेक्स्ट है 44 क्वेश्चन, बनी ठणी को किसने भारत की मोनालिसा कहा? तो यह आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है, आप लोगों को याद होगा। बनी ठणी को किसने भारत की मोनालिसा कहा है? तो यह कहा है एरिक डिकिंसन ने। किसने कहा है भारत की मोनालिसा बनी ठणी को? यह कहा है एरिक डिकिंसन ने। भारत सरकार ने कब बनी ठणी पर डाक टिकट जारी किया था? भारत सरकार ने बनी ठणी पर डाक टिकट कब जारी किया था? 1973 ईस्वी में, ठीक है। और बनी ठणी को भारत की मोनालिसा कहने वाले एरिक डिकिंसन थे। 46 क्वेश्चन देखिए, किशनगढ़ शैली के प्रमुख चित्रकार कौन थे? किशनगढ़ शैली के प्रमुख चित्रकार कौन थे? तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पूछा गया था किशनगढ़ शैली के प्रमुख चित्रकार कौन थे। वहां पर निहाल चंद्र जो है वह चौथे ऑप्शन में था और तीन ऑप्शन जो है वह किसी और शैली का था, ठीक है। तो वहां निहाल चंद आंसर था। तो किशनगढ़ शैली के प्रमुख चित्रकार कौन से थे? नानक राम, सीताराम, सूरध्वज, मूलराज, मोरध्वज, निहाल चंद्र, बदन सिंह, रामनाथ, सवाई राम और लालडी दास। तो इसीलिए हर एक चित्रकार का नाम याद रखना आपके लिए बहुत जरूरी है। एक तो इन शैली के अंतर्गत आप क्या याद रखेंगे कि किसके समय ये शैली जो है चरमोत्कर्ष पर रही, किसके काल को स्वर्ण युग कहा जाता है चित्रकारी में। दूसरा, इस शैली के जो प्रमुख चित्रकार हैं, चाहे वो मारवाड़ शैली हो, मेवाड़ शैली हो, देवगढ़ शैली हो, नाथद्वारा शैली हो, ठीक है, तो इन सभी की शैलियां जो हैं इनके प्रमुख चित्रकारों के नाम ये हमेशा याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन पक्का आता है। तो किशनगढ़ शैली के प्रमुख चित्रकार हैं नानक राम, सीताराम, सूरध्वज, मूलराज, मोरध्वज, निहाल चंद्र, बदन सिंह, रामनाथ, सवाई राम और लालडी दास। जैसलमेर शैली का प्रमुख चित्र कौन सा है? जैसलमेर शैली का प्रमुख चित्र कौन सा है? तो वह है मूमल। क्वेश्चन 48 है, जूनिया के चांद द्वारा अंकित राजा पाबूजी, जूनिया के चांद द्वारा अंकित राजा पाबूजी का व्यक्ति चित्र जो है वह किस शैली का सुंदर उदाहरण है? तो यह है अजमेर शैली का सुंदर उदाहरण, जिसमें हिंदू, मुस्लिम, ईसाई धर्म इन सभी को सम्मान मिला।
क्वेश्चन 49 है, वृद्धावस्था चित्रों को कहाँ के चित्रकारों ने चित्रित किया? वृद्धावस्था चित्रों को कहाँ के चित्रकारों ने चित्रित किया? तो यह नागौर के चित्रकारों ने चित्रित किया। अगला है 50 क्वेश्चन, जैसलमेर शैली का विकास किनके संरक्षण में हुआ? जैसलमेर शैली का विकास किनके संरक्षण में हुआ? तो यह महारावल हरराज, अखय सिंह और मूलराज। महारावल हरराज, अखय सिंह और मूलराज, इनके संरक्षण में जैसलमेर शैली का विकास हुआ। वहीं हमने अभी देखा कि जैसलमेर शैली का प्रमुख चित्र कौन सा था? मूमल। नेक्स्ट है 51 क्वेश्चन, किस शासक ने रंग महल बनवाया जो भित्ति चित्रों के लिए विश्व प्रसिद्ध है? किस शासक ने रंग महल बनवाया जो भित्ति चित्रों के लिए विश्व प्रसिद्ध है? तो वह है राव छत्रसाल। चित्रकला का निर्माण किसके समय हुआ? चित्रकला का निर्माण, देखिए यहाँ पर चित्रकला नहीं है, यहाँ पर है चित्रशाला। ठीक है, इसको आप थोड़ा सा सही करिएगा। ये क्या है? चित्रशाला। चित्रशाला का निर्माण किसके समय हुआ? राव उम्मेद सिंह के समय में चित्रशाला का निर्माण हुआ। राव उम्मेद सिंह के समय में चित्रशाला का निर्माण हुआ, जहां पर चित्र जो है वह बनाए जाते थे। नेक्स्ट है 53 क्वेश्चन, राव उम्मेद सिंह का कौन सा चित्र 1750 ईस्वी में प्रसिद्ध रहा? तो राव उम्मेद सिंह का वह कौन सा चित्र था जो 1750 ईस्वी में प्रसिद्ध रहा? वह था कि राव उम्मेद सिंह द्वारा जंगली सुअर का शिकार करते हुए दिखाया गया था। तो यह चित्र जो है वह बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हुआ। नेक्स्ट है 54 क्वेश्चन, बूंदी शैली के प्रमुख चित्रकार कौन थे? तो यहाँ पर याद रखना है बहुत अच्छे से, क्योंकि मैंने आपको बताया कि जो प्रमुख चित्रकार जो हैं वो तो आपको याद ही रखने हैं। तो बूंदी शैली के जो चित्रकार थे वो थे सुरजन, अहमद अली, रामलाल, श्री किशन और साधुराम। सुरजन, अहमद अली, रामलाल, श्री किशन और साधुराम। क्वेश्चन 55 है, कोटा चित्रशैली के अस्तित्व स्थापित करने का श्रेय किसे जाता है? कोटा चित्रशैली के अस्तित्व स्थापित करने का किसने स्थापित किया? तो इसका श्रेय जाता है महाराव राम सिंह को। महाराव राम सिंह के समय कोटा चित्रशैली जो है वह उभर कर आई। 56 क्वेश्चन है, कोटा चित्रशैली के प्रमुख चित्रकार हैं। कोटा चित्रशैली के प्रमुख चित्रकार हैं, जैसे हमने अभी देखा बूंदी शैली के चित्रकार सुरजन, अहमद अली, श्री किशन, रामलाल, साधुराम, उसी तरीके से कोटा चित्र शैली के चित्रकार हैं रघुनाथ, गोविंद राम, डालू, लच्छी राम और नूर मोहम्मद। ठीक है, तो कोटा शैली और बूंदी शैली के चित्रकारों के नाम जो है वो कुछ एक दूसरे से मिलते हैं, तो इनको अलग रखिएगा। बूंदी शैली के चित्रकार थे सुरजन, अहमद अली, रामलाल, श्रीकृष्ण और साधुराम। वहीं कोटा चित्र शैली के हैं रघुनाथ, गोविंदराम, डालू, लच्छीराम, नूर और मोहम्मद। जयपुर की आमेर शैली के प्रारंभिक काल के चित्रित ग्रंथों में कौन सा ग्रंथ सबसे प्रमुख है? जयपुर की आमेर शैली के प्रारंभिक काल के चित्रित ग्रंथों में कौन सा ग्रंथ सबसे प्रमुख है? तो यहाँ पर सही आंसर होगा यशोधरा चरित्र, जो कि पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में चित्रित किया गया। तो जयपुर की आमेर शैली के प्रारंभिक काल के चित्रित ग्रंथों में यशोधरा चरित्र जो है यह ग्रंथ सबसे प्रमुख है। क्वेश्चन 58, मिर्जा राजा जयसिंह ने अपनी रानी चंद्रावती के लिए सोलह सौ उनतालीस ईस्वी में कौन से ग्रंथ बनवाए? मिर्जा राजा जयसिंह ने अपनी रानी चंद्रावती के लिए सोलह सौ उनतालीस ईस्वी में कौन से ग्रंथ बनवाए? तो उन्होंने रसिक प्रिया और कृष्ण रुक्मणी वेली ये दोनों ग्रंथ बनवाए अपनी रानी चंद्रावती के लिए। किसने? मिर्जा राजा जयसिंह ने। आमेर में सोलह सौ उनतालीस ईस्वी में गणेश पोल का निर्माण किसने करवाया? आमेर में सोलह सौ उनतालीस ईस्वी में गणेश पोल का निर्माण किसने करवाया? तो मिर्जा राजा जयसिंह ने ही करवाया। उसी समय ही उन्होंने अपनी रानी चंद्रावती के लिए रसिक प्रिया और कृष्ण रुक्मणी वेली ग्रंथ बनवाए। नेक्स्ट है क्वेश्चन 60, जयपुर शैली को और अधिक सुव्यवस्थित करने के लिए 36 कारखानों की स्थापना किसने की? तो 36 कारखाने किसने बनवाए जयपुर शैली के अंतर्गत? तो वो थे सवाई जयसिंह। सवाई जयसिंह। नेक्स्ट है क्वेश्चन 61, सूरत खाना क्या है? सूरत खाना क्या है? जहां चित्रकार चित्रों का निर्माण करते थे उसे कहा गया सूरत खाना। ठीक है, जहां पर चितेरे जो थे चित्रकार चित्रों का निर्माण किया करते थे। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन 62, महाराजा सवाई ईश्वरी सिंह के समय के प्रसिद्ध चित्रकार कौन से थे? महाराजा सवाई ईश्वरी सिंह के समय के प्रसिद्ध चित्रकार थे साहिब राम, लालचंद और लाल चितेरा। साहिब राम, लालचंद और लाल चितेरा, जिसमें साहिब राम और लालचंद जो है वो सवाई ईश्वरी सिंह के समय में पूरे समय रहे उनके काल में। इस, इसके अलावा जो लाल चितेरा है, लाल चितेरा सवाई ईश्वरी सिंह और सवाई माधव सिंह के समय के प्रमुख चित्रकार जाने जाते हैं। नेक्स्ट है 63 क्वेश्चन, कौन सा चित्रकार सवाई ईश्वरी सिंह और सवाई माधव सिंह के समय का प्रमुख चित्रकार था? तो अभी मैंने बताया आपको कि लाल चितेरा जो था वह सवाई ईश्वरी सिंह और सवाई माधव सिंह इनके समय के प्रमुख चित्रकार हैं।
महाराजा सवाई प्रताप सिंह के समय कितने कलाकार सूरत खाने में चित्रों को बनाने में नियुक्त थे? महाराजा सवाई प्रताप सिंह के समय कितने कलाकार सूरत खाने में चित्रों को बनाने में नियुक्त थे? तो सूरत खाना क्या था? जहाँ पर चित्रकार चित्र बनाते थे। तो इनके समय, किनके समय? महाराजा सवाई प्रताप सिंह के समय लगभग 50 से भी अधिक कलाकार जो है वहां पर चित्र बनाते थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 65, किसने कला के विकास के लिए Maharaja school arts and craft की अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में स्थापना की? तो किसने की Maharaja school arts and craft की स्थापना? महाराजा सवाई राम सिंह ने। किसने की? महाराजा सवाई राम सिंह ने की। Next question number 66, Maharaja school arts and craft को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? तो वर्तमान में यह जाना जाता है राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स के नाम से। किस नाम से जाना जाता है ये अब? Maharaja school arts and crafts को वर्तमान में राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन 67, बड़े बड़े पोर्ट्रेट, आदमकद व्यक्ति चित्र एवं भित्ति चित्र की परंपरा किन शैली की देन है? तो व्यक्तियों के जो चित्र हैं, बड़े बड़े पोर्ट्रेट जो हैं, वह जयपुर शैली की देन है। नेक्स्ट है 68 क्वेश्चन, आला गीला, अराइस तथा मोराकसी कहाँ के भित्ति चित्रों की एक पद्धति है? तो आला गीला, अराइस और मोराकसी ये चित्रों की टेक्निक जो है वह जयपुर की है और प्रारंभ में ये आमेर में थी। नेक्स्ट है 69 क्वेश्चन, अलवर शैली में राव राजा प्रताप सिंह, इनके समय के दो चित्रकार कौन से थे? तो अलवर शैली के अंतर्गत पूछा जा रहा है राजा प्रताप सिंह के समय के दो प्रमुख चित्रकारों के नाम। तो वो थे शिव कुमार और डालू राम। कौन थे? शिव कुमार और डालू राम अलवर शैली में प्रसिद्ध दो चित्रकार थे राजा प्रताप सिंह के समय के। अलवर शैली के सर्वोत्कृष्ट प्रारंभिक चित्र कौन से हैं? अलवर शैली के सर्वोत्कृष्ट प्रारंभिक चित्र कौन से हैं? तो वे हैं राजगढ़ किले के शीश महल में अंकित भित्ति चित्र। राजगढ़ किले के शीश महल में जो अंकित भित्ति चित्र हैं वह अलवर शैली के प्रारंभिक चित्र हैं, बहुत ही अच्छे, बहुत ही सर्वोत्कृष्ट। क्वेश्चन 71 है, राजगढ़ के महलों के शीश महल का चित्रण कराकर चित्रकला की शुरुआत किसने की? राजगढ़ के महलों के शीश महल का चित्रण कराकर चित्रकला की शुरुआत किसने की? तो सबसे प्रारंभिक चित्र जो है वह शीश महल में ही अंकित भित्ति चित्र थे, तो इसकी चित्रकला की शुरुआत की बख्तावर सिंह ने। इस शीश महल का चित्रण कराकर चित्रकला की शुरुआत किसने की? बख्तावर सिंह ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन 72, चित्रकला में अकबर की तुलना अलवर के किस महाराज से की गई? चित्रकला में अकबर की तुलना अलवर के किस महाराज से की गई? तो आंसर क्या रहेगा? विनय सिंह। किन चित्रों के कारण शेखावटी को ओपन आर्ट गैलरी कहा जाता है? किन चित्रों के कारण शेखावटी को ओपन आर्ट गैलरी कहा जाता है? तो नवलगढ़, रामगढ़, फतेहपुर, लक्ष्मणगढ़, मुकुंदगढ़, मंडावा, विसाऊ आदि स्थानों के भित्ति चित्र, इनको, इन चित्रों के कारण ही शेखावटी को क्या कहा जाता है? Open art gallery. फ्रांस के नदीन ला प्रिंस ने कहाँ के भित्ति चित्रों की प्रशंसा की? फ्रांस के नदीन ला प्रिंस ने कहाँ के भित्ति चित्रों की प्रशंसा की? तो उन्होंने फतेहपुर की हवेलियाँ हैं, इन, इनके जो भित्ति चित्र हैं यहाँ की प्रशंसा की। तो फतेहपुर की हवेलियों की जो भित्ति चित्र है उनकी प्रशंसा कौन करते हैं? फ्रांस के नदीन ला प्रिंस। हमने राजस्थानी चित्रकला की विभिन्न शैलियों से संबंधित सभी प्रश्न complete कर लिए हैं। हम बात करेंगे राजस्थान की लोक कलाओं के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर जो है वो मैंने आप लोगों को पढ़ा ही दिया था, आप लोगों ने एक दो बार उसे रीड जरूर किया होगा और अब आपको ये क्वेश्चन आंसर जो है वो बहुत ही आसान लगेंगे और पूरे चैप्टर में जितने भी क्वेश्चन निकल सकते थे सभी यहाँ पर निकाले गए हैं। तो आप इस चीज़ की बिल्कुल टेंशन नहीं करिएगा कि यहाँ क्वेश्चन जो है वो आपको पूरे नहीं मिल रहे हैं। हर एक पैराग्राफ में जितने क्वेश्चन निकल सकते हैं एग्जाम के लिए वो सभी यहाँ पर आपको मिलेंगे। तो आप बहुत ध्यान से ही इन सभी वीडियोस को बार-बार पढ़िएगा। क्वेश्चन 75 है, सांझी कब बनाई जाती है? सांझी कब बनाई जाती है? तो यह दशहरे से पूर्व श्राद्ध पक्ष में कुंवारी कन्याओं द्वारा बनाई जाती है। सांझी जो है वह दशहरे से पहले श्राद्ध पक्ष में कुंवारी कन्याओं द्वारा बनाई जाती है। सांझी में कितने दिन पूजन होता है? सांझी में कितने दिन पूजन, पूजन होता है? तो इसमें 15 दिन तक पूजन होता है। बिल्कुल डिटेल में हम लोगों ने चैप्टर में इस चीज को पढ़ा था। नेक्स्ट है 77 क्वेश्चन, सांझी को किसका रूप माना जाता है? तो सांझी में किस देवी की पूजा की जाती है? तो यहाँ पर माता पार्वती का रूप जो है वह माना जाता है। माता पार्वती की पूजा जो है कुंवारी कन्याएँ करती हैं। नेक्स्ट है 78 क्वेश्चन, फड़ किस पर बनाई जाती है? फड़ किस पर बनाई जाती है? तो ऑप्शन में यदि होगा कागज पर, कपड़े पर, लकड़ी पर, तो आपको याद होना चाहिए फड़ जो है वह कपड़े पर बनाई जाती है। नेक्स्ट है 79 क्वेश्चन, फड़ के लिए प्रसिद्ध माने जाते हैं। फड़ के लिए प्रसिद्ध माने जाते हैं भीलवाड़ा के शाहपुरा में जो जोशी परिवार है वह फड़ के लिए प्रसिद्ध माना जाता है। भीलवाड़ा के शाहपुरा में छीपा जाति के जोशी चित्रकार फड़ के लिए प्रसिद्ध माने जाते हैं।
फड़ शैली के प्रमुख चित्रकार कौन है? फड़ शैली के प्रमुख चित्रकार कौन है? तो जोशी परिवार के ही श्रीलाल जोशी, भीलवाड़ा के, भीलवाड़ा में जो शाहपुरा है वहां श्रीलाल जोशी जो हैं वह प्रमुख चित्रकार हैं। फड़ किस वाद्य यंत्र पर बांची जाती है? फड़ किस वाद्य यंत्र पर बांची जाती है? तो यह बांची जाती है रावण हत्ता या जंतर पर। तो आप लोगों ने पहले भी इस चीज को याद किया है, जब आप लोगों ने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक पढ़ी थी, क्वेश्चन आंसर करे थे, तो वहां पर भी ये चीज आई थी। तो दोबारा से आप लोगों की रिवीजन ही है। फड़ किस वाद्य यंत्र पर वाची जाती है? रावण हत्ता या जंतर पर। फड़ वाचन का कार्य कौन करते हैं? तो कौन करते हैं फड़ वाचन का कार्य? ये करते हैं भोपे। भोपों द्वारा फड़ का वाचन किया जाता है। नेक्स्ट है 83 क्वेश्चन, कांवड़ बनाना कहाँ का पुश्तैनी व्यवसाय है? कांवड़ बनाना कहाँ का पुश्तैनी व्यवसाय है? जैसे हमने अभी देखा था कि फड़ के लिए प्रसिद्ध है भीलवाड़ा का शाहपुरा के जोशी परिवार, तो इसी तरीके से कांवड़ जो है वह चित्तौड़गढ़ जिले के बस्सी गांव के खेरादियों का पुश्तैनी व्यवसाय है। तो कांवड़ बनाना कहाँ के प्रसिद्ध है? चित्तौड़गढ़ जिले का बस्सी गांव। नेक्स्ट है 84 क्वेश्चन, कांवड़ के पारंपरिक कलाकार कौन है? कांवड़ के पारंपरिक कलाकार कौन है? तो यहाँ कलाकार हैं मांगीलाल मिस्त्री। कौन है? मांगीलाल मिस्त्री। नेक्स्ट है क्वेश्चन 85, कांवड़ किसकी बनाई जाती है? तो जैसे फड़ का क्वेश्चन था कि लकड़ी पर, कपड़े पर, ठीक है, कागज पर, इसी तरीके से कांवड़ जो है वो किसकी बनाई जाती है? यह लकड़ी की बनाई जाती है। और यह कैसी होती है? एक मंदिर नुमा आकृति होती है जो लाल रंग से रंगी होती है और काले रंग से इस पर चित्रांकन किया जाता है। तो यहाँ पर हमने दो चीजों के बारे में पढ़ा, दो लोक कलाओं के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा। सांझी के बारे में आपको पता ही है, फड़ के बारे में आपको याद रखना है। फड़ के लिए कौन प्रसिद्ध है? जोशी परिवार प्रसिद्ध है जो कि भीलवाड़ा का है और प्रमुख चित्रकार श्रीलाल जोशी है। इसके अलावा हमने कांवड़ की बात की तो कांवड़ के लिए कौन प्रसिद्ध है? मांगीलाल मिस्त्री। और कांवड़ जो है वह चित्तौड़गढ़ जिले के बस्सी गांव की प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 86, पशुओं के शरीर पर विविध आकृति दागने की क्रिया व दाग के निशान क्या कहलाते हैं? पशुओं के शरीर पर विविध आकृति दागने की क्रिया व दाग के निशान क्या कहलाते हैं? तो यहाँ पर देखिए दोनों ही अलग-अलग तरीके हैं, आप इनको दोनों के नाम याद रखिएगा। अटेर नाव दागने की क्रिया को कहा जाता है और गोडलिया निशान को कहा जाता है। यहाँ पर गोडलिया जो है यह प्रश्न जो है वो पूछ लिया गया है एग्जाम में।
87 है, मेहंदी कहाँ की प्रसिद्ध है? मेहंदी कहाँ की प्रसिद्ध है? तो सोजत व मालवा की मेहंदी जो है वह प्रसिद्ध है। तो सबसे प्रमुख सोजत की मेहंदी जो है वो बहुत प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है 88 क्वेश्चन, 1965 में रोमानिया में आयोजित तृतीय अंतर्राष्ट्रीय कठपुतली समारोह में कहाँ के कलाकारों ने विश्व का प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया? तो देख लिए हमारे rajasthan के अंतर्गत भी ऐसे ऐसे कलाकार थे जिन्होंने विश्व का प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया था कठपुतली समारोह में। तो आंसर क्या है? उदयपुर। उदयपुर के चित्रकारों ने ये कलाकारी दिखाई थी। नेक्स्ट है 89 क्वेश्चन, पाने किसके बनाए जाते हैं? पाने किसके बनाए जाते हैं? तो ये कागज के ऊपर बनाए जाते हैं। विभिन्न देवी देवताओं के चित्र जो है वह बनाए जाते हैं, जो कि हम त्योहारों में इनका प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो पाने जो है वो कागज पर बनाए जाते हैं। तो इस तरीके से आपका ये चैप्टर जो है वह complete होता है। करने वाले हैं क्लास टेंथ में चैप्टर नंबर सिक्स का rajasthan के प्रमुख दुर्ग। ठीक है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप लोगों को करना बहुत जरूरी है आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग। हम लोग RBSE की बुक को फॉलो कर रहे हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करिए, वीडियो के एंड में इसे लाइक भी करिए, ठीक है, और बेल बटन पर प्रेस भी करिए ताकि आपको आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। क्वेश्चन वन है, rajasthan के छह प्रमुख दुर्ग कौन से हैं जिन्हें यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया गया है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर वन, rajasthan के छह प्रमुख दुर्ग कौन से हैं जिन्हें यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया गया है? तो यहाँ उन छह दुर्गों के नाम लिखे हैं। देखिए, आमेर का महल, गागरोन का किला, कुंभलगढ़ का किला, जैसलमेर का किला, रणथंभौर का किला और चित्तौड़गढ़ का किला। तो इन छह के नाम जो है वो आप याद रखिएगा। ऐसे दुर्ग जो जल से घिरे हों वो क्या कहलाते हैं? ऐसे दुर्ग जो जल से घिरे हों क्या कहलाते हैं? तो जल से घिरे हों तो यानी जल दुर्ग, ठीक है, जल दुर्ग कहलाते हैं। लेकिन इसका अन्य नाम भी है औदुक दुर्ग, याद रखना है, औदुक दुर्ग या जल दुर्ग। ऐसे दुर्ग होते हैं जो चारों तरफ से पानी से घिरे होते हैं, जैसे कि गागरोन का किला, ठीक है, याद रखना है। क्वेश्चन ये एग्जाम में बनता है कि ऐसा कौन सा दुर्ग है जो है जो जल से घिरा है, तो आपको आंसर क्या करना है, गागरोन दुर्ग। ऐसे दुर्ग जो किसी ऊंचे पर्वत पर स्थित होते हैं वो क्या कहलाते हैं? तो बहुत ऊंचे पर्वत पर जो स्थित होते हैं वो गिरी दुर्ग कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, ऐसे दुर्ग जो मरुभूमि में बने हो, ऐसे दुर्ग जो मरुभूमि में बने हो, ऐसे दुर्ग क्या कहलाएँगे? तो ये कहलाएँगे धानवन दुर्ग। ठीक है, मरुभूमि में जो बने होते हैं ऐसे दुर्ग क्या कहलाते हैं? धानवन दुर्ग कहलाते हैं, जैसे जैसलमेर का दुर्ग। तो इसका बहुत अच्छा उदाहरण है। तो उदाहरण के साथ ही आप लोग याद रखिएगा, जैसलमेर दुर्ग जो है वह मरुभूमि में बना हुआ है, इसीलिए इसे धानवन दुर्ग की कैटेगरी में रखा गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, वे दुर्ग क्या कहे जाएँगे जो सघन बीहड़ वन में बने हों? वे दुर्ग क्या कहे जाएँगे? तो यहाँ पर देखिए ऐसे दुर्ग वन दुर्ग कहलाते हैं और एग्जाम्पल में है शिवाना दुर्ग। ठीक है, जो शिवाना दुर्ग, शिवाना या शिवाना दुर्ग, तो ये बीहड़ वन में बना हुआ है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ऐसे दुर्ग जिनके चारों ओर खाई, कांटे और पत्थर हों, तो ऐसे क्या कहलाएँगे? ऐसे दुर्ग जिनके चारों ओर खाई है, कांटे व पत्थर, इनसे होकर इस दुर्ग में पहुँचा जा सकता है, तो ऐसे दुर्ग कहलाएँगे एरण दुर्ग। क्या कहलाएँगे? एरण दुर्ग, जिसमें चित्तौड़गढ़ का दुर्ग, जालौर का दुर्ग जो है वह प्रमुख है, क्योंकि इनके चारों ओर क्या है, खाई भी है, कांटे और पत्थर भी हैं। ठीक है, जिसके चारों ओर केवल क्या हो, खाई हो, जिसके चारों ओर खाई हो, तो ऐसे दुर्ग क्या कहलाते हैं? जिसके चारों तरफ खाई हो ऐसे दुर्ग पारिख दुर्ग कहलाते हैं। देखिए एक है पारिद और एक है पारिख। तो पारिख दुर्ग क्या है? जो कि चारों ओर से खाई हो जिसके, तो यहाँ पर ख से याद रख सकते हैं, पारिख यानी खाई। ठीक है, तो जैसे भरतपुर का दुर्ग है, बीकानेर का, जूनागढ़ का किला है, तो ये सभी खाई है इनके चारों तरफ, तो ऐसे दुर्ग पारिख दुर्ग में आते हैं। नेक्स्ट है, जिन दुर्गों के चारों ओर बड़ी-बड़ी दीवारों का परकोटा हो, सुरक्षा की जो चार दीवारी होती है, जिन दुर्गों के चारों ओर हो, ऐसे दुर्ग क्या कहलाते हैं? तो जो दीवारों के परकोटे से घिरे होते हैं तो ऐसे दुर्ग कहलाते हैं पारिद दुर्ग। ठीक है, अभी हमने देखा पारिख दुर्ग वह जो चारों ओर से खाई से घिरा होता है, भरतपुर का और बीकानेर का, जूनागढ़ का किला, तो वो पारिख दुर्ग में आएगा और पारिद दुर्ग में आएगा चित्तौड़गढ़ का दुर्ग। ऐसा कौन सा दुर्ग है जिसे गिरी दुर्ग, पारिख दुर्ग और एरण दुर्ग भी कहते हैं? यानी ऐसा दुर्ग जो कि किससे घिरा हो, जिसपे ऊँचे पर्वत पर स्थित हो ऐसा दुर्ग, और जिसके चारों तरफ खाई भी हो और जिसके चारों ओर कांटे भी हों, पत्थर भी हों, तो ऐसा दुर्ग कौन सा है? ऐसा है चित्तौड़गढ़ का दुर्ग। ठीक है, तो ये तीनों प्रकारों में आएगा, इसे गिरी दुर्ग भी कहेंगे, पारिक दुर्ग भी कहेंगे और एरण दुर्ग भी कहेंगे। तो चलिए एक बार दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं कि हमने कौन-कौन से दुर्गों के बारे में पढ़ा है। सबसे पहले हमने उन छह दुर्गों के बारे में देखा, आमेर का महल, गागरोन का किला, कुंभलगढ़ का किला, जैसलमेर का, रणथंभौर का और चित्तौड़गढ़ का किला, जिसे कि यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया। ठीक है, उसके बाद हमने देखा कि जो चारों तरफ से जल से घिरे हों वो औदुक दुर्ग या जल दुर्ग कहलाते हैं, गागरोन का किला है जैसे। उसके बाद हमने देखा कि ऊंचे पर्वत पर स्थित गिरी दुर्ग कहलाते हैं और ऐसे जो मरुभूमि में बने हों वो धानवर धानवन दुर्ग कहलाएंगे, जो सघन बीहड़ वन में बने हों वो वन दुर्ग कहलाएंगे और जो चारों तरफ से खाई, कांटे और पत्थर से घिरे हों ये एरण दुर्ग कहलाएंगे। और लास्ट में हमने देखा कि जो केवल खाई से, जिसके चारों तरफ खाई हो तो ऐसे दुर्ग कहलाएंगे पारिख दुर्ग, जिसमें एग्जाम्पल था भरतपुर का दुर्ग और बीकानेर का जूनागढ़ का किला। चित्तौड़गढ़ दुर्ग को किसने बनवाया? तो सभी लोग जानते हैं, बहुत बार कर चुके हैं हम कि चित्तौड़गढ़ के दुर्ग का निर्माण कराया राजा चित्रांग ने। ठीक है, कहीं पर चित्रांगद भी मिलता है। तो वीर विनोद के अनुसार मौर्य राजा चित्रांग ने चित्तौड़गढ़ के दुर्ग का निर्माण करवाया। चित्तौड़गढ़ दुर्ग पर अधिकार करके अलाउद्दीन खिलजी ने इसका नाम बदलकर क्या रखा था? तो इसका नाम बदलकर रखा था खिजराबाद। ठीक है, खिजराबाद नहीं, खिजराबाद जो है वह नाम रखा था अलाउद्दीन खिलजी ने। ठीक है, किसको पराजित करके, किसको पराजित किया था ये आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि अलाउद्दीन खिलजी ने किसे पराजित किया था जब चित्तौड़गढ़ दुर्ग पर अधिकार किया था। चित्तौड़गढ़ दुर्ग किस पठार पर स्थित है? तो यह दुर्ग जो है वह मेसा के पठार पर स्थित है। नेक्स्ट है थर्टीन क्वेश्चन, सभी किलों का सिरमौर किस किले को समझा जाता है? सिरमौर यानी ताज। तो सभी किलों का सिरमौर जो है वह समझा जाता है चित्तौड़गढ़ के किले को। ठीक है, याद रखना है, चित्तौड़गढ़ के किले को ही सभी किलों का सिरमौर समझा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन, चित्तौड़ के किले में कितने साके हुए जो प्रसिद्ध माने जाते हैं? तो यहाँ पर हम उन तीन साकों के बारे में देखेंगे जो कि चित्तौड़गढ़ के किले में हुए थे। सबसे पहला 1303 में हुआ था अलाउद्दीन खिलजी के समय में, 1534 में गुजरात के बहादुर शाह के समय हुआ था और पंद्रह में अकबर ने जब आक्रमण किया था तो उस समय यहाँ पर शाखा हुआ था। कौन सा दुर्ग मेवाड़ के राज परिवार का आश्रय स्थल रहा है? ठीक है, तो मेवाड़ के राज परिवार का आश्रय स्थल और इसी तरीके से मारवाड़ के राज परिवार का आश्रय स्थल, ये दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो वो दुर्ग है जो मेवाड़ के राज परिवार का आश्रय स्थल रहा, संकटकालीन राजधानी रहा, वो है कुंभलगढ़ दुर्ग। ये कहाँ पर है? राजसमंद में है।
कुंभलगढ़ दुर्ग का प्रमुख शिल्पी कौन था? कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण राणा कुंभा ने करवाया था। तो इस दुर्ग का शिल्पी था मंडन, ठीक है। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है आपका सेकंड ग्रेड में, फर्स्ट ग्रेड में, कोई कुंभलगढ़ दुर्ग का प्रमुख शिल्पी कौन था? मंडन। कुंभलगढ़ दुर्ग की दीवार कितने किलोमीटर लंबी है? कुंभलगढ़ दुर्ग की जो दीवार है वह कितनी लंबी है? तो यह कितनी लंबी है? यह 36 किलोमीटर लंबी है, ठीक है। कुंभलगढ़ दुर्ग की जो दीवार है वह कितनी लंबी है? 36 किलोमीटर लंबी है। चलिए क्वेश्चन 18 है, कर्नल टॉड ने कुंभलगढ़ की तुलना किससे की है? कर्नल टॉड ने कुंभलगढ़ की तुलना किससे की है? तो उन्होंने इसकी तुलना जो है एट्रस्कन वास्तु से की है, ठीक है। तो एट्रस्कन वास्तु में क्या था ये लोग आप, आप बताइएगा इसका आंसर, क्योंकि चैप्टर हम इसीलिए पढ़ते हैं ताकि हमें इन सब चीजों के बारे में पता हो, ठीक है। तो यहाँ मैं बिल्कुल नहीं बताऊंगी आपको कि कर्नल टॉड ने कुंभलगढ़ की तुलना एट्रस्कन वास्तु से की थी। राणा उदय सिंह का राज्य अभिषेक और राणा प्रताप का जन्म किस दुर्ग में हुआ? ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है अलग अलग कि राणा उदय सिंह का राज्य अभिषेक जो है वह किस दुर्ग में हुआ था या राणा महाराणा प्रताप का जन्म जो है वह किस दुर्ग में हुआ था? तो कुंभलगढ़ दुर्ग में हुआ था। और यह कुंभलगढ़ दुर्ग जो है वह कहाँ है? तो हमने अभी देखा था कुंभलगढ़ दुर्ग जो है राजसमंद जिले में है। कुंभलगढ़ के ऊपरी छोर पर किसका निवास है? कुंभलगढ़ के ऊपरी छोर पर किसका निवास है जिसे कटारगढ़ कहते हैं? तो राणा कुंभा का निवास स्थल है जिसे कटारगढ़ कहा जाता है, ठीक है। पूछा जा सकता है कि कुंभलगढ़ के ऊपरी छोर पर जो निवास है जिसे कटारगढ़ कहते हैं वह किसका निवास है? तो राणा कुंभा का निवास स्थल है। और देखिए एक लाइन है कि अबुल फजल जो है उन्होंने कुंभलगढ़ की जो ऊंचाई है इसके बारे में क्या लिखा कि यह इतनी बुलंदी पर बना हुआ है कि नीचे से ऊपर की ओर देखने पर सिर से पगड़ी घिर जाती है, ऐसा दिखाई प्रतीत होता है, ठीक है। इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है करिएगा, और क्या करना है आपको, वीडियो को लाइक करना है और उसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है जिससे सभी इसका लाभ उठा सकें। तो यहाँ हम बिल्कुल free में ही यूट्यूब पर बिल्कुल free में क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वो कर रहे हैं। चैप्टर में जितने भी क्वेश्चन होते हैं सभी यहाँ पर लाए जाते हैं। तो क्वेश्चन 21 है, देखिए लास्ट एक क्वेश्चन रह गया था कुंभलगढ़ का, वो अबुल फजल ने कुंभलगढ़ की ऊंचाई पर क्या लिखा?
तो ये पूछा जा सकता है, तो इसे भी मैंने शामिल किया है। यह इतनी बुलंदी पर बना है कि नीचे से यदि ऊपर देखते हैं तो सिर से पगड़ी गिर जाती है, ऐसा लगता है कुंभलगढ़ की ऊंचाई को देखकर। कौन कहते हैं? अबुल फजल कहते हैं। और कुंभलगढ़ दुर्ग के बारे में हमने देखा था कि यह दुर्ग जो है वह कहाँ पर स्थित है? राजसमंद जिले में स्थित है। और इसे जो इसके प्रमुख शिल्पी थे वो कौन थे? मंडन थे। यहाँ पर हमने लास्ट वीडियो में ही ये चीज देखी थी कि महाराणा प्रताप जो थे उनका जन्म हुआ था इस दुर्ग में। जो राणा उदय सिंह थे उनका राज्याभिषेक हुआ था, ठीक है। और यहीं पर ऊपरी छोर जो है कुंभलगढ़ के, वहां पर जो निवास स्थान है जिसे कटारगढ़ कहते हैं, वो किसका निवास है? राणा कुंभा का, ठीक है। राणा कुंभा वहां रहते थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन 22। तो छोटी छोटी सी ये जो बातें होती हैं ये सभी कुछ याद रखिएगा, क्वेश्चन में पूछी जाएगी। रणथंभौर दुर्ग कहाँ स्थित है? तो अब हम रणथंभौर दुर्ग के बारे में देखेंगे। यह दुर्ग जो है वह सवाई माधोपुर में स्थित है। क्वेश्चन 23, रणथंभौर दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? रणथंभौर दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? जहां महाराणा कुंभा ने कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया, रणथंभौर दुर्ग का निर्माण करने वाले अजमेर के चौहान शासक थे, ठीक है। अजमेर के चौहान शासकों के द्वारा रणथंभौर दुर्ग का निर्माण करवाया गया था। रणथंभौर दुर्ग किस प्रकार का दुर्ग है? रणथंभौर दुर्ग किस प्रकार का दुर्ग है? तो यह एक गिरी दुर्ग है, वन दुर्ग है, ठीक है। तो गिरी दुर्ग और वन दुर्ग क्या होते हैं ये हम लोग बिल्कुल लास्ट वीडियो में कर चुके हैं, आप लोग बहुत अच्छे से उसको देखिएगा। यह दुर्ग बख्तरबंद है, यह किसने कहा? तो रणथंभौर दुर्ग के बारे में यह किसने कहा कि यह दुर्ग बख्तरबंद है? तो यह कहा था अबुल फजल ने। अबुल फजल ने क्या कहा था रणथंभौर दुर्ग के बारे में कि यह दुर्ग जो है वह बख्तरबंद है। और अबुल फजल ने ही कुंभलगढ़ की ऊंचाई को देखकर क्या कहा था कि इसे देखकर ऐसे लगता है जैसे कि ऊपर सिर से पगड़ी जो है वह गिर जाती है, ठीक है, यह क्योंकि यह इतनी ज्यादा बुलंदी पर बना हुआ है। रणथंभौर दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी ने कब आक्रमण किया था? रणथंभौर दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा आक्रमण कब किया गया था? तो 1301 ईस्वी में राणा हमीर देव चौहान के समय रणथंभौर दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था। तो ये सभी क्वेश्चन जो हैं वो आप लोगों के लिए रिवीजन है। बत्तीस खंभों की छतरी, पीर सदरुद्दीन की दरगाह, गणेश मंदिर कहाँ स्थित है? तो यहाँ पर यदि पूछ लिया जाए कि बत्तीस खंभों की छतरी जो है वह कहाँ स्थित है, ये पता होना चाहिए। या पीर सदरुद्दीन की दरगाह जो है वह कहाँ स्थित है, ठीक है, ये एक एक पूछ लिया जाए। या गणेश मंदिर कहाँ है, याद रखना है रणथंभौर में है यह, और रणथंभौर दुर्ग जो है उस परिसर में है। और रणथंभौर दुर्ग कहाँ है? सवाई माधोपुर में, ठीक है, याद रखिएगा।
सिवाना दुर्ग किस जिले में है? देखिए कहीं सिवाना लिखते हैं, कहीं शिवाना लिखते हैं, ठीक है। शिवाना दुर्ग किस जिले में स्थित है? तो यह बाड़मेर जिले में स्थित है। शिवाना दुर्ग जो है वह कहाँ स्थित है? बाड़मेर जिले में स्थित है। और यहाँ पर भी अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण करता है 1311 ईस्वी में या 1310 भी लिखा मिल जाता है, जब कान्हड़ देव का समय था, ठीक है। नेक्स्ट है शिवाना दुर्ग की स्थापना किसने की? शिवाना दुर्ग की स्थापना जो है वह किसने की थी? तो नौ सौ चौवन ईस्वी में परमार वंशीय वीर नारायण ने की थी। नौ सौ चौवन ईस्वी में परमार वंशीय वीर नारायण जी ने शिवाना दुर्ग की स्थापना की थी, ठीक है। तो अभी तक हम लोग पढ़ चुके हैं कुंभलगढ़ दुर्ग, उसकी स्थापना जो है वह किसने बनवाया था? वह बनवाया था प्रमुख शिल्पी जो थे वो मंडन थे, महाराणा कुंभा के द्वारा बनवाया गया था। उसके बाद हमने देखा रणथंभौर दुर्ग, वह किसने बनवाया था? अजमेर के चौहान शासकों ने बनवाया था, ठीक है। और अब हमने देखा शिवाना दुर्ग, यह बनवाया परमार शासकों ने, जिसमें वीर नारायण का नाम है। अलाउद्दीन खिलजी ने शिवाना दुर्ग पर आक्रमण कब किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने शिवाना दुर्ग पर आक्रमण कब किया था? तो मैंने आपको बताया था 1310 या 1311 ईस्वी में, ठीक है। तो इस बुक में आपके 1310 ईस्वी लिखा हुआ है, ठीक है। 1311 जो है वह भी आप याद रखिएगा। अलाउद्दीन खिलजी के काल में शिवाना दुर्ग पर कौन शासन कर रहा था? तो उस समय शासन जो है वह कान्हड़ देव के भतीजे शीतल देव जो है वह यहाँ पर शासन कर रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन 32 है, मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली कौन सा दुर्ग रहा है? मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली जो है वह कौन सा दुर्ग रहा है? तो वह रहा है शिवाना दुर्ग, ठीक है। याद रखना शिवाना दुर्ग जो है वह मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली रहा है। और लास्ट वीडियो में हमने देखा कि मेवाड़ के राजाओं की संकटकालीन राजधानी या शरण स्थली कौन सा दुर्ग रहा है। तो आप लोगों ने बहुत अच्छे से याद रखी है इस बात को कि वह रहा था कुंभलगढ़ का दुर्ग, जो कि कहाँ पर है? राजसमंद जिले में है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन 33, किसने गिरी सुमेल के युद्ध के बाद शेरशाह सूरी की सेना का पीछा किया और पीछा किए जाने पर शिवाना दुर्ग में आश्रय लिया? क्योंकि मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली कहा जाता है शिवाना दुर्ग को। तो यहाँ राव मालदेव ने, राव मालदेव ने गिरी सुमेल के युद्ध के बाद यहाँ आश्रय लिया था। किसमें? शिवाना दुर्ग में। तारागढ़ दुर्ग जो बूंदी में है, देखिए दो तारागढ़ दुर्ग हैं, एक तो बूंदी में है, दूसरा अजमेर में है। यहाँ पर जो बूंदी में तारागढ़ दुर्ग है इसका निर्माण किसने करवाया? तो राव बर सिंह ने तारागढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया, जो कि बूंदी में है। नाहरगढ़ का किला कहाँ स्थित है? नाहरगढ़ का किला कहाँ स्थित है? तो यह किला जयपुर जिले में स्थित है।
किस किले को सुदर्शनगढ़ भी कहते हैं? तो ठीक है, नाहरगढ़ का जो जो किला है उसको सुदर्शनगढ़ भी कहते हैं। ठीक है, पूछा जा सकता है सुदर्शनगढ़ का किला जो है वह कहाँ है? तो याद रखिएगा जयपुर में, और इसे ही नाहरगढ़ का किला कहा जाता है। किस दुर्ग को गढ़ बीटली तथा अजय मेरू भी कहते हैं? ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पर देखिए जब दो दुर्ग आ जाते हैं, तारागढ़ दुर्ग जो है अजमेर या बूंदी, तो कंफ्यूजन रहता है। तो यहाँ पर जो राव बरसिंह ने जो तारागढ़ दुर्ग का निर्माण कराया था बूंदी में, वह वाला नहीं आएगा, यहाँ आएगा तारागढ़ दुर्ग जो अजमेर में है। इसे कहा जाता है गढ़ बीटली या अजय मेरू। ठीक है, इस चीज को आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 38, कर्नल टॉड के अनुसार तारागढ़ जो अजमेर में है इसका निर्माण किसने करवाया? तो कर्नल टॉड के अनुसार तारागढ़ अजमेर में जो है इसका निर्माण चौहान शासक अजय पाल ने करवाया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन 39, तारागढ़ दुर्ग जो कि अजमेर में है इसमें कितने विशाल बुर्ज हैं? तो इसमें है 14 बुर्ज। ठीक है, कितने हैं? 14 बुर्ज। क्वेश्चन 40 है, किस दुर्ग को देखकर गवर्नर जनरल विलियम बेंटिंक ने कहा ओ दुनिया का दूसरा जिब्राल्टर? तो वह दुर्ग है तारागढ़ जो कि अजमेर में है। 1832 ईस्वी में जनरल विलियम बेंटिंक जो है उन्होंने कहा था इस दुर्ग को देखकर कि ओ दुनिया का दूसरा जिब्राल्टर। ठीक है, किस दुर्ग को देखकर कहा था? वो दुर्ग जो कि अजमेर में है तारागढ़, जिसे गढ़ बीटली अजय मेरू दुर्ग भी कहते हैं। ठीक है, और एक और दुर्ग है तारागढ़ दुर्ग जो कि बूंदी में है, उस दुर्ग को याद रखिएगा कि वो उस दुर्ग का निर्माण जो है वो राव बरसिंह ने करवाया था। तो यहाँ पर ये जो लाइन है ये अजमेर के तारागढ़ दुर्ग के लिए कही गई थी। इसके अलावा हम पहले भी 6 और 10 तक की RBSE complete कर चुके हैं। यदि आपने नहीं देखी है तो आप लोग चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। तो ये RBSE की बुक्स ही है। तो क्वेश्चन 41 देखिए ये बुक्स जो हैं ये आपकी RAS तक काम आती हैं, चाहे आप RAS का दें, PATWAR का दें, फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड का दें, आपको ये बुक से गुजरना ही पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि आप लोग अभी से ही इनकी तैयारी कर लें। मेहरानगढ़ दुर्ग कहाँ स्थित है? मेहरानगढ़ दुर्ग कहाँ स्थित है? यह जोधपुर में चिड़िया टूक पहाड़ी पर स्थित है, जो कि लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है। जोधपुर में स्थित है चिड़िया टूक पहाड़ी पर और यह लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है। मेहरानगढ़ दुर्ग की स्थापना किसने की थी? मेहरानगढ़ दुर्ग की स्थापना किसने की थी? तो चौदह सौ उनसठ ईस्वी में राव जोधा ने की थी। चौदह सौ उनसठ ईस्वी में राव जोधा ने मेहरानगढ़ दुर्ग की स्थापना की थी। कहाँ पर है? जोधपुर में।
मेहरानगढ़ दुर्ग को अन्य किस नामों से जाना जाता है? मेहरानगढ़ दुर्ग को अन्य किस नामों से जाना जाता है? तो इसे मयूर ध्वज और गढ़ चिंतामणि के नाम से जाना जाता है। देखिए, एक कमेंट आया था एक लड़की का, तो वो ये कह रही थी कि मैम थोड़ा सा डिटेल में बताया करो। देखिए, यहाँ पर और आपको क्या डिटेल मिल सकती है, एक पैराग्राफ में अगर छह क्वेश्चन भी निकलते हैं तो वो पूरे के छह के छह मैं यहाँ पर आप लोगों को करवाती हूँ। पूरी डिटेल जो है वह यहाँ पर है। इसके अलावा आपको और क्या डिटेल चाहिए, तो ये चीज जो है वो आप ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नहीं छूटते हैं। यदि आपको ऐसा लगता है यहाँ क्वेश्चन छूटे हैं, इसका मतलब यह है वो क्वेश्चन हम लोग RBSE जब हमने सिक्स से टेन तक की कर ली थी तो वहां पर वो आपको क्वेश्चन जो है वो आपने किए भी हैं, ठीक है। तो कुछ भी नहीं छूटा है अभी तक। तो मेहरानगढ़ दुर्ग को हम मयूर ध्वज भी कहते हैं और गढ़ चिंतामणि भी कहते हैं। मेहरानगढ़ के किले में कौन कौन सी तोपें हैं? मेहरानगढ़ के किले में कौन कौन सी तोपें हैं? तो यहाँ पर किलकिला, शंभू बाण, गजनी खान, जमजमा, कड़क, बिजली, नुसरत, गुब्बार, घुड़ घाड़ीद, बिच्छू बाण, मीर बख्श, रहस्य कला और गजक, ठीक है। ये सभी क्या हैं? मेहरानगढ़ के किले के अंदर की तोपें हैं। तो देखिए तोपों जैसे ही इनके नाम भी हैं। चूरू का किला किसने बनवाया? तो मेहरानगढ़ दुर्ग के बारे में हमने देख लिया। जोधपुर में चिड़ियाटूंग पहाड़ी पर लाल बलुआ पत्थर से बना हुआ है, राव जोधा ने बनवाया था। इसे हम मयूर ध्वज, गढ़ चिंतामणि के नाम से भी जानते हैं। चूरू का किला किसने बनवाया? यह किला ठाकुर कुशाल सिंह ने बनवाया था सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में। सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में ठाकुर कुशाल सिंह ने चूरू का किला बनवाया था। कौन से किले से अंग्रेजों पर चांदी के गोले छोड़े गए जब गोले बनाने के लिए सीसा समाप्त हो गया था? देखिए ये क्वेश्चन जो है वो आपको पूछा गया है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जब उस राज्य में क्या खत्म हो गए थे गोले, ठीक है, शीशे के गोले जो है वह समाप्त हो गए थे, तो वहां की जो प्रजा थी उन्होंने चांदी के गोले बनाकर भी छोड़े थे अंग्रेजों के ऊपर। तो वो कौन सा किला है? वो है चूरू का किला। याद रखना, चूरू का किला, ठीक है, जहां पर चांदी के गोले भी छोड़े गए थे। अकबर ने 1570 ईस्वी में गुजरात विजय किया था, सभी जानते हैं। इसकी स्मृति में उन्होंने कौन सा दुर्ग जो है वह बनवाया था? तो दुर्ग जो बनवाया था अपने ही नाम का अकबर का दुर्ग, जो कि अजमेर में बनवाया था। किस दुर्ग को अकबर का दौलत खाना और अकबर की मैगजीन कहते हैं? किस दुर्ग को अकबर का दौलत खाना और अकबर की मैगजीन कहते हैं? तो वह अकबर का दुर्ग ही है जिसे अकबर का दौलत खाना भी कहते हैं और अकबर की मैगजीन भी कहते हैं, ठीक है।
कौन सा एकमात्र दुर्ग जो मुस्लिम पद्धति से बनवाया गया? कौन सा एकमात्र दुर्ग? ठीक है, सभी दुर्ग जो है वो कैसे बनवाए गए हैं? हिंदू पद्धति के अनुसार ही बनवाए गए हैं, लेकिन एकमात्र ऐसा दुर्ग अकबर का दुर्ग जो कि मुस्लिम पद्धति से बनवाया गया है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन 50 है, बीकानेर में निर्मित लालगढ़ दुर्ग को अन्य किस नाम से जाना जाता है? बीकानेर में निर्मित लालगढ़ दुर्ग को अन्य किस दुर्ग के नाम से जाना जाता है? तो देखिए लालगढ़ दुर्ग जो है वो तो आपने नहीं सुना होगा, लेकिन आपने जूनागढ़ का किला जो है वो जरूर सुना होगा। ठीक है, तो जूनागढ़ किला किला या फिर लालगढ़ एक ही बात है। ठीक है, जूनागढ़ या लालगढ़ एक ही बात है, तो आप याद रखिएगा बीकानेर में स्थित है। जूनागढ़ दुर्ग की नींव किसने रखी? जूनागढ़ दुर्ग की नींव किसने रखी? इसकी नींव रखने वाले महाराजा राय सिंह, जो कि बीकानेर के शासक थे, पंद्रह सौ नवासी में, ठीक है, नवासी ईस्वी में जूनागढ़ दुर्ग की नींव रखी थी। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 52, किस दुर्ग को आंतरिक दरवाजे के दोनों ओर वीर जयमल और फत्ता की हाथी सवार मूर्तियां स्थापित हैं? तो वो कौन सा दुर्ग है जिसके आंतरिक दरवाजे के दोनों ओर जयमल और फत्ता की हाथी सवार मूर्तियां स्थापित हैं? तो वो जूनागढ़ दुर्ग ही है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन 53, जूनागढ़ में आंतरिक द्वार सूरजपोल दरवाजे पर किस शासक की प्रशस्ति उत्कीर्ण है? अभी हमने देखा था कि आंतरिक दरवाजे के दोनों ओर वीर जयमल और फत्ता की हाथी सवार मूर्तियां स्थापित हैं, जबकि आंतरिक द्वार सूरजपोल दरवाजे पर यहाँ पर प्रशस्ति उत्कीर्ण है राजा राय सिंह की, बीकानेर के जो शासक थे, जिन्होंने जूनागढ़ दुर्ग की नींव भी रखी थी पंद्रह सौ नवासी ईस्वी में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 54, rajasthan का वेलोर किस दुर्ग को कहा जाता है? rajasthan का वेलोर किस दुर्ग को कहा जाता है? तो इसका सही आंसर जो है वो ये रहेगा, चित्तौड़गढ़ में स्थित जलदुर्ग है भैंसरोडगढ़ का किला, इसे rajasthan का वेलोर भी कहा जाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, rajasthan का वेलोर किसे कहा जाता है? तो भैंसरोडगढ़ का किला जो है जल दुर्ग जिसे कहा जाता है, जो जल दुर्ग है चारों ओर से जल से घिरा हुआ है, चित्तौड़गढ़ में स्थित है, तो इसे rajasthan का वेलोर कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 55, गागरोन का किला कहाँ स्थित है? गागरोन का किला कहाँ स्थित है? तो यह किला जो है वह स्थित है झालावाड़ में। ठीक है, झालावाड़ में काली सिंध व आहूनी नदी के संगम पर स्थित है। ठीक है, ये आहूनी नहीं, यह है आहू नदी। ठीक है, दोनों मिला दी है इसलिए थोड़ा सा आपको गलत लग रहा होगा। झालावाड़ में काली सिंध और आहू नदी, इसके संगम पर गागरोन का किला स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 56, गागरोन का किला किसने बनवाया था? गागरोन का किला किसने बनवाया था? तो यह किला जो है वह परमार शासकों ने बनवाया था। गागरोन का किला जो है वह किसने बनवाया था? परमार शासकों ने बनवाया था। संत पीपा की छतरी, सूफी संत मिट्ठे साहब की दरगाह और औरंगजेब द्वारा निर्मित बुलंद दरवाजा किस किले में है? देखिए, संत पीपा की छतरी, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। संत पीपा की छतरी जो है वह किस किले में है, या सूफी संत मिट्ठे साहब की दरगाह जो है वह किस किले में है? तो आंसर आपका रहने वाला है झालावाड़ के गागरोन के किले में। ठीक है, किसमें? झालावाड़ के गागरोन के किले में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 58, तोपें ढालने का विशाल कारखाना किस दुर्ग में है? तोपें ढालने का विशाल कारखाना किस दुर्ग में है? तो यह आंसर है जयगढ़ दुर्ग, जो कि कहाँ है? आमेर में है। इसीलिए इसे रहस्यमय दुर्ग भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत बड़ी-बड़ी तोपें जो हैं वह रखी गई हैं और बहुत सारी गुप्त और रहस्य चीजें जो है वो यहाँ पर रखी गई हैं और यहाँ बहुत बड़ा विशाल कारखाना है जयगढ़ दुर्ग में। नेक्स्ट, एशिया की सबसे बड़ी तोप जयबाण किस किले में रखी है? एशिया की सबसे बड़ी तोप जो है जयबाण तोप, यह किस किले में रखी है? तो ये रखी है जयगढ़ दुर्ग में। आप याद रखिएगा, क्वेश्चन बनता है कि किस दुर्ग को रहस्यमय दुर्ग भी कहा जाता है, तब आपका आंसर जो रहेगा जयगढ़ दुर्ग। जालौर का किला कहाँ स्थित है? जालौर का किला कहाँ स्थित है? तो यह किला जो है वह सोनगिरी पहाड़ी पर सुकड़ी नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, जालौर का किला सोनगिरी सोनगिरी पहाड़ी पर सुकड़ी नदी के किनारे स्थित है। क्वेश्चन 61 है, जालौर दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? तो जालौर दुर्ग का निर्माण जो है वह कराया प्रतिहारों ने। ठीक है, तो गागरोन का किला जो है वह किसने बनवाया था? परमार शासकों ने। और जालौर दुर्ग का निर्माण जो है करवाया प्रतिहार शासकों ने। 62 क्वेश्चन है, जालौर दुर्ग के संदर्भ में शिलालेखों में किस नाम से उत्कीर्ण है? जालौर दुर्ग का नाम जो है वह शिलालेख में हमें किन नामों से मिलता है? तो देखिए ये मिलता है हमें जबालीपुर और मिलता है सुवर्णगिरी। ठीक है, जालौर दुर्ग का जो है शिलालेखों में नाम मिलता है जबालीपुर और सुवर्णगिरी। ठीक है, क्योंकि सुवर्णगिरी यह सोनगिरी पहाड़ी पर है, इसीलिए सुवर्णगिरी नाम इसका पड़ा। नेक्स्ट है 63 क्वेश्चन, जैसलमेर का किला किस पहाड़ी पर स्थित है? जैसलमेर का किला किस पहाड़ी पर स्थित है? तो यह किला जो है वह त्रिकूट पहाड़ी पर स्थित है। किस पर स्थित है? त्रिकूट पहाड़ी पर स्थित है।
अगला है, किस किले के लिए कहा जाता है कि यहाँ पहुँचने के लिए पत्थर के पैर, लोहे का शरीर व घोड़े पर सवार होकर पहुँचा जा सकता है? तो ऐसा कथन जो है वह किस किले के लिए कहा गया है कि जिसके लिए पत्थर के तो पैर होने चाहिए और लोहे का शरीर होना चाहिए और घोड़े पर सवार होकर ही यहाँ पहुँचा जा सकता है। तो देखिए आंसर है जैसलमेर का किला, जिसे कि सोनार का किला भी कहते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये test में पूछा गया था, किसी एग्जाम में पूछा गया था, तो वहाँ पर ऑप्शन में लोहागढ़ का किला भी था, तो बच्चों ने लोहागढ़ जो है वह समझकर किया, क्योंकि ये विशेषताएँ जो है वह इसी तरीके की दिखाई दे रही हैं कि पहुँचने के लिए पत्थर के पैर चाहिए, लोहे का शरीर चाहिए, घोड़े पर सवार होकर पहुँचा जा सकता है। तो किला जो है वह लोहागढ़ का किला नहीं है, आंसर है जैसलमेर का किला। जैसलमेर के किले का निर्माण किसने करवाया? जैसलमेर के किले का निर्माण किसने करवाया? तो भाटी शासक राव जैसल ने करवाया, ठीक है। ये आप पढ़ चुके हैं जैसलमेर के किले का निर्माण किसने करवाया था? 1155 ईस्वी में भाटी शासक राव जैसल ने। नेक्स्ट है 66 क्वेश्चन, लोहागढ़ का निर्माण किसने करवाया? लोहागढ़ का निर्माण जो है वह किसने करवाया? तो इसका निर्माण जो है वह भरतपुर के महाराजा सूरजमल ने करवाया 1733 ईस्वी में, ठीक है। तो देखिए मैंने आपको बताया था कि एक है लोहागढ़ और एक है जैसलमेर का किला। और यदि लाइन आ जाती है कि किस दुर्ग के बारे में कहा गया है कि जहाँ पहुँचना है तो पत्थर के पैर होने चाहिए, लोहे का शरीर होना चाहिए, घोड़े पर सवार होकर पहुँच सकते हैं वहाँ, तो वह किस किले की बात थी? सोनार के किले की, जैसलमेर के किले की बात थी, ठीक है, लोहागढ़ के किले की बात नहीं थी। लोहागढ़ किले के प्रवेश द्वार पर निर्मित दरवाजे को कौन दिल्ली से भरतपुर लेकर आए थे? तो यहाँ का जो दरवाजा है लोहागढ़ किले के प्रवेश द्वार का, तो उसे दिल्ली से भरतपुर लेकर आए थे महाराजा जवाहर सिंह। महाराजा जवाहर सिंह जो है वह दिल्ली से भरतपुर लेकर आए थे लोहागढ़ किले के प्रवेश द्वार पर जो दरवाजा है। कौन से अंग्रेज अफसर ने 1805 ईस्वी में विशाल सेना व तोपखाने के साथ पाँच बार लोहागढ़ किले पर चढ़ाई करने के चढ़ाई करने का प्रयास किया, लेकिन फिर भी वह असफल हुआ? तो वह कौन सा अंग्रेज अफसर था? तो वह था लॉर्ड लेक, ठीक है, याद रखना है, लॉर्ड लेक था। तो आज हमने छोटे-छोटे से बातें जो हैं वह किलों के बारे में की, जो कि आपके लिए जरूरी थी। जालोर का किला जो है वह सोनगिरी पहाड़ी पर सुकड़ी नदी के किनारे स्थित है। वहीं हमने जैसलमेर किले की बात की जो कि त्रिकूट पहाड़ी पर स्थित है, ठीक है।
और उसके बाद हमने बात की लोहागढ़ का किला। लोहागढ़ का किला जो है वह महाराजा सूरजमल जो कि भरतपुर के शासक थे, इन्होंने बनवाया था। और जैसलमेर किले का निर्माण राव जैसल ने किया था, ठीक है। और इसके बाद जो इम्पोर्टेंट लाइन है कि पत्थर के पैर लोहे का शरीर घोड़े पर सवार होकर पहुंचा जा सकता है, तो वह है जैसलमेर का किला। तो इन चीजों को आप लोग याद रखिएगा। किले से संबंधित टॉपिक जो है वो आपका पूरा होता है, जिसमें हमने rajasthan के दुर्ग जो हैं वह complete कर लिए। आज हम करने वाले हैं मंदिर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, गुर्जर प्रतिहार शैली का अंतिम व सबसे भव्य मंदिर कौन सा है? गुर्जर प्रतिहार शैली का अंतिम और सबसे भव्य मंदिर कौन सा है? तो देखिए आंसर है किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, कौन सी सदी को मंदिर शिल्प का स्वर्ण काल कहा जाता है? कौन सी सदी को मंदिर शिल्प का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है ग्यारहवीं से तेरहवीं सदी। नेक्स्ट है क्वेश्चन थ्री, भूमिज शैली से बना rajasthan का सबसे पुराना मंदिर कौन सा है? भूमिज शैली से बना rajasthan का सबसे प्राचीन या पुराना मंदिर जो है वह कौन सा है? शेवाड़ी का जैन मंदिर, जो कि कहाँ है? पाली जिले में, ठीक है। शेवाड़ी का जैन मंदिर जो है वह rajasthan का सबसे पुराना मंदिर है जो भूमिज शैली से बना हुआ है। इसके अलावा मैनाल का महानालेश्वर मंदिर, बारां जिले में रामगढ़ का भंडदेवरा मंदिर और बिजोलिया का उड़ेश्वर मंदिर, यह भी भूमिज शैली से ही बना हुआ है। जैन मंदिरों में सर्वाधिक प्रसिद्ध कौन सा मंदिर है? जैन मंदिरों में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध मंदिर जो है वह है देलवाड़ा का मंदिर, ठीक है। देलवाड़ा का जो जैन मंदिर है वह सर्वाधिक प्रसिद्ध मंदिर है जैन मंदिरों में। एकलिंग जी का मंदिर कहाँ स्थित है? एकलिंग जी का मंदिर कहाँ स्थित है? यह मंदिर जो है यह उदयपुर में स्थित है। यह मंदिर कहाँ स्थित है? यह उदयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, एकलिंग जी का मंदिर किसने बनवाया? एकलिंग जी का मंदिर जो है वह किसने बनवाया था? तो यह मेवाड़ के जो गुहिल वंश के संस्थापक भी माने जाते हैं, मेहाड़, मेवाड़ के शासक बप्पा रावल, ठीक है। तो वास्तविक संस्थापक माना जाता है बप्पा रावल को। तो और इनका वर्तमान स्वरूप जो है इस मंदिर का, यह महाराणा रायमल ने दिया था। तो एकलिंग जी का मंदिर किसने बनवाया? बप्पा रावल ने बनवाया, जो कि मेवाड़ के शासक थे। मेवाड़ के राजघराने के कुल देवता कौन है? मेवाड़ के राजघराने के कुल देवता कौन है?
तो कुल देवता जो है वह एकलिंग जी को ही माना जाता है। क्वेश्चन एट, किराड़ू का मंदिर कहाँ स्थित है? तो कई बार ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं। किराड़ू का मंदिर जो है वह बाड़मेर जिले में स्थित है। कहाँ स्थित है? बाड़मेर जिले में स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, किराड़ू का प्राचीन नाम क्या था? किराड़ू का प्राचीन नाम क्या था? तो नाम था किराट कूप। किराड़ू का प्राचीन नाम क्या था? किराट कूप। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, किराड़ू के मंदिरों में सबसे सुंदर मंदिर कौन सा है? किराड़ू के मंदिरों में सबसे सुंदर मंदिर कौन सा है? तो यह मंदिर जो है वह सोमेश्वर मंदिर है। ठीक है, सोमेश्वर मंदिर जो है वह किराड़ू के, के मंदिरों में सबसे सुंदर मंदिर है। किस मंदिर को rajasthan का खजुराहो कहा जाता है? तो rajasthan का खजुराहो जो है वह कहा जाता है किराड़ू के मंदिर को। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, rajasthan का खजुराहो किस मंदिर को कहते हैं? किराड़ू के मंदिर को। आमेर में स्थित जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण किसने करवाया? आमेर में स्थित जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो यह करवाया कछवाहा शासक मान सिंह की पत्नी कंकावती ने। कछवाहा शासक मान सिंह की पत्नी कंकावती ने अपने पुत्र जगत सिंह की स्मृति में जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण करवाया आमेर में। कछवाहा नरेश मान सिंह जगत शिरोमणि मंदिर में प्रतिष्ठित काले पत्थर की कृष्ण मूर्ति कहाँ से लेकर आए थे? तो जो मानसिंह थे वह जो काले पत्थर की कृष्ण मूर्ति है जो इस मंदिर में विराजमान है जगत शिरोमणि मंदिर में, तो वह कहाँ से लेकर आए थे? तो यह मूर्ति जो है वह चित्तौड़ से लेकर आए थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गुजरात के चालुक्य शासक भीमदेव के मंत्री बिमल शाह, इन्होंने किस जैन तीर्थकर का मंदिर बनवाया? तो गुजरात के जो चालुक्य शासक भीमदेव के मंत्री बिमल शाह ने प्रथम जैन तीर्थकर ऋषभदेव जी का मंदिर बनवाया। ठीक है, प्रथम जैन तीर्थकर कौन है? ऋषभदेव। तो इनका मंदिर बनवाया किसने बनवाया? गुजरात के चालुक्य शासक भीमदेव के मंत्री बिमल शाह ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन फिफ्टीन, बाईसवें जैन तीर्थकर नेमीनाथ का मंदिर देलवाड़ा में किसने बनवाया? बाईसवें जैन तीर्थकर नेमीनाथ का मंदिर देलवाड़ा में किसने बनवाया? तो यह वास्तुपाल और तेजपाल ने बनवाया 1230 ईस्वी में। वास्तुपाल और तेजपाल ने 1230 ईस्वी में बनवाया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, आभानेरी में स्थित हर्षत माता का मंदिर मूलतः किस देवता का मंदिर है?
किस देवता का मंदिर था? आभे आभानेरी में स्थित हर्षद माता मंदिर जो है वह मूलतः किस देवता का मंदिर था? तो यह विष्णु देवता का मंदिर था। क्वेश्चन नंबर 17, चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित बाडोली का शिव मंदिर किसने बनवाया? चित्तौड़गढ़ में स्थित है बाडोली का शिव मंदिर। याद रखना है बाडोली का शिव मंदिर कहाँ है? तो वह है चित्तौड़गढ़ जिले में। किसने बनवाया? यह बनवाया हूण शासक तोरमाण के पुत्र मिहिरकुल ने। हूण शासक तोरमाण के पुत्र मिहिरकुल ने यह मंदिर बनवाया। तो आज ये चैप्टर जो है वह complete हो जाएगा, सभी मंदिर जो है वो हम कर लेंगे। क्वेश्चन 18 है, हाड़ौती का खजुराहो के नाम से किस मंदिर को जाना जाता है? तो हाड़ौती का हाड़ौती का खजुराहो जो है वह किस मंदिर को कहते हैं? यह कहते हैं भंडदेवरा के शिव मंदिर को, जो कहाँ है? बारां जिले के रामगढ़ में स्थित है। बारां जिले के रामगढ़ में स्थित भंडदेवरा के शिव मंदिर को क्या कहते हैं? हाड़ौती का खजुराहो कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 19, रणकपुर का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? रणकपुर का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह मंदिर पाली जिले में स्थित है। यह मंदिर कहाँ स्थित है? पाली जिले में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20, रणकपुर जैन मंदिर का निर्माण किसने करवाया? रणकपुर के जैन मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो यह मंदिर का निर्माण करवाया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सेकंड ग्रेड में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। महाराणा कुंभा के शासनकाल में एक जैन व्यापारी था धरणी शाह। ठीक है, इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। एक जैन व्यापारी धरणी शाह ने महाराणा कुंभा के शासनकाल में रणकपुर के जैन मंदिर का निर्माण करवाया। किस मंदिर को खंभों का अजायब घर व चौमुखा मंदिर कहा जाता है? ठीक है, तो बहुत सारे खंबे हैं तो इस वजह से कहा जाता है खंभों का अजायब घर, और इसे चौमुखा मंदिर भी कहते हैं रणकपुर का जैन मंदिर। ठीक है, रणकपुर के जैन मंदिर को क्या कहते हैं? खंभों का अजायब घर व चौमुखा मंदिर कहा जाता है। नेक्स्ट है 22 क्वेश्चन, रणकपुर का जैन मंदिर किस जैन तीर्थकर को समर्पित है? तो यह समर्पित है प्रथम जैन तीर्थकर आदिनाथ। प्रथम जैन तीर्थकर आदिनाथ। तो आदिनाथ इनको ही क्या बोलते हैं? ऋषभदेव बोलते हैं। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर 23 पर, रणकपुर के जैन मंदिर को खंभों का अजायब घर कहा जाता है। ठीक है, हमने अभी ये पढ़ा था। तो ये क्यों कहा जाता है? क्योंकि यह 1444 खंभों पर टिका होने के कारण इसे क्या कहा जाता है? खंभों का अजायब घर।
किस मंदिर को विमल शाही मंदिर कहा जाता है? किस मंदिर को विमल शाही मंदिर कहा जाता है? यह कहा जाता है ऋषभ देव के मंदिर को, जो कि कहाँ है? देलवाड़ा में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 25, किस मंदिर को लूणवशाही मंदिर कहा जाता है? लूणवशाही मंदिर जो है वह किसे कहा जाता है? नेमीनाथ के मंदिर को, जो कि देलवाड़ा में ही है। तो देखिए चैप्टर में एक एक पॉइंट जो है वो आपको क्वेश्चन के फॉर्मेट में मिलता है, जो कि आपको कहीं नहीं मिलेगा। ठीक है, ये चीज आप भी जानते हो कि आपको ऐसे क्वेश्चन जो है इस तरीके से बने हुए आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे, जो कि इतने ज्यादा मेहनत से बनाए जाते हैं। तो आप इन सबको बहुत अच्छे से लर्न करेंगे। सास बहू का मंदिर कहाँ स्थित है? ठीक है, तो जिसे सहस्त्रबाहु मंदिर भी कहा जाता है। तो यह मंदिर जो है वह उदयपुर के निकट नागदा में स्थित है। उदयपुर के पास में नागदा में स्थित है सास बहू का मंदिर। बारडोली का शिव मंदिर कहाँ स्थित है? बारडोली का शिव मंदिर कहाँ स्थित है? यह चित्तौड़गढ़ में स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 28। तो मंदिर से संबंधित सभी प्रश्न complete होते हैं 27 क्वेश्चन में। ठीक है, 27 क्वेश्चन जो है वही निकले हैं, जो कि इन्हीं में से मंदिरों में से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। अब चलिए, अब आता है हवेलियों के बारे में प्रश्न। कहाँ की हवेलियां विश्व प्रसिद्ध हैं? कहाँ की हवेलियां जो है वो विश्व में भी विख्यात हैं? तो देखिए जैसलमेर की जो सालम सिंह की हवेली है, नथमल की हवेली है और पटवों की हवेली हवेली है। ठीक है, जैसलमेर की सालम सिंह की हवेली, नथमल की हवेली और पटवों की हवेली, ये विश्व विख्यात है, विश्व में प्रसिद्ध है। बच्छावतों की हवेली किसके द्वारा निर्मित की गई? बच्छावतों की हवेली यह किसके द्वारा निर्मित की गई? तो यह कर्ण सिंह बच्छावत द्वारा निर्मित की गई। बीकानेर की मोहता मुंदड़ा रामपुरिया की हवेलियां किस पत्थर की बनी हुई है? बीकानेर की मोहता मुंदड़ा रामपुरा की हवेलियां जो है यह किस पत्थर की बनी हुई है? तो यह लाल पत्थर की बनी हुई है। तो geography में ये चीज आपको आपने पढ़ी होगी, तो लाल पत्थर जो है वह कहाँ का फेमस है, किस जिले का फेमस है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है निम्न में से निर्माण कहाँ स्थित है? तो देखिए यहाँ क्वेश्चन जो है इस तरीके का है कि यहाँ पर कुछ छतरियां हैं, यह कहाँ कहाँ पर स्थित हैं ये आपको देखना है। तो मूसी महारानी की छतरी जो है वह अलवर जिले में स्थित है। मूसी महारानी की छतरी अलवर जिले में है। गोपाल सिंह की छतरी जो है वह करौली में है। गोपाल सिंह की छतरी कहाँ है? करौली जिले में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन देखिए 31 में ही चौरासी खंभों की छतरी जो है वह कहाँ स्थित है? तो यह बूंदी जिले में स्थित है।
सेठों की छतरी, सेठों की छतरी जो है यह कहाँ है? रामगढ़ में। राव कल्याणमल की छतरी जो है वह है बीकानेर में, ठीक है। राव कल्याणमल की छतरी जो है वह कहाँ है? बीकानेर में। नेक्स्ट देखिए छतरी है ईश्वर सिंह की छतरी। ईश्वर सिंह की छतरी जो है वह कहाँ है? गैटोर में है। और जसवंत सिंह का धड़ा जो है, थड़ा वह कहाँ है? जोधपुर में, ठीक है। तो ये कहाँ कहाँ स्थित है छतरियां? मूसी महारानी की छतरी अलवर में है, गोपाल सिंह की छतरी करौली में है, चौरासी खंभों की छतरी बूंदी जिले में है, सेठों की छतरी रामगढ़ में, राव कल्याणमल की छतरी जो है वह बीकानेर में है, ईश्वर सिंह की छतरी गैटोर में है और जसवंत सिंह का थड़ा जो है वह कहाँ है? जोधपुर में, ठीक है। तो यहाँ जितनी भी छतरी थी इंपॉर्टेंट सभी यहाँ पर हैं, कोई भी छूटी नहीं है। नेक्स्ट चलिए थर्टी टू क्वेश्चन। तो आज मैंने सोचा ये चैप्टर जो है वो काफी बड़ा हो गया है, आज ही इसे complete कर लिया जाए, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर जो है वो हम कल रीडिंग करेंगे और उसके बाद हम उसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। क्वेश्चन थर्टी टू देखिए, जल संरक्षण संबंधी टांकों का निर्माण किस प्रकार के जल को संरक्षित करने हेतु किया जाता है? जल संरक्षण संबंधी टांकों का निर्माण किस प्रकार के जल को संरक्षित करने के लिए किया जाता है? तो यह वर्षा के जल को संरक्षित करने के लिए किया जाता है। आभानेरी की चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? आभानेरी की चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? तो यह बांदीकुई में स्थित है, ठीक है। कहते हैं कि बांदी या दासियों द्वारा बनवाई गई, इसीलिए नाम पड़ा बांदीकुई। तो आभानेरी की चांद बावड़ी जो है कहाँ स्थित है? बांदीकुई में। नेक्स्ट देखिए थर्टी फोर क्वेश्चन, उदयपुर में त्रिमुखी बावड़ी का निर्माण किसके द्वारा किया गया? उदयपुर में त्रिमुखी बावड़ी का निर्माण किसके द्वारा किया गया? तो यह मेवाड़ के महाराणा राज सिंह की पत्नी रानी राम रसदे द्वारा इसका निर्माण किया गया। उदयपुर में त्रिमुखी बावड़ी का निर्माण जो है वह मेवाड़ के महाराणा राज सिंह की पत्नी रानी राम रसदे द्वारा किया गया। डूंगरपुर के पास स्थित प्रसिद्ध नौलखा बावड़ी किसने बनवाई? डूंगरपुर के पास में जो नौलखा बावड़ी है इसका निर्माण करवाया महारावल आसकरण की पत्नी प्रीमल देवी द्वारा, ठीक है। आसकरण की पत्नी प्रीमल देवी द्वारा डूंगरपुर में नौलखा बावड़ी का निर्माण करवाया गया। बूंदी में स्थित रानी जी की बावड़ी का निर्माण किस शासक ने करवाया? बूंदी में स्थित जो रानी जी की बावड़ी है इसका निर्माण करवाया बूंदी के ही शासक अनिरुद्ध की पत्नी नाथावत द्वारा। बूंदी के शासक अनिरुद्ध की पत्नी नाथावत द्वारा बूंदी में रानी जी की बावड़ी का निर्माण करवाया गया। तो ये था इस चैप्टर का अंतिम प्रश्न और आज आपका ये सिक्स चैप्टर जो है वो complete हो चुका है। काफी बड़ा था ये चैप्टर, फर्स्ट चैप्टर की ही तरह। हम लोग कर रहे हैं rajasthan का इतिहास और संस्कृति, जिसमें चैप्टर नंबर सेवन के क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। चैप्टर का नाम है लोक संगीत, ठीक है।
तो rajasthan माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक है, यहाँ से कोई भी प्रश्न जो है किसी भी चैप्टर से पूछा जा सकता है, चाहे वो आपके सिलेबस में मेंशन नहीं भी हो, क्योंकि हमें सिक्स से टेन तक की RBSE की पूरी जो है वो बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से क्या करनी है, याद कर लेनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, कुरंजा, पीपली, रतन राड़ो, मूमल, घुंगरी, केवड़ा लोकगीत किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो ये जो गीत हैं लोकगीत, ये मरुस्थल से संबंधित हैं। कौन से? कुंजा, पीपली, रतन राड़ो, मूमल, घुंगरी, घूगरी, केवड़ा, ये सभी लोकगीत मरुस्थल से संबंधित हैं। बधावा गीत, चाक भात, रत जगा, मायरा, तोरण, जुआ जुई आदि गीतों को किस श्रेणी में रखा जाता है? तो इन सभी गीतों को रखा जाता है जन सामान्य के लोक गीतों में। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्ड। तो क्वेश्चन आंसर जो है इस चैप्टर के इजी हैं, ज्यादा हार्ड नहीं है, तो आप लोग एक दो बार वीडियो को देखने पर ही ये चीज याद हो जाएगी। क्वेश्चन थ्री है, विवाह से पहले रिश्तेदारों के यहाँ आमंत्रित किया जाता है तो वापसी में कौन सा गीत गाते हैं? तो कौन सा गीत गाते हैं? बिल्कुल बिंदौला गीत गाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, विवाह के समय वर निकासी के अवसर पर कौन सा गीत गाया जाता है? घोड़ी गीत गाया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर किसकी निकासी? वर निकासी, वर की निकासी पर गाते हैं घोड़ी गीत। नेक्स्ट है क्वेश्चन फाइव, लांगुरिया गीत है। लांगुरिया गीत जो है वो कैसा है? भक्ति गीत है। ठीक है, याद रखिएगा लांगुरिया गीत जो है वो एक भक्ति गीत है। लांगुरिया गीत किस देवी या देवता से संबंधित है? तो ये सब जानते हैं, लांगुरिया गीत जो है वो केला देवी से संबंधित है। चौक चानड़ी गीत किस अवसर पर गाया जाता है? चौक चानड़ी गीत जो है वह गाया जाता है गणेश चतुर्थी पर। क्वेश्चन नंबर एट, पटेलियो बीछियो लालर ये क्या है? पटेलियो बीछियो लालर क्या है? तो ये लोकगीत हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नाइन, हरजस क्या है? हरजस क्या है? तो देखिए, क्या आपने कभी ये शब्द जो है वो सुना है? जिन बच्चों ने चैप्टर पढ़ लिया है मेरे साथ साथ वो तो जानते हैं कि हरजस क्या है, एक भक्ति गीत है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन टेन, अल्लाह जिलाई बाई की प्रसिद्धि का क्या कारण? अल्लाह जिलाई बाई की प्रसिद्धि का कारण जो है वो क्या है, क्यों प्रसिद्ध हुई? ये क्या है? ये गायिका है, मांड गायन, जिन्हें पद्मश्री अवार्ड भी मिल चुका है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन इलेवन, अल्लाह जलाई बाई का सुविख्यात गीत कौन सा है जो पर्यटकों को खुला निमंत्रण है? तो इन्होंने ऐसा कौन सा गीत गाया जो कि सुविख्यात हुआ है, जिसके लिए इन्हें पद्मश्री अवार्ड भी मिला है, तो जो कि पर्यटकों को एक खुला निमंत्रण देता है? तो बिल्कुल क्या है? पधारो म्यारे देश। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन ट्वेल्व, किस क्षेत्र में सामूहिक लोकगीतों का अधिक प्रचलन है? सामूहिक लोकगीतों का प्रचलन जो है वह पहाड़ी क्षेत्र में अधिक है। नेक्स्ट है थर्टीन क्वेश्चन, लालर माछर नोखीला थारी ऊंटारी सवारी नावरी असवारी लोकगीत किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये सभी जो है यह मेवाड़ क्षेत्र से संबंधित है। किस क्षेत्र में भक्ति व श्रृंगार गीत अधिक प्रचलन में है? किस क्षेत्र में भक्ति व श्रृंगार गीत अधिक प्रचलन में है? तो यह मैदानी क्षेत्र में है। और मैदानी क्षेत्र जो आप सभी जानते हो, geography में आप पढ़ चुके हो कि पूर्वी rajasthan को मैदानी क्षेत्र जो है वो कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, भीलों का लोकगीत जिसे स्त्री पुरुष मिलकर गाते हैं तो वो कौन सा है? वो है हम सीड़ो। कौन सा है? हम शीड़ो, जो कि भीलों का लोकगीत है जिसे स्त्री और पुरुष दोनों मिलकर ही गाते हैं। तो इस चैप्टर में इतने ही प्रश्न निकले थे। तो नेक्स्ट जो है वो हम चैप्टर नंबर एट करेंगे। क्वेश्चन वन, लोक नृत्य किसे कहते हैं? तो लोक नृत्य किसे कहते हैं? जिसमें शास्त्रीय नृत्य की तरह ताल, लय आदि का सख्ती से पालन नहीं होता है और जो जन सामान्य द्वारा जीवन का सहज चित्रण होता है, तो वो क्या कहलाते हैं? लोक नृत्य कहलाते हैं, जिसमें किसी भी तरीके का ध्यान नहीं रखा जाता है, ताल का, लय का कोई भी सख्ती से पालन नहीं होता है, तो ये क्या होते हैं? लोक नृत्य होते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन टू, सुप्रसिद्ध कला मर्मज्ञ देवीलाल सागर ने लोक नृत्यों को कितने भागों में बांटा? किसने? देवीलाल सागर ने। इन्होंने तीन भागों में बांटा, पहाड़ी नृत्य, राजस्थानी नृत्य और पूर्वी मैदानी नृत्य। ठीक है, तो तीन भागों में बांटा था किसने? सुप्रसिद्ध कला मर्मज्ञ देवीलाल सागर ने लोक नृत्यों को तीन भागों में बांटा, पहाड़ी नृत्य, राजस्थानी नृत्य और पूर्वी मैदानी नृत्य। गैर नृत्य किस क्षेत्र की विशेष पहचान बन गया है? गैर नृत्य जो है वह किस क्षेत्र में किया जाता है? मेवाड़ और बाड़मेर में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फोर, गींदड़ नृत्य किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? तो गैर नृत्य जो है वह मेवाड़ और बाड़मेर में प्रसिद्ध है, वहीं गींदड़ नृत्य प्रसिद्ध है शेखावटी क्षेत्र में। याद रखिएगा, गैर नृत्य, गींदड़ नृत्य दोनों ही पुरुषों के द्वारा किए जाने वाले नृत्य हैं।
गींदड़ नृत्य में प्रयुक्त होने वाले प्रमुख वाद्य यंत्र हैं। तो गींदड़ नृत्य में प्रमुख वाद्य यंत्र कौन से हैं? ढोल है, ढप है और चंग है। ढोल, ढप और चंग ये कौन से नृत्य में है? गींदड़ नृत्य में मुख्य वाद्य यंत्र हैं। गैर नृत्य में प्रयुक्त होने वाले प्रमुख वाद्य यंत्र कौन से हैं? तो गैर नृत्य में कौन से वाद्य यंत्र हैं? यहाँ पर ढोल है, बांकिया है और थाली है। ढोल, बांकिया और थाली किसमें? गैर नृत्य में प्रयुक्त होने वाले वाद्य यंत्र हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सेवन, गींदड़ नृत्य में पुरुष महिलाओं के वस्त्र पहनकर नृत्य करते हैं तो इन्हें क्या कहा जाता है? तो गींदड़ नृत्य जो पुरुषों के द्वारा किया जाता है, महिलाओं के वस्त्र धारण करके ये करते हैं नृत्य, तो इन्हें कहते हैं गणगौर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन एट, कच्छी घोड़ी नृत्य कब किया जाता है? कच्छी घोड़ी नृत्य जो है वह कब किया जाता है? यह भी पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है और यह विवाह के अवसर पर किया जाता है। हमने चैप्टर पढ़ा था जब मैंने आपको बताया था कि इसमें क्या करते हैं, घोड़े जिस तरीके से होते हैं उसी तरीके से ये लोग उसकी वेशभूषा जो है वो धारण कर लेते हैं और नृत्य करते हैं विवाह के अवसर पर। क्वेश्चन नाइन है, गैर नृत्य कब किया जाता है? तो गैर नृत्य कब किया जाता है? यह होली पर किया जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन टेन, शेखावटी, डीडवाना, पर्वतसर, कुचामन आदि क्षेत्र का प्रमुख नृत्य कौन सा है? शेखावटी, डीडवाना, पर्वतसर, कुचामन आदि क्षेत्रों का नृत्य जो है वह है कच्छी घोड़ी नृत्य, जिसकी हमने अभी बात की थी। नेक्स्ट देखिए, जो कि विवाह के अवसर पर करते हैं, डांडिया नृत्य किस क्षेत्र का प्रसिद्ध नृत्य है? तो यह नृत्य जो है वह मारवाड़ क्षेत्र का प्रसिद्ध है। तो देखिए नृत्य से संबंधित हर क्वेश्चन जो है वो यहाँ इस चैप्टर में हमें मिल जाता है। तो RBSE की जब हमने सिक्स से लेकर टेंथ तक की complete कर ली थी तो हमने वहां पर भी टुकड़ों में पढ़ा था, ठीक है। कुछ बातें हमने सेवन्थ क्लास में पढ़ी थी, कुछ हमने एट्थ क्लास में पढ़ी थी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक से। यहाँ पर क्या है, बिल्कुल अलग से ही ये चीज मेंशन की हुई है। तो जो बच्चे ऐसे सोच रहे हैं कि हमने ये चीज पहली बार पढ़ी है तो ऐसा नहीं है। सिक्स से टेंथ तक की हम complete कर चुके हैं, वहां हम इन चीजों को भी पढ़ चुके हैं और सभी बच्चे जो हैं वो याद भी कर चुके हैं। तो डांडिया नृत्य जो है वह मारवाड़ के क्षेत्र का प्रसिद्ध नृत्य है। जसनाती संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? जसनाती संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है अग्नि नृत्य, जो कहाँ किया जाता है? बीकानेर में किया जाता है। अग्नि नृत्य जसनाती संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा बीकानेर में किया जाता है। क्वेश्चन थर्टीन है, किस नृत्य में महिलाएं सिर पर एक छिद्रित मटके में जलता दीपक रखकर नृत्य करती हैं? तो वो कौन सा नृत्य है जिसमें महिलाएं जो होती हैं वो सिर पर क्या रखती हैं? मटका रखती हैं, उसमें छेद होता है और उसमें दीपक रखा जाता है और फिर उसको रख के डांस करती हैं, तो वह है घुड़ला नृत्य। कौन सा नृत्य है यह? घुड़ला नृत्य।
क्वेश्चन 14 है, घुडला नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? घुडला नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? तो यह है मारवाड़ जोधपुर का। मारवाड़ जोधपुर का प्रसिद्ध है घुडला नृत्य। गींदड़ नृत्य, चंग नृत्य, डांडिया नृत्य और घुडला नृत्य, इनमें से महिलाओं द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? तो हमने गींदड़ नृत्य को पढ़ लिया, हमने घुडला नृत्य को पढ़ लिया, डांडिया को पढ़ लिया, ठीक है। तो इनमें हमने क्या देखा कि जो घुडला नृत्य है वह महिलाओं द्वारा किया जा रहा है। इसके अलावा ये सभी पुरुषों द्वारा किया जाने वाले नृत्य हैं। ढोल नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? ढोल नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? तो यह जालोर क्षेत्र का प्रसिद्ध है। जालोर में ढोल नृत्य किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, केवल पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? केवल पुरुषों द्वारा। तो हम इस चीज को देख चुके हैं कि गैर नृत्य पुरुषों द्वारा किया जा रहा है मेवाड़ और बाड़मेर में। गीदड़ नृत्य जो है वह भी पुरुषों द्वारा किया जा रहा है शेखावटी में। डांडिया नृत्य भी पुरुषों द्वारा, अग्नि नृत्य भी बीकानेर में पुरुषों द्वारा, चंग नृत्य भी क्या किया जाता है? पुरुषों द्वारा ही किया जाता है। तो गैर, गींदड़, डांडिया, अग्नि नृत्य और चंग, ये सभी क्या हैं? पुरुषों द्वारा किए जाने वाले नृत्य हैं। तो इसी तरीके से आप याद रखिएगा कि पुरुषों द्वारा कौन से नृत्य हैं, महिलाओं द्वारा किए जाने वाले कौन से नृत्य हैं और दोनों के साथ एक साथ मिलकर जो नृत्य किया जाता है वो कौन से नृत्य होते हैं। तो यहाँ पुरुषों द्वारा आपको पता चल गया है। इसके अलावा अभी हमने एक देख लिया है, गुडला नृत्य जो है वो महिलाओं द्वारा किया जाता है। ढोल नृत्य कब किया जाता है? तो ढोल नृत्य जो जालौर का प्रसिद्ध है यह विवाह के अवसर पर किया जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 19, अलवर भरतपुर का लोक नृत्य कौन सा है? तो कौन सा है अलवर भरतपुर का लोक नृत्य? यह है बम नृत्य, ठीक है। बम रसिया भी कहते हैं और बम नृत्य भी कहते हैं। तो बम का अर्थ क्या है पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो इसका अर्थ होता है नगाड़ा। क्वेश्चन 20 है, किस नृत्य की व्यावसायिक पहचान भूतपूर्व मुख्यमंत्री जय नारायण व्यास ने दिलाई? ठीक है, इंपॉर्टेंट लाइन है बहुत ज्यादा, ये आपने ये लाइन जो है वो पहले नहीं की है, इसको नोट करिएगा। किस नृत्य की व्यावसायिक पहचान भूतपूर्व मुख्यमंत्री जय नारायण व्यास ने दिलाई? तो ये ढोल नृत्य है जो जालोर में होता है, इसको क्या दिलाई है? व्यावसायिक पहचान दिलाई है किसने? भूतपूर्व मुख्यमंत्री जय नारायण व्यास ने। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 21, rajasthan का राज्य नृत्य कौन सा है? तो राज्य नृत्य जो है वह कौन सा है? घूमर है। गुजरात और rajasthan की संस्कृति का समन्वय किस नृत्य में दिखाई देता है? तो गुजरात और rajasthan में कौन सा नृत्य होता है? गरबा नृत्य होता है, ठीक है। गुजरात और rajasthan की संस्कृति दोनों ही इसमें दिखाई देती है गरबा नृत्य में।
क्वेश्चन नंबर 23, rajasthan में किन जिलों में गरबा नृत्य का प्रचलन है? तो हमने देखा rajasthan और गुजरात दोनों में ही गरबा नृत्य प्रसिद्ध है। तो यह जो दक्षिणी भाग है rajasthan का, डूंगरपुर और बांसवाड़ा, यहाँ पर गरबा नृत्य जो है वह देखने को मिलता है। क्वेश्चन नंबर 24, वालर नृत्य किस जनजाति का लोकप्रिय नृत्य है? तो यह तो हमें पता चल गया कि वालर नृत्य क्या है, एक जनजातियों द्वारा किया जाने वाला लोकप्रिय नृत्य है। तो यह किस जनजाति द्वारा किया जाता है? यह गरसिया जनजाति द्वारा किया जाता है, ठीक है। और बिल्कुल बहुत ध्यान से कि इस नृत्य में कोई वाद्य यंत्र प्रयोग नहीं होता है, इस नृत्य में स्त्री पुरुष दोनों ही नृत्य करते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट लाइन है, वालन नृत्य के बारे में पूछा जा सकता है, ऐसा कौन सा नृत्य है जो स्त्री पुरुषों द्वारा किया जाता है? वो है गर-, गरासिया जनजातियों द्वारा किया जाने वाला वालर नृत्य। वालर नृत्य में किस वाद्य यंत्र का प्रयोग होता है? तो अभी मैंने आपको बताया है कि इस नृत्य में कोई भी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता है और स्त्री पुरुषों द्वारा इसको किया जाता है गरासिया जनजाति द्वारा। संकरिया, सूरदास, बोटी, डोकरी, बीकाजी, डोला मारू आदि नाच किस नृत्य से संबंधित हैं? तो ये सभी नाच जो हैं यह भवाई नृत्य से संबंधित हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 27, रूप सिंह शेखावत, दयाराम और तारा शर्मा किस नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार हैं? रूप सिंह शेखावत, दयाराम और तारा शर्मा किस नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार हैं? तो ये हैं भवाई नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार। याद रखिएगा, भवाई नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार रूप सिंह शेखावत हैं, दयाराम हैं और तारा शर्मा हैं। तेरह ताली नृत्य किस जाति का लोकप्रिय नृत्य है? तेरह ताली नृत्य जो है वह किस जाति का लोकप्रिय नृत्य है? यह कामड़ जाति का प्रमुख लोक नृत्य है जो कि रामदेव जी को समर्पित है। तो यहाँ पर देखिए तेरह ताली नृत्य जो है वह किस जाति का है? कामड़ जाति का है। दूसरा क्वेश्चन बनता है किस देवता को, लोक देवता को समर्पित है? यह रामदेव जी को समर्पित है। मांगीबाई और लक्ष्मण दास किस नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार हैं? तो मांगीबाई के बारे में तो आप जानते हैं, लेकिन लक्ष्मण दास के बारे में आप नहीं जानते होंगे शायद। तो मांगीबाई और लक्ष्मण दास दोनों ही प्रसिद्ध कलाकार हैं तेरह ताली नृत्य के। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 30, कालबेलिया नृत्य को यूनेस्को द्वारा अमूर्त विरासत सूची में कब शामिल किया गया? तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा भी जा चुका है लास्ट ईयर, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आई होगी कि इन बुक्स में से ही आपके सभी क्वेश्चन जो हैं वो पूछे गए थे। तो कालबेलिया नृत्य को यूनेस्को द्वारा अमूर्त विरासत सूची में कब शामिल किया गया? इसे 2010 में शामिल किया गया था। प्रसिद्ध नृत्यांगना गुलाबो ने किस नृत्य को देश विदेश में पहचान दिलाई? या प्रसिद्ध नृत्यांगना गुलाबो जो है वह किस नृत्य से संबंधित हैं? तो यह कालबेलिया नृत्य से संबंधित है।
भीलों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। भीलों द्वारा किए जाने वाले नृत्य कौन से हैं? तो ये है नेजा नृत्य, रमणी नृत्य, युद्ध नृत्य, हाथी मना नृत्य और घूमरा नृत्य। ठीक है, तो ये क्या है? हाथी मना नृत्य है। नेजा, रमणी, युद्ध नृत्य, हाथी मना नृत्य और घूमरा भीलों द्वारा किए जाने वाले प्रमुख नृत्य हैं। गरसिया जनजाति द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो गरसिया जनजाति वाले किए जाने वाले नृत्य जो है घूमर है, गोर है, जवारा, मोरिया, लूर, कूद, मांदल। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। गरासिया जनजाति द्वारा किए जाने वाले नृत्य घूमर, गौर, जवारा, मोरिया, लूर, कूद और मांदल। ठीक है, तो इसको बार बार आप बोलेंगे आपको याद हो जाएगा, घूमर, गौर, जवारा, मोरिया, लूर, कूद, मांदल। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी फोर, कालबेलिया जनजाति द्वारा किए जाने वाले नृत्य कौन से हैं? कालबेलिया जनजाति द्वारा किए जाने वाले नृत्य हैं इंडोनी, पणिहारी, बांगड़िया और संकरिया। ठीक है, तो बिल्कुल ऑप्शन में एक आ जाएगा कि इंडोनी जो है वह किसका नृत्य है, किस जनजाति का नृत्य है, याद रखना है आपको कालबेलिया जनजाति का। इसी तरीके से पणिहारी, बांगड़िया और संकरिया ये चारों ही क्या हैं, कालबेलिया जनजाति द्वारा किए जाने वाले नृत्य हैं। बंजारों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? बंजारों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो ये नृत्य है मछली नृत्य। बंजारों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है मछली नृत्य। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी सिक्स, गुर्जरों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? गुर्जर द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो यह है चरी नृत्य, झूमर नृत्य। तो चरी नृत्य वह होता है जिसमें कि सर के ऊपर बहुत सारे मटके रखकर नृत्य किया जाता है। ठीक है, तो यह किसका नृत्य है? गुर्जरों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। सहरिया जनजाति द्वारा किया जाने वाला लोक नृत्य कौन सा है? सहरिया जनजाति द्वारा किया जाने वाला लोक नृत्य कौन सा है? यह है शिकारी नृत्य। ठीक है, यह है शिकार नृत्य। ठीक है, कौन सा है? शिकार नृत्य। सहरिया जनजाति द्वारा किया जाने वाला प्रमुख लोक नृत्य है शिकार नृत्य। मावलिया नृत्य किस जनजाति का लोक नृत्य है? मावलिया नृत्य जो है वह किस जनजाति का लोक नृत्य है? तो यह कथौड़ी जनजाति का है। या इसी को थोड़ा अपोजिट पूछ लिया जाए कि कथौड़ी जनजाति का लोक नृत्य कौन सा है? मावलिया नृत्य। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी नाइन, चक्री नृत्य, इसमें गोल गोल चक्री की तरह घूमती है, महिलाओं द्वारा किया जाता है। और धाकड़ नृत्य किस जनजाति द्वारा किए जाते हैं? तो चक्री और धाकड़ नृत्य यह कंजर जनजाति की महिलाओं द्वारा किए जाने वाला नृत्य है। कौन सा? चक्री और धाकड़ नृत्य।
अगला देखिए क्वेश्चन फोर्टी, कुचामनी ख्याल के प्रवर्तक हैं। कुचामनी ख्याल के प्रवर्तक कौन है? तो लच्छी राम जो हैं वह कुचामनी ख्याल के प्रवर्तक हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर्टी वन, कुचामनी ख्याल के प्रमुख खिलाड़ी कौन है? कुचामनी ख्याल के प्रमुख खिलाड़ी कौन है? तो यह है उगम राम। कुचामनी ख्याल के प्रमुख खिलाड़ी कौन है? उगम राम। नेक्स्ट देखिए फोर्टी टू क्वेश्चन, शेखावटी ख्याल के प्रमुख खिलाड़ी कौन है? शेखावटी ख्याल के प्रमुख खिलाड़ी कौन है? तो ये कौन है? ये है नानू राम। तो देखिए जो ख्याल हैं इससे संबंधित प्रश्न जो है वो REET के एग्जाम में नहीं आएंगे, लेकिन second grade, first grade, RAS यहाँ पर इनसे संबंधित प्रश्न जो है वो आते हैं। तो यदि आप ख्याल से संबंधित प्रश्न जो है नहीं याद करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन आप किसी और कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो तो जरूर आपको ये याद करने चाहिए। तो शेखावटी ख्याल के प्रमुख खिलाड़ी हैं नानू राम। क्वेश्चन फोर्टी थ्री, किस ख्याल नाट्य शैली में नए प्रयोगों की अत्यधिक संभावनाएं हैं? किस ख्याल नाट्य शैली में नए प्रयोगों की अत्यधिक संभावनाएं हैं? तो ये है जयपुरी ख्याल। हैला ख्याल में किस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है? हैला ख्याल में किस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो किया जाता है नौबत वाद्य यंत्र का। हैला ख्याल में नौबत वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, कौन सा ख्याल करौली, सवाई माधोपुर, धौलपुर, भरतपुर और दौसा का प्रसिद्ध लोकनाट्य है? तो करौली, सवाई माधोपुर, धौलपुर, भरतपुर और दौसा यहाँ का प्रसिद्ध लोकनाट्य। अब लोकनाट्य से संबंधित प्रश्न आ गए हैं। ये क्या है? कन्हैया ख्याल। ठीक है, तो ये क्या है? ये लोकनाट्य है कन्हैया ख्याल। यह कहाँ का है? करौली का, सवाई माधोपुर का, धौलपुर का, भरतपुर का और दौसा का। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फोर्टी सिक्स, कौन सा लोक नाट्य जो शिव और भस्मासुर की कथा पर आधारित है? तो शिव और भस्मासुर की कथा पर आधारित लोक नाट्य है गवरी। ठीक है, याद रखना गवरी जो है लोकनाट्य वह शिव और भस्मासुर की कथा पर आधारित है। गवरी लोकनाट्य किस क्षेत्र से संबंधित है? गवरी लोकनाट्य जो है वह मेवाड़ क्षेत्र से संबंधित है। मेवाड़ क्षेत्र का प्रमुख लोकनाट्य कौन सा है? गवरी लोकनाट्य। क्वेश्चन नंबर 48, गवरी कितने महीने तक खेली जाती है? गवरी जो है वह कितने महीने तक खेली जाती है? तो यह खेली जाती है सवा महीना तक। ठीक है, सवा महीना तक गवरी जो है वह खेली जाती है। नेक्स्ट देखिए 49, गवरी नाट्य में कौन सा पात्र लोक भाषा में कविता पाठ करता है? गवरी नाट्य में कौन सा पात्र लोक भाषा में कविता पाठ करता है? तो वह है झामटिया।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 50, जैसलमेर, फलौदी, बीकानेर में आयोजित होने वाला प्रसिद्ध लोक नाट्य है। जैसलमेर, फलौदी, बीकानेर यहाँ पर आयोजित होने वाला प्रसिद्ध लोक नाट्य जो है वह कौन सा है? रम्मत। रम्मत के किस कलाकार ने श्री कृष्ण कंपनी के नाम से रम्मत का अखाड़ा प्रारंभ किया? रम्मत का वो कौन सा कलाकार जिन्होंने श्री कृष्ण कंपनी के नाम से रम्मत का अखाड़ा प्रारंभ किया? तो वह हैं तेज कवि। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 52, तेज कवि ने स्वतंत्र बावनी की रचना कर किसे भेंट की? किसे इन्होंने भेंट दिया? तेज कवि ने स्वतंत्र बावनी की रचना करके इसे भेंट दिया महात्मा गांधी जी को। ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है लाइन। तेज कवि ने स्वतंत्र बावनी की रचना करके महात्मा गांधी को भेंट किया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 53 है, जयपुर का प्रसिद्ध लोक नाट्य है। इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, जयपुर का प्रसिद्ध लोक नाट्य कौन सा है? तो प्रसिद्ध लोक नाट्य है तमाशा। ठीक है, आपको याद रखना है तमाशा जो है वो एक लोक नाट्य है, कहाँ का? जयपुर का। फूलजी भट्ट, गोपी कृष्ण भट्ट और वासुदेव भट्ट किसे लोक नाट्य के, किस लोक नाट्य के प्रसिद्ध कलाकार हैं? तो ये सभी जो हैं वह तमाशा जो कि एक लोक नाट्य है जयपुर का प्रसिद्ध, इसके प्रमुख कलाकार हैं। कौन है? फूलजी भट्ट हैं, गोपी कृष्ण हैं और वासुदेव भट्ट हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 55, धौलपुर, करौली, अलवर, गंगापुर, भरतपुर का प्रसिद्ध लोक नाट्य है। धौलपुर, करौली, अलवर, गंगापुर और भरतपुर का प्रसिद्ध लोक नाट्य है, तो वो कौन सा है? नौटंकी। टोंक की प्रसिद्ध नाट्य कला है, तो ये क्वेश्चन जो है वो आपके RPSC ने ही किसी एग्जाम में पूछा था। टोंक की प्रसिद्ध नाट्य कला जो है वह है चार बेंत। याद रखना है, चार बेंत जो है वह टोंक की प्रसिद्ध नाट्य कला है।
स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 9। तो हम लोगों ने चैप्टर जो है वह पढ़ लिया है, अब हम करेंगे इसके क्वेश्चन आंसर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 1 है, राजस्थानी भाषा से क्या तात्पर्य है? राजस्थानी भाषा से क्या तात्पर्य है? तो देखिए राजस्थानी भाषा से तात्पर्य क्या है? राजस्थान के लोगों की मातृभाषा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 2, राजस्थान की भाषा के लिए सर्वप्रथम राजस्थानी शब्द का प्रयोग किसने किया? राजस्थान की भाषा के लिए सर्वप्रथम राजस्थानी शब्द का प्रयोग किसने किया? तो इसका सही जवाब है जॉर्ज अब्राहिम ग्रियर्सन ने राजस्थान की भाषा के लिए सर्वप्रथम राजस्थानी शब्द का प्रयोग किया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 3,
सभी भारतीय भाषाओं की जननी है कौन सी भाषा? वैदिक संस्कृत। इसका सही उत्तर है वैदिक संस्कृत। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, राजस्थानी भाषा का विकास किस अपभ्रंश शब्द भाषा से हुआ माना जाता है? राजस्थानी भाषा का विकास किस अपभ्रंश भाषा से हुआ माना जाता है? तो इसका सही आंसर है मरु गुर्जरी अपभ्रंश। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, डॉक्टर गियर्सन ने राजस्थानी बोलियों को कितने भागों में बांटा? डॉक्टर गियर्सन ने राजस्थानी बोलियों को कितने भागों में बांटा? तो दो भागों में बांटा, पश्चिमी राजस्थानी और पूर्वी राजस्थानी। तो देखिए पश्चिमी राजस्थानी और पूर्वी राजस्थानी, इसके अंतर्गत प्रश्न जो हैं वह भी आएंगे कि इसके अंतर्गत कौन सी बोलियां जो हैं वह भी शामिल हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, पूर्वी राजस्थानी बोलियों में शामिल बोली कौन सी है? तो सही आंसर है ढूंढाड़ी, हाड़ौती, मेवाती और राठी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, पश्चिमी राजस्थानी बोलियों में शामिल बोली कौन सी है? तो देखिए पूर्वी राजस्थानी में हमने देखा ढूंढाड़ी, हाड़ौती, मेवाती और राठी। तो इसके अलावा पश्चिमी राजस्थानी में मारवाड़ी, मेवाड़ी, बागड़ी और शेखावटी, ये सभी पश्चिमी राजस्थानी बोलियों में शामिल बोली हैं। तो हमने देखा था कि डॉक्टर गियर्सन ने राजस्थानी बोलियों को दो भागों में बांटा था, पश्चिमी राजस्थानी और पूर्वी राजस्थानी बोलियां। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, थली और गोड़वाड़ी किस बोली की उपबोलियां हैं? थली और गोड़वाड़ी किस बोली की उपबोलियां हैं? तो यह मारवाड़ी की उपबोलियां हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, मारवाड़ी किन जिलों में बोली जाती है? तो मारवाड़ी बोली जाती है बीकानेर में, जोधपुर में, नागौर में, बाड़मेर में, पाली में, जैसलमेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, मेवाड़ी बोली कहाँ बोली जाती है? तो मेवाड़ी बोली जो है वह मेवाड़ क्षेत्र में बोली जाती है। उदयपुर, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, यहाँ क्या बोली जाती है? मेवाड़ी बोली। और बीकानेर, जोधपुर, नागौर, बाड़मेर और पाली जैसलमेर में मारवाड़ी बोली बोली जाती है। किस बोली की सबसे बड़ी विशेषता है कि वहां पर छह शब्द का प्रयोग होता है? तो वह है हाड़ौती। ठीक है, तो हाड़ौती बोली जो है उसकी विशेषता है कि वहां पर छह शब्द का प्रयोग बहुत अधिक किया जाता है। तो यह छह शब्द का प्रयोग हम देखते हैं कि गुजरात क्षेत्र में किया जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हाड़ौती बोली किन क्षेत्रों में बोली जाती है? तो हाड़ौती क्षेत्र में बोली जाएगी हाड़ौती बोली कोटा, बूंदी, झालावाड़ और बारां में।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अलवर और भरतपुर में कौन सी बोली बोलते हैं? तो अलवर, भरतपुर ये मेवाती इलाका माना जाता है, तो यहाँ मेवाती बोली बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जयपुर, दौसा, बगरू, दूदू तक कौन सी बोली बोलते हैं? तो यहाँ पर ढूंढाड़ क्षेत्र है, तो इसीलिए इसका नाम पड़ा ढूंढाड़ी। तो यहाँ ढूंढाड़ी बोली जो है वह बोली जाती है। नेक्स्ट देखिए, डूंगरपुर और बांसवाड़ा में कौन सी बोली बोली जाती है? तो यहाँ पर बागड़ी बोली जो है वह बोली जाती है। तो हमने पहले भी देखा था यहाँ पर बांगड़ी जो नहीं है, ये क्या है? बागड़ी। डूंगरपुर और पोस्ट बांसवाड़ा में बागड़ी बोली बोली जाती है।
किस बोली का rajasthan में प्रमुख क्षेत्र प्रतापगढ़ है? किस बोली का rajasthan में प्रमुख क्षेत्र प्रतापगढ़ है? तो वह बोली है मालवी बोली। नेक्स्ट देखिए, निगा निमाड़ी किस बोली की उपबोली है? निमाड़ी किस बोली की उपबोली है? तो यह मालवी की उपबोली है। मालवी की उपबोली कौन सी है? निमाड़ी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, शेखावाटी बोली का प्रमुख क्षेत्र कौन सा है? शेखावाटी बोली का प्रमुख क्षेत्र कौन सा है? तो चूरू, झुंझुनू, सीकर और हनुमानगढ़। शेखावाटी बोली का प्रमुख क्षेत्र है चूरू, झुंझुनू, सीकर और हनुमानगढ़। अगला देखिए, वैली कृष्ण रुक्मणी री रचना के रचयिता हैं। वैली कृष्ण रुक्मणी री रचना की रचना जो है किसने की, कौन है रचयिता? आंसर है पृथ्वीराज राठौड़। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भक्ति काल की रचना राम रासो के रचयिता हैं। भक्ति काल की रचना राम रासो के रचयिता कौन है? माधवदास ददबाड़िया। माधवदास ददबाड़िया जो हैं वह राम रासो के रचयिता हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, सायाजी झूला की रचना किसने की? तो नागदमन ने सायाजी झूला की रचना की। नेक्स्ट देखिए, राजिया रासोरठा, चकरिया रासोरठा, भेरिया रासोरठा, मोतिया रासोरठा आदि रचनाएं किस कालखंड की देन है? तो ये सभी उत्तर मध्यकाल की देन है। नेक्स्ट है, राठौड़ रतन सिंह महेश दासो री वचनिका की रचनाकार कौन है? राठौड़ रतन सिंह महेश दासो री रचनी वचनिका के रचनाकार कौन है? तो आंसर है खिड़िया जग्गा। नेक्स्ट देखिए, उर्दू व फारसी शब्दों युक्त गद्य पद्य तुकांत रचना क्या कहलाती है? उर्दू व फारसी शब्दों युक्त गद्य पद्य तुकांत रचना क्या कहलाती है? दवावेद।
नेक्स्ट देखिए, राजस्थानी साहित्य में झमाल क्या है? राजस्थानी साहित्य में झमाल क्या है? यह एक मात्रिक छंद है। झमाल क्या है? छंद है। नेक्स्ट, झमाल छंद में कितने चरण होते हैं? झमाल छंद में कितने चरण होते हैं? तो इसमें पांच चरण होते हैं। तो जो भी क्वेश्चन आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट थे इस चैप्टर के लिए, वो मैंने आपको सभी करवा दिए हैं। तो ये एक एक क्वेश्चन जो है आप लोगों के लिए इसी तरीके से हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे। हम लोगों ने नाइन चैप्टर तक चैप्टर भी पढ़ लिया है और क्वेश्चन आंसर भी कर लिए हैं।
हम करेंगे चैप्टर नंबर टेन के क्वेश्चन आंसर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्योंकि चैप्टर काफी बड़ा था तो इस चैप्टर को रीडिंग करने में भी टाइम लगा है, लेकिन रीडिंग जो है वो करना बहुत जरूरी होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन देखिए, भारत में आने वाला प्रत्येक डैश पर्यटक rajasthan आता है। rajasthan में आने वाला प्रत्येक डैश पर्यटक rajasthan आता है। तो हमारा आंसर जो है वो होना चाहिए कि तीसरा पर्यटक जो है वो rajasthan आता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, rajasthan में पर्यटन विभाग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? rajasthan में पर्यटन विभाग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो यह 1956 में हुई थी। ठीक है, याद रखना, rajasthan में पर्यटन विभाग की स्थापना 1956 में की गई थी। पर्यटन को उद्योग का दर्जा किस वर्ष दिया गया? पर्यटन को उद्योग का दर्जा किस वर्ष दिया गया? तो ये उद्योग का दर्जा जो है पर्यटन को दिया गया उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। तो geography के दृष्टिकोण से भी आपका ये क्वेश्चन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तो याद रखिएगा कि पर्यटन को उद्योग का दर्जा जो है वह उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में दिया गया था। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा को संस्कृत महाविद्यालय से मस्जिद में किसने तब्दील किया? अढ़ाई दिन का झोपड़ा को संस्कृत महाविद्यालय से मस्जिद में किसने तब्दील किया? तो सुल्तान मोहम्मद गौरी के सेनापति कुतुबुद्दीन ऐबक ने। सुल्तान मोहम्मद गौरी के सेनापति कुतुबुद्दीन ऐबक ने अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो है वह बनवाया था। इससे पहले यहाँ पर संस्कृत महाविद्यालय था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो नाम है यह पढ़ने के पीछे क्या कहानी है, क्या किंवदंती है? तो देखिए इसके मंदिर से मस्जिद बनने में अढ़ाई दिन लगे, ठीक है, इसीलिए इसका नाम जो है वो अढ़ाई दिन का झोपड़ा पड़ा। तो ऑप्शन में ऐसे क्वेश्चन जो हैं वो आपसे पूछ लिए जाते हैं कि इनमें से कौन सा सही नहीं है। तो यदि हमने लाइन नहीं पढ़ी है तो हम सोचेंगे कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो है वो अढ़ाई दिन में नहीं बना होगा, ये तो ऐसे ही लिख दिया गया है। तो याद रखना कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो है वो अढ़ाई दिन में ही बना था। इसके अलावा देखिए यहाँ पर पंजाब शाह बाबा का अढ़ाई दिन का उर्स मेला लगता है, ठीक है, उर्स या मेला लगता है, ठीक है। ये दोनों चीजें जो हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहती हैं।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, ख्वाजा साहब की दरगाह में कितने मुख्य दरवाजे हैं? ख्वाजा साहब की दरगाह में कितने मुख्य दरवाजे हैं? तो यहाँ तीन दरवाजे हैं, निजाम, शाहजहां व बुलंद दरवाजा। ठीक है, निजाम, शाहजहां व बुलंद दरवाजा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन। तो देखिए एक चीज याद रखिए कि रीडिंग करने में बहुत ज्यादा दिक्कत आती है, क्योंकि हम सोचते हैं कि रीडिंग करने में बहुत टाइम वेस्ट होगा, लेकिन अगर आप दूसरी तरफ देखें कि क्वेश्चन आंसर जो है वो हमें याद नहीं होते हैं। कई बच्चों की ये आती है क्वेरी कि हमें याद नहीं हो रहे हैं, तो वो इसी वजह से नहीं होते हैं कि आपने चैप्टर जो है वो complete नहीं पढ़ा। अगर आप किसी भी स्टोरी को पढ़ लेते हैं, उसके बाद उसके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, तो कुछ चीजें जो हैं वो हमें रीडिंग करते वक्त ही याद हो जाती हैं और कुछ हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं जब हमें याद हो जाती है। ठीक है, तो चलिए, इसीलिए बहुत जरूरी थी रीडिंग करना। यदि आपने नहीं की है तो एक बार अपनी नजरों से एक बार रीडिंग जो है उसको जरूर करना। ख्वाजा साहब की दरगाह में निजाम दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? तो हैदराबाद के नवाब ने करवाया था। ख्वाजा साहब की दरगाह में निजाम दरवाजा का निर्माण जो है वो हैदराबाद के नवाब ने करवाया था। नेक्स्ट है, ख्वाजा साहब की दरगाह में शाहजहां दरवाजा किसने बनवाया था? ख्वाजा साहब की दरगाह में शाहजहां दरवाजा किसने बनवाया था? तो यह मुगल सम्राट शाहजहां ने बनवाया था। ख्वाजा साहब की दरगाह में बुलंद दरवाजा किसने बनवाया था? तो किसने बनवाया था? सुल्तान महमूद खिलजी ने बनवाया था। ठीक है, याद रखना है, ख्वाजा साहब की दरगाह में जो बुलंद दरवाजा है वह बनवाया था सुल्तान महमूद खिलजी ने। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टेन। देखिए चैप्टर में एक भी पॉइंट जो है वो मैंने नहीं छोड़ा है, क्योंकि कौन सा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए तो इसका कुछ भी पता नहीं होता है, लेकिन हमें इतना जरूर पता है कि क्वेश्चन जो है वो हमारे इन बुक्स में से ही आएँगे। ठीक है, क्वेश्चन टेन देखिए, आना सागर झील कृत्रिम झील का निर्माण किसने करवाया? तो आना सागर झील जो है वो कृत्रिम झील है, इसका निर्माण करवाया राजा अजय पाल चौहान के पुत्र अर्णोराज चौहान यानी अन्ना जी ने। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन इलेवन, आना सागर झील के निकट दौलत बाग का निर्माण किसने करवाया था? आना सागर झील के निकट दौलत बाग का निर्माण किसने करवाया था? तो यह मुगल सम्राट जहांगीर ने करवाया था। ठीक है, दौलत बाग का निर्माण किसने करवाया? जहांगीर ने करवाया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेल्व, आना सागर झील के निकट पांच बारह दरिया का निर्माण किसने करवाया था?
तो इसका निर्माण करवाया सम्राट शाहजहां ने। देखिए सारी चीजें जो है वो हमने पढ़ी हुई हैं। पहले मैंने ऐसा सोचा था कि जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होंगे केवल उनको ही करवाएँगे जो आप लोगों ने नहीं किए हैं अब तक, लेकिन कई बच्चे जो हैं जिन्होंने पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं और वो अचानक से rajasthan का पर्यटन स्थल जो है वो चैप्टर देखते हैं तो उनको क्वेश्चन जो है वो कम मिलेंगे। इस वजह से हर एक क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर ऐड किया गया है। तो आना सागर झील के निकट पांच बारह दरिया का निर्माण किसने करवाया? सम्राट शाहजहां ने। नेक्स्ट है मेयो कॉलेज का निर्माण किसने करवाया था? मेयो कॉलेज का निर्माण किसने करवाया था? रिचर्ड बार्क 1875 में। मेयो कॉलेज का निर्माण करवाया रिचर्ड बार्क ने। कब? 1875 में। मेयो कॉलेज के भवन की स्थापत्य कला किस प्रकार की है? मेयो कॉलेज के भवन की स्थापत्य कला किस प्रकार की है? तो यह इंडो सारसेनिक यानी भारतीय और अरबी शैली, इन दोनों का मिश्रण है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 15, अजमेर में स्थित सोनी जी की नसिया किस धर्म से संबंधित है? अजमेर में स्थित सोनी जी की नसिया किस धर्म से संबंधित है? तो यह जैन धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 16, विश्व के एकमात्र ब्रह्मा मंदिर की छवि किस प्रकार की है? विश्व के एकमात्र ब्रह्मा मंदिर की छवि जो है वह किस प्रकार की है? तो ब्रह्मा मंदिर कहाँ है ये तो आपने याद किया होगा। इसके अलावा देखिए इसकी जो छवि वह है वह हंस जैसी है जो कि ब्रह्मा जी का वाहन है। सावित्री जो ब्रह्मा जी की पत्नी, उनका मंदिर जो है वह कहाँ स्थित है? सावित्री जी का मंदिर जो है वह कहाँ स्थित है? यह भी अजमेर के पुष्कर में ब्रह्मा मंदिर के ही पीछे है। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 है, तीर्थ स्थलों का राजा किसे कहा जाता है? तो सभी जानते हैं तीर्थ स्थलों का राजा जो है वह पुष्कर को, पुष्कर सरोवर को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 19 है, पुष्कर सरोवर का आकार कैसा है? पुष्कर सरोवर का आकार कैसा है? तो यह अर्धगोलाकार है। कैसा है? अर्धगोलाकार है, जो कि 9 से 10 मीटर गहरा है। इसमें 500 मंदिर हैं और 52 घाटों से घिरा हुआ है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 20 है, आना सागर झील rajasthan के किस जिले में स्थित है? आना सागर झील कहाँ है? अजमेर जिले में स्थित है। ठीक है, और चाहे आप REET की कर रहे हो, PATWAR की कर रहे हो, RAS लेवल तक की कर रहे हो, तब आपके ये क्वेश्चन जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। सरिस्का टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? सरिस्का टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है?
तो यह अलवर जिले में स्थित है। तो लास्ट वीडियो जो था वो हमने अजमेर जिला देखा था, तो यहाँ आज हम अलवर जिले से संबंधित क्वेश्चन कर रहे हैं। तो सरिस्का टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? अलवर जिले में स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 22, सरिस्का को अभ्यारण्य का दर्जा कब दिया गया? तो देखिए कंप्यूटर वाले सर जो हैं उन्होंने यहाँ पर अभ्यारण्य जो है वो शब्द जो है वो गलत लिख दिया है, ठीक है। तो अभयारण्य बहा जो है वो पूरा आएगा। सरस, सरिस्का को अभ्यारण्य का दर्जा कब दिया गया? तो 1 नवंबर 1955 में दिया गया, ठीक है। जब rajasthan का एकीकरण हुआ उससे एक वर्ष पहले, ठीक है। इस तरीके से याद रखिए, सरिस्का का अभ्या-, सरिस्का को अभ्यारण्य का दर्जा 1 नवंबर 1955 को दिया गया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 23, सरिस्का अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व कब घोषित किया गया? तो टाइगर रिजर्व इसे घोषित किया गया 1978 से 79 में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 24, सरिस्का अभ्यारण्य का वन क्षेत्र कितना है? तो सरिस्का अभ्यारण्य का वन क्षेत्र कितना है? 1203 वर्ग किलोमीटर। कितना है? 1203 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 25, प्रसिद्ध भानगढ़ rajasthan के किस जिले में स्थित है? प्रसिद्ध भानगढ़ rajasthan के अलवर जिले में स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 26, भानगढ़ की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो भानगढ़ जो अलवर जिले में है, यहाँ पर बहुत सारे पर्यटक जो हैं वो यहाँ पर यहाँ देखने आते हैं, लेकिन ये स्थापित किसने किया था? आमेर के महाराज भगवान दास के पुत्र माधव सिंह द्वारा अपनी प्रथम नगरी के रूप में, ठीक है। तो माधव सिंह ने भानगढ़ की स्थापना की थी और ये किसके बेटे थे? भगवान दास के बेटे थे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 27, भानगढ़ के खंडरों में कितने मंजिला महल के अवशेष मिलते हैं? भानगढ़ के खंडरों में कितने मंजिला महल के अवशेष मिलते हैं? तो यहाँ पर 7 मंजिला महल के अवशेष मिलते हैं, साथ में सुव्यवस्थित दुकानें, बाजार, सोमेश्वर महादेव का मंदिर और तालाब। देखिए एक बात सुनिए कि जो, अ, आपका जो REET का एग्जाम है वहां पर तो आपके क्वेश्चन जो इस तरीके से पूछे जाने वाले हैं कि जो भानगढ़ है वह किस जिले में है, ठीक है, और किसने इसका निर्माण करवाया, ठीक है, इतना ही पूछा जाएगा, इतना ज्यादा डीप में नहीं पूछा जाता है। लेकिन आ, आप अगर PATWAR की तैयारी कर रहे हैं, RAS की कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर हर एक क्वेश्चन ध्यान में देना होगा और आप इन बुक से जो है वो बच नहीं सकते हैं, लास्ट में आके आपको इन बुक को पढ़ना ही पड़ेगा। तो इससे तो अच्छा है कि आप लोग अभी ही इनको पढ़ लें, क्योंकि जो भी REET की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने PATWAR के फॉर्म जो है वो भी भरे होंगे, तो आप लोगों की तैयारी जो है वो एक ही जगह पर हो जाएगी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 28, मूसी महारानी की छतरी किसकी स्मृति में बनाई गई है? तो मूसी महारानी की छतरी अलवर जिले में है और यह बनाई गई है मूसी रानी की स्मृति में, ठीक है, याद रह जाएगा। और इसे महाराज बख्तावर सिंह की पत्नी, मूसी महारानी जो है वो महाराज बख्तावर सिंह की पत्नी थी।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 29 है, मूसी महारानी की छतरी में वास्तुकला की कौन सी शैली देखने को मिलती है? मूसी महारानी की छतरी में वास्तुकला की कौन सी शैली देखने को मिलती है? तो यहाँ पर भारतीय व इस्लामिक शैली जो है वह देखने को मिलती है। भारतीय व इस्लामिक शैली जो है वह देखने को मिलती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी, मूसी महारानी की छतरी में कितने स्तंभ हैं? मूसी महारानी की छतरी में कितने स्तंभ हैं? तो इसमें उनतालीस स्तंभ हैं, ठीक है। सत्ताईस जो है वो बहुत विशाल हैं और बारह अन्य हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, मूसी महारानी की छतरी कहाँ स्थित है? तो बिल्कुल पता है अलवर में है। अरावली पहाड़ियों से घिरी हुई है, सिटी पैलेस व सागर झील के निकट, ठीक है। तो पूछा जा सकता है सिटी पैलेस व सागर झील के निकट किसकी छतरी है? मूसी महारानी की छतरी है, ठीक है। क्वेश्चन पढ़कर जो है उसका आंसर ऐसे याद कर लेना है कि इस क्वेश्चन को कैसे भी घुमा के पूछा जाए आंसर आपको पता होगा, ठीक है। चाहे आंसर को क्वेश्चन बनाकर पूछा जाए, चाहे यह क्वेश्चन जो है वो डायरेक्ट पूछा जाए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी टू है, मूसी महारानी की छतरी में किन छवियों का चित्रण देखने को मिलता है? तो यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण, रामचंद्र जी, सीता, लक्ष्मी आदि देवताओं का और महाराज बख्तावर सिंह के जीवन संबंधी चित्रण देखने को मिलता है। तो मूसी महारानी जो है बख्तावर सिंह की ही पत्नी थी। अलवर के लोक देवता किसे कहा जाता है? अलवर के लोक देवता किसे कहा जाता है? तो भरतरी जो महाराज हैं उनको अलवर के लोक देवता कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी फोर, भरतरी का मेला किस तिथि को लगता है? भरतरी का मेला जो है वह किस तिथि को लगता है? तो यह भाद्रपद अष्टमी को लगता है। भरतरी का मेला जो है वो भाद्रपद अष्टमी को लगता है। भरतरी के मंदिर का पुनरुद्धार किसने करवाया? ठीक है, पुनरुद्धार किसने करवाया? तो महाराजा जयसिंह ने 1924 ईस्वी में भरतरी के मंदिर का पुनरुद्धार करवाया। सिलीसेढ़ झील कहाँ स्थित है? सिलीसेढ़ झील कहाँ स्थित है? तो यह अलवर जिले में 15 किलोमीटर अरावली के पश्चिमी छोर पर है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन जो है वो REET में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, तो ये आपको पता है कि अलवर जिले में है। तो अगर आपके जो अलग-अलग ऑप्शन दे दिए जाएं और अरावली के उत्तरी छोर पर, पूर्वी छोर पर, ठीक है, पश्चिमी छोर पर ऐसे दे दिया जाए तो ध्यान नहीं रहता है, क्योंकि इतना डीप में जाकर नहीं पढ़ते हैं। तो अलवर से 15 किलोमीटर दूर अरावली की पश्चिमी छोर पर स्थित है सिलीसेढ़ झील। नेक्स्ट देखिए 37 क्वेश्चन, सिलीसेढ़ झील का निर्माण किसने करवाया? तो किसने करवाया? महाराजा विनय सिंह द्वारा सिलीसेढ़ झील का निर्माण करवाया गया।
नेक्स्ट देखिए 38 क्वेश्चन, सिलीसेढ़ झील का निर्माण कब करवाया गया? तो विनय सिंह द्वारा 1845 ईस्वी में सिलीसेढ़ झील का निर्माण करवाया गया, जो कहाँ पर है? अलवर जिले में है। हम पढ़ रहे हैं अलवर जिले से संबंधित सभी प्रश्न, तो एक भी प्रश्न जो है वो आपका यहाँ से बाहर नहीं जाएगा। कई बार मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि यहाँ से बाहर आपका एक सिंगल क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में नहीं आएगा, ठीक है। क्वेश्चन 39 है, सिल्लीसेढ़ झील को किस नदी पर बनाया गया है? तो इसे रूपारेल नदी पर बनाया गया है। सिल्लीसेढ़ झील को किस नदी पर बनाया गया है? रूपारेल नदी पर। अब देखिए कई बच्चे जो है वो क्वेश्चन क्या पूछते हैं कि हमारे एग्जाम में क्या यहीं से आएगा? देखिए यहीं से आएगा, लेकिन यही क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा जाएगा ऐसा नहीं होता है, ठीक है। ये हम लोग आइडिया लगाते हैं चैप्टर में से कि क्वेश्चन जो है वो इस तरीके से बनाया जाएगा। अब एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो इसी क्वेश्चन को किस तरीके से पूछे, बहुत हार्ड रूप में पूछ सकता है वो, ठीक है, या बहुत इजी वे में भी पूछ सकता है, तो ये एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है। तो ध्यान रखना, सिलीसेढ़ झील जो है वो रूपारेल नदी पर बनाई गई है। सिलीसेढ़ झील को किसके द्वारा हेरिटेज होटल के बतौर संचालित किया जाता है? तो सिलीसेढ़ झील जो है उसके ही साइड में क्या है? हेरिटेज होटल है, तो इसको बतौर संचालित किया जाता है किसके द्वारा? तो इसे राजस्थान पर्यटन विकास निगम के द्वारा जो है संचालित किया जाता है। क्योंकि आपके अलवर जिले से संबंधित जो प्रश्न थे सभी यहाँ पर ले लिए गए हैं और आपको दोबारा से यही बात मैं बोलूंगी कि यहाँ से बाहर जो है वो आपका क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। तो पर्यटन स्थल जो है ये आपको करना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसी से संबंधित जो है वो आपके कई क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। ये बांसवाड़ा में जितने भी पर्यटन स्थल हैं उनके बारे में बात करते हैं, क्वेश्चन आंसर जो है वो हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 41 है ये, सुनहरे द्वीपों का शहर किसे कहा जाता है? सुनहरे द्वीपों का शहर किसे कहा जाता है? तो बांसवाड़ा को सुनहरे द्वीपों का शहर कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, उदयपुर संभाग का सबसे बड़ा बांध किस नदी पर स्थित है? उदयपुर संभाग का सबसे बड़ा बांध माही नदी पर स्थित है, ठीक है। बांसवाड़ा से 18 किलोमीटर 3.10 किलोमीटर लंबाई और इसके क्या है, 16 गेट है। तो उदयपुर संभाग का जो सबसे बड़ा बांध है वह पूछा जा सकता है किस नदी पर है, वह माही नदी पर है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 43, त्रिपुरा सुंदरी का प्राचीन मंदिर कहाँ स्थित है? तो त्रिपुरा सुंदरी मंदिर जो है वो कहाँ है? बांसवाड़ा जिले में। और इसका प्राचीन मंदिर जो है वह कहाँ है? उमरई गांव में है, ठीक है। गांव का नाम याद रखना है, उमरई गांव। बांसवाड़ा के तलवाड़ा गांव के निकट उमरई गांव है, तो वहां पर त्रिपुरा सुंदरी का पुराना मंदिर जो है वह स्थित है।
किस कारण त्रिपुरा सुंदरी के मंदिर को कनिष्क के पूर्व काल से प्रतिष्ठित माना जाता है? तो वह क्या रीजन है? मंदिर में सम्राट कनिष्क के समय का शिवलिंग होने के प्रमाण मिलते हैं, इसलिए यह एक रीजन हो जाता है त्रिपुरा मंदिर के कनिष्क के पूर्व काल से प्रतिष्ठित होने का प्रमाण। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 45, त्रिपुरा सुंदरी के मंदिर में स्थित पाषाण के सिंह पर स्थित 18 भुजा वाली प्रतिमा को किस नाम से जाना जाता है? तो यह किस नाम से जाना जाता है? तरतई माता के नाम से जाना जाता है, जो कि त्रिपुरा सुंदरी या त्रिपुरा महालक्ष्मी है। ठीक है, याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है कि इनकी कितनी भुजाओं वाली प्रतिमा है, तो 18 भुजाओं वाली प्रतिमा है त्रिपुरा सुंदरी के मंदिर में तरतई माता या त्रिपुरा महालक्ष्मी की। त्रिपुरा सुंदरी मंदिर के समीप शिलालेख किस काल का है? त्रिपुरा सुंदरी मंदिर के समीप जो शिलालेख है वह 1540 विक्रम संवत का है। rajasthan का जलियांवाला बाग किसे कहा जाता है? तो rajasthan का जलियांवाला बाग कहा जाता है मानगढ़ धाम को। ठीक है, क्यों कहा जाता है? तो आपको पता है कि यहाँ पर जलियांवाला हत्याकांड की तरह यहाँ पर भी इसी तरीके का कांड हुआ था। तो मानगढ़ धाम जिसे जलियांवाला बाग कहा जाता है rajasthan का, जो कि बांसवाड़ा से 85 किलोमीटर दूर आनंदपुरी के समीप स्थित है। तो आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा था, तो इतनी बारीकी से जो है यहाँ पर आपको पता चलता है। ठीक है, चैप्टर जो है कई बच्चे बोलते हैं हमने तो 2 या 3 बार पढ़ लिया है, लेकिन इतनी गहराई से हमें जब महसूस होता है जब हम क्वेश्चन आंसर सीरीज करते हैं। मानगढ़ धाम को किस संत की कर्मस्थली माना जाता है? महान संत गोविंद गुरु। ठीक है, मानगढ़ धाम जो है किससे संबंधित है? गोविंद गुरु से संबंधित है। मानगढ़ धाम को rajasthan का जलियांवाला बाग क्यों कहा जाता है? तो सभी को पता है कि यहाँ पर 1500 आदिवासियों की अंग्रेजों द्वारा गोलियों से हत्या कर दी गई थी, इसीलिए मानगढ़ धाम को जलियांवाला बाग कहते हैं। मानगढ़ धाम में मेला कब लगता है? इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। तो हर साल मार्ग शीर्ष पूर्णिमा को यह मेला लगता है। मानगढ़ धाम में जो मेला लगता है वह प्रतिवर्ष मार्ग शीर्ष पूर्णिमा को लगता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 51, अब्दुल्ला पीर किस मुस्लिम संत की मजार है? अब्दुल्ला पीर किस मुस्लिम संत की मजार है? तो यह बोहरा मुस्लिम संत अब्दुल रसूल इनकी मजार है। मुख्यतः बोहरा समुदाय के लोग ही यहाँ पर आते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 52, सीताबाड़ी के नाम से प्रसिद्ध मंदिर किस देवी देवता का है? तो यह माता सीता और लक्ष्मण का मंदिर है।
इसके साथ ही यहाँ लव कुश का जन्म स्थान भी है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 53, सीताबाड़ी में स्थित कुंडों के नाम क्या हैं? तो एक तो सीता कुंड और लक्ष्मण कुंड है और दूसरा वाल्मीकि कुंड और सूर्य कुंड। शेरगढ़ किला बारा का मूल नाम क्या था? तो इसका मूल नाम था कोशवर्धन। अगला है क्वेश्चन, इसके साथ ही देखिए शेरशाह के कब्जा करने के कारण शेरगढ़ किला जो है इसे कहा जाने लगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए रामगढ़ भंड देवरा मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो रामगढ़ भंड देवरा मंदिर जो है वह भगवान शिव को समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन 56, रामगढ़ भंड देवरा मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह बारां जिले में 40 किलोमीटर दूर जो है वह यह स्थित है। रामगढ़ भंड देवरा मंदिर किस शताब्दी का है? रामगढ़ भंड देवरा मंदिर किस शताब्दी का है? तो यह मंदिर जो है वह 10वीं शताब्दी का है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 58 क्या कह रहा है कि रामगढ़ जो भंडदेवरा मंदिर है इसमें किस प्रकार की वास्तु शैली है? तो इसमें खजुराहो शैली है। रामगढ़ भंडदेवरा मंदिर में खजुराहो शैली है। क्वेश्चन नंबर 59 है, रामगढ़ भंडदेवरा मंदिर को मिनी खजुराहो क्यों कहा जाता है? तो देखिए इस मंदिर से रिलेटेड काफी क्वेश्चन है। रामगढ़ भंडदेवरा मंदिर को मिनी खजुराहो क्यों कहा जाता है? तो इसे क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें खजुराहो वास्ती, वास्तु शैली का प्रयोग किया गया है। खजुराहो वास्तु शैली के कारण इस मंदिर को मिनी खजुराहो कहते हैं। एक ही मंदिर में एक देवता को मिठाई और सूखे फल व दूसरे को मांस मदिरा, यह rajasthan के किस मंदिर का सही वर्णन करता है? तो देखिए यह रामगढ़ भंडदेवरा मंदिर ही है जहां एक ही मंदिर में एक देवता को तो मिठाई व सूखे फल और दूसरे को मांस मदिरा जो है वो चढ़ाया जाता है। क्वेश्चन 61 से, जिसमें आज हम दो जिलों को देखेंगे, बाड़मेर और भरतपुर। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन 1, किराड़ू मंदिर कहाँ स्थित है? किराड़ू मंदिर कहाँ स्थित है? बाड़मेर में शहर से 35 किलोमीटर दूर किराड़ू मंदिर स्थित है। कहाँ स्थित है किराड़ू का मंदिर? बाड़मेर में। नेक्स्ट देखिए 62 क्वेश्चन है, किराड़ू मंदिर में कौन सी वास्तु शैली देखने को मिलती है? तो यहाँ पर सोलंकी वास्तु शैली देखने को मिलती है। किराड़ू मंदिर किस देवता से संबंधित है? किराड़ू मंदिर जो है वह किस देवता से संबंधित है? तो यह भगवान शिव को समर्पित है। नेक्स्ट है, किराड़ू मंदिर में कितने मंदिर हैं? तो किराड़ू मंदिर भगवान शिव से संबंधित है और यहाँ पर मंदिर जो है वो 5 हैं और जिसमें मुख्य जो है वह है सोमेश्वर का मंदिर है, ठीक है, जो भगवान शिव का है।
श्री नाकोड़ा जी का मंदिर किस धर्म से संबंधित है? श्री नाकोड़ा जी का मंदिर जो है वह किस धर्म से संबंधित है? तो यह जैन धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 66, श्री नाकोड़ा जी के जैन मंदिर में सबसे बड़ा मंदिर कौन सा है? श्री नाकोड़ा जी के जैन मंदिर में सबसे बड़ा मंदिर कौन सा है? तो वह पार्श्वनाथ का मंदिर है। क्वेश्चन 67, भुआ सा का मंदिर नाम से कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है? तो रानी भटियानी मंदिर, उसको भुआ सा का मंदिर भी कहते हैं। रानी भटियानी किन क्षेत्र में, किस क्षेत्र में मुख्यतः पूजनीय है? कहाँ पर पूजी जाती हैं रानी भटियानी? तो यह पश्चिमी rajasthan, सिंध और पाकिस्तान यहाँ पर पूजनीय है। रानी भटियानी का मंदिर कहाँ है? तो मंदिर जो है वह बाड़मेर के जसोल गांव में है। रानी भटियानी का मंदिर बाड़मेर के जसोल गांव में है। रानी भटियानी का मंदिर किस जाति का मुख्य श्रद्धेय है? कौन सी जाति जो है इन्हें मानती है? तो डोली जाति जो है वह रानी भटियानी के मंदिर में जाकर पूजा करती है। रानी भटियानी कहाँ की राजकुमारी थी? तो बाड़मेर में पूजा होती है और यह जैसलमेर के जोगीदास गांव की राजकुमारी थी रानी भटियानी। नेक्स्ट देखिए 72 क्वेश्चन, रानी भटियानी का विवाह किससे हुआ था? तो रानी भटियानी का विवाह जो है वह बाड़मेर के राठौड़ राजा से हुआ था। तो देखिए ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्योंकि आपको पता है कि मीरा के पति का क्या नाम था। ये क्वेश्चन आपके लास्ट ईयर जो है वो पूछा गया था। तो ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है रानी भटियानी की मृत्यु कैसे हुई? तो इनकी मृत्यु बड़ी रानी द्वारा रानी भटियानी और उनके पुत्र लाल सिंह को जहर देने के कारण हुई। तो रानी भटियानी की मृत्यु कैसे हुई? बड़ी रानी के जहर देने के कारण। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 74, केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह भरतपुर में स्थित है। तो हमने अभी बाड़मेर से संबंधित प्रश्न किए, अब हम करेंगे भरतपुर जिला। केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान को संरक्षित पक्षी अभयारण्य कब घोषित किया गया? तो याद रखिए 1971 ईस्वी में केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान को अभयारण्य का दर्जा दिया गया। कब दिया गया? 1971 ईस्वी में।
केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान को विश्व धरोहर कब घोषित किया गया? ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है 1985 ईस्वी में। तो अब तक इस चैप्टर में दो क्वेश्चन जो हैं वो हमने अभी तक पढ़ लिए हैं जो कि आपके एग्जाम में आए हुए हैं। केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान को विश्व धरोहर 1985 में घोषित किया गया। केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान को सर्वप्रथम कब और किस रूप में स्थापित किया गया था? तो इसे सर्वप्रथम छोटे तालाब स्वरूप में घना पक्षी विहार के तौर पर 18वीं शताब्दी में स्थापित किया गया था। तो पहले ये घना पक्षी विहार था, ठीक है। तो अब वर्तमान में ये क्या है? घना राष्ट्रीय उद्यान है। केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान में कौन-कौन से पक्षी सामान्यतः देखने को मिलते हैं? तो यहाँ भारतीय सारस क्रेन, जल मुर्गी, चीनी मुर्गी, heron, painted stork, cormorant, knob duck, white spoonbill, sand piper, ये पक्षी जो हैं वह केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान में देखने को मिलते हैं। किस ब्रिटिश सैन्य अधिकारी ने लोहागढ़ पर सबसे पहले कब्जा किया था? तो आर्थर वेल्सले ने सबसे पहले लोहागढ़ पर कब्जा किया था, ठीक है। तो लोहागढ़ जो किला है वह कहाँ है? भरतपुर में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 80, लोहागढ़ किला के दरवाजे किससे निर्मित हैं? लोहागढ़ किला के दरवाजे किससे निर्मित हैं? तो यह अष्टधातु और लकड़ी से निर्मित है। किससे निर्मित है? अष्टधातु और लकड़ी से। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन 81, लोहागढ़ को चारों ओर से किस प्रकार सुरक्षित किया जाता था? लोहागढ़ को चारों ओर से किस प्रकार सुरक्षित किया जाता था? तो इस किले के चारों ओर क्या करते थे? इस किले के चारों ओर खाई है और उसमें पानी भरकर इस किले को सुरक्षित कर दिया जाता था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 82, लोहागढ़ किले के अंदर निर्मित स्मारक हैं। तो कौन-कौन से स्मारक जो हैं वह भरतपुर के लोहागढ़ किले में है? कोठी खास, महल खास, मोती महल और किशोरी महल। नेक्स्ट है क्वेश्चन 83, भरतपुर के राजा सूरजमल ने लोहागढ़ किले में मुगल व अंग्रेजों पर विजय पर कौन से बुर्ज का निर्माण करवाया? तो जो राजा सूरजमल थे उन्होंने लोहागढ़ किले के अंदर जवाहर बुर्ज और फतेह बुर्ज, इन दोनों बुर्ज का निर्माण करवाया। किसने करवाया? राजा सूरजमल ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन 84, बंद बारेठा क्या है? बंद बारेठा क्या है? भरतपुर के शासकों का आखेट हेतु पुराना वन्य जीव अभ्यारण्य। तो बंद बारेठा क्या है? भरतपुर के जो शासक थे उनका आखेट हेतु पुराना वन्य जीव अभ्यारण्य है।
नेक्स्ट है, बंद बारेठा में बाँध का निर्माण किस शासक द्वारा किया गया था? बंद बारेठा में बाँध का निर्माण जो है वह किस शासक ने किया? तो यह महाराजा जसवंत सिंह ने, इसका निर्माण महाराजा जसवंत सिंह ने किया अठारह ईस्वी में। बंद बारेठा में बाँध का निर्माण महाराजा जसवंत सिंह ने किया अठारह में। बंद बारेठा में बाँध का निर्माण किस शासक द्वारा पूरा करवाया गया? तो जसवंत सिंह द्वारा उसका निर्माण करवाया गया और महाराजा राम सिंह द्वारा अठारह ईस्वी में पूरा करवाया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन 87, बंद बारेठा में बाँध के निकट किस शासक द्वारा शाही महल का निर्माण करवाया गया? तो बंद बारेठा में बाँध के निर्माण किस शासक द्वारा शाही महल का निर्माण करवाया गया? तो यह करवाया गया महाराजा किशन सिंह द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन 88, भरतपुर में स्थित गंगा मंदिर में किस प्रकार की वास्तुशैली देखने को मिलती है? तो याद रखिएगा कि इसमें राजपूत, मुगल और द्रविड़ स्थापत्य शैली जो है वह देखने को मिलती है। भरतपुर में स्थित जो गंगा मंदिर है उसमें राजपूत, मुगल और द्रविड़ स्थापत्य शैली देखने को मिलती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 89 जो कि भरतपुर से ही है। भरतपुर में स्थित गंगा मंदिर का निर्माण कार्य कितने समय तक चला? तो इसका जो निर्माण कार्य है वह 90 वर्ष तक चला। महाराजा बलवंत सिंह द्वारा 1845 ईस्वी में यह प्रारंभ हुआ था। इसका निर्माण जो है वह 1845 ईस्वी में महाराणा बलवंत सिंह ने किया था और 90 साल तक इस मंदिर का निर्माण कार्य चलता रहा। गंगा मंदिर में किसने गंगा मूर्ति की स्थापना की? गंगा मंदिर में किसने गंगा मूर्ति की स्थापना की? महाराजा बलवंत सिंह के जो उत्तराधिकारी थे राजा ब्रजेंद्र सिंह, इन्होंने गंगा मंदिर में गंगा मूर्ति स्थापित की। ने बाड़मेर और भरतपुर जिला, इनसे संबंधित जो पर्यटन स्थल थे उनके बारे में हमने पढ़ा। तो चलिए हम करने वाले हैं भीलवाड़ा जिला। चलिए स्टार्ट करते हैं। rajasthan में वस्त्रों की नगरी किसे कहा जाता है? rajasthan में वस्त्रों की नगरी किसे कहा जाता है? तो भीलवाड़ा को वस्त्रों की नगरी कहा जाता है। तो देखिए सबसे पहले जो है वो मैंने आप लोगों को चैप्टर जो है रीडिंग करवाया है। जिन बच्चों ने रीडिंग नहीं की है सबसे पहले चैप्टर को रीड करिए, जिससे कि वहाँ पर आपको चीजें समझ में आती हैं। उसके बाद इन क्वेश्चन आंसर को लर्न करिएगा, जिससे कि बहुत जल्दी आपको ये चीज याद भी हो जाएगी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 92, मैनाल जलप्रपात कहाँ स्थित है? मैनाल जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो यह भीलवाड़ा से 80 किलोमीटर दूर कोटा रोड पर नेशनल हाईवे 27 पर स्थित है। मैनाल जलप्रपात कहाँ है? भीलवाड़ा से 80 किलोमीटर दूर कोटा रोड पर नेशनल हाईवे 27 पर।
मैनाल जलप्रपात के निकट किस देवी देवता का मंदिर है? मैनाल जलप्रपात इसके पास में किस देवी देवता का मंदिर है? भगवान शिव का। मांडलगढ़ का किला हल्दी घाटी युद्ध से किस प्रकार संबंधित है? मांडलगढ़ का किला जो है वह हल्दी घाटी युद्ध से किस प्रकार से संबंधित है? तो यह हल्दी घाटी युद्ध के दौरान मुगल सम्राट अकबर ने यहाँ पर डेरा जमाया था, ठीक है। तो पूछा जा सकता है हल्दी घाटी का युद्ध के संबंध में ही कि अकबर ने उस समय डेरा कहाँ जमाया था? तो कहाँ जमाया था? मांडलगढ़ के किले में। देखिए आपका लास्ट चैप्टर है, इसको जल्दी से ही हम लोग पूरा कर लेंगे, जिससे कि आप लोग इनको जल्दी से लर्न भी कर सकें, क्योंकि आपको भी बाद में रिवीजन जो है वह उसका टाइम जो है वह भी मिलना चाहिए। इसी वजह से सारी चीजें मैंने आप लोगों को पहले ही complete करवा दी थी। अब बस ये लास्ट चैप्टर बच गया है और आप लोगों के यूनिट test जो है वो भी चलते रहेंगे और आप लोग इनको बार-बार रिवाइज करिएगा। मांडलगढ़ का किला किसने बनवाया था? तो यह बाल नोट राजपूतों के प्रमुख ने बनवाया था। नेक्स्ट है मांडलगढ़ का किले में कितने मंदिर हैं? मांडलगढ़ का जो किला है उसमें कितने मंदिर हैं? तो यहाँ पर दो मंदिर हैं, भगवान शिव व भगवान कृष्ण का मंदिर। तो देखिए थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूंगी कि आप लोग एसएसटी की तैयारी कर रहे हो तो आप लोग कम से कम 50 मार्क्स की जो है वो तैयारी कर रहे हो, क्योंकि बाकी जो है वो शिक्षण विधियां होती हैं जो कि आपकी समझ पर आधारित होती हैं और आप लोगों ने शिक्षण विधियां जो है वो भी बहुत अच्छे से कर ली होंगी। तो 50 मार्क्स जो हैं वो आपके history, geography और polity से होते हैं, जो कि आपके अब अच्छे से लर्न हो भी गए हैं, जिनको आप गलत नहीं करेंगे एग्जाम में। तो मेरा ये मानना है कि आप लोग बाकी जो सब्जेक्ट हैं आपका लैंग्वेज, जो दो लैंग्वेज हैं उनके paper और साथ में आपका साइकोलॉजी, इन पर भी ध्यान दीजिए, क्योंकि वह भी आपके 90 नंबर का होता है तीनों सब्जेक्ट, जो कि बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो ध्यान जो है वो आपको हर सब्जेक्ट पर देना होगा। ऐसा नहीं करना है कि केवल इतिहास पर ध्यान दे दिया या भूगोल पर और polity पर ही ध्यान दे दिया है या साइकोलॉजी ही पढ़ रहे हैं। सभी सब्जेक्ट जो हैं वो आपको ध्यान देने हैं, तभी आप बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर से पास हो सकते हैं। क्योंकि देखिए 90 नंबर जो है वो पास होने के लिए चाहिए, जो कि कोई भी लेकर आ जाएंगे, ठीक है। जिन्होंने हल्की भी तैयारी की होगी वो भी लेकर आ जाएंगे। लेकिन हमारा यहाँ पर उद्देश्य 90 नंबर लाने का नहीं है, बल्कि यहाँ पर 120 नंबर जो है वो सभी बच्चे जो हैं वो लेकर आने की कोशिश करेंगे। जब कोशिश करेंगे तभी सफलता जो है वो हाथ भी लगती है, ठीक है। तो 120 नंबर मानकर जो है वो तैयारी करनी है। तो एसएसटी की तो लगभग सभी तैयारी जो है वो यहाँ पर पूरी हो भी चुकी है और यूनिट test जो है वो उनको complete करिएगा और उसके बाद जो है बाकी सब्जेक्ट जो है उनको भी साथ में आप लेकर चलिए।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 97, शाहपुरा किनसे संबंधित तीर्थ स्थान है? शाहपुरा किनसे संबंधित तीर्थ स्थान है? तो यह राम स्नेही संप्रदाय से संबंधित है। 1804 ईस्वी में स्थापित राम स्नेही संप्रदाय के अनुयायियों का यह तीर्थ स्थान है शाहपुरा, ठीक है। शाहपुरा मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह मंदिर जो है वह भीलवाड़ा के शाहपुरा कस्बे में स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 99, पाँच दिन का फूल डोल मेला कब आयोजित किया जाता है? पाँच दिन का फूल डोल मेला जो है वह कब आयोजित किया जाता है? तो यह फागुन शुक्ल में शाहपुरा मंदिर के निकट स्थित किया जाता है, ठीक है। तो फागुन शुक्ल में शाहपुरा मंदिर के निकट पाँच दिन का फूल डोल मेला आयोजित होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 100, त्रिमूर्ति स्मारक बारहट जी की हवेली वर्तमान में जो राजकीय संग्रहालय में परिवर्तित हो गई है, यह कहाँ स्थित है? तो यह भीलवाड़ा के शाहपुरा कस्बे में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 101, प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी केसरी सिंह, जोरावर सिंह और प्रताप सिंह बारहठ कहाँ से थे? तो ये कहाँ से थे? भीलवाड़ा के शाहपुरा कस्बे से। तो इनको अलग से भी पूछा जा सकता है कि जोरावर सिंह जो हैं वो कहाँ के थे? तो शाहपुरा के थे। केसरी सिंह कहाँ के थे? शाहपुरा के थे। प्रताप सिंह कहाँ के थे? शाहपुरा के थे। शाहपुरा भीलवाड़ा किस प्रकार की चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? तो यह फड़ चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है, जिसको हम बहुत अच्छे से पढ़ भी चुके हैं। प्रसिद्ध पिवनिया तालाब कहाँ है? तो यह तालाब जो है वह भीलवाड़ा के शाहपुरा कस्बे में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 104, कुंड और बावड़ियों का शहर किसे कहा जाता है? तो देखिए अभी हमने भीलवाड़ा जिले से संबंधित सभी पर्यटन स्थल पढ़े। अब स्टार्ट होते हैं बूंदी जिले से संबंधित, ठीक है। तो क्योंकि कुंड और बावड़ियों का शहर जो है किसे कहते हैं? बूंदी को ही कहते हैं। तारागढ़ फोर्ट कहाँ स्थित है और इसे कब निर्मित कराया गया था? तो तारागढ़ फोर्ट जो है एक अजमेर में है और दूसरा जो है वह बूंदी में है, ठीक है। तो जो बूंदी का तारागढ़ फोर्ट है वह 1345 ईस्वी में निर्मित करवाया गया था। तारागढ़ फोर्ट किस वास्तुशैली का एक उत्कृष्ट नमूना है? तो यह राजपूत वास्तुशैली का उत्कृष्ट नमूना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 107, चौरासी खंभों की छतरी किसके द्वारा निर्मित कराई गई थी? चौरासी खंभों की छतरी किसके द्वारा निर्मित कराई गई थी? तो यह बूंदी के महाराज अनिरुद्ध सिंह द्वारा निर्मित कराई गई थी। किसके लिए? अपने प्रिय सेवादार की स्मृति में।
क्वीन स्टेबेल रानी जी की बावड़ी का निर्माण किसने करवाया? तो देखिए सारे क्वेश्चन जो है वो रिपीट हैं, पहले भी हम लोग कर चुके हैं यह। यहाँ पर बिल्कुल अलग से ही बूंदी जिले के बारे में आपको जानने का, याद करने का मौका मिल रहा है। आप लोगों की कोई क्वेश्चन जो है वो ऐसा नहीं है कि आपने पहली बार देखा है। क्वीन स्टेपवेल जी, स्टेपवेल का निर्माण जो है किसने करवाया था? तो महाराज अनिरुद्ध सिंह ने ही करवाया था, बूंदी के थे जो। बूंदी महाराज अनिरुद्ध की छोटी रानी नाथावती द्वारा 1699 ईस्वी में क्वीन स्टेबेल रानी जी की बावड़ी का निर्माण करवाया गया। नेक्स्ट है 109 क्वेश्चन, 18वीं शताब्दी के दौरान राजस्थान के किस शहर को मिनिएचर पेंटिंग का गढ़ माना जाता था? तो बूंदी शहर को मिनिएचर पेंटिंग का गढ़ माना जाता था। ठीक है, 18वीं शताब्दी के दौरान राजस्थान का जो बूंदी शहर है इसको मिनिएचर पेंटिंग का गढ़ माना जाता था। नेक्स्ट है 110 क्वेश्चन, चित्र महल में चित्रशाला का निर्माण किसने करवाया था? तो ठीक है, ये क्वेश्चन जो है वो आप लोगों को याद होगा कि इसका निर्माण जो है वो महाराजा उमेद सिंह ने करवाया था। तो बूंदी जिले से संबंधित सभी प्रश्न complete होते हैं।
चित्तौड़गढ़ का किला किस नदी के तट पर स्थित है? तो यह गंभीरी और बेड़च नदी के तट पर स्थित है। जिन बच्चों ने पीडीएफ ली हुई है उनको ये क्वेश्चन आंसर जो हैं मिल जाएंगे, उनको चिंता करने की जरूरत नहीं है कि हम लोगों के लिए रिवीजन के समय ये क्वेश्चन जो है वो हमको नहीं मिलेंगे। आप लोगों ने एक बार ले लिया है पीडीएफ, इसका मतलब आपको ये चीजें जो है वो पूरी प्रोवाइड कराई जाएंगी। चित्तौड़गढ़ का किला कौन से राजपूतों से संबंधित है? तो यह सिसोदिया राजपूत से संबंधित है। चित्तौड़गढ़ का किला सिसोदिया राजपूतों से संबंधित है। विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। तो देखिए अब तक एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आप लोगों को नहीं आता है। आप लोगों की डिमांड पर ही मैंने टेंथ क्लास का राजस्थान का इतिहास और संस्कृति जो है वो स्टार्ट किया था, क्योंकि आप लोग जो है सिक्स से टेंथ तक की RBSE की पूरी बुक जो है वो कर चुके हो, क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वो लर्न भी कर चुके हो। ठीक है, तो वही मैटर जो है वो यहाँ पर भी आपको मिल रहा है। तो इसीलिए बिल्कुल भी ऐसे नहीं करना है कि हमने पहले तो कर लिया था अब हम नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर एक दो क्वेश्चन जो है वो आपको अलग मिल सकते हैं। विजय स्तंभ का निर्माण कब करवाया था? तो इसका निर्माण जो है वह 1440 ईस्वी में प्रारंभ किया गया था। नेक्स्ट देखिए, विजय स्तंभ का निर्माण कार्य कितने समय तक चला? तो यह आठ सालों तक चला। विजय स्तंभ का निर्माण कार्य जो है वह कितने समय तक चला? तो आठ वर्षों तक चला।
महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ का निर्माण किस उपलक्ष्य में करवाया था? तो देखिए, महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ का निर्माण जो है गुजरात विजय के उपलक्ष्य में ही करवाया था। मालवा के मुस्लिम शासक को हराने की खुशी में, मालवा के शासक जो थे महमूद खिलजी, उनको हराया था, इस वजह से उन्होंने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। विजय स्तंभ का निर्माण किससे किया गया है? तो किससे बना है यह? यह लाल बलुआ पत्थर और सफेद संगमरमर से बना है। विजय स्तंभ का निर्माण जो है वह किससे है? तो यह लाल बलुआ पत्थर और सफेद संगमरमर से बना है। देखिए, आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो बहुत ही इजी होते हैं। ऑप्शन ही आप लोगों को इस तरीके से दे दिए जाते हैं कि कंफ्यूजन होता है। हर क्वेश्चन जो है वो आप लोगों ने लर्न किया होगा। देख, आप देखिएगा एग्जाम में जब आप क्वेश्चन paper सॉल्व करेंगे तो आपको ये लगेगा कि ये भी मैंने पढ़ा था, ये भी मैंने पढ़ा था, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन के ऑप्शन जो इस तरीके से होते हैं कि वहां पर हम लोग टेंशन में आ जाते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन के बाद उसी आंसर को आपको याद रखना है, इसीलिए क्वेश्चन आंसर सीरीज में आपको ऑप्शन जो है वो नहीं दिए गए हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। विजय स्तंभ का निर्माण कितने मंजिल तक है? तो विजय स्तंभ का निर्माण जो है वह नौ मंजिल तक है, ठीक है। आठ वर्षों में बना और इसका निर्माण जो है वह नौ मंजिल तक है। कीर्ति स्तंभ किससे संबंधित है? तो कीर्ति स्तंभ जो है वो जैन तीर्थकर से संबंधित है और यह आदिनाथ से संबंधित है। कीर्ति स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? कीर्ति स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? तो यह देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, जैन व्यापारी जीजी बघेरवाल और उसके पुत्र पुण्य सिंह द्वारा तेरहवीं शताब्दी में कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाया गया था। हिंदू स्थापत्य शैली में निर्मित कीर्ति स्तंभ की ऊंचाई कितनी है? हिंदू स्थापत्य शैली में कीर्ति स्तंभ की ऊंचाई जो है वह कितनी है? तो यह छह मंजिला है, चौबीस दशमलव पांच मीटर ऊंचा है। कितना है मंजिला है यह? छह मंजिला है, ठीक है, और चौबीस दशमलव पांच मीटर ऊंचा है। भैंसरोडगढ़ किला किन नदियों द्वारा घिरा हुआ है? भैंसरोडगढ़ का किला किन नदियों द्वारा घिरा हुआ है? यह चंबल और ब्राह्मणी नदियों द्वारा घिरा हुआ है। भैंसरोडगढ़ का किला जो है वो चंबल और ब्राह्मणी नदी जो है उसके द्वारा घिरा हुआ है। ब्रिटिश इतिहासकार कर्नल जेम्स टॉड ने यह किसके लिए कहा कि अगर rajasthan में जागीर की पेशकश की जाए तो वो वह इसी को चुनेंगे। किसको चुनेंगे? भैंसरोडगढ़ के किले को, ठीक है। तो कर्नल जेम्स टॉड ने भैंसरोडगढ़ के किले की तारीफ में ही ये चीज कही कि अगर rajasthan में जागीर की पेशकश की जाए तो वो इसे चुनेंगे, भैंसरोडगढ़ के किले को।
चांद बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? चांद बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? तो नाम से ही है, राजा चंद्र द्वारा चांद बावड़ी का निर्माण करवाया गया था। चांद बावड़ी कहाँ पर स्थित है? चांद बावड़ी जो है वह दौसा में स्थित है। जयपुर आगरा सड़क पर आभानेरी दौसा में चांद बावड़ी स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 126, आभानेरी का असली असली नाम क्या है? आभानेरी का असली नाम क्या है? तो इसका असली नाम आभा नगरी है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 127, आभानेरी महोत्सव पर्यटन विभाग द्वारा कब आयोजित किया जाता है? आभानेरी महोत्सव पर्यटन विभाग द्वारा कब आयोजित किया जाता है? यह सितंबर और अक्टूबर में आयोजित किया जाता है। हर्षद माता का मंदिर कहाँ स्थित है? हर्षद माता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह चांद बावड़ी परिषद में स्थित है। हर्षद माता को किसकी देवी कहा जाता है? हर्षद माता को किसकी देवी कहा जाता है? इन्हें उल्लास की देवी कहा जाता है। ठीक है, नाम से ही स्पष्ट है हर्षद माता, तो उल्लास की देवी इन्हें कहा जाता है। तो, तो प्रश्नों की श्रृंखला में हम करने वाले हैं क्वेश्चन 131 से, जिसमें आज हम धौलपुर जिला, डूंगरपुर जिला और हनुमानगढ़ जिला, इससे संबंधित जो भी पर्यटन स्थल होंगे उनके बारे में क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो चलिए बहुत ध्यान से आपको देखना है। क्वेश्चन 131 देखिए, वन विहार अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? वन विहार अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? यह धौलपुर जिले में स्थित है, जो कि 24 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 132, मचकुंड नामक पवित्र स्थल किससे संबंधित है? मचकुंड नामक पवित्र स्थल किससे संबंधित है? यह सूर्यवंशीय साम्राज्य के 24वें शासक राजा मुचकुंद के नाम से संबंधित है। ठीक है, तो नाम जो है वो राजा के नाम पर ही इस पवित्र स्थल का नाम पड़ा। तो ठीक है, याद करने में आसानी रहेगी। अगला है, तालाब ए शाही का निर्माण कब और किस हेतु करवाया गया? तालाब ए शाही का निर्माण कब और किस हेतु करवाया गया? तो यह 1617 ईस्वी में झील का शहजादे सहजा शाहजहां के शिकारगाह के तौर पर निर्माण करवाया गया। तालाब ए शाही का निर्माण जो है वह 1617 ईस्वी में शाहजहां के शिकारगाह के तौर पर करवाया गया।
धौलपुर में स्थित प्रसिद्ध तालाब ए शाही क्या है? यह एक खूबसूरत झील है। नेक्स्ट देखिए 135, तालाब ए शाही में सर्दियों में कौन से पक्षी घोंसला बनाने के लिए आते हैं? तो ये जो तालाब ए शाही है तो सर्दियों में यहाँ पर कौन से पक्षी आते हैं? यहाँ पर आते हैं पिंटेड, रेड कॉस्टेड पोच, बतख और कबूतर। ठीक है, पिंटेड, रेड कॉस्टेड पोच, बतख और कबूतर ये सर्दियों में आते हैं। वैनेश्वर मंदिर किस जिले में स्थित है? तो कई बार हम इस क्वेश्चन को देख चुके हैं, हमें पता है डूंगरपुर जिले से संबंधित है वैनेश्वर मंदिर। वैनेश्वर मंदिर किन नदियों के संगम पर स्थित है? तो वैनेश्वर मंदिर जो है वह है सोम और माही नदी। ठीक है, बीच में कभी-कभी कंफ्यूज के लिए जाखम नदी जो है वह है दे देते हैं, लेकिन याद रखना है, देखिए सोम नदी यह भी दो अक्षर है, माही नदी यह भी दो अक्षर है। ठीक है, इस तरीके से आप इनको याद रखिएगा कि सोम और माही नदी इनके संगम पर वैनेश्वर मंदिर डूंगरपुर में स्थित है। वैनेश्वर मंदिर में स्थित शिवलिंग की क्या विशेषता है? वैनेश्वर मंदिर में स्थित शिवलिंग की क्या विशेषता है? शीर्ष से पांच हिस्सों में बटा हुआ है, पांच फीट ऊंचा है और स्वयंभू शिवलिंग, तो यह स्वयंभू शिवलिंग है यानी स्वयं से ही उत्पन्न हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए 139 क्वेश्चन, वैनेश्वर मंदिर के निकट विष्णु मंदिर का निर्माण कब और किसने करवाया? वैनेश्वर मंदिर के निकट जो विष्णु मंदिर है उसका निर्माण कब और किसने करवाया? यह सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में जलकुंवरी के द्वारा करवाया गया। ये कौन थी? मावजी नामक प्रसिद्ध संत की पुत्री थी। कौन? जलकुंवरी। वैनेश्वर मंदिर के निकट प्रसिद्ध लक्ष्मी नारायण मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो डूंगरपुर में ही वैनेश्वर मंदिर के पास में जो लक्ष्मी नारायण मंदिर है उसका निर्माण अजय और वाजे द्वारा करवाया गया। क्वेश्चन 141, वैनेश्वर मंदिर के निकट जो लक्ष्मी नारायण मंदिर है इसका निर्माण करवाने वाले अजय और वाजे थे। ठीक है, ये कौन थे? तो ये मावजी नामक प्रसिद्ध संत के शिष्य थे। अजय और वाजे मावजी नामक प्रसिद्ध संत के शिष्य थे। ठीक है, तो ये पूछा जा सकता है अजय और वाजे जो हैं वो कौन थे।
सोम और माही संगम के निकट मेला कब लगता है? यह मेला जो है वो फरवरी में माघ शुक्ल पूर्णिमा को लगता है। अगला है, गलियाकोट दरगाह स्थान किस समाज से संबंधित है? तो देखिए रिपीट है क्वेश्चन, हम लोग इस देख चुके हैं इसे। गलियाकोट दरगाह जो है वह दाऊदी बोहरा समाज से संबंधित है, ठीक है। तो बोहरा समाज से संबंधित है गलियाकोट दरगाह। नेक्स्ट देखिए 144, गलियाकोट दरगाह कहाँ स्थित है? गलियाकोट दरगाह कहाँ स्थित है? यह डूंगरपुर में गलियाकोट गांव में स्थित है, डूंगरपुर से अट्ठावन किलोमीटर दूर। गलियाकोट दरगाह गलियाकोट गांव में ही डूंगरपुर से अट्ठावन किलोमीटर दूर स्थित है। गलियाकोट दरगाह किस नदी के किनारे पर स्थित है? यह माही नदी के किनारे स्थित है। यह दरगाह जो है वह माही नदी के किनारे स्थित है। गलियाकोट दरगाह जो है, गलियाकोट दरगाह किस संत से संबंधित है? तो यह सैयद फखरुद्दीन की मजार है, ठीक है। नाम याद रखना है, गलियाकोट दरगाह सैयद फखरुद्दीन संत से संबंधित है। गलियाकोट दरगाह में संत सैयद फखरुद्दीन द्वारा दी गई शिक्षाओं को किस प्रकार उत्कीर्ण किया गया है? तो किस प्रकार किया गया है इसे उत्कीर्ण? इसे दरगाह की दीवारों पर सोने के पानी द्वारा इसे उत्कीर्ण किया गया है। नेक्स्ट है, डूंगरपुर में स्थित गैब सागर झील के तट पर कौन सा मंदिर है? डूंगरपुर में स्थित गैब सागर झील के निकट पर कौन सा मंदिर स्थित है? यह श्रीनाथ जी का मंदिर है। इसके परिसर में अन्य मंदिर मुख्यतः राज राजेश्वर मंदिर मंदिर स्थित है। तो डूंगरपुर में स्थित गैब सागर झील के पास श्रीनाथ जी का मंदिर है। कालीबंगा किस जिले में स्थित है? तो अभी हमने डूंगरपुर जिले से संबंधित सभी क्वेश्चन कर लिए, जितने भी पर्यटन स्थल थे। अब हम देखेंगे हनुमानगढ़ जिला। कालीबंगा जो है वह हनुमानगढ़ जिले में स्थित है, तो सभी जानते हैं इसका आंसर। कालीबंगा किस कारण प्रसिद्ध है? तो सिंधु घाटी सभ्यता हमने बहुत अच्छे से देखी थी। यह हड़प्पा कालीन सभ्यता के अवशेष के प्राप्ति स्थल होने के कारण प्रसिद्ध है। कालीबंगा में प्राप्त अवशेष किस सभ्यता से संबंधित है? तो वही हड़प्पा और पूर्व हड़प्पा युग से संबंधित है, जो कि 2500 वर्ष ईसा पूर्व से संबंधित मानी जाती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 152, कालीबंगा में 1961 से लेकर उनहत्तर के दौरान प्राप्त का अवशेषों के लिए संग्रहालय का निर्माण कब करवाया गया?
यह उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में करवाया गया। तो जो अवशेष थे कालीबंगा में, जो भी प्राप्त हुए अवशेष थे, इसके लिए जो संग्रहालय बना वह उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में बना। कालीबंगा में 1961 से उनहत्तर के दौरान प्राप्त का अवशेषों के लिए निर्मित संग्रहालय में कितनी दीर्घाएँ हैं? तो इसमें तीन दीर्घाएँ हैं, एक पूर्व हड़प्पा काल हेतु और अन्य हड़प, दो हड़प्पा काल हेतु। तो एक जो है वह तो पूर्व हड़प्पा कालीन है और दो जो हैं वह हड़प्पा काल की हैं, ठीक है, ये तीनों दीर्घाएँ। नेक्स्ट देखिए 154 क्वेश्चन, हनुमानगढ़ का किला किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो यह भटनेर के किले के नाम से जाना जाता है। तो भटनेर का किला कहाँ है? हनुमानगढ़ में है, ठीक है। या हनुमानगढ़ का किला जो है उसे किस नाम से जानते हैं? भटनेर का किला के नाम से। भटनेर का किला में भटनेर शब्द किसका अपभ्रंश माना जाता है? यह भट्टी नगर से बना है, ठीक है, भट्टी नगर से ही यह इसका रूप जो है वो बिगड़ कर क्या बन गया? भटनेर बना। भटनेर का किला किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये तो सभी को पता है, एकमात्र नदी है घग्गर नदी, इसके तट पर भटनेर का किला स्थित है, ठीक है। तो हनुमानगढ़ से संबंधित घग्गर नदी है। नेक्स्ट है, आईने अकबरी में हनुमानगढ़ के किस किले का उल्लेख मिलता है? आईने अकबरी में हनुमानगढ़ के किस किले का उल्लेख मिलता है? तो यहाँ पर भटनेर का किला, इसका उल्लेख मिलता है, ठीक है। हनुमानगढ़ जिला भटनेर का किला है, घग्गर नदी है, आईने अकबरी में हमें इसका उल्लेख मिलता है। भटनेर के किले का निर्माण किसने करवाया था? भटनेर के किले का निर्माण करवाने वाले कौन थे? राजा भाटी। 1700 वर्ष पूर्व जैसलमेर राजा भाटी के पुत्र भूपत द्वारा, ठीक है, भटनेर के किले का निर्माण जो है वह 1700 वर्ष पूर्व जैसलमेर के राजा भाटी के पुत्र भूपत द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। किन प्रसिद्ध शासकों द्वारा भटनेर के किले पर असफल विजय का प्रयास किया गया? वे शासक कौन थे? तैमूर और पृथ्वीराज चौहान। तैमूर और पृथ्वीराज चौहान, इन शासकों द्वारा भटनेर के किले पर असफल विजय का प्रयास किया गया। किस शासक द्वारा सबसे पहले भटनेर के किले पर विजय हासिल की गई?
1805 में बीकानेर के राजा सूरत सिंह द्वारा यहाँ पर भटनेर के किले पर विजय प्राप्त की गई। तो ये हनुमानगढ़ जिले से संबंधित पर्यटन स्थल समाप्त होते हैं। करने वाले हैं जयपुर जिले से संबंधित जितने भी पर्यटन स्थल हैं उनकी आज हम बात करेंगे। क्वेश्चन आंसर जो है वो आप लोग जितने भी पिछले वीडियोस दे दिए गए हैं उनको बार-बार लर्न करिए, जिससे कि आपके एग्जाम आने तक इनकी बाद में रिवीजन भी हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम जयपुर जिले के बारे में बात करेंगे। क्वेश्चन 160 देखिए, rajasthan का गुलाबी शहर या गुलाबी नगरी किस जिले को कहा जाता है? तो सबको पता है यह कि वो जयपुर जिला है, जिसे गुलाबी शहर कहते हैं, पिंक सिटी कहते हैं। हवा महल कब और किसके द्वारा निर्मित करवाया गया? हवा महल कब और किसके द्वारा निर्मित करवाया गया? तो यह महाराजा सवाई प्रताप सिंह के द्वारा बनवाया गया था 1799 ईस्वी में। 1799 ईस्वी में महाराजा सवाई प्रताप सिंह द्वारा हवा महल का निर्माण करवाया गया था। इन क्वेश्चन को याद करने में आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन आप लोग पहले भी कर चुके हैं। ठीक है, कुछ क्वेश्चन हैं जिनको आपको सिर्फ उनको देखना है, बाकी सभी क्वेश्चन आप लोगों के लिए रिपीट ही हैं। हवा महल बाहर से किस प्रकार का दिखाई देता है? हवा महल बाहर से किस प्रकार का दिखाई देता है? यह पांच मंजिला है। भगवान कृष्ण के मुकुट के समान यह दिखाई देता है। पांच मंजिला हवा महल भगवान कृष्ण के मुकुट के समान दिखाई देता है। नेक्स्ट देखिए, हवा महल के वास्तुकार कौन थे? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला आपका, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कि इसके वास्तुकार हैं लालचंद उस्ता। हवा महल के वास्तुकार कौन है? लालचंद उस्ता। हवा महल किस प्रकार के पत्थर से निर्मित है? हवा महल किस प्रकार के पत्थर से निर्मित है? यह बलुआ पत्थर से निर्मित है। नेक्स्ट है, हवा महल में कौन सी वास्तुशैली देखने को मिलती है? हवा महल कौन सी वास्तुशैली देखने को मिलती है? तो इसमें राजस्थानी और मुगल वास्तुशैली देखने को मिलती है। ठीक है, याद रखना है, हवा महल में राजस्थानी शैली के साथ साथ मुगल वास्तुशैली भी देखने को मिलती है। नेक्स्ट है, हवा महल में कितने झरोखे हैं और कितनी खिड़कियां हैं? देखिए ये कितनी खिड़कियां हैं, ऐसा क्वेश्चन जो है वो पहले भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। हवा महल में कितनी खिड़कियां हैं? यहाँ पर नौ सौ तिरपन झरोखे हैं या नौ सौ तिरपन खिड़कियां हैं।
आमेर का किला rajasthan के किस जिले में स्थित है? आमेर का किला rajasthan के किस जिले में स्थित है? यह जयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 168, आमेर कौन से राजपूतों की राजधानी रही है? आमेर कौन से राजपूतों की राजधानी रही है? यह कछवाहा राजपूतों की राजधानी रही है। तो आमेर में कछवाहा राजवंश जो है था। यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल कौन सा किला कछवाहा राजपूतों की राजधानी रही? तो सबको पता है यह वो आमेर का किला ही है जिसे यूनेस्को ने विश्व धरोहर सूची में शामिल किया था और यह कछवाहा राजपूतों की राजधानी रही। आमेर के किले का निर्माण कब और किसके द्वारा करवाया गया? आमेर के किले का निर्माण कब करवाया गया और किसके द्वारा करवाया गया? इसका निर्माण राजा मान सिंह प्रथम द्वारा करवाया गया। आमेर के किले का निर्माण राजा मान सिंह प्रथम द्वारा पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में करवाया गया। आमेर का किला किस प्रकार की वास्तुशैली से निर्मित किया गया है? आमेर का किला किस प्रकार की वास्तुशैली से निर्मित किया गया है? यह हिंदू और मुगल शैली से निर्मित किया गया है। यह हिंदू और मुगल शैली से निर्मित किया गया है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 172, जयपुर के संस्थापक किसे कहा जाता है? जयपुर के संस्थापक किसे कहा जाता है? महाराजा सवाई जय सिंह द्वितीय को जयपुर का संस्थापक कहा जाता है। महाराजा सवाई जय सिंह द्वितीय को जयपुर का संस्थापक कहा जाता है। 173 क्वेश्चन है, यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर के तौर में सम्मिलित जंतर मंतर क्या है? तो जंतर मंतर क्या है? वैधशाला है। महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय द्वारा निर्मित पांच वैधशालाओं में से सबसे बड़ी वैधशाला जो है वह जंतर मंतर है। ठीक है, सवाई जयसिंह द्वितीय के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। जयगढ़ फोर्ट का निर्माण कार्य कब और किसके द्वारा किया गया? जयगढ़ फोर्ट का निर्माण जयपुर में कब और किसके द्वारा करवाया गया? यह महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय द्वारा ही करवाया गया 1726 ईस्वी में। तो याद रखना है, महाराजा सवाई जयसिंह सेकंड, इनके द्वारा बहुत से निर्माण जो है वो जयपुर जिले में करवाया गया। जयपुर के संस्थापक सवाई जयसिंह द्वितीय को ही कहा जाता है। जयगढ़ फोर्ट का निर्माण किस किले की सुरक्षा हेतु करवाया गया? तो क्यों बनवाया गया था जयगढ़ फोर्ट सवाई जयसिंह द्वितीय ने? तो आमेर किले को सुरक्षित रखने के लिए जयगढ़ फोर्ट का निर्माण करवाया गया।
जयगढ़ फोर्ट में स्थित विश्व की सबसे बड़ी तोप का क्या नाम है? जयगढ़ फोर्ट में स्थित विश्व की सबसे बड़ी तोप का क्या नाम है? तो यहाँ पर जयबाण, ठीक है, जयबाण तोप जो है वो सबसे बड़ी तोप है, ठीक है, याद रखना है, सवाई जयसिंह के नाम पर ही है जयबाण। जयबाण तोप जो कि विश्व की सबसे बड़ी तोप है, ये हमने अभी क्वेश्चन में देखा। इसकी विशेषता क्या है? इसकी विशेषता है 31 फीट 3 इंच लंबी है, 50 टन वजनी है यह, यानी इसका वजन जो है वो 50 टन है और केवल एक बार चलाई गई है, ठीक है, केवल एक बार इसका प्रयोग किया गया है। नाहरगढ़ किला कब निर्मित किया गया? नाहरगढ़, नाहरगढ़ का किला कहाँ है? जयपुर में है और यह महाराजा जयसिंह के शासनकाल में 1734 में निर्मित किया गया। नाहरगढ़ किला के किस भवन को ग्रीष्म काल में महाराजा के निवास के रूप में काम में लिया जाता है? नाहरगढ़ किला के किस भवन को ग्रीष्म काल में महाराजा के निवास के रूप में काम में लिया जाता है? तो वह माधवेंद्र भवन है, जिसे ग्रीष्म काल में महाराजा के निवास के रूप में काम में लिया जाता है। अल्बर्ट हॉल सेंट्रल म्यूजियम, इसकी आधारशिला किसके द्वारा रखी गई? अल्बर्ट हॉल का निर्माण जो है वो प्रिंस ऑफ वेल्स द्वारा करवाया गया। अल्बर्ट हॉल की आधारशिला किसके द्वारा रखी गई? प्रिंस ऑफ वेल्स के द्वारा। अल्बर्ट हॉल का नाम किससे प्रेरित है? अल्बर्ट हॉल का नाम किससे प्रेरित है? यह लंदन के अल्बर्ट संग्रहालय से ही प्रेरित है। देखिए क्वेश्चन जो है वो आपके इस तरीके से यहाँ पर करवा रही हूं मैं इस चैप्टर के, क्योंकि इससे आपका बहुत सारा जीके का पार्ट rajasthan का कवर होता है, इसलिए इतना ज्यादा डीप में जाकर क्वेश्चन को करवाया जा रहा है। हर पैराग्राफ में हर एक लाइन जो है वो क्वेश्चन के फॉर्मेट में यहाँ पर करवाई गई है। इससे बाहर आपके rajasthan के जीके का एक सिंगल क्वेश्चन बाहर से नहीं आने वाला है, इतना आप याद रखिएगा। तो ये सोचिए इनको आप बहुत अच्छे से ही याद कर लीजिए ताकि आपके एग्जाम में एक भी प्रश्न जो है वो आपका गलत ना हो। इसीलिए चैप्टर जो है वो बड़ा है, लेकिन आपका कोई भी फैक्ट जो है वो नहीं छूटेगा, ठीक है। कुछ क्वेश्चन तो रिपीट हैं क्योंकि 6 से 10 तक की complete जब history हुई थी तो उसमें ये सारे क्वेश्चन आए हुए थे और जो क्वेश्चन नए हैं उनको आप याद कर लीजिएगा।
अल्बर्ट हॉल का डिजाइन किसके द्वारा बनाया गया? अल्बर्ट हॉल का डिजाइन किसके द्वारा बनाया गया? सर स्विंटन जैकब के द्वारा अल्बर्ट हॉल का डिजाइन बनवाया गया, बनाया गया। इतना ज्यादा अच्छे तरीके से RBSE की बुक को किसी ने भी नहीं कराया है, इतना आपको भी पता है, ठीक है। कोचिंग में अगर आप बड़ी-बड़ी कोचिंग में भी देखते हैं तो वहां पर भी आपको चैप्टर जो है इस तरीके से ना करवा के वहां पर पूरा टॉपिक करा दिया जाता है, जिसमें बहुत सारे फैक्ट जो है वो छूट जाते हैं, या वो इतना ज्यादा लेंदी करा दिया जाता है कि वहां पर बच्चे जो है वो कंफ्यूज हो जाते हैं। यहाँ पर बिल्कुल आप स्टोरी टाइप में याद करिए, आपको ये जीवन भर याद रहेंगे। RAS का एग्जाम देंगे तो आपको ये बुक्स जो है वो बहुत काम आने वाली हैं। जयपुर के रामनिवास बाग के बीच स्थित अल्बर्ट हॉल की स्थापत्य शैली किस प्रकार की है? यह इंडो सौरसेनिक स्थापत्य शैली है। इंडो सौरसेनिक स्थापत्य शैली है। गलता जी नामक तीर्थ स्थान किसकी तपोस्थली कहा जाता है? गलता जी नामक तीर्थ स्थान जो है वह गालव ऋषि की तपोस्थली कहा जाता है। जयपुर में स्थित गलता जी में स्नान से पहले किस मंदिर में जाते हैं? जयपुर में स्थित गलता जी में स्नान से पहले किस मंदिर में जाते हैं? तो यहाँ राम गोपाल जी के मंदिर में जान जाते हैं, ठीक है, राम गोपाल जी के मंदिर में जाते हैं। नेक्स्ट देखिए 186 क्वेश्चन है, गलता जी में पहाड़ी पर स्थित मंदिर किस नाम से जाना जाता है और इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? गलता जी में पहाड़ी पर स्थित मंदिर है सूर्य मंदिर, इसका निर्माण करवाया दीवान कृपाराम ने। गलता जी में पहाड़ी पर स्थित जो मंदिर है वह सूर्य मंदिर है, जिसका निर्माण कृपाराम द्वारा करवाया गया। श्री गोविंद देव जी का मंदिर जयपुर में ही है, जो rajasthan के किस जिले में स्थित है? तो मैंने आपको बताया जयपुर जिले में। जयपुर शहर के मध्य स्थित 60 फीट ऊंची इसरलाट मीनार, ईसरलाट मीनार अन्य किस नाम से जानी जाती है? तो इसे सरगासुली या स्वर्ग भेदी मीनार के नाम से भी जाना जाता है। ईसरलाट मीनार को सरगासुली या स्वर्ग भेदी मीनार के नाम से जाना जाता है। जयपुर में स्थित ईसरलाट मीनार का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो ईसरलाट मीनार का निर्माण करवाया गया राजा ईश्वरी सिंह द्वारा, ठीक है। तो यदि एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो ऑप्शन में आप ईसरलाट और ईश्वरी सिंह इससे मैच करके आंसर जो है वो सही कर सकते हैं। राजा ईश्वरी सिंह द्वारा सत्रह सौ उनचास ईस्वी में ईसरलाट मीनार का निर्माण करवाया गया। तो जयपुर जिले में जितने भी पर्यटन स्थल थे आज हमने वो complete कर लिए हैं। इससे बाहर आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा एग्जाम में। आज हम करेंगे जैसलमेर जिला। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
किले और हवेलियों का शहर किसे कहा जाता है? किले और हवेलियों का शहर किसे कहा जाता है? जैसलमेर जिले को किले और हवेलियों का शहर कहा जाता है। नेक्स्ट है 191, जैसलमेर किला किस पर्वत पर स्थित है? जैसलमेर किला किस पर्वत पर स्थित है? यह त्रिकूट पर्वत पर स्थित है। यह त्रिकुटा पर्वत पर स्थित है। नेक्स्ट है, जैसलमेर का किला अन्य किन नाम से जाना जाता है? जैसलमेर का किला अन्य किन नाम से जाना जाता है? इसे सोनार किला या गोल्डन फोर्ट के नाम से जाना जाता है। तो जैसलमेर का किला जो है उसे सोनार किला और गोल्डन फोर्ट इसके नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 193, जैसलमेर का किला किस प्रकार के पत्थर से निर्मित होने के कारण सूर्य की रोशनी पड़ने पर यह सोने की तरह चमकता है? तो किस पत्थर के निर्मित होने से यह होता है? पीला बलुआ पत्थर। इस वजह से जब सूर्य की रोशनी इस पर पड़ती है तो यह सोने की तरह चमकता है। नेक्स्ट है, जैसलमेर में स्थित डेजर्ट नेशनल पार्क कौन से लुप्त प्राय हो चुके दुनिया की सबसे लंबी उड़ान भरने वाले पक्षी का स्थान भी है? जैसलमेर में स्थित स्थित जो डेजर्ट नेशनल पार्क है वह कौन से पक्षी का स्थान है जो लुप्त हो चुके हैं दुनिया में? तो यह है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। पटवों की हवेली किसने और कब बनवाई गई? तो पटवों की हवेली कहाँ है? जैसलमेर में है। इसका निर्माण गुमान चंद पटवा ने करवाया अपने पाँच बेटों के लिए। और कब करवाया? 1805 ईस्वी में। तो पटवों की हवेली जो जैसलमेर में है, गुमान चंद पटवा ने अपने पाँच बेटों के लिए 1805 ईस्वी में बनवाई। पटवों की हवेली बनने में कितना समय लगा था? पटवों की हवेली बनने में कितना समय लगा था? तो इसे बनने में पूरे 50 साल लगे थे। पटवों की हवेली को बनने में 50 वर्ष लगे थे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 197, तन्नोट माता का मंदिर किसने बनवाया? तन्नोट माता का मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया? यह भाटी राजपूत नरेश तनुराव यानी तन्नू जी द्वारा ही बनवाया गया। बीएसएफ के जवानों के लिए पूजनीय तन्नोट माता किसका पुनर्जन्म माना जाता है? बीएसएफ के जवानों के लिए पूजनीय तन्नोट माता जो है वह किसका पुनर्जन्म माना जाता है? यह देवी हिंगलाज का पुनर्जन्म माना जाता है।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 199, रामदेवरा मंदिर किस संत का स्थान माना जाता है? रामदेवरा मंदिर जो है वह किस संत का स्थान माना जाता है? तो हम सभी को पता है कि बाबा रामदेव का यह स्थान माना जाता है, जो कहाँ पर है? रुणीचा जैसलमेर में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 200, घोड़े पर विराजित राजा के समान यह rajasthan की किस लोक देवता की छवि है? तो ऐसे कौन से लोक देवता हैं जो घोड़े पर विराजित राजा के समान जिनकी छवि है? तो वह है बाबा रामदेव। नेक्स्ट देखिए, हिंदू मुस्लिम की एकता प्रतीक माना जाने वाला रामदेवरा मंदिर कहाँ पर स्थित है? यह मंदिर जो है वह पोकरण से 12 किलोमीटर दूर जैसलमेर और जोधपुर मार्ग पर स्थित है। जोधपुर जैसलमेर मार्ग पर स्थित है। हिंदू मुस्लिम की जो एकता का प्रतीक माना जाता है रामदेवरा मंदिर, वह कहाँ स्थित है? पोकरण से 12 किलोमीटर दूर जोधपुर जैसलमेर मार्ग पर स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 202, प्रसिद्ध संत बाबा रामदेव लोक देवता का अंतिम विश्राम स्थल किसे माना जाता है? प्रसिद्ध संत बाबा रामदेव का जो अंतिम विश्राम स्थल है वो किसे माना जाता है? वह रामदेवरा मंदिर नाम से प्रसिद्ध स्थान है। यह प्रसिद्ध संत बाबा रामदेव का जो अंतिम विश्राम स्थल है वह किसे माना जाता है? रामदेवरा मंदिर को। नेक्स्ट देखिए 203 क्वेश्चन, रामदेवरा मेले का आयोजन कब किया जाता है? रामदेवरा मेले का आयोजन कब किया जाता है? यह अगस्त और सितंबर में आयोजित किया जाता है। यह अगस्त और सितंबर में आयोजित किया जाता है रामदेवरा मेला। अगला देखिए, जैसलमेर में स्थित बड़ा बाग किस अन्य नाम से जाना जाता है? जैसलमेर में स्थित बड़ा बाग किस अन्य नाम से जाना जाता है? यह बर बाग के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 205, बड़बाग में किस शासक ने बांध का निर्माण करवाया था? बड़बाग में किस शासक ने बांध का निर्माण करवाया था? तो महाराजा जयसिंह द्वितीय ने बड़बाग में बांध का निर्माण करवाया था। और थोड़ा सा इसको जानिए कि मृत्युपरांत पुत्र लूणकरणसर द्वारा बड़बाग में ही इनकी छतरी का निर्माण भी करवाया गया। तो ये आज आपका अंतिम प्रश्न था जैसलमेर जिले से संबंधित। हम करने वाले हैं जालोर जिला, झालावाड़ जिला और शेखावाटी क्षेत्र, इससे संबंधित जितने भी पर्यटन स्थल हैं आज उनके हम क्वेश्चन आंसर करेंगे और जल्द ही ये चैप्टर आपका complete होने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन 1, ग्रेनाइट की नगरी किसे कहा जाता है? ग्रेनाइट की नगरी किसे कहा जाता है? जालोर को ग्रेनाइट की नगरी कहा जाता है।
जालौर के कौन से सबसे प्रतापी शासक ने अलाउद्दीन खिलजी को कई बार परास्त किया? तो जालौर के शासक का नाम है कानड़ देव, जो कि सोनगरा चौहान शासक थे, जिन्होंने अलाउद्दीन खिलजी को कई बार परास्त किया। तो पूरी स्टोरी जो है वो हम लोग पढ़ चुके हैं। जालौर के शासक कानड़ देव और अलाउद्दीन खिलजी के बीच में जो युद्ध हुआ था जालौर को लेकर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जालौर शासक कानड़देव के पुत्र का क्या नाम था? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, वीरमदेव। नेक्स्ट देखना है क्वेश्चन नंबर फोर, जालौर के किले का निर्माण कब किया गया था? जालौर के किले का निर्माण कब किया गया था? आठवीं से दसवीं शताब्दी के बीच 336 मीटर की ऊंचाई खड़ी पहाड़ी पर जालौर के किले का निर्माण किया गया। जालौर के किले का निर्माण कब किया गया? आठवीं से दसवीं शताब्दी के बीच में। जालौर में अरावली रेंज में सूंधा पर्वत पर कौन सा मंदिर स्थापित किया गया है? जालौर में अरावली रेंज में सूंधा पर्वत पर कौन सा मंदिर स्थापित किया गया है? यहाँ पर चामुंडा देवी का मंदिर है, सुंधा माता का मंदिर या जिन्हें चामुंडा देवी कहते हैं। यह समुद्र तल से 1220 मीटर ऊंचाई पर स्थित है। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्मित मलिक शाह की मस्जिद के स्थापत्य में किस राज्य के भवनों का प्रभाव दिखाई देता है? अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्मित मलिक शाह की मस्जिद के स्थापत्य में किस राज्य के भवनों का प्रभाव दिखाई देता है? यह गुजरात का प्रभाव दिखाई देता है। गुजरात के जो भवन है वहां का प्रभाव दिखाई देता है। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्मित मलिक शाह की मस्जिद किसके सम्मान में बनाई गई थी? बगदाद के शासक मलिक शाह के सम्मान में अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाई थी मलिक शाह की मस्जिद। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन एट, गागरोन का किला में हुआ जौहर किन दो शासकों की लड़ाई का नतीजा था? गागरोन का किला जहां जौहर हुआ था तो किन शासकों की लड़ाई का नतीजा था? यहाँ पर जालोर के शासक अचलदास खींची और होसंगा शाह के बीच में युद्ध हुआ था, जिसमें अचलदास खींची जो है वो पराजित हुए थे। यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल छह पहाड़ी किलों में से एक, जिसे जल किले का प्रतीक भी माना जाता है, कौन सा प्रसिद्ध किला है या जल दुर्ग किसे कहते हैं, जिसे यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल किया गया? तो वो जल दुर्ग है गागरोन का किला। ठीक है, याद रखना है, गागरोन का किला जो है वो यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल है और जो कि क्या है, एक जल दुर्ग है।
गागरोन के किले का निर्माण किसने करवाया था? गागरोन के किले का निर्माण किसने करवाया था? तो बीजल देव ने बारहवीं सदी में गागरोन के किले का निर्माण करवाया था। गागरोन के किले के बाहर किस प्रसिद्ध सूफी संत का मकबरा स्थित है? गागरोन के किले के बाहर किस प्रसिद्ध सूफी संत का मकबरा स्थित है? यहाँ पर संत मिट्ठे शाह की दरगाह है। सूफी संत मिट्ठे शाह की दरगाह। मुहर्रम के महीने में वार्षिक मेले का आयोजन भी किया जाता है, ठीक है। तो गागरोन के किले के बाहर में सूफी संत मिट्ठे शाह की दरगाह या मकबरा है। गागरोन का किला किन नदियों के संगम के कारण रमणीय स्थान माना जाता है? गागरोन का किला किन नदियों के संगम के कारण रमणीय स्थान माना जाता है? यह आहू और काली सिंध नदियां, इन दोनों का संगम होता है। गागरोन के किले के पास में आहू और काली सिंध नदी, इन दोनों नदियों का संगम होता है और ये दोनों चंबल की सहायक नदियां हैं। झालावाड़ में स्थित भवानी नाट्यशाला का निर्माण कब हुआ था? झालावाड़ में स्थित भवानी नाट्यशाला का निर्माण कब हुआ था? तो 1921 ईस्वी में झालावाड़ में स्थित भवानी नाट्यशाला का निर्माण हुआ था। झालावाड़ का जुड़वा शहर किसे कहा जाता है? झालावाड़ का जुड़वा शहर किसे कहा जाता है? झालरापाटन को झालावाड़ का जुड़वा शहर कहा जाता है। तो दोनों नाम जो हैं वो मिलते जुलते ही हैं, झालावाड़, झालरापाटन, ठीक है। तो याद रहने में आसानी रहेगी। सिटी ऑफ वेल्स, घाटियों का शहर किसे कहा जाता है? तो देखिए, झालरापाटन को सिटी ऑफ वेल्स या घाटियों का शहर कहा जाता है। नेक्स्ट है, झालरापाटन में बना 17 फीट ऊंचा सूर्य मंदिर किस देवी देवता को समर्पित है? झालरापाटन में बना 17 फीट ऊंचा सूर्य मंदिर किस देवी देवता को समर्पित है? यह भगवान शिव को समर्पित है। किसे समर्पित है? यह भगवान शिव को समर्पित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 17, दसवीं शताब्दी में निर्मित झालरापाटन में बना सूर्य मंदिर का शिखर किस प्रसिद्ध मंदिर के समान है? तो यह उड़ीसा के कोणार्क मंदिर के समान है। तो झालरापाटन में बना जो सूर्य मंदिर है, जिसे झालावाड़ का जुड़वा शहर भी कहते हैं, किसे? झालरापाटन को। तो उड़ीसा के कोणार्क मंदिर के समान जो है यहाँ पर सूर्य मंदिर का शिखर है।
झालावाड़ के कोलवी गांव में स्थित गुफाएं व स्तूप किस धर्म से संबंधित हैं? झाला झालावाड़ के कोलवी गांव में स्थित गुफाएं और स्तूप किस धर्म से संबंधित हैं? यह बौद्ध धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट देखिए, सीकर, झुंझुनू और चूरू, इनको सम्मिलित रूप में क्षेत्रीय तौर पर क्या कहा जाता है? तो हमने अभी झालावाड़ जिले से संबंधित क्वेश्चन जो है वो complete कर लिए हैं। नेक्स्ट, सीकर, झुंझुनू और चूरू को सम्मिलित रूप में क्षेत्रीय तौर पर क्या कहते हैं? सभी जानते हैं, शेखावाटी क्षेत्र, जिसमें सीकर, झुंझुनू, चूरू जो है वो है आते हैं। ताल छापर अभ्यारण्य किस जीव प्रमुख से संबंधित है? ताल छापर अभ्यारण्य किस जीव जीव प्रमुख से संबंधित है? तो यह हिरण से संबंधित है। इसके अलावा रेगिस्तानी लोमड़ी और जंगली बिल्ली भी यहाँ मिलती है। ताल छापर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? ताल छापर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? यह चूरू के सुजानगढ़ तहसील में स्थित है। ताल छापर अभ्यारण्य जो है वह कहाँ है? चूरू में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 22, प्राचीन समय में मध्य पूर्व और चीन के मध्य का व्यापारिक मार्ग में स्थित मंडावा पर किसका शासन था? तो यहाँ मंडावा पर शासन था ठाकुर नवल सिंह का। ठीक है, याद रखना है, प्राचीन समय में मध्य पूर्व और चीन के मध्य का जो प्राचीन व्यापारिक मार्ग था वहां पर मंडावा पर अधिकार किसका था? ठाकुर नवल सिंह का। झुंझुनू और सीकर के मध्य स्थित नवलगढ़ जो सुंदर हवेलियों के लिए प्रसिद्ध है। तो नवलगढ़ जहां सुंदर हवेलियां हैं, यहाँ पर स्थित मुख्य किला जो है किसने बनवाया? ठाकुर नवल सिंह ने ही बनवाया था। ठीक है, इन्होंने किला बनवाया, पूरा चारों तरफ नगर बसाया, जहां पर जो व्यापारी थे वो आकर भी रहे थे। ठीक है, तो सामान का जो आदान प्रदान इस तरीके से नगर जो है वह था, तो पर्यटकों की दृष्टि से काफी आकर्षण का केंद्र था। झुंझुनू का हवा महल किसे कहा जाता है? झुंझुनू का हवा महल किसे कहा जाता है? खेतड़ी महल को झुंझुनू का हवा महल कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 25, 1770 ईस्वी में निर्मित खेतड़ी महल की बनावट की क्या विशेषता है? खेतड़ी महल की क्या विशेषता है? महल में झरोखे और खिड़की नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर इसकी सबसे बड़ी विशेषता क्या है कि खेतड़ी महल में कोई भी झरोखा नहीं है, कोई भी खिड़की नहीं और कोई भी द्वार नहीं है। ठीक है, महल में कोई भी झरोखा या द्वार नहीं है और फिर भी इसे क्या बोलते हैं? हवा महल बोलते हैं।
लक्ष्मणगढ़ सीकर में स्थित श्रद्धानाथ जी का आश्रम किस संप्रदाय विशेष से संबंधित है? लक्ष्मणगढ़ सीकर में स्थित श्रद्धानाथ जी का जो आश्रम है वह किस संप्रदाय विशेष से संबंधित है? यह नाथ संप्रदाय से नाथ संप्रदाय से संबंधित है। सूफी संत कमरुद्दीन शाह की दरगाह कहाँ स्थित है? सूफी संत कमरुद्दीन शाह की दरगाह कहाँ स्थित है? यह नेहरा पहाड़ की तलहटी में खेतड़ी महल के पश्चिम में स्थित है। शेखावटी में स्थित लक्ष्मणगढ़ किला की स्थापत्य की क्या विशेषता है? शेखावटी में स्थित लक्ष्मणगढ़ किला, इसके स्थापत्य की क्या विशेषता है? यह बिखरी चट्टानों के टुकड़ों को संजोकर बनाया गया था। तो लक्ष्मणगढ़ किला, इसकी विशेषता ये है कि यह बिखरी चट्टानों के टुकड़ों को संजोकर बनाया गया। शेखावटी का फतेहपुर शहर किसके द्वारा और कब स्थापित किया गया? शेखावटी का फतेहपुर शहर किसके द्वारा और कब स्थापित किया गया? यह कायम खानी नवाब फतेह मोहम्मद द्वारा 1508 ईस्वी में स्थापित किया गया। शेखावटी का जो फतेहपुर शहर है वह कायम खानी नवाब फतेह मोहम्मद द्वारा 1508 ईस्वी में स्थापित किया गया। इन्होंने 1516 में फतेहपुर के किले का निर्माण करवाया था। सीकर की राजधानी रह चुके फतेहपुर में किले का निर्माण कब किया गया था? तो मैंने अभी बताया कि 1516 में फतेहपुर के किले का निर्माण करवाया गया था। शेखावटी की लोकप्रिय सांस्कृतिक राजधानी किसे कहा जाता है? शेखावटी की लोकप्रिय सांस्कृतिक राजधानी जो है वह किसे कहा जाता है? तो फतेहपुर को ही कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, शेखावटी में स्थित फतेहपुर में दर्शनीय स्थान है। तो यहाँ फतेहपुर जो राजधानी थी वहां पर दर्शनीय स्थान देखने लायक पर्यटकों के लिए द्वारिकाधीश मंदिर, सिंघानिया हवेली, नादिन ला प्रिंस कल्चरल सेंटर और फतेहचंद की हवेली उल्लेखनीय है। तो आज हमने जालोर जिला, झालावाड़ जिला और शेखावटी क्षेत्र, इससे संबंधित प्रश्न जो है वो complete कर लिए हैं। नेक्स्ट हम जो पर्यटन स्थल करेंगे वो करेंगे जोधपुर जिले के, करौली जिले के और कोटा जिले के, ठीक है। तो इस तरीके से आपके जो जिले हैं ज्यादा नहीं है। उसके बाद नागौर, पाली, बीकानेर, राजसमंद, सवाई माधोपुर, सिरोही, टोंक, श्री गंगानगर और उदयपुर, इतने जिले जो हैं वो आपके थोड़े बाकी हैं, लेकिन फैक्ट जो है वो
ज़्यादा नहीं है। हम करने वाले हैं जोधपुर जिला, करौली जिला और कोटा जिला। तो चलिए इन तीन जिलों के बारे में हम बहुत अच्छे से ध्यान से क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में देखेंगे, पढ़ेंगे और याद करने की कोशिश करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। मेहरानगढ़ किला कहाँ स्थित है? मेहरानगढ़ का किला कहाँ स्थित है? यह जोधपुर में 125 मीटर ऊंची सिंधी पहाड़ी पर स्थित है। तो मेहरानगढ़ का किला जो है वह जोधपुर में स्थित है। चित्रित दीवारों के लिए प्रसिद्ध मोती महल, फूल महल और शीश महल किस किले का हिस्सा है? यानी मोती महल, फूल महल और शीश महल, इनकी दीवारों पर चित्र जो है वह बनाए गए हैं। तो यह किस किले का हिस्सा है? तो मोती महल, फूल महल और शीश महल यह मेहरानगढ़ किले का ही हिस्सा है, जो कहाँ है? जोधपुर में। जोधपुर में स्थित जसवंत थड़ा का निर्माण किसने और क्यों करवाया था? जोधपुर में स्थित जसवंत थड़ा का निर्माण किसने और क्यों करवाया था? यह महाराजा जसवंत सिंह के उत्तराधिकारी सरदार सिंह ने जसवंत सिंह की ही स्मृति स्मारक के रूप में बनवाया था। तो जसवंत थड़ा जो है वह महाराजा जसवंत सिंह की स्मृति स्मारक के रूप में बनवाया गया। किसने बनवाया? सरदार सिंह ने बनवाया। कहाँ पर? जोधपुर में। rajasthan का ताजमहल किसे कहा जाता है? rajasthan का ताजमहल किसे कहा जाता है? तो देखिए, जसवंत थड़ा को ही rajasthan का ताजमहल कहा जाता है, जो जोधपुर में स्थित है। जोधपुर स्थित मंडोर रावण के ससुराल के नाम से प्रसिद्ध स्थान प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? जोधपुर में स्थित मंडोर जो है वह रावण के ससुराल के नाम से प्रसिद्ध स्थान प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? यह मांडवपुर के नाम से जाना जाता था, जिसका वर्तमान में क्या हो गया है नाम? मंडोर। प्राचीन काल में यह मारवाड़ की राजधानी रही। rajasthan में रावण का मेला कहाँ और कब लगता है? rajasthan में रावण का मेला कहाँ और कब लगता है? यह मंडोर में लगता है, जोधपुर में है जो, और होली के दूसरे दिन लगता है। नेक्स्ट देखिए, कायलाना झील कहाँ स्थित है? कायलाना झील कहाँ स्थित है? यह जोधपुर में जैसलमेर मार्ग पर स्थित है। कायलाना झील जो है वह कहाँ स्थित है? जोधपुर में जैसलमेर मार्ग पर।
माचिया सफारी उद्यान नामक पक्षी विहार, ठीक है, तो माचिया सफारी उद्यान जो है वो पक्षी विहार है। यह कहाँ है? तो यह जोधपुर में ही है। जोधपुर में जैसलमेर मार्ग पर कायलाना झील से एक किलोमीटर दूर स्थित है माचिया सफारी उद्यान। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 41, ग्यारह सौ उनसठ ईस्वी में जल स्रोत के तौर पर विकसित बालसमंद झील कहाँ स्थित है? तो राजसमंद झील के बारे में तो आपने पढ़ा, बालसमंद झील जो है वह जोधपुर में जोधपुर मंडोर रोड पर स्थित है, ठीक है। तो बालसमंद झील जो है वह जोधपुर मंडोर रोड पर स्थित है। चलिए जोधपुर जिले से संबंधित सभी क्वेश्चन जो हैं वो complete होते हैं। नेक्स्ट देखिए करौली जिले से संबंधित पर्यटन स्थल केला देवी का मंदिर कहाँ स्थित है? तो सभी जानते हैं करौली में स्थित है। करौली के बाहर 25 किलोमीटर दूर त्रिकूट पहाड़ियों के मध्य काली सिंध नदी के किनारे स्थित है। देवी के नौ शक्ति पीठों में एक मानी जाने वाली केला देवी का मंदिर कब स्थापित हुआ था? देवी के नौ शक्ति पीठों में मानी जाने वाली जो केला देवी हैं उनका मंदिर कब स्थापित किया गया? 1100 ईस्वी में स्थापित किया गया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 44, केला देवी मंदिर में वार्षिक रूप से मेला कब आयोजित किया जाता है? केला देवी मंदिर में वार्षिक रूप से मेला कब आयोजित किया जाता है? तो यह चैत्र माह में आयोजित किया जाता है। केला देवी के मंदिर के साथ स्थित हनुमान जी का मंदिर है, जिन्हें स्थानीय रूप से क्या कहा जाता है? तो ये क्वेश्चन बहुत बार हम देख चुके हैं, लांगुरिया कहा जाता है। करौली जिले में स्थित श्री महावीर जैन मंदिर, इसमें मेले का आयोजन कब किया जाता है? तो महावीर जैन मंदिर कहाँ है? करौली जिले में। और मेले का आयोजन जो है, आयोजन चैत्र शुक्ल त्रयोदशी से वैशाख कृष्ण पक्ष प्रथमा तक आयोजन इसका होता है। मेहंदीपुर बालाजी मंदिर, जहाँ की मान्यता के अनुसार पागल व बीमार लोगों को स्वस्थ किया जाता है, rajasthan के किस जिले में है? तो मेहंदीपुर बालाजी मंदिर कहाँ है? यह करौली में स्थित है, मेहंदीपुर गांव में।
नेक्स्ट देखिए, तो अभी तक हमने जो क्वेश्चन किए हैं वो सभी क्वेश्चन जो हैं वो आप लोग याद भी कर चुके हैं, सभी क्वेश्चन आप लोगों को आते भी हैं, तो कोई भी परेशानी की बात नहीं होगी कि हम इतने सारे क्वेश्चन जो है वो कैसे करेंगे, क्योंकि सभी चीजें जो है वो आप लोग याद कर चुके हैं। कोटा बैराज नामक जल संग्रह स्थल किस नदी पर स्थित है? तो कोटा बैराज नामक जल संग्रह चंबल नदी पर स्थित है कोटा में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 49, कोटा बैराज के निकट स्थित कंसुआ मंदिर किस देवी देवता को समर्पित है? तो देखिए इतनी बड़ी नॉलेज जो है वो आपको इन बुक्स में मिलती है। इन बुक्स के बाहर जो है वो कुछ भी नहीं होता है। जिस बच्चे ने इन बुक्स को बहुत अच्छे से डीप में जाकर हर एक क्वेश्चन को याद कर लिया, तो ये सोचिए उसका REET का, PATWAR का, RAS का, history से संबंधित कोई भी क्वेश्चन जो है वो गलत नहीं होगा। तो इसका आंसर क्या है? यह भगवान शिव को समर्पित है। कोटा बैराज के निकट स्थित कंसुआ मंदिर जो है वह किसको समर्पित है? भगवान शिव को। मंदिर में दुर्लभ चौमुखी शिवलिंग भी स्थापित है। नेक्स्ट देखिए, मुकुंदरा बाघ अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? मुकुंदरा बाघ अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो geography में आपने बहुत अच्छे से पढ़ा, कोटा से 50 किलोमीटर दूर रावत भाटा मार्ग पर स्थित सैलझर व कोलीपुरा गिरधरपुरा होते हुए दर्रा गांव तक मुकुंदरा बाघ अभ्यारण्य जो स्थित है। ठीक है, बस इतना याद रखना है आपको कि मुकुंदरा बाघ अभ्यारण्य कहाँ है, कोटा में। मुकुंदरा बाघ अभ्यारण्य में बाघ के अतिरिक्त कौन से अन्य जीव देखने को मिलते हैं? तो यहाँ बाघ तो मिलता ही है, इसके अलावा पैंथर, भालू, हिरण, जंगली सुअर, लोमड़ी, सियार, ये सभी प्रवासी पक्षी जो हैं वह भी देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 52 है, जग मंदिर और किशोर सागर का निर्माण किसने और कब करवाया था? जग मंदिर और किशोर सागर का निर्माण जो है वह किसने करवाया था? तो यह कोटा महाराव दुर्जनशाल सिंह की महारानी और उदयपुर की राजकुमारी बृज कंवर द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। कब करवाया गया था? 1743 से लेकर 1745 तक। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 53, कोटा स्थित अभेड़ा महल का निर्माण कब व क्यों किया गया? कोटा स्थित अभेड़ा मार्ग का निर्माण कब किया गया और क्यों किया गया? इसका निर्माण 18वीं शताब्दी में शाही आरामगाह के तौर पर कोटा से 8 किलोमीटर दूर जो है वह स्थित किया गया।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 54, अभेड़ा महल में कृत्रिम जलाशय किसने बनवाया था? अभेड़ा महल में कृत्रिम जलाशय किसने बनवाया था? तो यह जलाशय राजकुमारी धीर दे द्वारा बनवाया गया था। राजकुमारी धीर दे द्वारा कृत्रिम जलाशय बनवाया था अभेड़ा महल में। अभेड़ा महल के कृत्रिम जलाशय में किसके शासनकाल में मगरमच्छों की विभिन्न प्रजातियों को पाला गया, जिस कारण यह तालाब जो है वह प्रसिद्ध है? महाराव उम्मेद सिंह द्वितीय के शासनकाल में अभेड़ा महल के कृत्रिम जलाशय में मगरमच्छों की विभिन्न प्रजातियों को पाला गया, इसीलिए यह तालाब प्रसिद्ध है। तो आज हमने तीनों जिलों को complete किया, जोधपुर जिला, करौली जिला और कोटा जिला। दोबारा से तीन जिलों को एक साथ करेंगे, नागौर, पाली और बीकानेर। तो इनसे संबंधित जो भी क्वेश्चन होंगे उनको आप बहुत अच्छे से और ध्यान से पढ़ेंगे। क्वेश्चन 56 देखिए, कॉटन की बेहतरीन किस्म के लिए पहचाने जाने वाला लाडनू rajasthan के किस जिले में स्थित है? कॉटन की बेहतरीन किस्म के लिए पहचाना जाने वाला लाडनू rajasthan के किस जिले में है? यह नागौर जिले में है। तो लाडनू कहाँ है? नागौर जिले में। किसके लिए प्रसिद्ध है यह? कॉटन की बेहतरीन किस्म के लिए प्रसिद्ध है। नागौर में 10वीं शताब्दी में निर्मित लाडनू किस धर्म विशेष के लिए प्रसिद्ध आध्यात्मिक केंद्र माना जाता है? यह जैन धर्म के लिए माना जाता है। जैन विश्व भारती विश्वविद्यालय के लिए जाना जाता है। यह कहाँ है? नागौर जिले में। विश्व विख्यात संत आचार्य जी तुलसी rajasthan के किस जिले से संबंधित थे? ऐसे ही क्वेश्चन आपके REET में आने वाले हैं। विश्वविख्यात संत आचार्य श्री तुलसी rajasthan किस जिले से थे? यह नागौर जिले से थे। तो देखिए, ऐसा मत सोचिएगा कि मैम ने बोला है कि यही क्वेश्चन आएगा, इसी तरीके से क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में आएंगे। बहुत ही आसान से प्रश्न होंगे, क्योंकि बहुत आसान प्रश्न जो हैं उन पर आप लोग ध्यान नहीं देते हैं, सोचते हैं कि ये तो सभी कर लेंगे, सभी को आते हैं, और वही क्वेश्चन जो है एग्जामिनर पूछ लेते हैं। नागौर में स्थित बड़े पीर साहब दरगाह को कब संग्रहालय के तौर पर खोला गया? नागौर में स्थित पीर साहब दरगाह को संग्रहालय के तौर पर कब खोला गया? 17 अप्रैल 2008 को खोला गया। कब खोला गया? 17 अप्रैल 2008 को।
नागौर में स्थित बड़े पीर साहब दरगाह में रखी कुरान शरीफ किसने लिखी थी? यह लिखी थी हजरत सैयद सैफुद्दीन अब्दुल जिलानी ने, सुनहरी स्याही में लिखी थी। नागौर में स्थित जो बड़े पीर साहब दरगाह में रखी कुरान शरीफ है वो किसके द्वारा लिखी गई है? सैफुद्दीन अब्दुल जिलानी के द्वारा लिखी गई है। नागौर में स्थित बड़े पीर साहब दरगाह में कौन सी प्रसिद्ध लोकप्रिय वस्तु सुशोभित है? तो देखिए, हजरत सैयद सैफुद्दीन अब्दुल जिलानी की छड़ी, पगड़ी और उनके द्वारा लिखित कुरान शरीफ। इसके अलावा 1805 सन के भारतीय सिक्के, अब्राहम लिंकन की छवि वाले अमेरिकन सिक्के, इतनी सारी लोकप्रिय वस्तु जो है वो वहाँ पर रखी हुई हैं। कहाँ? नागौर में स्थित बड़े पीर शाह दरगाह में। प्रसिद्ध सूफी संत बाबा हरिराम का स्थान नागौर के किस गाँव में है? प्रसिद्ध सूफी संत बाबा हरिराम का स्थान नागौर के किस गाँव में है? यह छोरड़ा गाँव में है। नागौर के छोरड़ा गाँव में है। छोरड़ा नागौर में वार्षिक मेले का आयोजन कब किया जाता है? तो नागौर में वार्षिक मेले का आयोजन जो है वह भाद्रपद चतुर्थी और पंचमी को किया जाता है। पाड़ी, पाली में स्थित, दोबारा से बोल देते हैं क्वेश्चन 64 देखिए, पाली में स्थित 15वीं शताब्दी में निर्मित प्रसिद्ध रणकपुर के मंदिर किसको समर्पित है? तो बहुत अच्छे से पता है आपको, रणकपुर का जैन मंदिर है, तो जैन धर्म से संबंधित है यह और यह आदिनाथ को समर्पित है। रणकपुर के मंदिर जो कि मंदिरों का एक परिसर है, किसके तात्कालिक शासनकाल में बनवाया गया? यह राणा कुंभा के शासनकाल में बना था। नेक्स्ट देखिए, जवाई बाँध किस नदी पर निर्मित है? जवाई बाँध किस नदी पर स्थित है? तो यह बाँध जो है वह जवाई नदी पर ही बनाया गया है और पता है कि लूणी नदी की सहायक नदी है जवाई नदी। नेक्स्ट देखिए, पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बाँध जवाई बाँध का निर्माण किसने करवाया था? तो सभी ने geography में बहुत अच्छे से याद कर लिया होगा कि जोधपुर के महाराजा उम्मेद सिंह ने जवाई बाँध का निर्माण करवाया था जवाई नदी पर। देशनोक करणी माता का मंदिर कहाँ स्थित है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। यह बीकानेर से 30 किलोमीटर दूर देशनोक गाँव में स्थित है।
कौन सा मंदिर टेंपल ऑफ रैट्स के नाम से जाना जाता है? टेंपल ऑफ रेट यानी कि चूहा, तो यह चूहों के मंदिर के नाम से जाना जाता है। देशनोक का करणी माता का मंदिर जो कि सफेद चूहों के लिए जाना जाता है। देशनोक करणी माता के मंदिर से जुड़ी किंवदंती अनुसार करणी माता के सौतेले पुत्र का क्या नाम था? तो देखिए ऐसे क्वेश्चन जो हैं वो भी अगर एग्जामिनर पूछ लें तो हमें उसका आंसर भी आता है। करणी माता के सौतेले पुत्र का क्या नाम था? लक्ष्मण। नेक्स्ट है क्वेश्चन 71, rajasthan राज्य अभिलेखागार कहाँ स्थित है? देखिए very very important question, Rajasthan राज्य अभिलेखागार बीकानेर जिले में स्थित है। बहुत ही अच्छे से याद रखिएगा, rajasthan राज्य अभिलेखागार बीकानेर जिले में स्थित है। rajasthan राज्य अभिलेखागार जो बीकानेर में है, किस कारण से शिक्षाविदों और शोधकर्ताओं का यहाँ जमावड़ा बना रहता है? तो उसकी वजह क्या है? यहाँ स्थित विभिन्न राजस्थानी राजस्थानी रियासतों के विभिन्न भाषाओं के क्या हैं? फरमान, हस्तलिखित प्रतियां, फरमानों, संरक्षित प्राचीन प्रशासनिक रिकॉर्ड के कारण जो है यहाँ पर शिक्षाविद और शोधकर्ता जो है वो यहाँ आते हैं। अविजित कहा जाने वाला जूनागढ़ का किला जिसे कोई नहीं जीत पाया, तो इसकी किसके द्वारा बनवाया गया? यह राजा राय सिंह के द्वारा बनवाया गया था, अकबर के जो सूबेदार रहे, ठीक है, राय सिंह के द्वारा जूनागढ़ का किला बनवाया गया था। कहाँ बनवाया गया था? बीकानेर में। अविजित कहा जाने वाला जूनागढ़ का किला कब बनवाया गया था? तो यह 1588 ईस्वी में बनाया गया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 75, जूनागढ़ का किला किस प्रकार के पत्थर से निर्मित किया गया है? जूनागढ़ का किला किस प्रकार के पत्थर से निर्मित किया गया है? यह लाल बलुआ संगमरमर द्वारा निर्मित किया गया है। लाल बलुआ और संगमरमर द्वारा निर्मित है जूनागढ़ का किला। लालगढ़ पैलेस का निर्माण किसने और कब करवाया? लालगढ़ पैलेस का निर्माण जो है वह किसने करवाया और कब करवाया? यह महाराजा गंगा सिंह ने 1902 ईस्वी में करवाया गया था। महाराजा गंगा सिंह ने 1902 में लालगढ़ पैलेस का निर्माण करवाया। लालगढ़ पैलेस का निर्माण किसकी स्मृति में किया गया है? लाल, लालगढ़ पैलेस का निर्माण किसकी स्मृति में किया गया है? महाराजा गंगा सिंह के पिता महाराजा लाल सिंह की स्मृति में। महाराजा गंगा सिंह के पिता महाराजा लाल सिंह की स्मृति में महाराजा गंगा सिंह ने लालगढ़ पैलेस का निर्माण करवाया था।
लालगढ़ पैलेस की वास्तुशिल्प की रूपरेखा किसके द्वारा दी गई है? तो देखिए, सर स्विंटन जैकब द्वारा रूपरेखा जो है वह दी गई है। लालगढ़ पैलेस का निर्माण किस प्रकार के पत्थर से किया गया है? तो इसका निर्माण जो है वह केवल लाल बलुआ पत्थर द्वारा किया गया है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 80, लालगढ़ पैलेस में किस प्रकार की स्थापत्य शैली देखने को मिलती है? तो किस प्रकार की स्थापत्य शैली दिखाई देती है? राजपूताना, इस्लामी और यूरोपीय। ठीक है, तीन स्थापत्य शैली, राजपूताना, इस्लामी और यूरोपीय स्थापत्य शैली देखने को मिलती है लालगढ़ पैलेस में। इस पैलेस में विकसित म्यूजियम किस नाम से जाना जाता है? लालगढ़ पैलेस में जो म्यूजियम है किस नाम से जाना जाता है? यह शार्दुल म्यूजियम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए, कोलायत किसकी तपोस्थली मानी जाती है? तो कोलायत जो है वह कपिल मुनि की तपोस्थली मानी जाती है, जो सांख्य योग के प्रणेता भी रहे। तो सांख्य योग के प्रणेता कपिल मुनि की तपोस्थली कहाँ है? कोलायत बीकानेर में। कोलायत कहाँ स्थित है? तो अभी मैंने आपको बताया, यह बीकानेर में स्थित है। कोलायत नामक झील बीकानेर से लगभग 50 किलोमीटर दूर स्थित है। बीकानेर जिले में स्थित कतरियासर गांव किसके लिए प्रसिद्ध है? तो कतरियासर गांव जो है वह जसनाती संप्रदाय के लोगों के द्वारा यहाँ अग्नि नृत्य किया जाता है। हमने जब नृत्य का चैप्टर पढ़ा था तो वहां पर हमने ये चीज देखी थी। तो कतरियासर गांव कहाँ है? बीकानेर में। तो यह क्यों प्रसिद्ध है? जसनाथ जी के अग्नि नृत्य के कारण। राष्ट्रीय उष्ट्र अनुसंधान केंद्र किस जीव से संबंधित केंद्र है? तो देखिए, उष्ट्र क्या है? तत्सम शब्द है, इसका तद्भव रूप क्या होगा? ऊंट। तो राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र जो है वहां क्या होंगे? ऊंट होंगे, तो ऊंटों से संबंधित है। राष्ट्रीय उष्ट्र अनुसंधान केंद्र का संचालन किसके द्वारा किया जाता है? भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय उष्ट्र अनुसंधान केंद्र का संचालन किया जाता है। राष्ट्रीय उष्ट्र अनुसंधान केंद्र कितने क्षेत्र में निर्मित है? तो देखिए, बीकानेर में है राष्ट्रीय उष्ट्र अनुसंधान, याद रखना है आपको। और यह 2000 एकड़ भूमि में निर्मित है। 2000 एकड़ भूमि में निर्मित है राष्ट्रीय उष्ट्र अनुसंधान केंद्र, जो कहाँ है? बीकानेर जिले में। तो चलिए क्वेश्चन 87 तक complete किए हमने। नागौर, पाली और बीकानेर जिला, तीन जिलों को complete कर लिया है। इसके बाद क्वेश्चन 88, मेवाड़ का कौन सा किला महाराणा प्रताप की जन्मस्थली कहा जाता है? मेवाड़ का कौन सा किला महाराणा प्रताप की जन्मस्थली कहा जाता है? तो वह है कुंभलगढ़ का किला। कुंभलगढ़ का किला कहाँ स्थित है? कुंभलगढ़ का किला कहाँ स्थित है? तो यह मेवाड़ क्षेत्र में उदयपुर से चौरासी किलोमीटर दूर अरावली पर्वत श्रेणी की गोद में स्थित है। तो कुंभलगढ़ का किला कहाँ है? अरावली पर्वत श्रेणी की गोद में उदयपुर में स्थित है। कुंभलगढ़ की किला किसके द्वारा व कब बनवाया गया? कुंभलगढ़ कुंभलगढ़ का किला किसके द्वारा और कब बनवाया गया? यह राणा कुंभा द्वारा बनवाया गया। कब बनवाया गया? पंद्रहवीं शताब्दी में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 91, बनवीर द्वारा विक्रमादित्य की हत्या के बाद महाराणा उदय सिंह को बाल्यकाल में किस किले में शरण मिली थी? तो देखिए सारे क्वेश्चन आप लोग याद कर चुके हैं, कुंभलगढ़ किला। नेक्स्ट देखिए 92, कुंभलगढ़ की दीवार कितने क्षेत्र में फैली हुई है? कुंभलगढ़ की दीवार कितने क्षेत्र में फैली हुई है? तो यह लगभग 36 किलोमीटर क्षेत्र में फैली हुई है। यह एक साथ आठ घुड़सवारों के चलने हेतु पर्याप्त चौड़ी और मजबूत भी है। देखिए मैंने सारे क्वेश्चन जो है वो इंक्लूड किए हैं, उसकी वजह ये है, मुझे पता है ये सब रिपीट है क्योंकि हम सिक्स से टेंथ तक की history complete कर चुके हैं, वहाँ हमने ये सब कुछ पढ़ लिया था, ठीक है, और याद भी कर लिया था। लेकिन कई बच्चे ये बोलने लग जाते कि आपने चैप्टर जो है वो हर एक लाइन जो है वो क्वेश्चन क्वेश्चन फॉर्मेट के रूप में नहीं दी, इस वजह से हर क्वेश्चन को इसमें इंक्लूड किया गया है, इसीलिए वीडियो जो है वो काफी आए हैं इस चैप्टर के, ठीक है। तो मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा है आप लोगों के लिए ही। राजसमंद झील का आकार कितना है? राजसमंद झील का आकार कितना है? यह आकार देखिए, झील की परिधि 22.5 किलोमीटर, गहराई 30 फीट, जल ग्रहण क्षेत्र 524 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट है 94 क्वेश्चन, विश्व युद्ध के दौरान किसने राजसमंद झील को 6 वर्षों तक समुद्री विमान आधार पर उपयोग किया था? विश्व युद्ध के दौरान किसने राजसमंद झील को 6 वर्षों तक समुद्री विमान आधार पर उपयोग किया था? तो वह है इंपीरियल एयरवेज। इंपीरियल एयरवेज। हल्दी घाटी कहाँ है? तो हल्दी घाटी का युद्ध सभी जानते हैं, तो यह कहाँ है? राजसमंद में उदयपुर से 40 किलोमीटर दूर अरावली पर्वत श्रेणी में ही हल्दी घाटी स्थित है।
हल्दी घाटी किस, किसके मध्य युद्ध के लिए विख्यात है? बहुत ही आसान है, महाराणा प्रताप और अकबर के बीच। महाराणा प्रताप के घोड़े का क्या नाम था? तो महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम था चेतक। नेक्स्ट देखिए, महाराणा प्रताप के घोड़े चेतक की समाधि कहाँ स्थित है? ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। याद रखिएगा, जो चेतक घोड़ा था महाराणा प्रताप का, उसकी समाधि जो है वह 1576 ईस्वी में निर्मित की गई थी। कहाँ? हल्दी घाटी में। रणथंभौर का किला किस राष्ट्रीय उद्यान क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो देखिए, जो क्वेश्चन था चेतक वाला, तो आप लोगों को याद भी है कि बलीचा नामक स्थान पर है, और यदि हल्दी घाटी ऑप्शन में आता है तो आप हल्दी घाटी भी करेंगे। रणथंभौर का किला किस राष्ट्रीय उद्यान के क्षेत्र के अंतर्गत आता है? रणथंभौर का किला किस राष्ट्रीय उद्यान के क्षेत्र के अंतर्गत आता है? यह रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान क्षेत्र के अंतर्गत आता है। हंड्रेड क्वेश्चन है, रणथंभौर किले का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? रणथंभौर किले का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो यहाँ आंसर है रणथंभौर देव द्वारा। ठीक है, रणथंभौर किले का निर्माण रणथंभौर देव द्वारा करवाया गया था दसवीं से ग्यारहवीं शताब्दी में चौहान शासक के द्वारा। प्रसिद्ध महाराणा सांगा के खानवा के युद्ध में घायल होने पर किस जगह ले जाया गया था? प्रसिद्ध महाराणा सांगा के खानवा के युद्ध में घायल होने पर किस जगह ले जाया गया था? तो रणथंभौर के किले में ले जाया गया था। नेक्स्ट देखिए 102 है, किस मुस्लिम आक्रमणकारी से बचने के लिए रणथंभौर में राजघराने की महिलाओं द्वारा जौहर किया गया था? तो वह किस मुस्लिम आक्रमणकारी के द्वारा यह हुआ था? अलाउद्दीन खिलजी द्वारा। बहुत अच्छे से आप लोग जानते हैं। अरावली पर्वत श्रृंखला का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है अरावली पर्वत श्रृंखला का? यह गुरु शिखर है। ठीक है, सबसे उच्च शिखर कौन सा है? गुरु शिखर, जो कि समुद्र तल से, ठीक है, समुद्र तल से 1722 मीटर ऊंचा है। गुरु शिखर में चढ़ने से पूर्व कौन सा मंदिर दिखाई देता है? गुरु शिखर में चढ़ने से पहले कौन सा मंदिर दिखाई देता है? यह भगवान दत्तात्रेय का मंदिर है, जो कि ऋषि आत्रेय और अनसुईया के पुत्र का। सिरोही में स्थित दिलवाड़ा का मंदिर किस धर्म विशेष से संबंधित है? तो दिलवाड़ा में कौन सा मंदिर है? जैन धर्म का मंदिर है। नेक्स्ट देखिए 106, दिलवाड़ा जैन मंदिर का निर्माण किस समय माना जाता है? तो किस समय का माना जाता है? यह मंदिर जो है वो 12वीं से 13वीं शताब्दी के मध्य माना जाता है। तो इतना ज्यादा एक्सप्लेन मैं नहीं करूंगी यहाँ पर, क्योंकि क्वेश्चन ही मैंने इतने अच्छे से सभी दे दिए हैं कि एक्सप्लेनेशन जो है वो यहाँ पर कुछ भी नहीं रह जाता है, और इससे पहले ये सारी चीजें हम लोग कर भी चुके हैं।
भारत की पहली मानव निर्मित झील कौन सी है? तो कौन सी है भारत की पहली मानव निर्मित झील? तो वह है नक्की झील, माउंट आबू सिरोही में है जो, ठीक है। भारत की पहली निर्मित झील कौन सी है, वो भी मानव निर्मित, तो कौन सी है? नक्की झील। नक्की झील के निकट 1948 में स्वर्गीय महात्मा गांधी की अस्थियों का अंश प्रवाहित किया, उस स्थान को किस नाम से जाना जाता है? तो किस नाम से जाना जाता है? गांधी घाट के नाम से जाना जाता है। नक्की झील के नाम में किंवदंती के अनुसार नक्की शब्द से क्या अभिप्राय है? नाखून। किंवदंती के अनुसार झील का निर्माण देवताओं ने नाखून से खोदकर किया था। माउंट आबू स्थित नक्की झील का आकार कितना है? माउंट आबू स्थित नक्की झील का आकार कितना है? यह 80 फुट गहरी है और एक बटे चार मील चौड़ी है, ठीक है। 80 फुट गहरी है और एक बटे चार मील चौड़ी है। एक क्वेश्चन था कि कुंभलगढ़ का किला कहाँ स्थित है, तो मैंने आपको ये बता दिया था कि उदयपुर में स्थित है। तो ये ना बोलकर मुझे क्या बोलना था कि यह उदयपुर से उत्तर की तरफ लगभग चौरासी किलोमीटर दूरी पर स्थित है। अगर ये लाइन भी होती तो ये भी सही रहती। और वैसे कुंभलगढ़ का किला कहाँ है? राजसमंद में ही स्थित है। तो आप लोगों ने ही इसका आंसर जो है वो सही बताया है कमेंट में, तो इससे ये पता लगता है कि आप लोग कितने अच्छे से ध्यान से पढ़ते हो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन 111, बीसलपुर बांध कहाँ स्थित है? बीसलपुर बांध कहाँ स्थित है? geography में बहुत अच्छे से पढ़ा है आप लोगों ने, टोंक जिले में स्थित है, देवली कस्बे के पास। और बीसलपुर बांध जो है वो बनास नदी पर बना है। किस बांध का पानी जयपुर के लिए जीवनदायी कहा जाता है? तो वह बीसलपुर बांध का पानी ही है। देखिए एक और क्वेश्चन जो है वो मुझे याद आया कमेंट में कि किसी ने मुझसे पूछा कि सिक्स से टेंथ तक की हमने कर ली है, अब हम हमारे लिए ये सही है क्या, इसके आगे भी पढ़ें क्या? तो आप लोग एक काम करिए, जिनको भी डाउट हो रहा है कि शायद हमारा कुछ छूट चुका है, क्यों जो लास्ट ईयर क्वेश्चन paper है उनको आप सॉल्व करिए, जिससे कि आपको ये अंदाजा हो जाएगा कि हम लोग बिल्कुल सही पढ़ रहे हैं। ठीक है, यदि आप patwar की तैयारी कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक पढ़नी चाहिए, RAS की कर रहे हैं तो भी पढ़नी चाहिए। ठीक है, लेकिन आपके एग्जाम के लिए इतना काफी है अगर आपने हर क्वेश्चन जो है वो ध्यान से देखा है, पढ़ा है और समझा है।
किस बांध का पानी जयपुर के लिए जीवनदायी कहा जाता है? बीसलपुर बांध का पानी। बीसलपुर बांध किस नदी पर निर्मित किया गया है? बीसलपुर बांध किस नदी पर निर्मित किया गया है? तो मैंने आपको बताया कि बनास नदी पर। बीसलपुर बांध का निर्माण कब करवाया गया था? तो देखिए कब करवाया गया था? 1999 ईस्वी में। नेक्स्ट है, सुनहरी कोठी rajasthan के किस जिले में स्थित है? सुनहरी कोठी rajasthan के किस जिले में स्थित है? यह नजरबाग रोड पर बड़ा कुआं के निकट टोंक में स्थित है। ठीक है, डायरेक्ट पूछा भी जा सकता है कि सुनहरी कोठी rajasthan में कहाँ स्थित है, किस जिले में, तो आंसर क्या है? टोंक जिला। टोंक स्थित सुनहरी कोठी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? टोंक में स्थित जो सुनहरी कोठी है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो उसे जाना जाता है गोल्डन मैंशन या शीश महल। सुनहरी कोठी को rajasthan सरकार द्वारा ऐतिहासिक स्मारक कब घोषित किया गया? सुनहरी कोठी को rajasthan सरकार द्वारा ऐतिहासिक स्मारक कब घोषित किया गया? 7 मार्च 1996 को। 7 मार्च 1996 को घोषित किया गया। डिग्गी कल्याण जी का मंदिर कहाँ स्थित है? डिग्गी कल्याण जी का मंदिर जो है वह कहाँ स्थित है? यह टोंक जिले में ही शहर से 60 किलोमीटर दूर स्थित है। टोंक जिले में शहर से 60 किलोमीटर दूर स्थित है। डिग्गी कल्याण जी का मंदिर कितना पुराना माना जाता है? डिग्गी कल्याण जी का मंदिर कितना पुराना माना जाता है? तो यह 5600 वर्ष पुराना माना जाता है। डिग्गी कल्याण जी का मंदिर किस देवता को समर्पित है? डिग्गी कल्याण जी का मंदिर किस देवता को समर्पित है? यह श्री डिग्गी कल्याण जी को समर्पित है। श्री डिग्गी कल्याण जी को किसका अवतार माना जाता है? श्री डिग्गी कल्याण जी को किसका अवतार माना जाता है? तो भगवान विष्णु को, श्री डिग्गी कल्याण जी को किसका अवतार माना जाता है? भगवान विष्णु का। Rajasthan का अन्न भंडार किसे कहा जाता है? तो ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं कि rajasthan का अन्न भंडार जो है वो किसे कहा जाता है? तो आंसर क्या है? श्री गंगानगर। ज्यादा डीप में जाके आपसे history में नहीं पूछा जाता है, आप लोगों से geography में थोड़ा सा अच्छे तरीके से क्वेश्चन जो है एग्जाम में आता है, और polity में आपके कंसेप्ट क्लियर हो तो क्वेश्चन जो है वो कैसे भी पूछ लिया जाए, ठीक है। और history में ज्यादा डीप में जाके आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, बस ये, कौन से स्मारक कहाँ है, कौन सा किला कहाँ है, ठीक है, वह किसने बनवाया था, इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछते हैं। लेकिन आप लोग इतना ज्यादा डीप में जाकर हर चीज को खोजते हैं और टेंशन में आ जाते हैं कि हमारे एग्जाम में पता नहीं कौन सा क्वेश्चन जो है वह आने वाला है। तो इसके लिए जरूरी है कि आप जो लास्ट लास्ट ईयर जो क्वेश्चन paper आए हुए हैं उनको आप उठाकर देखें और history के क्वेश्चन जो है वो सॉल्व करें। आपसे सभी क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो जाएँगे यदि आपने बहुत अच्छे से सिक्स से टेंथ को complete कर लिया है। बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा का निर्माण कब व कहाँ किया गया था? बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा का निर्माण कब व कहाँ किया गया था? तो श्री गंगानगर में उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में बाबा फतेह सिंह की देखरेख में किया गया था। श्री गंगानगर में उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में बाबा फतेह सिंह की देखरेख में किया गया था। बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा में मेला कब लगता है? तो यह मेला जो है वह हर माह अमावस्या में लगता है। किस कारण बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा को बुड्ढा जोहड़ का नाम दिया गया था? तो जत्थेदार बुड्ढा सिंह की प्रेरणा से अधर्मी मस्सा रंग का सिर काट गुरुद्वारा में लाने के कारण बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा को बुड्ढा जोहड़ का नाम दिया गया। हिंदू मलकोट सीमा किन मुख्य राजनीतिक स्थलों को अलग करती है? तो बहुत अच्छे से आप लोगों ने geography में क्लियर किया है ये चीज कि हिंदू मलकोट सीमा जो है वह कहाँ है? श्री गंगानगर में, जो कि भारत और पाकिस्तान इन दोनों स्थलों को अलग करती है, जो कि श्री गंगानगर से 25 किलोमीटर दूरी पर है। हिंदू मलकोट सीमा का नाम किसके नाम से रखा गया है? हिंदू मलकोट सीमा का नाम किसके नाम से रखा गया है? तो यह बीकानेर के दीवान हिंदूमल के सम्मान में रखा गया। ठीक है, याद रखना है, श्री गंगानगर में है हिंदू मलकोट सीमा और पाकिस्तान से लगती है जो, और किसके नाम से रखा गया? बीकानेर के दीवान हिंदूमल के सम्मान से। झीलों की नगरी किसे कहा जाता है? झीलों की नगरी किसे कहा जाता है? तो उदयपुर में जहां बहुत सारी झीलें हैं, इसीलिए इसे झीलों की नगरी कहा जाता है। पिछोला झील कहाँ स्थित है? तो पिछोला झील भी उदयपुर में स्थित है, पिछोला गांव में। पिछोला झील में स्थित द्वीपों के क्या नाम हैं? पिछोला झील में स्थित द्वीपों के क्या नाम है? जग निवास और जग मंदिर। नेक्स्ट है, पिछोला झील के पूर्व में स्थित पैलेस का क्या नाम है? पिछोला झील के पूर्व में स्थित पैलेस का क्या नाम है? City palace. Pichola झील से नहर द्वारा जुड़ी हुई कृत्रिम झील का नाम क्या है? तो वह कौन सी झील है? कृत्रिम झील फतेह सागर झील, जो कैसी है? कृत्रिम झील है।
फतेह सागर झील को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? फतेह सागर झील को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? तो इसे कनौट बांध के नाम से जानते थे। नेक्स्ट देखिए, फतेह सागर झील का उद्घाटन किसने किया था? फतेह सागर झील का उद्घाटन किसने किया था? तो यह ड्यूक ऑफ कनौट द्वारा किया गया था। तो पहले इसका नाम भी इन्हीं के नाम पर रखा गया था। तो फतेह सागर झील का उद्घाटन भी ड्यूक ऑफ कनौट ने किया था। उदयपुर की सौर वैधशाला कहाँ स्थित है? उदयपुर की सौर वैधशाला कहाँ स्थित है? यह फतेह सागर झील के मध्य द्वीप पर स्थित है। सहेलियों की बाड़ी का निर्माण किसने करवाया था? सहेलियों की बाड़ी का निर्माण किसने करवाया था? उदयपुर में करवाया था महाराणा संग्राम सिंह द्वितीय द्वारा महिलाओं के लिए। ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है किसके लिए करवाया होगा, महिलाओं के लिए। किसने करवाया? महाराणा संग्राम सिंह ने। कहाँ करवाया? उदयपुर में। भारतीय लोक कला मंडल नामक सांस्कृतिक संस्थान राजस्थान के किस जिले में है? तो ये क्वेश्चन भी आप लोग अच्छे से कर चुके हैं, उदयपुर जिले में स्थित है। उदयपुर में स्थित भारतीय लोक कला मंडल किन राज्यों की संस्कृति, त्योहारों, लोक कला और लोकगीत के लिए समर्पित है? यह राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश, इन तीनों राज्यों की संस्कृति, त्योहार, लोक कला और लोकगीत इनके लिए समर्पित है। सहस्त्रबाहु मंदिर को अन्य किस नाम से जाना जाता है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है यह। इसे सास बहू का मंदिर कहा जाता था, जो कि धीरे-धीरे परिवर्तन होकर क्या बन गया? सहस्त्रबाहु मंदिर। सास बहू का मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह मंदिर जो है वह उदयपुर में स्थित है। नागदा उदयपुर से 22 किलोमीटर दूर स्थित है सास बहू का मंदिर। तो ये लास्ट क्वेश्चन था इस चैप्टर का, और चैप्टर होता है आपका complete. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.